हे एवरीवन, मैं हूं आपका दोस्त प्रशांत और मुझे अमेज़न और माइक्रोसॉफ्ट जैसी प्रोडक्ट कंपनीज में 10 साल से भी ज़्यादा का सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का एक्सपीरियंस है और आज इस वीडियो में हम सीखेंगे html को। और ये जो डिस्कशन है ये एकदम हम बेसिक लेवल से स्टार्ट करेंगे और उसको धीरे धीरे एकदम एडवांस और प्रो लेवल तक लेकर जाएंगे। तो अगर आप उन लोगों में से हैं जिनको पहले से बिल्कुल कोडिंग या प्रोग्रामिंग नहीं आती है तो इस वीडियो में हम वो आपको सब कुछ सिखाएंगे, वो भी एकदम जीरो से हीरो लेवल तक। इस वीडियो में हम सीखेंगे html कोडिंग कैसे होती है, html web development के लिए कितना इंपॉर्टेंट है और html को ठीक से यूज कैसे करना है। एक अच्छा वेब डेवलपर बनने की और एक अच्छी वेबसाइट बनाने की शुरुआत आपकी इस वीडियो से होगी। इस वीडियो में पढ़ते हुए हम दो मेजर प्रोजेक्ट साथ में बनाएंगे जो आपके रिज्यूमे के लिए एक बहुत ही एक्सीलेंट एडिशन होंगे और आपकी PLACEMENT में भी आपकी बहुत हेल्प करेंगे। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेंगे html के एकदम प्रो लेवल के नोट्स जो एग्जाम के साथ साथ PLACEMENT में भी बहुत ही हेल्पफुल होंगे। साथ ही साथ इस पूरे प्रोजेक्ट में हम जितना भी कोड लिखेंगे उस सबको हम एक गिटहब की रेपो में डालेंगे और उस रेपो का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इतना ही नहीं, आप ये कोर्स पूरा करने के बाद एक सिंपल सा टेस्ट देकर हमसे इस कोर्स का Completion Certificate भी ले सकते हैं, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बस अगर आपके पास एक लैपटॉप है तो हम जल्दी से शुरू हो जाते हैं। इस वीडियो में आप बहुत सारी कूल चीजें और एग्जाम्पल्स देखेंगे, जैसे कैसे वेब पेज में बहुत सारी चीजों का कलर चेंज होता है, देखिए जैसे मेरे चश्मे का हो रहा है, या हम कैसे बस थोड़ा सा html चेंज कर सकते हैं अपने यूट्यूब के सब्सक्राइबर्स या अपने इंस्टाग्राम पे लाइक्स। और बेस्ट कंजम्पशन के लिए हमने इस वीडियो को 6 लेवल्स में डिवाइड किया है, जिनको फिनिश करने के बाद आप एकदम थग लेवल के html प्रोग्रामर बन जाएंगे। वैसे एंड में एक बोनस लेवल भी है, बट वहां तक पहुंचने के लिए आपको पहले html के 6 लेवल्स कंप्लीट करने होंगे। वैसे आप डायरेक्ट यूट्यूब चैप्टर्स से भी ये सारे के सारे लेवल्स एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारा लेवल जीरो। लेवल जीरो को भी हमने क्या किया है, मोटा मोटा दो चैप्टर्स में हमने इसको डिवाइड किया है। पहला चैप्टर है हमारा आईडीई और कोड एडिटर के बारे में, और दूसरा होगा वेबसाइट के कंपोनेंट्स को समझेंगे, वेबसाइट वेब वेब डेवलपमेंट के फंडामेंटल्स को हम समझेंगे। तो पहले जल्दी से देखते हैं आईडीई और कोड एडिटर के बारे में। तो अगर आईडीई के बारे में देखेंगे तो आपने देखे होंगे, अगर पहले आपने कभी यूज़ किया है तो इस तरह की बहुत सारे आईडीई चलते हैं। पर सबसे पहले सबसे अच्छा क्वेश्चन ये आता है कि sir what is IDE, IDE होता क्या है। तो अगर आईडीई की फुल फॉर्म हम देखेंगे तो आईडीई की फुल फॉर्म होती है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। जैसे आपको यहाँ दिख रही होगी इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट। अगर इसका मतलब देखेंगे तो क्या है, इंटीग्रेटेड का मतलब क्या होता है, इंटीग्रेटेड का मतलब होता है जुड़ा हुआ, यानी जब मल्टीपल चीज़ों को एक साथ रख के प्रेजेंट किया जाता है उसको क्या बोलते हैं, इंटीग्रेटेड। और डेवलपमेंट एनवायरनमेंट मतलब सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए जो एनवायरनमेंट रिक्वायर्ड होता है। तो एक ऐसा सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का एनवायरनमेंट जिसमें जितनी रिक्वायरमेंट की चीज़ें हैं सब एक साथ मिलती हैं उसको क्या बोलते हैं, आईडीई बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पे और क्या लिखा हुआ है, सॉफ्टवेयर सूट जो कंसोलिडेट करता है रिक्वायरमेंट्स को और कोडिंग, प्रॉब्लम फाइंडिंग और टेस्टिंग की सारी जो टूल्स आपको चाहिए वो एक ही जगह पे जब मिल जाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, आईडीई बोलते हैं। और इसको किस लिए बनाया जाता है, डेवलपर एफिशिएंसी के लिए बनाया जाता है। तो एक बार सेकंड चीज़ अभी आती है कि नीड क्या है आईडीई की। तो एक तो आपकी जो डेवलपमेंट प्रोसेस उसको स्ट्रीमलाइन कर देता है, ऐसा नहीं कि आपको हर काम अलग अलग एप्लीकेशन में जाके करना है, अलग अलग जगह जाके करना है, एक ही साथ हो जाता है, प्रोडक्टिविटी आपकी इस वजह से बढ़ती है।
जो बहुत कॉम्प्लेक्स टास्क हैं डेवलपमेंट के लिए वो काफ़ी आसान हो जाते हैं अगेन इंटीग्रेशन की वजह से, क्योंकि सब चीज़ें आपको एक साथ ही एक ही स्क्रीन पर मिल रही होती हैं और आपको एक यूनिफाइड जो वर्क प्लेस है उसका एक्सपीरियंस मिलता है। अगर फीचर्स की बात करें और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो जैसे कि बात हुई कोड ऑटो कंप्लीट की। इसका क्या मतलब है, जैसे आप राइट में यहाँ देख रहे हैं, क्या होगा जब आप कोड लिखना शुरू करेंगे तो सब चीज़ें आपको याद नहीं रखनी पड़ेंगी। आप जैसे ही लिखना शुरू करेंगे आपका आईडी क्या बोलेगा, आपका आईडी बोलेगा मैं इसको ऑटो कंप्लीट कर देता हूँ। तो जैसे जब आप यहाँ देख रहे हैं, हम जैसे ही लिखना शुरू करते हैं नीचे सजेशन आ जाता है और उसको हम ऑटो कंप्लीट कर लेते हैं, तो आपको सब चीज़ें टाइप करने की जरूरत नहीं पड़ती। दूसरा क्या है, सिंटेक्स हाईलाइटिंग। सिंटेक्स हाईलाइटिंग का क्या मतलब होगा, देखिए जैसे जब हम यहाँ कोड देख रहे हैं तो इसमें जैसे फंक्शन जो है, ये हालांकि HTML नहीं है, ये देख रहे हैं आप कॉटलिन की फाइल है, बट हाईलाइटिंग का मतलब होता है कि अलग-अलग चीज़ों को अलग-अलग कलर से दिखाना ताकि आपको पता चले। अभी ये भूल जाइएगा कि मैं एक्जैक्टली क्या बता रहा हूँ, बट जैसे कोडिंग में फंक्शन होते हैं तो ये फंक्शन नेम्स को किस हिसाब से दिखा रहा है, ग्रीन कलर से दिखा रहा है। नॉर्मल हम वेरिएबल डिक्लेयर कर रहे हैं उनको कैसे दिखा रहा है, ब्लू कलर से दिखा रहा है। तो इस तरह से जब हाईलाइटेड होता है सिंटैक्स तो कोड को पढ़ने में आसानी होती है। थर्ड और फोर्थ पॉइंट आए वर्जन कंट्रोल और एरर चेकिंग के। एरर चेकिंग क्लियर है, जब हम कोड लिखते हैं उसमें कुछ गलतियां हो जाती हैं, उनको पकड़ना, उनको ठीक कराना, वो आईडी उसमें हमारी हेल्प करता है। वर्जन कंट्रोल के बारे में जो हमारा लास्ट वाला लेवल है उसमें आराम से देखेंगे, ध्यान से देखेंगे वर्जन कंट्रोल का क्या मतलब है। बट बेसिकली इसका मतलब होता है कि मल्टीपल लोग जब एक ही प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं तो एक साथ काम कर पाएँ, एक दूसरे का कोड शेयर कर पाएँ, वो कैसे करते हैं, तो उसमें भी आईडी आपकी काफ़ी हेल्प करता है। अब थर्ड बात आई, सर हम हमको तो HTML सीखना है, HTML के लिए कौन सा आईडी सबसे अच्छा है, HTML के लिए क्या ज़रूरी है। तो देखिए ये चार आईडीज़ जो हैं काफ़ी पॉपुलर हैं। एक्चुअली पहले तीन पॉपुलर हैं, चौथा भी आया है तो उतना पॉपुलर नहीं है। बट अगर सबलाइम टेक्स्ट की बात करें जिसका आइकन आप यहाँ देख पा रहे हैं, ये भी अच्छा लोकल पॉपुलर आईडी है। एटम अभी कुछ समय पहले तक काफ़ी पॉपुलर होता था, बट अभी जो एटम की टीम है उसने इसको सपोर्ट करना बंद कर दिया है। But I am Atom lover, Atom बहुत अच्छा आईडी है, अभी तक भी अगर आपको यूज़ करना है टेक्स्ट एडिटर ऑल्सो तो एटम काफ़ी अच्छा है। बट सच बात यह है कि एक जो अनडिस्प्यूटेड किंग है इस पूरी कैटेगरी में वो है वी एस कोड, जिसका ये आइकन आप देख रहे हैं। वी एस कोड क्या है? V S code means Visual Studio Code. ये माइक्रोसॉफ्ट का आईडीई है, कंप्लीटली फ्री है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं और बहुत ही अच्छा, बहुत ही रिच फीचर्स हैं, डेवलपर सपोर्ट बहुत ही अच्छा है, तो अनडिस्प्यूटेड किंग है। हम भी इस वीडियो में वी एस कोड को ही यूज़ करेंगे। जो फोर्थ है गिटहब कोड स्पेसेस, ये एक नया कॉन्सेप्ट है। इसमें क्या है, आजकल आईडी आपको सिस्टम पे इंस्टॉल नहीं करना पड़ता, आप वेब में ही जहां आपका कोड पड़ा हुआ है वहीं पे उसको एडिट कर सकते हैं, सारी चीज़ें, सर्वर, ब्राउजर सब आपको वहीं पे मिल जाता है। तो ये भी हम अपने बोनस जो चैप्टर है उसमें देखेंगे कि गिटहब कोड स्पेसेस को कैसे यूज़ करना है। इसके एडवांटेजेस ये होते हैं, जैसे आपका सिस्टम हो सकता है बहुत स्लो हो जिस पे आप कोडिंग करते हैं, तो उस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये ब्राउजर में चल रहा है तो ये सर्वर यूज़ करेगा माइक्रोसॉफ्ट का, तो आपको वो सब पैसा नहीं देना है, कंप्लीटली फ्री टू यूज़ है ये भी। तो इसको भी हम अपने बोनस में देखेंगे, but for the sake of this video अभी हम वी एस कोड यूज़ करने वाले हैं। तो अगर हम वी एस कोड की बात करें सर इंस्टॉल कैसे होगा, तो सबसे पहले क्या करना है, गूगल पे जाना है और क्या सर्च करना है, वी एस कोड। तो चलिए सबसे पहले गूगल पे चलते हैं, या क्या सर्च करते हैं भाई, हमको क्या इंस्टॉल करना है, वी एस कोड। आपको सिंपल वी एस कोड लिखना है। देखिए इतना पॉपुलर है, सबसे पहले यही आएगा। यहाँ पर डाउनलोड लिंक डायरेक्टली आ रहा है, तो यहाँ पे डाउनलोड दबाते हैं। यहाँ आते हैं, देखिए मैं अभी करंटली विंडोज़ यूज़ कर रहा हूँ, आप जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हैं उसका देख सकते हैं। विंडोज़ में अगर आप हैं तो जनरली आपको क्या यूज़ करना होगा, एक्स सिक्सटी फोर यूज़ करना होगा। तो जो एक्स सिक्सटी फोर है इस पर क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेते हैं। देखिए डाउनलोड हो रहा है, एटी नाइन एम बी का इसका इंस्टॉलर है, इसको दबाएं।
आपके साथ इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। अगर थोड़ा ज़्यादा समय लगेगा तो एडिटर साहब इसको थोड़ा सा तेज़ी से भगा देंगे ताकि ज़्यादा टाइम ना लगे, बट आप ये स्टेप्स देख सकते हैं। ऐसा हो सकता है जब आप इंस्टॉल कर रहे हो तब तक ये काफ़ी स्टेप्स थोड़े से चेंज हो जाएँ, बट आपको बहुत ज़्यादा, जैसे आप लोग जानते हो, कुछ करना नहीं होता, ये करना है, जो स्टैंडर्ड सेटिंग्स है उनके साथ नेक्स्ट नेक्स्ट दबाते जाइए, आपका जो सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल हो जाएगा। तो इसमें हमको बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना है, एक बार बस डाउनलोड करना है ऑफिशियल वेबसाइट से जाके और उसके बाद इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो ये देखिए इंस्टॉल हो गया हमारा, इसको फिनिश करते हैं और ये हमारा वी एस कोड देखिए लॉन्च हो गया। तो एक बार इसको फुल स्क्रीन करके देखते हैं। थीम आप कोई सी भी लगा सकते हैं, जैसे मैं जनरली डार्क थीम लगा के रखता हूँ। तो ये आपका आईडी इंस्टॉल हो गया। अभी हम इसी चीज़ में इंटरेस्टेड थे, यानी हमने क्या किया, इंस्टॉलेशन एंड सेटअप में हमने सर्च कर लिया वी एस कोड और उसको अपने सिस्टम पे इंस्टॉल कर लिया है। ये हमारा वी एस कोड आईडी हमारे सिस्टम पे इंस्टॉल हो चुका है। इसके बाद हमको क्या करना है, इसके बाद हमको देखना है एक्सटेंशंस। तो एक्सटेंशंस भी एक बार समझिए बच्चे क्या होते हैं। देखिए हमने बात क्या की थी, आईडी का मतलब है इंटीग्रेटेड एनवायरनमेंट, यानी उसमें जितनी डेवलपर की रिक्वायरमेंट की चीज़ें उन सबको एक ही साथ शिफ्ट कर दिया गया है। और देखिए अलग-अलग टाइप के डेवलपर होते हैं, बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स होती हैं अलग-अलग तरह के प्रोजेक्ट्स में, तो सारी रिक्वायरमेंट्स को शिप करना पॉसिबल नहीं है, वरना क्या होगा, जो हमारा आईडी है वो बहुत ही बड़ा हो जाएगा, उसका साइज बहुत बड़ा हो जाएगा और most of the users most of the features को यूज़ नहीं कर रहे होंगे। तो ऐसे में क्या करती है कंपनी, जैसे माइक्रोसॉफ्ट क्या करता है, वी एस कोड का एक मिनिमम जो पैकेज बनाएंगे जो उनको लगता है सबसे ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं, सबसे रिक्वायरमेंट है, फंडामेंटल है, उसको बना के आईडी में शिप कर देंगे। और उसके बाद क्या होगा, उसके बाद होते हैं एक्सटेंशन, यानी अगर आपको किसी एक स्पेसिफिक चीज़ की रिक्वायरमेंट है तो इनका एक ऐप स्टोर, जैसे आप फोन में एंड्रॉइड में प्ले स्टोर डालते हो या आईओएस में ऐप स्टोर डालते हो, इनका भी अपना एक स्टोर होता है जहाँ पे एक्सटेंशन होते हैं। एक्सटेंशन का क्या मतलब है, वो आपके आईडी को एक्सटेंड कर देगा एक पर्टिकुलर फीचर में। तो आप वहाँ जाइए, पूरा मार्केट प्लेस होता है जो भी हम देखेंगे, वहाँ जाके कुछ भी इंस्टॉल हम कर सकते हैं। For sake of this video, this project, हम क्या करेंगे, ये दो एक्सटेंशन हम यूज़ करने वाले हैं। पहला है लाइव सर्वर, दूसरा है प्रिटियर। लाइव सर्वर क्या करता है, लाइव सर्वर हमको एक html का web app server, web server जो है वो लोकल बना के देता है। यानी जब हम html लिख रहे होंगे तो हम तुरंत के तुरंत ब्राउजर में देख पाएंगे कि हमारा कोड से फाइनल जो आउटपुट है वो क्या आ रहा है। जैसे ही सेव करेंगे लाइव सर्वर उसको अपने आप जो है ब्राउजर में जाके अपडेट कर देगा, तो हम देख पाएंगे, तो हमको html सीखने में हेल्प करेगा। तो हम लाइव सर्वर को इंस्टॉल करेंगे। और प्रिटियर क्या करता है, जैसे कोड लिखने के जनरली स्टैंडर्ड्स होते हैं कि आप किस चीज़ के बाद कितना स्पेस छोड़ेंगे, कौन सी चीज़ नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे, पहली लाइन में लिखेंगे, सबका पहले से तय होता है। तो आपको वो ध्यान ना रखना पड़े, आपको खुद ना करना पड़े। प्रिटियर क्या करता है, प्रिटियर आपके कोड को खुद से प्रिटी कर देगा। तो आप जब भी उसको यूज़ करेंगे वो क्या करेगा, आपने कोड किसी भी तरह से लिखा हो वो अपने आप जो स्टैंडर्ड्स हैं वो आपके कोड पे फॉलो कर देगा। तो प्रिटियर आपको इंस्टॉल करने से फायदा होगा कि फॉर्मेटिंग कोड की आपको नहीं करनी पड़ेगी। तो चलिए जल्दी से देखते हैं, अगर मेरे को लाइव सर्वर और प्रिटियर इंस्टॉल करना है तो कैसे करेंगे। वापस आ जाते हैं वी एस कोड में। मैं यहाँ आया, देखिए ये वाला जो टैब है क्या लिखा है इस पर, एक्सटेंशंस लिखा हुआ है। मैं इसको कोशिश करता हूँ अगर और बड़ा हो जाए, यहाँ से बड़ा नहीं होगा, हम यहाँ पे जो है जूम कर देंगे तो क्या होगा, यहाँ पे एक्सटेंशन है, एक्सटेंशंस में आए। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं सर्च करूँगा। मेरे को क्या क्या करना है, मेरे को सबसे पहले करना है लाइव सर्वर। तो देखिए मैंने यहाँ लिखा लाइव सर्वर, ये आ गया लाइव सर्वर। तो आप इस पर क्लिक करिए, देखिएगा अपने आप यहाँ दिख रहा है 38 मिलियन इसके डाउनलोड्स हैं। तो सब one of the most popular है, तो आपको यही देखना है जो सबसे ज़्यादा डाउनलोड वाला है उसको जाके क्या कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है। तो देखिए इंस्टॉलिंग अभी आ रहा है, ये इंस्टॉल हो जाएगा, ये इंस्टॉल हो गया। दूसरा हमको क्या इंस्टॉल करना है, प्रिटियर।
मैं शायद स्पेलिंग गलत लिख गया। हाँ, तो ये देखिए प्रिटियर भी आ गया। तो ये देखिए इसके भी कितने 35 मिलियन डाउनलोड्स हैं। तो ये बहुत पॉपुलर है। प्रिटियर को इंस्टॉल करेंगे, ये इंस्टॉल हो रहा है, ये देखिए कितनी जल्दी इंस्टॉल हो गया। तो ये हुए हमारे दोनों जो हमारे एक्सटेंशन हैं उनका इंस्टॉलेशन। अब जब हम आके यूज़ करेंगे तो अपने आप हम प्रिटियर को और जो हमारा लाइव सर्वर है उसको यूज़ कर पाएंगे। हम वापस आ जाते हैं। ये हुआ हमारा लेवल ज़ीरो का पहला चैप्टर, जिसमें हमने अपना आईडी के बारे में समझा कि आईडी क्या है, उसको इंस्टॉल कर लिया, उसको देख लिया कैसे सर्च करना है और क्या ऑप्शन है, इंस्टॉल कर लिया, उसके एक्सटेंशन इंस्टॉल कर लिया। अब हम एकदम रेडी हैं वीएस कोड को यूज़ करने के लिए, अपना पहला प्रोजेक्ट बनाने के लिए। वहाँ पहुँचने से पहले अभी हम क्या पढ़ेंगे, पहले जो हमारा नेक्स्ट काम है वो क्या है, वेबसाइट कंपोनेंट एंड फंडामेंटल्स। हम ये क्यों पढ़ रहे हैं, ताकि हमको पता चले कि वेब डेवलपमेंट होता क्या है और html का इसमें क्या यूज़ है। उसका html के बेसिक्स अलग से देखेंगे, पर इसमें अभी हम ये देख रहे हैं कि ओवरऑल वेबसाइट कंपोनेंट्स और फंडामेंटल्स क्या होते हैं। तो इसमें हम क्या देख रहे हैं, सबसे पहले मैं कुछ टर्म्स मेनली आपको इसमें समझाना चाह रहा था जो आप इन जनरल अपनी लाइफ में देखते हैं, कहीं सुनते हैं, समझ नहीं आता एग्जैक्टली कि इसका मतलब क्या है। जैसे क्लाइंट साइड और सर्वर साइड हम सुनते रहते हैं, इनका मतलब क्या है। तो मैंने बनाया भी बच्चों इस हिसाब से है कि ये ये काफ़ी बार इंटरव्यूज में भी पूछे जाते हैं। तो आप देखेंगे जितनी भी स्लाइड चल रही हैं मैंने इस हिसाब से नहीं बनाई है मोस्टली स्लाइड्स की आपको सिर्फ पढ़ाने के लिए काम आए। ये एक बहुत ही बेहतरीन आपके नोट्स होने वाले हैं ताकि आप बाद में देख सकें कि नीड ऑफ आईडी क्या होता है, कोई अगर कहीं पूछ रहा है तो, तो ताकि आप इनको इंटरव्यू में भी अच्छे से यूज़ कर पाएँ। तो अगर मैं यहाँ पे आ रहा हूँ तो देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्लाइंट साइड और सर्वर साइड की आपके पास ये पीपीटी एकदम रेडी है, आपको जब भी चाहिए आप बस इसमें से देख के जा सकते हैं। तो एग्जीक्यूशन लोकेशन एक बार समझते हैं, क्लाइंट साइड कोडिंग और सर्वर साइड कोडिंग में क्या फ़र्क है। क्लाइंट साइड चलता है आपके डिवाइस पे, यानी जब आप ब्राउजर में कोई गूगल खोलते हैं या आप अपने एंड्रॉइड फोन में कुछ यूज़ कर रहे हैं, आईओएस फोन में कुछ यूज़ कर रहे हैं, तो उसको बोलते हैं क्लाइंट। यानी आप जो हैं, आप जो भी रिक्वेस्ट करता है, जो भी फाइनल प्रोडक्ट को यूज़ करता है वो क्लाइंट होता है, और सर्वर जो उन रिक्वेस्ट को सर्व करता है वो सर्वर होता है। तो सर्वर क्या होगा, रिमोट मशीन, यानी आपने सुना होगा अमेजॉन के सर्वर्स हैं, माइक्रोसॉफ्ट के सर्वर्स हैं, वहाँ पे जो लिखा जा रहा है वो क्या है, सर्वर साइड है। तो एग्जीक्यूशन लोकेशन, आपका कोड कहाँ एग्जीक्यूट होगा, क्लाइंट साइड में यूजर के डिवाइस पे होगा, सर्वर साइड में रिमोट मशीन पे होगा। लैंग्वेजेस, क्लाइंट साइड में मोस्ट पॉपुलर लैंग्वेजेस कौन सी चलती हैं, जावास्क्रिप्ट चलती है, html चलती है, सीएसएस चलती है। html देखते ही हमारी आंखों में एकदम चमक आ जानी चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में हम क्या पढ़ रहे हैं, html पढ़ रहे हैं। यानी इस बात से हमको क्या समझ आया, हम क्लाइंट साइड की एक html लैंग्वेज को यहाँ पर इस समय पढ़ रहे हैं। सर्वर साइड पर जनरली क्या चलता है, पीएचपी चलता है, पाइथन चलता है, जावा, नोड जेएस सर्वर होता है। तो इस टाइप से ये टेक्नोलॉजीज बैक एंड पे चलती है। मेन काम क्या है, क्लाइंट साइड का मेन काम क्या होता है, यूआई को रिप्रेजेंट करना, और जैसे क्लिक्स हैं, स्क्रॉल्स हैं, इन सबको मैनेज करना ताकि यूजर क्या चाहता है उसको वो दिखाना, और यूजर उसका कहाँ क्लिक कर रहा है, उसकी नेक्स्ट रिक्वेस्ट क्या है, ये समझ के सर्वर को बताना कि भाई यूजर नेक्स्ट ये चाहता है, यूजर नेक्स्ट पेज पे जाना चाहता है, प्रीवियस पेज पे जाना चाहता है, टेक्स्ट लिखना चाहता है, फॉर्म सबमिट करना चाहता है। ये सब क्या काम होता है, जनरली क्लाइंट साइड का काम होता है। एक्सेस लेवल की अगर बात करें तो डायरेक्टली क्लाइंट के पास सर्वर का एक्सेस नहीं होता, यानी डेटा का एक्सेस नहीं होता। क्लाइंट क्या करता है, मोस्टली यूआई के साथ डील करता है और सर्वर का डेटा डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकता। जो भी चाहिए वो पहले सर्वर को रिक्वेस्ट करता है, सर्वर उसको डेटा दे देता है। बट जब हम सर्वर साइड पे कोड लिखते हैं तो डेटा बेसेस और ये सब हमारे पास रेडिली अवेलेबल होते हैं, उसमें से जितना डेटा चाहिए निकालना है, डालना है, जो प्रोसेसिंग करनी है, हम डायरेक्टली लाइव कर सकते हैं।
अगर स्पीड की बात करें तो क्लाइंट साइड कोड को जनरली ज़्यादा फास्टर बनाया जाता है। क्यों? क्योंकि बहुत सारे स्टैंडर्ड्स होते हैं। जैसे आप जब अपना कंप्यूटर यूज़ करते हैं तो तीस फ्रेम्स एक सेकंड में पेंट होते हैं। तो जनरली जैसे एंड्रॉइड की एक गाइडलाइन होती है कि 16 मिली सेकंड में आपको एक फ्रेम पेंट करना है, तो आपको यूआई कोड हिसाब से लिखना है कि यार 16 मिली सेकंड में हम एक फ्रेम पेंट कर पाएँ। अगर बहुत ज़्यादा टेक्निकल अंडरस्टैंडिंग में घुसने की जरूरत नहीं है, बट बात ये समझिएगा कि क्लाइंट का कोड बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव होना चाहिए ताकि आपको ये ना लगे कि हैंग कर रहा है, रुक गया है। तो क्लाइंट का कोड जनरली फास्टर हिसाब से बनाया जाता है। सर्वर पे थोड़ा टाइम लगता है, नेटवर्क की रिक्वेस्ट भी जाती है, वापस भी आती है, तो वहाँ थोड़ा टाइम भी लगता है, तो चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद और हम टर्म्स क्या समझेंगे, दूसरी टर्म्स हम और क्या सुनते हैं, फ्रंट एंड सुनते हैं, बैक एंड सुनते हैं, फुल स्टैक सुनते हैं। फुल स्टैक आपने बहुत सुना होगा, इनका क्या मतलब है? देखिए ये भी काइंड ऑफ सिमिलर है जो हमने अभी अभी देखा इससे पहली स्लाइड में, क्या क्लाइंट साइड सर्वर साइड से। फ्रंट एंड क्या होता है? फ्रंट एंड वो सारी टेक्नोलॉजी है जो जनरली क्लाइंट साइड पे एग्जीक्यूट होती है। तो फ्रंट का भी वही मतलब है जो जाके फाइनल लोकेशन पे एग्जीक्यूट हो रहा है। तो C S S, H T M L, JavaScript ये सब मिलकर क्या बनाते हैं, फ्रंट एंड बनाते हैं। बैक एंड में यहाँ फिर से क्या आ गए, सर्वर साइड बैक एंड एक ही बात है, जावा और पाइथन आ गए। पर अगर कोई ऐसा डेवलपर है जो फ्रंट एंड का डेवलपमेंट भी जानता है और बैक एंड का डेवलपमेंट भी जानता है, तो उसको जनरली क्या बोलते हैं, फुल स्टैक डेवलपर बोलते हैं। तो आप वेब डेवलपमेंट या फ्रंट एंड इंजीनियर हो सकते हैं जिसमें आप ये सब जानते हो। आप बैक एंड इंजीनियर हो सकते हैं जिसमें आप जावा, पाइथन या इसके अलग अलग फ्रेमवर्क्स आते हैं वो जानते हो। या आप बोल सकते हैं भाई मैं फुल स्टैक डेवलपर हूँ, यानी मैं ये भी करता हूँ, मैं ये भी करता हूँ। तो उसके जैसे एग्जाम्पल्स क्या है, MERN Stack आजकल आपने सुना होगा बहुत पॉपुलर है। इसमें मोंगोडीबी क्या है, ये डेटाबेस हो गया, ई एक्सप्रेस ये एक फ्रेमवर्क है कोडिंग के लिए, रिएक्ट क्या है, ये फ्रंट एंड का फ्रेमवर्क है, एन क्या है, ये हमारा सर्वर है यानी नोड जेएस सर्वर है। तो जो इन सब में काम कर पाए फुल स्टैक में, चारों के चारों यूज करे, उसको क्या बोलेंगे, फुल स्टैक डेवलपर बोलेंगे। तो फ्रंट एंड हुआ वेबसाइट वाला काम या फ्रंट एंड वाला काम एंड्रॉइड का, आईओएस का, ऐसा फ्रंट एंड हुआ, बैक एंड हुआ सर्वर वाला काम, और मर्न हुआ फुल स्टैक हुआ, दोनों को मिला के जो करता है वो काम। उसके बाद अब हम आते हैं जो एक चीज़ इंपॉर्टेंट हम आपको समझाना चाहते थे, जो है रोल ऑफ ब्राउजर, यानी ब्राउजर का क्या रोल है हमारे HTML में या इन जनरल जब आप काम करते हैं। देखिए ब्राउजर क्या काम करता है, ब्राउजर सिर्फ दो काम करता है। जब आप किसी वेबसाइट का पहले एड्रेस जाके डालते हैं, जैसे अभी हमने वी एस कोड लिखा है ना, तो गूगल में उसने सर्च किया वी एस कोड की वेबसाइट दबाई तो वी एस कोड की वेबसाइट उसने खोली। पर कैसे खोली? जैसे ही हम किसी वेबसाइट का लिंक क्लिक करते हैं या उसका एड्रेस डालते हैं तो ब्राउजर क्या करता है, ब्राउजर उसके सर्वर के पास जाता है, उसको बोलता है आपकी जितनी भी फाइल्स हैं इस वेबसाइट से रिलेटेड सब मुझे दे दो। तो क्या करता है, वो डाउनलोड करता है। वो इन सब फाइल्स को क्या करता है, डाउनलोड करता है अपने पास। तो H T M L files download होती हैं, सी एस एस होती हैं, जावास्क्रिप्ट की फाइल्स होती हैं। अब ये समझने की जरूरत नहीं इनका क्या मतलब है, बट ये समझिए इमेजेस, वीडियोस, जो भी आपको वेब पेज पे दिखता है ब्राउजर जाके उस सबको पहले डाउनलोड करके लाता है। जब वो डाउनलोड कर लेता है उसके बाद वो एक प्रोसेस करता है जिसको बोलते हैं रेंडरिंग। और रेंडरिंग से क्या बनता है, फाइनल वेब पेज बनता है। रेंडरिंग का ही मतलब है जैसे HTML को कुछ कुछ समझाता है कि पेज का क्या स्ट्रक्चर होगा, सी एस एस समझाता है, अभी हम समझेंगे इन तीनों का क्या क्या काम है, बट सी एस एस कुछ लुक समझाता है, जावास्क्रिप्ट कुछ और समझाता है, कहाँ इमेज दिखानी है, कहाँ वीडियो दिखाना है, वो सब ये देख के एक फाइनल वेब पेज बना के आपको दिखा देता है। तो ये समझिएगा कि जब डेवलपर बनाता है तो वहाँ से सर्वर से डायरेक्ट वेब पेज आपके पास नहीं आ रहा है, सर्वर से बहुत सारा कोड आता है, बहुत सारी चीज़ें आती हैं जो ब्राउजर अपने आप, रेंडरिंग का मतलब है वो पेंटिंग करना ही मान लीजिए, तो उस सबको देख के पेंट करता है कि मेरे को कैसा फाइनल पेज दिखाना है, वो पेज आपको दिखाता है। सबको डीप में समझेंगे जब ब्राउजर टूल्स वाली हम एक्सरसाइज में जाएंगे तो वहाँ मैं आपको दिखाऊंगा कैसे डाउनलोडेड फाइल्स को देख सकते हैं, उनमें से कैसे किसी फाइल का डाउनलोड ब्लॉक करें, फिर देखें पेज पे क्या इफेक्ट हो रहा है, ये सब हम देखेंगे। बट अब ये समझिए कि ब्राउजर का यहाँ पर क्या मतलब है। तो क्या करता है, displays web page, web page दिखाता है। उसके अलावा इसके क्या काम है, जब एक बार वेब पेज दिखा दिया, यूजर के क्लिक्स वगैरह को हैंडल करना, कंटेंट को अपडेट करना क्लिक्स के हिसाब से। मान लीजिए आप फेसबुक पे कुछ पोस्ट कर रहे हैं, इंस्टाग्राम पे कुछ पोस्ट कर रहे हैं, तो कंटेंट अपडेट भी तो होगा उस पेज में, वो कंटेंट को अपडेट करना और ये सब फाइल्स को लोड करना। तो ब्राउजर का काम आपको समझ आना चाहिए यहाँ पे कि ब्राउजर का क्या मतलब होता है, ब्राउजर का रोल क्या होता है। उसके बाद हम समझते हैं, हमने ब्राउजर का रोल तो समझ लिया, बट इसमें जो मेन तीन कंपोनेंट थे, अब हम धीरे धीरे फ्रंट एंड स्पेसिफिक आते जाएंगे, क्योंकि हमको क्या पढ़ना है, html पढ़ना है। तो हम समझेंगे HTML, CSS, JavaScript का क्या मतलब है, और उसके बाद इसके बाद पूरा रेस्ट ऑफ द वीडियो हम सिर्फ html में मोटा-मोटा कॉन्सेंट्रेट करेंगे। तो सबसे पहले एक एनालॉजी समझिए, किसी भी वेबसाइट में ये तीन मेजर कंपोनेंट्स होते हैं, HTML, CSS, JavaScript। तो मान लीजिए html क्या है, html एक ब्लैंक कार की तरह है। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं क्या है, एकदम कार का जो एकदम शेल होता है, बॉडी होती है, फ्रेम होता है, उसकी तरह। यानी ये क्या बताता है कौन सी चीज़ कहाँ होगी, इंजन की जगह कहाँ पे है, ये बोनट है, कहाँ डोर्स होंगे, कहाँ विंडोज होगी, कहाँ छत होगी, कहाँ डिग्गी होगी, कहाँ टायर लगेंगे। html एक वेब पेज में इसी तरह से काम करता है। यानी html डिफाइन करता है स्ट्रक्चर, कहाँ पे हेडिंग आएगी, कहाँ पर नॉर्मल पैराग्राफ आएगा, अभी हम समझेंगे वो सब कैसे करते हैं, बट कहाँ वीडियो दिखाना है, कहाँ क्या दिखाना है, इसको लुक से इतना मैटर फर्क नहीं पड़ता। जैसे आप देखिए कार अच्छी अच्छी तो नहीं लग रही है, यानी इसको लुक से फर्क नहीं पड़ता, इसको सिर्फ डिफाइन करना है स्ट्रक्चर। तो html ने क्या किया, यहाँ पे स्ट्रक्चर डिफाइन किया, लेआउट डिफाइन किया, कहाँ टेक्स्ट दिखाना है, इमेजेस, लिंक्स और अलग अलग तरह के टैग्स इसमें एलिमेंट्स हम यूज करते हैं, वो हम आगे देखेंगे कि वो करते कैसे हैं। और हिरार्की मतलब ये एक के बाद एक चीज़ों को अरेंज करता है। हिरार्की का मतलब जैसे हम अपने फैमिली ट्री देखते हैं ना, दादाजी हैं, उसका पापा हैं, चाचा हैं, बुआ हैं, वही हिरार्की हमारी बनती चली जाती है, हम ट्री जो हम पढ़ते भी हैं। तो यहाँ पे क्या करता है, मान लीजिए डिफाइन करेगा ये फ्रंट पार्ट है, फ्रंट पार्ट में अलग अलग चीज़ें होंगी, इंजन की जगह जगह अलग होगी, टायर की जगह अलग होगी, अलग अलग चीज़ें होंगी, या यहाँ पे विंडो अलग होगी, डोर अलग होगा, तो उसके हिसाब से लेवल्स भी बनाता है। तो पहले मान लीजिए पेज को दो तीन लेवल में डिवाइड करेगा, फिर उनको फर्दर फर्दर डिवाइड करता रहेगा, चिल्ड्रन में, पेरेंट में, चिल्ड्रन में, चिल्ड्रन में, चिल्ड्रन में, इस तरह से। तो ये काम होता है मेनली html। CSS क्या करता है, CSS का मतलब होता है कास्केडिंग स्टाइल शीट्स। CS का CSS क्या करता है, CSS उसमें लुक देता है, यानी जैसे आप देखिए कार का इंटीरियर है, वो, वो उसमें लेदर लगाएगा या आपका सॉफ्ट टच मटेरियल लगाएगा, कहाँ क्या होगा, कहाँ कौन सा कलर होगा, क्या चीज़ सुंदर दिखेगी, तो वो सब काम करता है CSS आपके वेब पेज में। यानी कौन से टेक्स्ट का कलर क्या होगा, साइज क्या होगा, फॉन्ट क्या होगा, कहाँ क्या बैकग्राउंड कलर दिखेगा, कौन सी चीज़ कैसे एनिमेट होगी, ये सब चीज़ें हम क्या करते हैं CSS से करते हैं, कास्केडिंग स्टाइल शीट से। तो पहले जब html अपना स्ट्रक्चर डिफाइन कर चुका होता है, उसका CSS क्या करता है, CSS उसमें लुक्स डालता है, उसको सुंदर बनाता है। थोड़ी बहुत लेआउटिंग भी आप CSS से करते हैं, काफ़ी हद तक एक्चुअली आजकल लेआउटिंग भी CSS से करते हैं, यानी पोजीशंस भी काफ़ी हद तक CSS डिफाइन करता है पेज पे, क्योंकि वो आपके पेजेस आजकल ऐसे होते हैं काफ़ी डायनेमिक होते हैं, चीज़ें अपनी जो जगह है वो स्विच करती रहती हैं, तो वो भी हम जनरली CSS से करते हैं। और CSS काम कैसे करता है, देखिए इसके पास होते हैं सेलेक्टर्स, और सेलेक्टर्स क्या करते हैं, स्पेसिफिक html एलिमेंट्स को टारगेट करते हैं। यानी अब आपको कलर डिफाइन करना है तो कलर डिफाइन करना किसका है, वो html ऑलरेडी डिफाइन कर चुका है, तो ये बोलेगा html ने जो वो वाला एलिमेंट डिफाइन किया है उसका ये कलर कर दो, या उसका ये साइज कर दो, उसका ये फॉन्ट कर दो, तो वो टारगेट करता है स्पेसिफिक html एलिमेंट्स को। अब लास्ट में समझते हैं JS। JS क्या करता है, JS मान लीजिए आत्मा है, JS वो काम करती है जो वेब पेज को फंक्शनिंग बनाता है, उसमें जान फूकता है। तो देखिए गाड़ी का क्या हुआ, पहले हमने स्ट्रक्चर बनाया था, फिर हमने इंटीरियर बनाया, और अब फाइनली क्या हुआ, हमारी सुपर कार जो एकदम चलने के लिए तैयार है, दौड़ रही है। जावास्क्रिप्ट भी वही करता है। जावास्क्रिप्ट क्या है, आप जब भी कोई क्लिक करते हैं उसको हैंडल करना, जो भी इस तरह से सबके काम है, इंटरेक्टिविटी जो है यूजर से, या चीज़ें जो मूव हो रही हैं, आपकी वीडियो प्ले हो रही है, ये सब काम कौन करता है, जावास्क्रिप्ट करता है।
एक बात यहाँ इंपॉर्टेंट समझने के लिए है आपके नोट्स के लिए कि जावा का एक्चुअली जावास्क्रिप्ट का एक्चुअली जावा से कोई मतलब नहीं है। ये बस एक नाम की बहुत लंबी कहानी है कि कैसे जावास्क्रिप्ट का नाम भी जब जब वो स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज उन्होंने बनाई तो उन्होंने उसका नाम जावास्क्रिप्ट रखा। बट ये बात ध्यान रखिएगा कि इसका जावा से कोई मतलब नहीं है। काफ़ी बच्चे मैंने देखा इस चीज़ से कंफ्यूज रहते हैं, उनको ऐसा लगता है कि जावास्क्रिप्ट के अंदर भी जावा ही लिखी जाएगी। क्या करता है, इंटरेक्टिविटी करता है, पेज को रीलोड करना, ऑल्टर करना, वो सब करता है और यूज़र के एक्शंस को रिस्पॉन्ड करना, है ना। और साथ साथ जैसे भी मैंने बोला था कि जब क्लाइंट साइड में कोड लिखते हैं, कुछ सर्वर का डेटा चाहिए तो सर्वर से मांग लेते हैं, वो मांगना, डेटा लेके आना, उसको कन्वर्ट करना, फाइनली दिखाना, वो सब काम भी जेएस का होता है। तो फेच फेच करना और इन्फॉर्मेशन को सेंड करने का काम भी जेएस ही करता है। अब जल्दी से हमारा लेवल जीरो खत्म हो गया, इसका रिवीजन देख लेते हैं। हमने क्या क्या देखा, हम पहले आईडी देखा, आईडी का आईडी होता क्या है, इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट एनवायरनमेंट, उसकी ज़रूरत क्या है, उसको हमने सेलेक्ट किया कि html के लिए बेस्ट आईडी आईडी हमारा कौन सा है, उसको इंस्टॉल किया, सेटअप किया, उसके अंदर एक्सटेंशंस को हमने इंस्टॉल किया। उसके बाद जब हमने बेसिक्स पढ़ना स्टार्ट किया तो हमने पढ़ा क्लाइंट और सर्वर साइड में क्या डिफरेंस है, front end back end full stack में क्या डिफरेंस है, ब्राउजर का हमने रोल समझा, ब्राउजर क्या करता है, कैसे डाउनलोड करता है, और individual H T M L, C S S, JavaScript हमने एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल से समझे गाड़ी के, यानी फ्रेम जो है वो html है, उसके अंदर लुक्स इंटीरियर जो है वो सी एस एस है, और जे एस, जे एस क्या है, मान लीजिए उसका इंजन है जो उस गाड़ी को एक्चुअली चलाता है, फंक्शनिंग बनाता है, यूजर के इनपुट्स पे रिस्पॉन्ड करना है, यानी यूजर ब्रेक दबाए तो रुकना है, यूजर अगर एक्सेलेटर दबाए तो चलना है, स्टीयरिंग घुमाए तो मुड़ना है, तो वो सब काम जे एस का हुआ। तो यहाँ हुआ हमारा लेवल जीरो रैप अप। जल्दी से चलते हैं लेवल वन की तरफ और उसमें हम देखते हैं html के बेसिक्स को। ऑलराइट, तो हम जल्दी से शुरू करते हैं लेवल वन, जिसमें हम क्या पढ़ेंगे, html बेसिक्स। इसका क्या मतलब है, हमने पहले लेवल की तरह यानी लेवल जीरो की तरह यहाँ भी लेवल वन को भी दो मोटा मोटा चैप्टर्स में डिवाइड किया है। पहले क्या करेंगे हम स्टार्टिंग अप, और दूसरे में क्या करेंगे html के बेसिक्स देखेंगे। तो स्टार्टिंग अप में दोस्तों हम क्या करेंगे, पहले हम टेक्स्ट एडिटर यूज़ करके देखेंगे। तो हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि क्या आईडीई यूज़ करना कंपलसरी है, जो वीएस कोड हमने सेटअप किया क्या वो यूज़ करना कंपलसरी है, या नॉर्मल टेक्स्ट एडिटर से भी हम html का कोड लिख सकते हैं। लाइफ थोड़ी सी डिफिकल्ट होगी, बहुत थोड़ी देर के लिए करेंगे, पर मैं आपको दिखाऊंगा कि वो भी कैसे पॉसिबल है। उसके बाद जब हम बेसिक्स ऑफ html पे जाएंगे तो हम अपना वीएस कोड पे आके फिर प्रॉपर अपना html सीखना शुरू करेंगे, html के बेसिक्स देखना शुरू करेंगे। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। अभी हम क्या करेंगे, पहले देखिए स्टार्टिंग अप में हमने सबसे पहले क्या करना है, टेक्स्ट एडिटर से यूज़ करेंगे। तो यहाँ नोट्स के लिए मैंने आपके सब बना के दिया है ताकि आप बाद में भी देख पाओ, खुद से प्रैक्टिस बाद में कर पाओ। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, एक फोल्डर बना रहे हैं फर्स्ट प्रोजेक्ट नाम का, उसके अंदर नोटपैड खोलेंगे, एक फाइल बनाएंगे इंडेक्स डॉट html नाम की, कुछ सैंपल कोड इसमें कॉपी करेंगे और एक बार चला के देखेंगे ये ब्राउजर में चल रहा है या नहीं। अभी सिर्फ स्टेप्स फॉलो करते जाना है, समझना नहीं है कि फाइल का नाम इंडेक्स डॉट html ही क्यों रखना है, सैंपल कोड कहाँ से आया, वो सब हम धीरे धीरे देखेंगे और समझ जाएंगे। तो चलिए जल्दी से चलते हैं अपने डेस्कटॉप पे। यहाँ सबसे पहले क्या बनाते हैं, एक फोल्डर बनाते हैं, न्यू फोल्डर, इसका नाम मैं रख देता हूँ फर्स्ट प्रोजेक्ट, ठीक है। ये कर लिया, इसको खोल लीजिए। उसके बाद फिर हमको दूसरा क्या करना है, अपना खोलना है टेक्स्ट एडिटर विंडोज़ का। तो ये क्या होता है, नोटपैड। आप अगर मैक पे हैं किसी और चीज़ पे हैं तो जो भी आपको दिख रहा है, जो भी आपको सही लगता है वो खोल लीजिए। नॉर्मल टेक्स्ट एडिटर यहाँ पे मैं आ गया। अभी देखिए यहाँ मैंने क्या करके रखा है, कुछ कोड मैंने सैंपल कोड पहले से कॉपी करके रखा है। अब ये कोड कहाँ से आया सर, इसका क्या मतलब है, अभी आप ये क्या लिख रहे हैं, ये सब भूल जाइए। ये सब हम धीरे धीरे देखेंगे। कोड याद करना पड़ता है या खुद से जनरेट हो जाता है, कैसे हम रखेंगे वो नहीं देखना। भी ये समझिए ये एक वैलिड html का कोड है जो अभी यहाँ पे है, हम बस इसको देख रहे हैं, इसको सेव करके चलाते कैसे। तो मैंने मान लीजिए लिख दिया this is my first HTML code और ये मैं कर देता हूँ बंद। अभी आपको ही नहीं देखना है कि ये कहाँ से आया। उसके बाद मेरे को क्या करना है, मेरे को इसको सेव करना है। तो मैं करता हूँ सेव एज। कहाँ हम सेव करेंगे, अपने फर्स्ट प्रोजेक्ट के अंदर सेव करेंगे। ध्यान रखिएगा एज टेक्स्ट फाइल सेव नहीं करना है, यहाँ ऑल फाइल्स करेंगे। और यहाँ मैं इसका नाम क्या रखूँगा, जैसे हमने नोट्स में लिखा है index dot H T M L. इसका नाम यही क्यों है, इस पर भी पूरी स्लाइड होगी, पूरा डिस्कशन करेंगे। अभी इसका नाम index dot H T M L रख के सेव कर देंगे और ये फाइल मैं यहाँ से बंद कर देता हूँ। अभी देखिए कमाल क्या हुआ, फर्स्ट प्रोजेक्ट के अंदर ये फाइल तो आ गई, पर यहाँ पर आइकन कौन सा दिख रहा है, आइकन दिख रहा है क्रोम का। यानी ये बात समझ चुका है कि ये क्या है, ये एक ब्राउजर वाला, ये ये जो फाइल है इसको ब्राउजर आउटपुट इसका सही दिखा सकता है, यानी ये क्रोम में ही खुलने वाला है। देखिए डबल क्लिक करके इसको खोलते हैं, ये बोल रहा है बोल रहा है काहे में खोलना है, मैं बोल रहा हूँ क्रोम में ही खोलना है। ऑलवेज क्रोम कर दिया, ये एक्चुअली दूसरी स्क्रीन पे खुल गया, इसको मैं इधर ले आता हूँ। देखिए क्या खुल गया है यहाँ पर, ये मेरा HTML पेज खुल गया। देखिए ऊपर क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है index dot H T M L. हम, हमने जो रखा है फर्स्ट प्रोजेक्ट नाम से डेस्कटॉप के ऊपर वो खुल गया है और यहाँ पे एक अच्छा सा हेडिंग बन के आ गया है जिसका नाम क्या है, this is my first H T M L code. तो दोस्तों इससे हमको पता क्या चला, इसको इससे हमको पता ये चला कि I D E use करना कंपलसरी नहीं है। I D E use करने से हमारी लाइफ ईजी हो जाती है। बट मैं नॉर्मल भी अगर टेक्स्ट फाइल खोल के उसमें भी dot index dot H T M L नाम की फाइल बना दूँ या किसी भी by the way dot H T M L file बना दूँ तो मेरा वो कोड चल जाएगा। तो यहाँ मेरा ये फर्स्ट प्रोजेक्ट जो है यहाँ बन के तैयार हो गया। प्रोजेक्ट क्या है, बस एक फाइल हमने इसके अंदर बनाई है, बट फिर भी ये मेरा डेस्कटॉप पे बनकर तैयार हो गया। तो देखिए ये हमने जो यहाँ स्टेप्स लिखे हुए थे ब्राउजर में चला के देख लिया कि क्या चल रहा है, मेरा एकदम मस्त चल रहा है। जो मेरा HTML कोड है वो जो हमारा ब्राउजर है उसने हमने क्या बात की थी, वो पहले एक फाइल लेता है, उसको रेंडर करता है और दिखाता है। तो उसने हमारे कोड में से ये निकाला कि ये हेडिंग मेरे को दिखाना है और उसको दिखा दिया। वो हम ब्राउजर को अलग अलग चीज़ें कैसे बताएंगे वो धीरे धीरे हम देखते हैं। एक बात यहाँ पर भी साथ में समझने की ये है कि हमने नाम डॉट एच टी एम एल रखा, बट कई जगह आपको नाम डॉट एच टी एम भी मिल सकता है। तो ये दोनों ही एक्सटेंशंस वैलिड हैं। हालांकि जो HTML है वही मोस्ट कॉमनली यूज्ड एक्सटेंशन है। ये ऑल ब्राउजर्स पे अक्रॉस चलता है, वाइडली रिकॉग्नाइज्ड और सपोर्टेड है, और जनरली हर जगह आपको file name 99% of the time HTML ही मिलेगा आज की तारीख में। पहले एच टी एम भी थोड़ा सा चलता था बैकवर्ड कंपैटिबिलिटी की वजह से, तो इसलिए इस यहाँ आपको बताने का बस मेन कारण ये है कि कहीं डॉट एच टी एम दिखे तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। एच टी एम भी HTML फाइल ही है, वो पहले यूज़ हुआ करता था, अभी आजकल सिर्फ आपको HTML पे ही ध्यान देना है। इसके बाद हम क्या करेंगे, अब जो हमने अपना प्रोजेक्ट अभी अभी बनाया है इसको हम जाके काय में खोलेंगे, अपने वी एस कोड में खोलेंगे। तो वापस आ जाते हैं यहीं पे वी एस कोड अपना खोल लेते हैं। ये मेरा वी एस कोड खुल गया बहुत सुंदर वेलकम पेज के साथ। अभी हमको क्या करना है, देखिए यहाँ पे क्या है, ओपन फोल्डर बटन आ रहा है। अगर ये आपको नहीं भी दिख रहा है, एक्सप्लोरर के अंदर ही आता है, अगर आपको ऐसे दिख रहा है तो यहाँ से एक्सप्लोरर खोल लेंगे। अगर ये नहीं भी दिख रहा है तो फाइल पे भी जाके आप ओपन फोल्डर कर सकते हैं। तो सपोज मैंने फाइल पे जाके ओपन फोल्डर कर दिया। अभी कहाँ पे जाना है हमको, हमको जाना है डेस्कटॉप पे। मैं डेस्कटॉप पे जाता हूँ, ये मेरा फर्स्ट प्रोजेक्ट है, इसको मैं यहाँ करके सेलेक्ट फोल्डर कर देता हूँ। देखिए सुंदर सा मेरा प्रोजेक्ट खुल गया है। बोल रहा है आप इसको ट्रस्ट करते हैं नहीं, डेस्कटॉप पे पता नहीं क्या क्या पड़ा हुआ है, ट्रस्ट नहीं करता, तो मैं बोल रहा हूँ डेस्कटॉप पे जो भी है मैं सब ट्रस्ट करता हूँ, ये मेरा ही कोड है, आप इसको चलने दीजिए। अभी यहाँ पे क्या करता हूँ, वेलकम पेज को मैं इसको बंद कर देता हूँ। अभी मेन ध्यान आपको यहाँ पे देना है। देखिए मेरा फर्स्ट प्रोजेक्ट वाला जो फोल्डर है वो खुल गया है और इसके अंदर index dot H T M L नाम की फाइल यहाँ पर सुंदर सी दिख रही है। इसको मैं खोलूंगा, आप देखिए क्या हुआ, जो हमने पहले I D E के एडवांटेजेस पढ़े थे, ये मेरा देखिए जो जितना भी मेरा यहाँ पर कोड लिखा हुआ है, अभी कोड नहीं समझना है, बट मेन समझने की बात है, देखिए हाईलाइटिंग शुरू हो गई है, मेरा यहाँ पर पूरा पेज बन के तैयार हो गया है। यहाँ से इसको कैसे रन करेंगे, अगली समझने की बात यह है कि यहाँ से इसको कैसे रन करेंगे। तो अब मैं यहाँ पे आऊँगा, अभी देखिए हमने जो एक्सटेंशन अभी इंस्टॉल किया था लाइव सर्वर के नाम से, किस नाम से, लाइव सर्वर के नाम से, वो यहाँ पर दिखना शुरू हो गया है। यहाँ पर देखिए क्या दिखा रहा है, ओपन विद लाइव सर्वर। तो मैं जैसे ही करता हूँ ओपन विद लाइव सर्वर, अभी देखिए पूछ रहा है तो मैं बोल रहा हूँ भाई प्राइवेट नेटवर्क में भी एक्सेस दे दो, अलाउ एक्सेस। अभी ये क्या हुआ, ये मेरी दूसरी स्क्रीन पर खुल गया, मैं इसको वापस यहाँ ले आता हूँ। देखिए अभी क्या हुआ, ये मेरा लोकल सर्वर चलना शुरू हो गया है। जिन लोगों को पता है अच्छी बात है, नहीं पता है 127.0.0.1 जो आईपी होती है उसका मतलब होता है लोकल एड्रेस, यानी ये किसने सर्वर चला दिया है जो आपकी मशीन पे ही सर्वर भी बन रहा है। तो आप मान लीजिए इतना कोडर आप बन गए हैं कि अपनी मशीन में सर्वर कैसे बनाना है ये आप सीख गए हैं। आपकी मशीन में सर्वर बन गया है, ये पोर्ट नंबर होता है 5500, इसको इग्नोर कर दीजिए, कम्युनिकेशन के लिए यूज़ होता है। और हमने कौन सी फाइल उसमें खोल ली, index dot H T M L file खोल ली, और ये मेरा क्या दिख गया, this is my first H T M L code यहाँ पर सुंदर सा दिख रहा है। अभी देखिए अगर मैं क्या करूँ, दूसरी चीज़ काम करते हैं, इसको एक नए डेस्कटॉप में डाल लेते हैं, ठीक है, ताकि हम ये बार बार आकर यहाँ पर चेक कर पाएँ। मैं वापस आता हूँ, देखिए ये, ये क्या कर रहा है, सिर्फ इतना हेडिंग को बना रहा है। तो अगर मैं इस HTML को फर्स्ट को अगर मैं यहाँ पर सेकंड कर दूँ और मैं जैसे ही ये फाइल सेव करूँगा, देखिए मैं जैसे ही यहाँ के देखूंगा ये ऑलरेडी मेरा चेंज हो चुका है। This is my second HTML code. तो जैसे ही आप फाइल सेव करोगे ये चेंजेस रिफ्लेक्ट हो जाएंगे। लाइव सर्वर जो है वो आपके लिए यही काम कर रहा है। क्या कर रहा है, आप यहाँ पर अपना कोड लिखिए, एक बार आपने अगर इसको लाइव सर्वर से चला लिया, उसके बाद आप जो, जो जैसे ही यहाँ पर कोड लिख के HTML का कोड लिख के सेव करेंगे, यहाँ पर वो आपके जो ब्राउजर विंडो आपकी खुली हुई है जो इस सर्वर से कनेक्टेड है, अपने आप ही वो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाएगा। तो ये हमने सीख लिया ये कैसे करना है। हमारा प्रोजेक्ट जो है वी एस कोड में खुल गया, मस्त एकदम अच्छा मज़ा आ रहा है। अब बात ये समझते हैं कि सर इसका नाम इंडेक्स डॉट HTML क्यों रखा है, इसका नाम मैंने कुछ और क्यों नहीं रखा। देखिए फैक्ट बात यह है, अगर आप यहाँ नाम इसका कुछ और भी रखते तो वो चल जाता, बट ये एक अच्छी कन्वेंशन है। तो ये अच्छी कन्वेंशन क्यों है, ये क्या होता है जनरली, देखिए जैसे आपने डाला गूगल डॉट कॉम, आप अपने ब्राउजर में खोलना चाहते हैं, आप कहीं और कुछ खोलना चाहते हैं, तो ब्राउजर को कैसे पता चलेगा, उस सर्वर से तो बहुत सारी फाइल्स आई, ब्राउजर को कैसे पता चलेगा कि सबसे पहले कौन सी फाइल दिखानी है। तो ये एक इन जनरल कन्वेंशन है कि वेबसाइट का जो पहला पेज होगा उसका नाम हमेशा index, index dot H T M L होगा और ये डायरेक्टली रूट डायरेक्टरी के अंदर ही पड़ा हुआ होगा। तो जैसे ही ब्राउजर किसी वेबसाइट पर जाएगा वो उसके रूट फोल्डर के अंदर जाएगा और वहां से इंडेक्स डॉट HTML को उठा के ले आएगा। आपकी बाकी बहुत सारी HTML की फाइल्स हो सकती हैं एक प्रोजेक्ट में, जैसे आप वेबसाइट बनाते हैं मल्टीपल अलग-अलग पेजेस होते हैं, कॉन्टैक्ट पेज अलग होता है, कोई पेज अलग होते हैं, वो सब आप पेज बना सकते हैं, बट वो सब लिंक्ड कहाँ से होने चाहिए, इंडेक्स डॉट HTML से लिंक्ड होने चाहिए। इसको अवॉइड करने के भी तरीके होते हैं, आप अलग से बता सकते हैं ब्राउजर को कि नहीं मेरा मेन पेज ये नहीं है कुछ और है, उसके तरीके होते हैं, बट वो कोई, कोई यूज़ नहीं करता है। हमेशा जो जनरल क्या होता है, फर्स्ट पेज जो होता है वो आपका इंडेक्स डॉट HTML ही होता है। इसके अदर फायदे ये भी हैं कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में, SEO में भी आपका जो इंडेक्स पेज में कंटेंट है उसको सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है, क्योंकि उनको लगता है जो भी आपने अपने होम पेज पे डाला है वो आपका सबसे इंपॉर्टेंट कंटेंट है, आपकी वेबसाइट जनरली उसी कंटेंट के बारे में होगी। तो इसलिए index dot H T M L S E O के पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है और एक स्टार्टिंग पॉइंट की तरह सर्व होता है जितने भी आपके, अ, अ, जो भी आपका सर्वर होता है जब वो सर्व करता है आपकी फाइल्स तो स्टार्टिंग पॉइंट की तरह ट्रीट होता है उसमें। और एज फॉल बैक यूआरएल भी आप बोल सकते हैं, यानी कई बार जब कोई और पेज खोल रहे होते हैं नहीं खुलता है, एरर पेज खुलता है, तो उसमें भी आप फॉल बैक लगा सकते हैं कि अगर यूजर मेरा कोई ऐसा पेज खोलने की कोशिश कर रहा है जो मेरी वेबसाइट पे नहीं है तो वो तो मैं उसको नहीं दिखा सकता, कम से कम अपना index dot H T M L page ही दिखा दूँ, तो उस केस में भी ये यूज़ होता है। एक चीज़ मैं यहाँ आपको फिर से दिखा देता हूँ, यानी अगर हम अपने प्रोजेक्ट में वापस जाएँ और मैं क्या करूँ, इस index dot H T M L का नाम मैं क्या कर दूँ, मैं इसको चेंज कर देता हूँ, यहाँ पर आया मैं रीनेम और इसको मैं कर देता हूँ P O P dot H T M L. ठीक बात है। अभी अगर मैं क्या करूँ, मैं वापस जाऊँ अपने सर्वर पे, तो देखिए लाइव सर्वर में क्या दिखा रहा है, can not get H T M L. मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ आपको ताकि अच्छे से दिखे। देखिए क्या दिखा रहा है, can not get index dot H T M L. यानी इस सर्वर ने तो यही मान के चला कि भाई मेरे को index dot H T M L file खोलनी है। आपने जैसे ही इसको रिफ्रेश किया तो ये बोल रहा है भाई मेरे को index dot H T M L नहीं मिल रही है, तो हमको अलग से डिफाइन करना पड़ेगा। इसलिए यहाँ पे क्या दिखा रहा है, कैन not get. Gate क्या होती है, प्रोटोकॉल होती है डेटा ले लेके आने की, वो भी आप छोड़ दीजिए, बट मेनली पॉइंट ये बोल रहा है भाई मैं वहाँ से जाके index dot H T M L नहीं ला पाया, ये किस तरह का प्रोजेक्ट है जिसमें index dot H T M L नहीं है, इसको नहीं समझ आ रहा है। तो यहाँ आपको समझ आती है इंपॉर्टेंस की index dot H T M L की इन जनरल हमारे लिए यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंस है। इसको थोड़ा सा वापस कर लेते हैं इधर, ठीक है। तो ये हमने समझ लिया इंपॉर्टेंस ऑफ इंडेक्स, जो हमारी index dot H T M L file है इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। अब हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट लेवल पे, जिसमें अब हमने टेक्स्ट एडिटर से करना सीख लिया। अब हम आके क्या देखेंगे, अब हम अपने आईडीई में देखेंगे और html के जो बेसिक्स हैं उनको हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे। तो इसके अंदर हम क्या देखेंगे, सबसे पहला इंपॉर्टेंट पार्ट जो है 2.1 क्या है, वो है टैग्स। यानी html के पेज के अंदर जो भी कुछ है वो सब क्या होते हैं, टैग्स की फॉर्म में होते हैं। यानी html का जो एलिमेंट्स हैं, html page के अंदर जो एलिमेंट्स हैं, जो कंपोनेंट्स हैं, उनको क्या बोला जाता है, टैग्स बोला जाता है। और वो कैसे दिखते हैं, वो देखिए ऐसे दिखते हैं जैसे आपको यहाँ पर दिख रहा है। तो क्या होता है, एक ओपनिंग टैग होता है, एक क्लोजिंग टैग होता है। अभी हम स्पेसिफिकली पढ़ेंगे कि ये पी का यहाँ पर क्या मतलब है, बट आपको क्या देखना है, ओपनिंग टैग कैसे होगा, दो एंगल ब्रैकेट्स होंगे, इसके अंदर क्या होगा, ओपनिंग टैग होगा। क्लोजिंग टैग कैसे होगा, पहले फ्रंट स्लैश होगा, उसके बाद जो यहाँ पर लिखा हुआ था पी लिखा हुआ तो यहाँ पर पी होगा या बंद होगा। यानी ये हम बोलेंगे पैराग्राफ ओपनिंग टैग, यानी पी ओपनिंग टैग, ये होगा पी क्लोजिंग टैग, और इसके बीच में क्या होगा, मेरा कंटेंट होगा। यानी जनरली पैराग्राफ के लिए इसको यूज करते हैं, तो मान लीजिए बोल रहा हूँ my cat is very grumpy, मैंने इसके बीच में बोल दिया, तो ये क्या हो गया, मेरा एक ओपनिंग टैग हो गया, कंटेंट हो गया, क्लोजिंग टैग हो गया, और उस पूरे को क्या बोलते हैं, एक html एलिमेंट बोलते हैं। तो यहाँ हमने दो चीज सीखी, टैग क्या होता है और एलिमेंट क्या होता है। टैग हुआ सिर्फ ये जो ओपनिंग टैग क्लोजिंग टैग है, उसके अंदर जब कंटेंट भी लगा देंगे तो पूरा यूनिट ये ओपनिंग टैग क्लोजिंग टैग और कंटेंट का मेरा क्या कहलाएगा, एलिमेंट कहलाएगा, एक html एलिमेंट कहलाएगा। तो एलिमेंट का यहाँ पे हमने क्या लिखा, element that are used to create a website are called HTML tags. तो यहाँ पे जो पूरा एलिमेंट है क्या बोले, बोला जाएगा, html टैग बोला जाएगा। दूसरी बात क्या है यहाँ समझने वाली कि टैग के अंदर देखिए क्या हो सकता है, कंटेंट भी हो सकता है और अदर html टैग भी हो सकते हैं। हमने सबसे पहले जब html की डेफिनेशन पढ़ी थी उसमें देखा था कि html पेज की हिरार्की क्रिएट करता है। हिरार्की कैसे क्रिएट होगी, जो मेन सबसे ऊपर जो होगा वो भी एक टैग होगा, उस टैग के अंदर और बहुत सारे टैग होंगे, उन टैग के अंदर और टैग्स हो सकते हैं। तो हर टैग के अंदर या तो कंटेंट होगा तो वो टैग खत्म हो जाएगा, वो जो टैग है बोलेगा भाई मेरे अंदर सिर्फ कंटेंट है, यही है, मेरे अंदर और कोई बच्चा नहीं है मेरा, तो मैं खत्म हो गया। अदरवाइज ऐसा भी हो सकता है कि उसके अंदर कंटेंट भी हो, टैग भी हो, मल्टीपल टैग भी हो, तो आपकी ऐसे पूरी हायरार्की बनती चली जाती है पेरेंट की और चाइल्ड की। और ये टैग जनरली किस लिए यूज़ होते हैं? टेक्स्ट डिफाइन करने के लिए, इमेजेस के लिए, लिंक्स के लिए, ऐसी बहुत सारी चीज़ों के लिए। तो हमको समझ आ गया कि टैग्स क्या होते हैं। उसके बाद आते हैं एमेट कैसे। अब ये जो हम, मैंने अभी आपको कोड कॉपी करके दिखा दिया था कि ये मैं अभी कॉपी करके लाया हूँ, अभी आप देखिए मत कि इसका क्या मतलब है, हम वो देखेंगे वो करना कैसे है। तो देखिए क्या करते हैं, जो वी एस कोड है ये बाय डिफॉल्ट हमको एक चीज़, एक यहाँ पर फंक्शनैलिटी देता है जिसको बोला जाता है एमेट। तो एमेट से हम क्या कर सकते हैं, बहुत सारा कोड जनरेट कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ साइड में देख भी रहे होंगे क्या लिखा है इसने, बैंग लगाया, ये एक्सक्लेमेशन का साइन लगाया, जैसे ही लगाया तो सजेशन आया और ये पूरा का पूरा कोड जनरेट होकर आ गया। तो ये नोट्स में आपको यहाँ देखने को मिलेगा ये कैसे चल रहा है, बट चलिए हम एक बार प्रैक्टिकली भी चलाकर इसको देख लेते हैं। तो ये जो मेरी pop dot H T M L file थी ये तो ऑलरेडी बनी हुई थी, तो हम यहाँ क्या करते हैं, अब यहाँ एक फोल्डर बना लेते हैं, ठीक है। एक फोल्डर बना लेते हैं जिसमें हम रखते हैं एच टी एम एल फाइल्स। यहाँ मेरी सारी एच टी एम एल फाइल होंगी, तो जो पॉप वाली हमारी फाइल है इसको उठाकर इसके अंदर मूव कर देते हैं, ठीक है। और ये एच टी एम एल के अंदर आ गई। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो मेरा ये प्रोजेक्ट है इसके अंदर एक और नई फाइल बनाते हैं हम, जिसका नाम क्या रख लेते हैं, इंडेक्स डॉट एच टी एम एल, ठीक है। ये मेरी फाइल हो गई, एक्चुअली इसने एच टी एम एल के अंदर बना दी, हम इसको बाहर मूव कर लेते हैं। ये मेरी बाहर आ गई, एच टी एम एल वाले फोल्डर को बंद कर देते हैं। अब देखिए फाइल मेरी एकदम ब्लैंक है, तो मैं क्या करता हूँ, पॉप को बंद कर देता हूँ। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको ये ठीक से दिख रहा है। तो इंडेक्स डॉट एच टी एम एल मेरी फाइल है। अब देखिए जैसे ही मैं यहाँ पे एक्सक्लेमेशन मार्क लगाता हूँ, क्या दिखा रहा है देखिए, ये एमेट एब्रीविएशन, यानी ये बोल रहा है भाई मैं कुछ कोड कंप्लीट कर सकता हूँ, आप कुछ चाह रहे हैं क्या। तो देखिए मैं बस इस पर आके क्लिक करता हूँ और मैं जैसे क्लिक करता हूँ तो जो कोड मैंने आपको वहाँ पर दिखाया था, जो कोड आपने देखा था, पूरा का पूरा यहाँ पर बनकर रेडी हो गया है, यहाँ पर बनकर तैयार हो गया है, बहुत अच्छे से हमको दिख रहा है। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ। तो देखिए पूरा का पूरा कोड जो है वो यहाँ पर इसने अपने आप ले आया, तो आपको इसमें से कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है। आप क्या सीख गए, आप क्या सीख गए कि ये मेरे को कोड जनरेट कैसे करना है। तो मैं जैसे ही एमेट लगाऊंगा, देखिए मैं एक बार फिर से इसको डिलीट करता हूँ, एमेट लगाऊंगा, एंटर दबाऊंगा, ये कोड अपने आप जो मेरा डिफॉल्ट कोड है अपने आप बनकर आ जाएगा। इसका क्या मतलब है अभी हम ये नेक्स्ट उसमें समझेंगे, बट इतना ही जनरेट करना इनफ है। देखिए मैंने इसको सेव कर दिया, मैं जैसे ही वापस अपने पेज पे गया और यहाँ के रिफ्रेश किया, हमने इसके अंदर कुछ अभी लिखा नहीं है, बॉडी के अंदर कुछ नहीं है, इसलिए अभी क्या हुआ, ये ब्लैंक पेज खुल गया, यहाँ हम जो लिखेंगे वो मेरे को दिखता रहेगा। तो ये हो गया मेरा एमेट्स के साथ हमको कोड जनरेट कैसे करना है। उसके बाद एक बार ये देखते हैं कि जो बेसिक पेज जनरेट हुआ था, जो हम अभी यहाँ पर देख रहे हैं बार बार, इसका मतलब क्या है। तो ये पेज मैंने एज इट इज़ उठा के कहाँ डाल दिया है, आपका नोट्स में डाल दिया है, ताकि आपको ये देखने को मिलता रहे। एक बार ये समझते हैं इसका मतलब क्या है। तो देखिए जो पहली वाली लाइन है, यानी ये टैग के अंदर हमने ओपनिंग, ये angle bracket, closing angle bracket, इसके अंदर क्या लगा है, exclamation doc type H T M L. ये लाइन क्या करती है, ये हमको, ये ब्राउजर को बताती है कि हमारा एच टी एम एल वर्जन क्या है। इससे उसको ही पता चलता है, ये मॉडर्न सिंटैक्स है, तो इससे उसको पता चलता है कि H T M L five version है। जो एच टी एम एल अभी हम पढ़ रहे हैं, पिछले काफ़ी सालों से यूज़ हो रही है।
एक जो मेजर अपडेट आया था ये HTML5 बोला जाता है इसको, और यही हम मतलब पढ़ने वाले हैं, सीखने वाले हैं, ये यूज़ होती है। तो सिर्फ इतना लिखने से, कहीं फाइव भी आपको लिखने की जरूरत नहीं है, डॉक टाइप HTML आपने लिखा तो समझ गया कि मॉडर्न सिंटैक्स है और ये HTML5 आपकी होने वाली है। तो ये पहले लाइन से सिर्फ यही होता है। उसके बाद आप देखिए क्या है HTML, देखिए opening tag, HTML closing tag. ये हमने देख लिया था कि अभी टैग्स का क्या मतलब है, ओपनिंग टैग आता है, क्लोजिंग टैग आता है। तो यहाँ पे देखिए क्या हुआ, ये ओपनिंग टैग आया, एंगल ब्रैकेट, एंगल ब्रैकेट, और इसी तरह यहाँ पर क्या आया, क्लोजिंग टैग आया, opening bracket, sorry angle bracket, angle bracket, और यहाँ पे स्लैश आ गया, यानी इस इसके पूरे बीच में जो भी है वो इसका कंटेंट है। तो ये क्या हुआ, ये एक एलिमेंट हो गया मेरा, ये क्या हुआ, ये एक एलिमेंट हो गया। HTML टैग किस टाइप का टैग है, देखिए इसके अंदर और टैग्स हैं। तो HTML टैग के अंदर क्या है, एक हेड टैग है, एक बॉडी टैग है, यानी इस टैग के अंदर कोई कंटेंट जो है वो कंटेंट आप अपने आप में क्या है, दो टैग्स हैं। देखिए यहाँ पे हमने क्या डिफाइन किया, जो HTML टैग होता है this is parent of all HTML tags या रूट एलिमेंट है ना। तो ये सिंगल एलिमेंट होता है, ये सभी का पेरेंट है, यानी आप ग्रैंड पेरेंट बोल लीजिए, आप बाबा आदम बोल लीजिए, आप कुछ भी बोल लीजिए, इसका मतलब सबसे ऊपर ये रहेगा, जो भी होगा सब कुछ इसके अंदर होगा, ब्राउजर को उससे पता चलेगा कि भाई ये मेरा पूरा का पूरा HTML है। अब ये हेड क्या है, हेड है parent of all meta data tags. अब मेटा डेटा का क्या मतलब है, मेटा डेटा का मतलब होता है जैसे आप किसी चीज के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देते हैं, जैसे मान लीजिए आप नई वॉशिंग मशीन खरीद के लाए, तो उसमें वॉशिंग मशीन तो आती है, साथ में बुकलेट भी आती है। बुकलेट में क्या होता है, उस मशीन के बारे में इंफॉर्मेशन होती है, तो उसको क्या बोल सकते हैं, वो मेटा डेटा है वॉशिंग मशीन के बारे में। यानी जब किसी डेटा का डेटा हो या किसी चीज के बारे में जब कोई डेटा हो तो उसको क्या बोला जाता है, मेटा डेटा। अब हालांकि जब कंप्यूटर साइंस की भाषा में इसको यूज करते हैं, टर्म्स में यूज करते हैं, तो हमेशा डेटा, कंप्यूटर साइंस में क्या होता है, सब कुछ डेटा ही होता है, तो डेटा के बारे में जो इन्फॉर्मेशन दे रहा हो उसको मेटा डेटा बोलते हैं। तो जो हमारे वेब पेज की इन्फॉर्मेशन है, जो वेब पेज के बारे में बताएगी, पेज का एक्चुअल कंटेंट नहीं होगा ये, बस ये पेज की एडवर्टाइजमेंट है, मान लीजिए पेज, पेज के बारे में बताएगी पेज के अंदर क्या क्या है, तो वो हेड में होगा, और जो एक्चुअल कंटेंट है वो कहाँ कहाँ जाता है, बॉडी के अंदर जाता है। देखिए क्या है, parent of all content tags, तो ये मेटा डेटा का पूरा पेरेंट होगा हेड, और ये जो एक्चुअल कंटेंट है उसका जो पेरेंट होगा वो होगा बॉडी। तो देखिए हेड के अंदर बाय डिफॉल्ट हम हमेशा क्या डिफाइन कर रहे हैं, बस एक टैग डिफाइन कर रहे हैं जिसका नाम है टाइटल। हमने जब वहां देखा, अगर मैं यहाँ आपको, आपको दिखाऊंगा जो इसने जनरेट करके दिया, इसने और भी जनरेट करके दिए हैं। अगर आप देख रहे हैं मेटा मेटा करके और भी चीजें डिफाइन कर रहा है, ये अभी हम आके देखेंगे इनका क्या मतलब है। बट यहाँ पे जब मैं आपको बेसिक HTML बता रहा हूँ, अगर आप वो नहीं भी लिखेंगे तो भी पेज आपका चल जाएगा। तो जैसे हम टाइटल मेनली बस डिफाइन करना चाहते हैं, यानी ये मेरे पेज का टाइटल है, ये माई फर्स्ट वेब पेज, ताकि ये मेरे को दिखता रहे। जनरली कहाँ पे दिखता है, जब हम यहाँ आ जाते हैं, जब हम ब्राउजर में चला रहे हैं, तो इन जनरल जब कोई क्रोम के अंदर देखता है, कहीं भी देखता है, तो ये पता चलता है कि भाई ये इसका पेज का टाइटल है, यानी माई फर्स्ट वेब पेज, ये मेन पेज टाइटल है। कहीं दिखेगा नहीं, बस आपके लिए डिफाइन करने के लिए कि मेरे पेज का टाइटल ये है। और बॉडी के अंदर हमने क्या किया, देखिए हमने एच वन हेडिंग लिखी है, ये भी हम देखेंगे कैसे करते हैं, बट एच वन का मतलब होता है हेडिंग, अभी आप इतना समझ सकते हैं। और ये मेरा एक कंटेंट है, मैंने यहाँ हेलो वर्ल्ड करके लिख दिया। तो ये हुआ मेरा एक बेसिक HTML पेज, जिसमें मैंने क्या दिखाया, मेन हुआ पेरेंट HTML टैग, उसके अंदर दो, एक हेड एक बॉडी, हेड के अंदर सारा मेटा डेटा, बॉडी के अंदर सारा कंटेंट। तो ये आपको समझ आ गया। ये जो अभी तक हम सिर्फ जनरेट करके दिखा रहे हैं, इसका एक्चुअली मतलब क्या है। देखिए यहाँ वही डॉक टाइप HTML जनरेट हुआ था, ये लैंग्वेज आई EN, हेड के अंदर क्या हुआ, मेरा सारा मेटा डेटा हुआ, कंटेंट अभी एम्प्टी है इसलिए आपने देखा पेज भी हमको ब्लैंक दिख रहा था, और ये मेरा हो गया HTML। देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर थोड़ा सा ये जो है ये पेज के बाहर जा रहा है मेरा, जो स्केल के बाद। तो इसमें एक हम सेटिंग यहाँ पर लगा सकते हैं। क्या होती है, VS कोड की एक सेटिंग होती है जिसका, जिसका नाम क्या होता है, टॉ, वर्ड रैप, यानी उससे क्या होता है ये नेक्स्ट लाइन में सब कुछ कोड आने लगता है। मैं अभी आपको वो भी दिखाऊंगा। तो देखिए जैसे मैं यहाँ पर आ जाता हूँ, ये शायद थोड़ा सा बड़ा हो गया है, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। देखिए गायब हो गया था। तो यहाँ आते हैं और हमको क्या सर्च करना है, व्यू के अंदर अगर हम जाएंगे तो देखिए यहाँ पर ये ऑप्शन दिखा रहा है वर्ड रैप का। तो जैसे ही आप वर्ड रैप करेंगे तो अभी तो देखिए बड़ा हो गया तो एनीवे दिख रहा है, बट अगर मैं इसको बड़ा बढ़ा दूँ, इसका साइज जो है वो बढ़ा दूँ, यानी मेरी स्क्रीन पर साइज कम बचे, देखिए क्या हुआ, ये लाइन नंबर फाइव ही चल रही है, बट इसने क्या किया, यहाँ से घुमा के इसको यहाँ पर शो कर दिया ताकि आपकी स्क्रीन पे शो होता रहे। यहाँ लाइन दो नहीं हुई है, एंटर नहीं दबाया, देखिए फाइव है, यहाँ ब्लैंक छोड़ दिया इसने, ये बोल रहा है कि फाइव को ही मैंने रैप करके इधर दिखा दिया है। तो अगर स्क्रीन छोटी है या एक लाइन में बहुत ज़्यादा कंटेंट हो गया है तो वर्ड रैप से क्या होता है, वो बाहर नहीं निकलता, आपको हॉरिजॉन्टल जो ये बार आता है मेरा वो आपको स्क्रॉल बार यूज़ नहीं करना पड़ता, सारा कोड आपको यहीं पर दिख जाता है। तो ये हो गया मेरा बेसिक HTML page. इसके बाद देखेंगे ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है M G, M D N documentation. ये अभी एक्चुअली खुल गया था, अभी मैं आपको वहाँ पर जाके दिखाऊंगा। बट बेसिकली क्या है, अगर आप एक अच्छे डेवलपर बनना चाहते हैं, अच्छा डेवलपर बनने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है डॉक्यूमेंटेशन समझना, क्योंकि देखिए फीचर्स रोज़ नहीं आते रहते हैं, टेक्नोलॉजीज रोज़ नहीं आती रहती हैं, किसको ट्रस्ट किया जाए। बाजार में जब आप जाएंगे, किसी भी वेबसाइट पर जाएंगे, कोई कुछ लिख रहा है, कोई कुछ लिख रहा है, कुछ चलता है, कुछ नहीं चलता है। कोई एक ट्रस्टेड जो चीज़ होती है वो हमेशा डेवलपर की होती है, यानी जिसने बनाया, जो उस पर डेवलपमेंट पे काम कर रहा है। मान लो आप एंड्रॉइड पे अगर आप काम कर रहे हैं तो आप डेवलपर डॉट एंड्रॉइड वेबसाइट पे जाएंगे, वहाँ जो उसने लिखा है वो होली ग्रेल है, वो सच है, वो एकदम सत्य है। तो इसी तरह जब आप HTML की बात करते हैं तो डेवलपर डॉट मोजिला ये एक ओपन सोर्स फाउंडेशन है। मोजिला जैसे आप जानते हैं ब्राउजर भी एकदम ओपन सोर्स फाउंडेशन है। तो उसमें डेवलपर्स डॉट मोजिला डॉट ऑर्ग में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर HTML की पूरी ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन मिलती है। थोड़ा सा सम, मतलब समझने में मुश्किल होती है, क्योंकि जो मतलब जब आप देखते हैं ना डिक्शनरी, अगर आप, आप मान लो कोई खोल के पढ़ेंगे तो समझने में क्या होता है, प्रॉब्लम होती है। कोई रेफरेंस बुक पढ़ते हैं तो समझने में प्रॉब्लम होती है, बट वो इसलिए क्योंकि उनको हर चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है, सब चीज़ एकदम ठीक से मिलती है। तो एक बार चलिए जरा यहाँ जाकर देखते हैं क्या है developer dot Mozilla dot com. तो यहाँ हम कर लेते हैं डेवलपर डॉट, देखिए अपने आप ही सजेस्ट भी करने लग गया डॉट कॉम। देखिए हम यहाँ पर कहाँ गए, एक्चुअली डॉट ऑर्ग था, देखिए उसने ऑटो कंप्लीट ऑटो ठीक कर दिया, तो आ गया रिसोर्सेज फॉर ऑल डेवलपर्स। यहाँ पर अगर आप एम डी एन के अंदर आके देखेंगे रेफरेंसेज, HTML का गाइड्स, अगर आपको देखना है कैसे HTML सीखना है वो सब भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो भी इसकी डॉक्यूमेंटेशन है, आपको मान लीजिए देखिए अलग अलग टैग्स के बारे में इसने पूरी इन्फॉर्मेशन दी है। अभी जैसे हम हेड टैग पढ़ के आए हैं तो हेड टैग खोल के देख लेते हैं, the document for header element. Head का मतलब क्या है, हेडर। तो देखिए क्या बोल रहा है, the head H T M L element contains machine readable information about the document. तो डॉक्यूमेंट के बारे में जो मशीन रीडेबल इन्फॉर्मेशन है उसको कहाँ डिफाइन करते हैं, हेड के अंदर डिफाइन करते हैं। इसके अंदर आपको इसके एग्जाम्पल्स मिलेंगे, सब कुछ यहाँ पर मिल जाएगा। तो आप पॉइंट ये है कि आपको ये समझ आना चाहिए कि मेरे को जब भी कोई चीज़ समझ नहीं आ रही है, अगर मेरे को किसी चीज़ के एग्जाम्पल्स देखने हैं, यूज़ कैसे हो वो देखना है, तो हमेशा आपको डेवलपर डॉट मोजिला डॉट ऑर्ग पे आकर देखना है। यहाँ तक आने का एक तरीका और है, जैसे अभी हमने क्या किया, हमने पूरा जो यू आर एल था ये जाके पेस्ट किया। आपको यहाँ आने की जरूरत नहीं है, आप क्या करिए अपने यहीं पे जाइए, जो हमारा आईडी है इसके अंदर देखिए, मान लीजिए मेरे को समझ नहीं आ रहा है हेड क्या होता है ना, तो मैं हेड के ऊपर जाके अगर होवर करूंगा, अपना माउस जाके रखूंगा, तो देखिए क्या दिखा रहा है ये, the head element represents a collection of meta data for the document. कहाँ से निकाला, ये बोल रहा है भाई, ये अपने आप बताने लग गया हेड का क्या मतलब, भाई तेरे को कैसे पता, ये बोल रहा है भाई मैंने तो एमडीएन से जाके देखा। तो अब यहाँ जाके डायरेक्टली एमडीएन क्लिक करेंगे ये अभी बोल रहा है भाई बाहर ले जा रहा है, ले जाऊँ क्या? मैंने कहा ले जाओ भाई। तो ओपन करेंगे तो देखिए क्या हुआ, यहाँ पर ये दूसरे में टैब खुल गई, ये वही टैब खुल गई जहाँ भी हम पहुँचे थे। तो आपका जो आईडीई है वो आपको डायरेक्टली ऐसी जगह पर ले जाएगा जहाँ से आप उस चीज़ की पूरी की पूरी डॉक्यूमेंटेशन जाकर समझ सकते हैं। आप जिसमें भी जाएंगे, देखिए टाइटल में जाएंगे तो टाइटल की बताने लगा, यहाँ क्लिक करके जाएंगे तो टाइटल की डेफिनेशन पे पहुंच जाएंगे, बॉडी पे जाएंगे तो बॉडी पहुंच जाएंगे। जिस भी चीज़ आपको समझ नहीं आ रही, कैर सेट आपको समझ नहीं आ रहा, कुछ भी अगर आपको यहाँ पर मेटा आपको समझ नहीं आ रहा, आप जहाँ जाएंगे उसकी पूरी की पूरी डॉक्यूमेंटेशन आपको यहाँ पढ़ने के लिए मिल जाएगी। और ये हमेशा अपडेट अप टू डेट रहती है, आपको ये समझने की जरूरत नहीं है कि पुरानी है क्या क्या है, तो ये हमेशा एमडीएन डॉक्यूमेंटेशन को ही हमको ट्रस्ट करना है। अब आ जाते हैं कमेंट्स पे। देखिए कोड का एक सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है कमेंट भी, क्योंकि जब हम अपना कोड लिखना शुरू करते हैं तो कई बार ऐसा होता है बीच में हमको कहीं कुछ छोड़ना है, कहीं आपने कुछ मान लीजिए हैक मार दिया है या आपको वापस आके उसको रिविजिट करना है, या कोड जनरली जब लिख, लिखते हैं तो वो सिर्फ मशीन के समझने के लिए नहीं लिखा जाता है, वो इसलिए भी लिखा जाता है कि बाकी डेवलपर्स भी उसको समझ सकें जब आप एक टीम में काम कर रहे हैं। तो मान लीजिए कहीं आपने कुछ कॉम्प्लेक्स लिखा या कुछ ऐसा लिखा जो एकदम से समझ नहीं आ रहा है, तो वहाँ भी हम क्या कर सकते हैं, कॉमेंट छोड़ सकते हैं, ताकि जो आके उसको कोड को पढ़े वो पहले वो कमेंट भी पढ़ ले। तो कमेंट का क्या मतलब है, कमेंट एक ऐसी चीज़ होती है जिसको जो कंपाइलर को नहीं दिखती, जो मशीन को नहीं दिखती। मशीन जैसी कमेंट पे आएगा तो उसको छोड़ देगा, आगे बढ़ जाएगा। कमेंट किसके लिए होता है, टारगेट ऑडियंस जैसे बोला जाता है। कमेंट कौन है, किसके लिए लिखा जा रहा है, मशीन के लिए नहीं लिखा जा रहा, सामने वाले ह्यूमन के लिए लिखा जा रहा है या अपने लिए लिखा जा रहा है बाद में रेफरेंस के लिए। कोड हम किसके लिए लिखते हैं, मशीन के लिए लिखते हैं, ताकि ब्राउजर मान लीजिए उसको समझ सके। क्रोम जब कमेंट देखेगा तो उसको वो इग्नोर कर देगा। तो कमेंट किस लिए होता है, हमारी आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए। वहाँ कोड में अगर आप कुछ अलग लिख रहे हैं तो वहाँ डाल दें। तो वो एक सिंगल लाइन में भी लिख सकते हैं, आप मल्टी लाइन में भी लिख सकते हैं। तो कैसे लिखते हैं, देखिए यहाँ ये देखिए, तो हम ये क्या कर रहे हैं, ओपनिंग ब्रैकेट मेरा आया, एंगल ब्रैकेट, बैंग का हाई वो साइन लगाएंगे, दो डैश देंगे, ये हो गया इसका ओपनिंग कमेंट। और क्लोज कैसे होगा ये, दो हाइफन और क्लोजिंग ब्रैकेट, उल्टा हो गया। जब हम नॉर्मल टैग करते थे तो क्या करते थे, स्लैश और इसके साथ इधर बंद करते थे, और यहाँ देखिए क्लोजिंग भी नहीं है, तो यहाँ क्या है, ये ओपनिंग है, क्लोजिंग है, सिंगल टैग है, एक टैग के अंदर ही सब कुछ आ रहा है। किस लिए हेल्पफुल होता है, कोड ऑर्गेनाइजेशन के लिए और सिंगल लाइन और मल्टी लाइन के लिए। और ये क्या होता है, कभी भी नहीं दिखता। तो देखिए यहाँ पे हम दिखा रहे हैं सिंगल लाइन कमेंट कैसे लिखना है और मल्टी लाइन कमेंट कैसे लिखना है। आपके नोट्स के लिए हो गया। एक बार अपन जल्दी से जाके कोड में भी देख लेते हैं। तो देखिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं इसको बना देता हूँ एच वन। अगेन ये एच वन का क्या मतलब है ये अपन हम देखेंगे। अब देखिए आईडी ने क्या किया, मैंने जैसे ही एच वन लिखा उसने क्लोजिंग टैग खुद लगा दिया, क्योंकि इसको पता है क्लोजिंग टैग आना ही है। तो ये एडवांटेजेस हैं आपके आईडी को यूज़ करने के। तो मैं यही लिख देता हूँ, मान लीजिए मैं लिख देता हूँ यहाँ पर हेलो वर्ल्ड, ठीक है, हेलो वर्ल्ड मैंने लिख दिया, इसको मैंने सेव किया, माफ कीजिएगा, इसको मैंने सेव किया। अब मैं आता हूँ, इसको करता हूँ ओपन विद लाइव सर्वर, इसको यहाँ ले आते हैं, अगली स्क्रीन पे ले जाते हैं मान लीजिए। तो यहाँ पर ये बंद कर देते हैं इसको, और ये मेरा खुल गया यहाँ पर हेलो वर्ल्ड। तो मेरा पेज यहाँ पर बनकर दिख रहा है। तो मैंने क्या लिखा यहाँ पर, एक हेडिंग लगाई हेलो वर्ल्ड, तो यहाँ पर मेरा हेलो वर्ल्ड दिखना शुरू हो गया। देखिए लोकल सर्वर में इंडेक्स डॉट html मेरे को दिख रहा है। अब मैं यहाँ क्या करता हूँ, मैं मान लीजिए मेरे को एक कॉमेंट लिखना है, तो मैं ये लगाया, बैंग लगाया, दो ये लगाया, देखिए इसने क्लोजिंग अपने आप जनरेट कर दिया। तो अब मैं इसके बीच में कुछ भी लिखूँ, this is my first comment, और मैं इसको सेव कर दूँ। अब मैं वापस आके देखता हूँ ब्राउजर में क्या दिख रहा है। ब्राउजर में तो अभी भी हेलो वर्ल्ड ही दिख रहा है, यानी इसने क्या किया, क्रोम ने क्या किया, उसको टोटली इग्नोर कर दिया। वो सिर्फ किसके लिए है, जब अगली बार हम आके यहाँ मान लीजिए अपना कोड पढ़ते हैं, कोई और हमारा कोड पढ़ रहा है, तो ये सिर्फ उसके लिए। तो मैं यहाँ से एक्सप्लोर हटा देता हूँ, इसको एक नंबर और बड़ा कर देते हैं। तो देखिए आपको यहाँ क्या दिख रहा है, this is my first comment. एक चीज़ और देखते हैं, अगर मैं यहाँ पर आकर देखता हूँ कि अच्छा चलिए ब्राउजर टूल्स अपन बाद में देखने वाले हैं, वो अभी नहीं देखते। तो यहाँ क्या हो गया, मेरा हेलो वर्ल्ड लिखा मैंने, सिंगल लाइन कमेंट लिख दिया। मैं मान लीजिए उसको मल्टी लाइन भी कर दूँ तो भी क्या होगा, देखिए दो लाइन में आ गया, नाइन और टेन में आ गया। मेरे को यहाँ क्लोज करने की जरूरत नहीं पड़ी, मैंने सेव किया, यहाँ वापस आया, ये अभी भी यही है। मैं रिफ्रेश भी कर लूँगा तो क्या होगा, ये यही रहेगा। तो यहाँ आप कॉमेंट सीख गए, यानी सिंगल लाइन कमेंट लगाना हो, मल्टी लाइन कमेंट लगाना हो तो मेरे को कैसे लगाना है, ओपनिंग ब्रैकेट और ये मेरा हाइफन, सॉरी बैंक का साइन या एक्सक्लेमेशन का साइन, हाइफन हाइफन, और उसके बाद यहाँ पर भी आकर हम क्या करेंगे, हाइफन हाइफन यानी डैश डैश और मेरा क्लोजिंग एंगल ब्रैकेट। तो ये हमने समझ लिया बेटा कमेंट्स क्या होते हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं केस सेंसिटिविटी। अगर आपने बाकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस पढ़ी हैं तो आपको पता होगा बहुत सारी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस क्या होती हैं, केस सेंसिटिव होती हैं। यानी अगर मैं मान लीजिए कहीं पे इंट लिख रहा हूँ, कुछ और लिख रहा हूँ, कैर लिख रहा हूँ, तो क्या होता है वो इंट मेरे को स्मॉल ही लिखना पड़ता है। यानी केस, यानी मैंने छोटा लिखा, जैसे हमारे यहाँ जब जब छोटे होते थे जोक चलता था ना कि बच्चे अगर एबीसीडी सुना रहा है तो उसको बोलते थे छोटी सुनाऊँ या बड़ी सुनाऊँ। तो देखिए सुनाने में तो सब कुछ सेम ही आता है, जब आप बोलते हैं html तो वो html ही आता है, बट जब हम लिखते हैं तो देखिए उसको दो तरह से लिखा जा सकता है, छोटा html और बड़े केसेस, यानी बड़ा एच बड़ा टी बड़ा एम बड़ा एल। html क्या है, वो केस इनसेंसिटिव है, यानी इसको कोई फर्क नहीं पड़ता, ये इनसेंसिटिव है केस से, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने अपर केस लिखा है या लोअर केस लिखा है। तो मैं ये html लिखूं या ये html लिखूं एक ही बात है, मैं छोटा पी लिखूं बड़ा पी लिखूं एक ही बात है। हेड बॉडी टैग्स अभी हम देख के आए थे, ये मैं छोटा लिखूं या बड़ा लिखूं इसको कोई फर्क नहीं पड़ता, इसके लिए हमेशा बराबर है, आप छोटा लिखिए या बड़ा लिखिए। तो html को हमको क्या समझ आया, केस सेंसिटिव नहीं है। जो एट्रीब्यूट के नेम्स हैं वो भी केस सेंसिटिव नहीं होते हैं। अभी एट्रीब्यूट्स हम देखेंगे आगे आके क्या होते हैं, बट हम टैग्स के अंदर भी कुछ कुछ डिफाइन कर सकते हैं, वो भी क्या होते हैं, केस इनसेंसिटिव होते हैं। बट बेस्ट प्रैक्टिस क्या है, बेस्ट प्रैक्टिस ये है कि आप हमेशा लोअर केस ही यूज़ करें, यानी ये जो लेफ्ट वाला हम पूरा पोर्शन देख रहे हैं, आप कोशिश करें कि आप हमेशा इसी को यूज़ करें, बड़े वाले को यूज़ ना करें। कंसिस्टेंसी के लिए जनरली हमेशा इसी तरह से इसको यूज़ किया जाता है। तो ये हुई मेरी केस सेंसिटिविटी। तो आ गए हम लेसन वन के एंड पे, जल्दी से इसका रिवीजन कर लेते हैं। हमने क्या क्या देखा, देखिए स्टार्टिंग अप में हमने देखा सबसे पहले फाइल एडिटर एक खोल के हमने अपना फाइल बनाया उस और उसको सेव करके हमने क्रोम में चला के देखा वो कैसे चल रहा है, उसके अंदर सैंपल कोड डाला, बहुत अच्छे से वो चला। फाइल एक्सटेंशन हमने समझे html और एचटीएम का क्या फ़र्क है और html कैसे काम आता है और एचटीएम भी हमारे जो एक्सटेंशन है वो हो सकता है। उसके बाद हमने सेम को वीएस कोड में खोल के देखा अपने प्रोजेक्ट को और उसको लाइव सर्वर के साथ अपने आप चलाकर देखा ब्राउजर में, उसमें चेंजेस किए, एक्टिवली चेंजेस किए और वो देखा कि वो कैसे रिफ्लेक्ट होता है। और इंडेक्स डॉट html की महत्वता को समझा, यानी इंपॉर्टेंस को समझा, और वहाँ ये समझा कि इंडेक्स डॉट html ही नाम क्यों रखना है, वरना वो डिफॉल्ट फाइल होती है, जो सर्वर वगैरह है उसको वो नहीं मिलता है, वो हमको दिखा रहा था एरर की मिसिंग है। उसके बाद आ जाते हैं बेसिक्स ऑफ html। हमने क्या देखा, हमने टैग्स को समझा कि कैसे ओपनिंग टैग होता है, क्लोजिंग टैग होता है, कंटेंट मिला के एलिमेंट बन जाता है और टैग्स का क्या मतलब है। एमेट से हमने देखा कि हम डिफॉल्ट कोड जनरेशन कैसे करेंगे, बेसिक html page की हमने सारी चीज़ें समझी कि बेसिक html page क्या होता है, डॉक्यूमेंटेशन कैसे देखना है और कहाँ है ये समझा, कमेंट्स हमने देखे कैसे डालने हैं और केस सेंसिटिव या इनसेंसिटिव होती है html, हमने ये देखा। तो ये हुआ हमारा लेसन वन का रिविजन। एक छोटा सा भी यहाँ पर प्रोजेक्ट करेंगे और उसके बाद कहाँ जाएंगे, लेवल टू पर जाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से हम एक प्रोजेक्ट बनाते हैं। लेवल हम हमने अभी अभी कंप्लीट किया है, तो एक छोटा सा प्रोजेक्ट करेंगे। प्रोजेक्ट क्या करेंगे, यानी एक html बेसिक जो हमने पढ़ा है उसके बारे में प्रोजेक्ट करेंगे। प्रोजेक्ट क्या होगा, एक नया फोल्डर बनाइए, नया प्रोजेक्ट बनाइए डेस्कटॉप पे या कोई भी जहाँ पे एक फोल्डर बना के अपना सारा वर्क स्पेसेस जहाँ रख सकें। तो एक नया प्रोजेक्ट बनाइए, उसका कोई नाम दीजिए, ठीक है। उसके अंदर एक इंडेक्स डॉट html नाम की फाइल बनाइए। उसके बाद हम क्या करेंगे, बॉयलर प्लेट कोड जनरेट करेंगे। बॉयलर प्लेट का क्या मतलब है, जो जनरली डिफ़ॉल्ट कोड होता है, यानी जिसमें आपको समझने की बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं होती, जो स्ट्रक्चर के लिए होता है। जैसे अभी हमने एमेट लगा के पूरा का पूरा जनरेट कर लिया था, इस तरह के कोड को जनरली बॉयलर प्लेट माना जाता है। जो डिफ़ॉल्ट कोड होता है उसके बाद आप उसमें जाके चेंजेस कर सकते हैं। तो उसमें हम उसमें हम आप यहाँ क्या बोलेंगे, जनरेट कर लीजिए बॉयलर प्लेट कोड किससे, एमेट से, यानी हमने एक्सक्लेमेशन मार्क लगा के जो कोड जनरेट किया था वो जनरेट करिए। उसके बाद बॉडी के अंदर डायरेक्टली जाके टेक्स्ट लिख दीजिए, I am learning with Prashant sir. तो इसमें आप क्या करेंगे, बस बॉडी में जाके डायरेक्टली ये टैग, ये कंटेंट लिख दीजिए, कोई आपको टैग नहीं लगाना, कुछ नहीं करना, बस ये लगा के देखिए कि ये चल रहा है या नहीं चल रहा है। उसके बाद क्या करेंगे, कमेंट्स डाल के देखेंगे कोड में, देखेंगे कमेंट मेरे सही आ रहे हैं क्या, मेरा आईडी उनको ठीक से हाईलाइट कर रहा है या नहीं, वो ठीक कमेंट है क्या। उसका ब्राउजर में जाके देखेंगे कि मेरा जो कमेंट था वो दिखा तो नहीं दिखा। उसके बाद क्या करेंगे, केस इनसेंसिटिव टैग्स को यूज़ करिए, यानी कहीं पे टैग जो आपके हैं वो छोटे कर दीजिए, बॉडी को जो हमारा हेड है उसको, HTML को कहीं छोटा कर दीजिए, कहीं बड़ा कर दीजिए, और देखिए कि ये मेरा उसके बाद भी चल रहा है या नहीं, क्या ब्राउजर उसको इग्नोर करता है या मेरे को कोई एरर देता है, मेरा पेज फट जाता है। कोई भी अगर आपको वैसे पूरे के पूरे वीडियो में कहीं पे भी आपको लगता है कुछ चीज़ फट रही है, कुछ नहीं समझ आ रहा है, कुछ गड़बड़ कर रहा है ब्राउजर, तो नीचे कमेंट में ज़रूर लिख के बताइएगा, और स्टूडेंट्स और हम भी आपकी डेफिनेटली हेल्प करेंगे ताकि आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं तो उसमें आप वो सीख सकें। तो ये हो मेरा होगा क्विकली प्रोजेक्ट, ये प्रोजेक्ट आप कर लीजिए, उसका जल्दी से चलते हैं लेवल टू में। ऑलराइट, तो हमारी एक्सरसाइज हो गई है, प्रोजेक्ट हमारा पहला हो गया है। अगर आप अभी नहीं करना चाह रहे हैं, बाद में करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। अभी हम जल्दी से क्या स्टार्ट करते हैं आगे, लेवल टू। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग लेवल होने वाला है क्योंकि इसमें हम फाइनली क्या पढ़ेंगे, बहुत सारे HTML tags हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे, पहले एक डेफिनेशन देखेंगे जो हमने अभी एट्रीब्यूट्स की बात की थी कि HTML attributes क्या होते हैं और उनको कैसे यूज़ करते हैं। उसके बाद देखिए लाइन से हम एक साथ कितने पढ़ेंगे, दस टैग्स पढ़ेंगे। ये भी टाइप के हैं, इसमें भी मल्टीपल टैग्स हमने कंबाइन किए हैं, तो हम बहुत सारे पंद्रह बीस टैग्स यहाँ पर पढ़ लेंगे। इसके बाद क्या होगा, इस पूरे लेवल का नाम ही क्या है, must use HTML tags, यानी इससे हम बेसिक जो HTML tags generally use किए जाते हैं, इमेज, वीडियो, लिंक बनाना, साइज छोटा बड़ा करना, बहुत सारे तरह के हम टैग्स यहाँ पर पढ़ लेंगे। उसके बाद क्या होगा, हम इस लेवल पे होंगे कि हम बेसिक हमारा HTML page बना सकें। एंड में एक चीज़ और देखेंगे, कैरेक्टर एंटिटी रेफरेंस, इसको हमने तीन चैप्टर्स में डिवाइड किया है। मेनली जो सेकंड चैप्टर है वही आपका मेनली टाइम लेगा, फर्स्ट चैप्टर, थर्ड चैप्टर, छोटी छोटी चीज़ें आपको जो बतानी है वो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। तो सबसे पहले समझते हैं क्या होता है एट्रीब्यूट, जो हमारा पहला चैप्टर है। देखिए एट्रीब्यूट पहले अगर इंग्लिश मतलब देखें, एट्रीब्यूट का इन जनरल क्या मतलब होता है। एट्रीब्यूट का मतलब होता है कोई प्रॉपर्टी, यानी कि यानी अगर हम किसी इंसान की बात करें तो उसमें क्या होता है, हेयर कलर एट्रीब्यूट होता है, उसकी हाइट कितनी है ये एक एट्रीब्यूट है, उसका स्किन कलर क्या है ये एट्रीब्यूट है, इंपॉर्टेंट है या नहीं ये फर्क, ये इस बात से फर्क नहीं पड़ता, बट उसका एट्रीब्यूट हो सकता है। इसी तरह HTML tags के भी एट्रीब्यूट होते हैं। एट्रीब्यूट का यहाँ पर क्या मतलब है, देखिए जैसे मैंने यहाँ पर कोई टैग डिफाइन किया, अभी हमने क्या देखा था, ओपन ब्रैकेट होगा, क्लोजिंग ब्रैकेट होगा, बीच में टैग का नाम होगा और यहाँ पर वही टैग एंड होगा। बट इस बार ये भी आ गया बीच में कुछ, ये कुछ क्या अभी तक हमने ये नहीं देखा था, ये क्या है, ये है एट्रीब्यूट, यानी यहाँ आप कोई एक्स्ट्रा वैल्यू भी दे सकते हो। इसका क्या मतलब है, एडिशनल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करना अपने एलिमेंट के बारे में। यानी हम टैग तो बता ही रहे हैं तुमको किस टाइप का है, मान लीजिए इमेज बता रहे हैं, मान लीजिए इमेज टैग है मेरा या वीडियो है या और टैग्स हैं, पर मान लीजिए इमेज हमने बताया तो हमको ये, हम उसमें ये भी बता सकते हैं कि भाई ये इमेज कितनी बड़ी दिखानी है, छोटी दिखानी है या बड़ी दिखानी है। वीडियो बता रहे हैं तो उसमें अलग अलग तरह के एट्रीब्यूट होते हैं, जो हम आगे जाके हर एक जब टैग पढ़ेंगे तो हर टैग के साथ उसके एट्रीब्यूट भी देखेंगे। बट आपको समझना ये है कि टैग जो है वो एक डिफॉल्ट बिहेवियर है और उसमें अगर हमको कुछ भी ट्वीक करना है, कुछ भी ऐड करना है, कोई भी उसमें एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन देनी है तो वो हम कैसे देते हैं उस टैग के लिए, एट्रीब्यूट से देते हैं। तो ये कहाँ रखा जाता है? विद इन ओपनिंग टैग्स के अंदर रखा जाता है। एग्जाम्पल्स क्या है? देखिए एचरेफ दिया जाता है, जब हम अभी पढ़ेंगे जो एंकर टैग है हमारा लिंक टैग है उसमें एचरेफ दिया जाता है, इमेज के अंदर सोर्स देते हैं। ये ऑल्टर ऑल्ट का मतलब होता है ऑल्टरनेटिव टेक्स्ट, ऑल्टरनेटिव टेक्स्ट, इसको भी हम बहुत जगह यूज़ करते हैं विजुअली इंपेयर्ड लोगों के लिए या एक्सेसिबिलिटी के लिए, तो वो भी हम देखेंगे। पर इसका फॉर्मेट क्या है ये समझिए, यानी क्या होता है, पहले एट्रीब्यूट का नाम आता है, इक्वल टू आता है और फिर कोट्स में या डबल कोट्स में उसकी वैल्यू आती है। HTML में दोनों ही चलता है, कोट्स डबल कोट्स, बट यहाँ भी again generally double quotes use किया जाता है। और ये क्या हो सकते हैं, सिंगल और मल्टीपल, यानी एक टैग में सिर्फ ऐसा नहीं कि एक बार में एक ही एट्रीब्यूट होगा, मल्टीपल एट्रीब्यूट्स भी एक बार में हो सकते हैं, यानी एक एट्रीब्यूट दिया, एक और दिया, एक और दिया, वो सब भी होता है। यूज कैसे करेंगे वो सब देखेंगे, बट अभी के लिए आपको बस इतना समझना है कि HTML एट्रीब्यूट का क्या मतलब है। टैग में अगर कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन मेरे को देनी है तो वो ओपनिंग टैग में ही मैं टैग के नाम के बाद वहाँ पर जो मेरा नेम और वैल्यू के फॉर्मेट में मैं उसको दे सकता हूँ। अभी के लिए बस इतना ही समझना है। चलिए जल्दी से चलते हैं आगे। दूसरी चीज़ क्या है यहाँ पर इंपॉर्टेंट कि आईडी प्रॉपर्टी, यानी एक और ये क्या है, ये वही है जो भी हमने यहाँ पर पढ़ा एट्रीब्यूट, यानी इसको जो एट्रीब्यूट है उसको प्रॉपर्टी भी बोला जा सकता है। तो आईडी भी एक एट्रीब्यूट है और उसका जनरली मतलब क्या है, बस यहाँ पर एक थोड़ा सा ये समझ लेते हैं। अच्छा, मैं यहाँ पर थोड़ा सा टेक्स्ट को छुपा रहा हूँ, शायद इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। वैसे जब आपके नोट्स आएंगे तो उसमें मैं बीच में नहीं अड़ूंगा, बट ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ क्या किया, ये मेरा प्रोजेक्ट आपको दिख रहा है, इंडेक्स डॉट HTML है। यहाँ पर देखिए हमने क्या किया हुआ है, एक डिव बनाया हुआ है। ये अभी भूल जाइएगा कि डिव का क्या मतलब है, ठीक है। ये भी एक तरह का टैग होता है, डिव टैग क्या होता है इसको हम पढ़ेंगे आगे, बट अभी ये समझिए कि देखिए इस टैग के अंदर हमने क्या दिया, एक आईडी दिया जो कि है हेडर। ये आईडी थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। ये क्या होता है, आईडी जब आप किसी एलिमेंट की डिफाइन करते हैं, यानी किसी टैग की आप डिफाइन करते हैं, तो उससे क्या हो जाता है, वो यूनिक हो जाता है पूरे पेज में, यानी each ID should be unique within a page. एक पेज के अंदर आईडी सिर्फ एक बार ही डिफाइन की जा सकती है। इसका एडवांटेज क्या है, जब हम इसके आगे इसके बाद सीएसएस देखेंगे, जैसे हमने सीएसएस जब पढ़ा था तो उसमें क्या बात की थी कि वो स्पेसिफिक एलिमेंट्स को टारगेट करता है, स्पेसिफिक एलिमेंट का कलर चेंज करना है, कुछ और चेंज करना है, हाइट विड्थ ये वो पोजीशन वो सब चेंज करना है, तो सीएसएस उसको टारगेट करता है इंडिविजुअल एलिमेंट को। बट वो उसको आइडेंटिफाई कैसे करेगा यार कि कौन इंडिविजुअल एलिमेंट को टारगेट करना है, तो वो इस जनरली आईडी एट्रीब्यूट के बेस पे टारगेट करता है। तो आईडी क्या होनी चाहिए, यूनिक होनी चाहिए। उसके अलावा भी जावास्क्रिप्ट में भी बहुत सारी चीज़ों में आपको टैग्स को आइडेंटिफाई करके उस एलिमेंट को पेज में आइडेंटिफाई करके कई बार कुछ करना होता है, शो करना है, हाइड करना है, अलग अलग चीज़ें करनी है, तो उसके लिए आईडी एट्रीब्यूट जरूरी है। यहाँ पर बस आईडी एट्रीब्यूट आपको बताया है, आप इसका यूज़ हम बाद में देखेंगे, बस आप ये समझिएगा कि यहाँ पर आईडी एट्रीब्यूट क्यों जरूरी है। देखिए एंकरिंग में भी यूज़ होता है, क्या होता है कई बार जब आप लिंक करते हैं अपने ही पेज को, मान लीजिए एक पेज मेरा बहुत बड़ा है तो उसमें हम अलग अलग चीज़ों को लिंक कर सकते हैं कि भाई अगर आप मेरा कॉन्टैक्ट देखना चाहते हो तो पेज के सबसे नीचे है, इसी पेज पे है, कहीं और नहीं जाना है। तो उस तरह के लिंक्स में भी हम क्या करते हैं, आईडी लिंक कर देते हैं एलिमेंट की, और पेज जो है वो सीधे स्क्रॉल कर जाता है हमारा उसी लिंक पर। दूसरा हमने देख लिया सीएसएस जावास्क्रिप्ट के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। अभी एट्रीब्यूट के बारे में बस हम इतनी बात करना चाहते थे कि एट्रीब्यूट डिफाइन कैसे करते हैं, और एक आईडी जो है स्पेशल एट्रीब्यूट या प्रॉपर्टी है जो हम यहाँ पर डिफाइन करते हैं, जिससे वो एलिमेंट जो है वो आइडेंटिफाइबल हो जाता है आपका पूरे के पूरे HTML पेज में। अब हम आ जाते हैं जो हमारा मेन काम है, जो मेन चीज़ करना चाहते हैं, यानी वो क्या है, HTML के टैग्स। तो अब यहाँ सारे एक एक करके हम HTML के टैग्स जो है पढ़ना शुरू करेंगे, यूज़ करना शुरू करेंगे और समझेंगे कि उनका क्या मतलब है। सबसे पहले आ जाते हैं हेडिंग टैग पे। आपने देखा होगा मैं तब से बार बार जब भी मैं यूज़ कर रहा था तो मैं क्या यूज़ कर रहा था, हेडिंग टैग ही यूज़ कर रहा था हेडिंग दिखाने के लिए। बट इसका मतलब क्या है, देखिए क्या करता है heading tag, it defines headings in a document. आपको अपने डॉक्यूमेंट में अगर बहुत सारी कहीं कहीं पे हेडिंग दिखानी है, मान लीजिए आप अपनी पोर्टफोलियो वेबसाइट बनाते हैं, अपना रिज्यूमे की वेबसाइट बनाते हैं, उसमें क्या होगा, आप एजुकेशन की एक हेडिंग लगाएंगे, आप उसके बाद एक्सपीरियंस की एक हेडिंग लगाएंगे, उसके अंदर फिर कुछ कुछ कंटेंट लिखेंगे। तो वो जो हेडिंग आपको डिफाइन करनी है उसके लिए क्या यूज़ होता है, देखिए इधर देखिए एच वन से लेकर एच सिक्स तक छह तरह के हेडिंग टैग होते हैं, यानी H one, H two, H three, H four, H five, H six. ये मैंने आपके नोट्स के लिए स्पेशली यहाँ बना के दिखाया हूँ। ऑब्वियसली अभी जाकर आईडी के अंदर सब कुछ चलाकर देखेंगे, बट जब आप अपने नोट्स में देख रहे होंगे तो आपको देखते ही समझ आ जाएगा कि अच्छा हेडिंग टैग इस तरह से यूज होता है और ये इसका ये आउटपुट है। ये पूरा फॉर्मेट हमारी पूरी वीडियो में सेम रहेगा। हम हर टैग का यहाँ पर नोट में, नोट्स में भी पहले आपको ये दिखेगा कि टैग का कोड क्या है, उसका आउटपुट क्या है, और उसके बाद हम जाके उसको वीएस कोड में एक्चुअली चलाकर देखेंगे। तो देखिए अगर मैं ये कोड लिखता हूँ तो टाइटल तो दिखता नहीं है, तो हमको दिखा क्या, जो टाइटल है वो देखिए कहाँ दिखता है, पेज के यहाँ, यहाँ टॉप पर दिखता है। तो ये आपका पेज का टाइटल है। जब ब्राउजर खोलते हैं तो यहाँ कुछ कुछ दिखता है ना, वो पेज का टाइटल होता है। तो ये मेरे को पेज का टाइटल दिख गया। उसके बाद हेडिंग वन टू सिक्स देखिए इस तरह से दिखती है। एक यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात क्या है आपको समझने की, ये जो heading H one to H six है ये साइज नहीं है, ये इंपॉर्टेंस है। ये गलती कई लोग करते हैं, मैंने भी अपने करियर में शुरुआत में बहुत बारी गलती की कि अगर बड़ी हेडिंग दिखानी है तो एच वन दिखा दो, छोटी हेडिंग दिखानी है तो एच सिक्स दिखा दो। सिर्फ साइज से मैटर करो, इंपॉर्टेंस से मैटर मत करो, बट ऐसा नहीं करना चाहिए। साइज जनरली बड़ा छोटा करने के लिए सी एस एस यूज किया जाता है, ना कि अलग अलग टैग्स। इसका एक एग्जाम्पल भी है बिग स्मॉल टैग, बट वो हम अलग से देखेंगे। बट अभी आपको यहाँ पे समझना है हेडिंग का मतलब है इंपॉर्टेंस। क्यों? क्योंकि ये एसईओ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जब गूगल आपका पेज किसी को दिखाएगा मान लीजिए, तो वो इस बेसिस पे दिखाएगा कि आपकी सबसे इंपॉर्टेंट हेडिंग्स क्या हैं, उससे कम इंपॉर्टेंट क्या है, उससे कम इंपॉर्टेंट क्या है। मान लीजिए आपने सबसे जो खराब हेडिंग थी उसको आपको बड़ा दिखाना था कहीं पर पेज में, तो आपने उसको एच वन दे दिया, तो गूगल को लगेगा आपका पेज उसी बारे में है, और उस तरह के लोगों को जब वो आपके पेज पर डालेगा, आपके पेज पे आएंगे लोग और वो छोड़ के चले जाएंगे कि नहीं यहाँ पर इन्फॉर्मेशन नहीं मिली, तो धीरे धीरे क्या होगी, आपकी रैंकिंग खराब हो जाएगी। तो इसलिए हमेशा याद रखना है कि H one to H six इनको सिर्फ इंपॉर्टेंस के लिए यूज़ करना है, इनको हमको साइज के लिए यूज़ नहीं करना है। तो ये हमने समझ लिया स्ट्रक्चरिंग कंटेंट के लिए ये यूज़ होगा। अब चलते हैं जन, इसका जल्दी से प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो ये मेरा हुआ हेडिंग टैग। देखिए मैं क्या करूंगा, आप जब गिटहब पे भी जाएंगे आपको प्रोजेक्ट मिलेगा, यही प्रोजेक्ट मिलेगा। तो इसमें हमको क्या करना है, html के अंदर मैं जो जो करता रहूंगा, जैसे हमने पहला पॉप बनाया था वो यहाँ पर डाल दिया, कॉमेंट बनाया था वो यहाँ पर डाल दिया, कॉमेंट्स कैसे लगाते हैं, हम इंडेक्स में काम करते रहेंगे और उसको धीरे धीरे क्या करते रहेंगे, html के अंदर मूव करते रहेंगे फिलहाल के लिए, ताकि हमारा जो भी काम है वो सब वहाँ चला जाता रहे। और गिटहब पे जब आप जाके देखें तो आपको एक अच्छी सी एक लिस्ट ऑफ फाइल्स दिखे जिसमें एक एक चीज़ को हमने ट्राई किया है। तो यहाँ इंडेक्स अभी मेरा नया है। मैं यहाँ क्या करूँगा, देखिए यहाँ से एक्सप्लोरर को आप खोल बंद कर सकते हैं। अभी यहाँ पर बंद कर दूंगा ताकि यहाँ पे आपको एक बड़ी सी स्क्रीन दिखाई दे। तो हम यहाँ पर आ गया। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एमेट से अपना जो बेसिक कोड है उसको हम यहाँ पर जनरेट कर लेंगे। तो मैंने पहले एमेट से कोड जनरेट कर लिया। अब देखिए बॉडी में मैं क्या लिखना शुरू करूंगा, हेडिंग लिखना शुरू करूंगा। देखिए जैसे ही मैंने एच वन लिखा तो क्या हुआ, ये क्लोजिंग टैग खुद से आ गया। मैंने क्या बोला इसको, भैया मेरी कौन सी हेडिंग है, हेडिंग वन है। मैंने क्या किया, इसको सेव कर दिया। सॉरी मैं गलत की दोबारा, मैंने इसको सेव कर दिया। अब मैं क्या करूंगा, सबसे पहले इसको चला के देख लेते हैं। तो मैं करता हूँ ओपन विद लाइव सर्वर, ये मेरा यहाँ पर खुल जाता है। मैं हर बार यही कर रहा हूँ, इसको जाके डेस्कटॉप थ्री पर डाल देते हैं, यहाँ से बाकी जो है उनको बंद कर दें। तो देखिए मेरा क्या हुआ, हेडिंग वन यहाँ प्यारा सा सुंदर सा मेरा दिखने लगा। यहाँ मैंने लिखा हेडिंग वन और ये मेरा कहाँ दिखने लगा, यहाँ दिखने लगा। देखिए टाइटल मैंने भी चेंज नहीं किया, डॉक्यूमेंट ही है, तो वो क्या दिख रहा है, यहाँ पर भी ऊपर भी डॉक्यूमेंट दिख रहा है। चलिए इसको भी एक बार चेंज कर देते हैं। इसको हम क्या लिख देते हैं, हेडिंग्स, ठीक है। इसको मैं सेव करता हूँ, वापस आता हूँ, देखिए क्या हुआ, मेरा टाइटल भी जो है वो चेंज हो गया, ये मेरा हेडिंग वन हो गया। अब जल्दी से जाके इसको क्या करते हैं, जल्दी जल्दी बाकी भी हम यहाँ पर हेडिंग्स क्रिएट कर देते हैं। एच टू मेरे को क्रिएट करना है, यहाँ क्या लिखूंगा मैं, हेडिंग टू, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ ताकि हम बार बार पेस्ट कर सकें, ठीक है। ये मेरा हेडिंग टू हो गया। अब मैं आता हूँ, देखिए अब मेरे को एक्चुअली ओपनिंग ब्रैकेट भी लिखने की जरूरत नहीं है, मैं लिखूंगा एच थ्री और एंटर दबाऊंगा, ये पूरा जनरेट कर देगा। यहाँ मैंने क्या लिख दिया, हेडिंग थ्री, मैं क्या लिखूंगा, एच फोर एंटर। क्या हुआ, इसने दोनों चीज़ जनरेट कर दी। मैं लिख दूंगा यहाँ पर heading four, H five heading five और एच सिक्स हेडिंग, माफ कीजिए, हेडिंग सिक्स। अब मैं इसको करता हूँ सेव और जैसे ही यहाँ आऊँगा, अब मेरे अपने अपने वेब पेज पे तो क्या दिखेगा, ये थोड़ा बड़ा हो गया है, इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, मैं जूम करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको दिखे। देखिए क्या हुआ, सारी की सारी हेडिंग्स मेरे को दिख गई, हेडिंग वन से हेडिंग सिक्स तक। तो यहाँ हमने क्या चला के देखा, हमने चला के देख लिया कि भाई हेडिंग्स को जो है हम कैसे यहाँ पर यूज़ करते हैं, जहाँ हमको जिस इंपॉर्टेंस की हेडिंग चाहिए होगी उस हिसाब से हम उसको यूज़ कर लेंगे। चलिए देखते हैं हमारा जो नेक्स्ट टैग है वो क्या है, पैराग्राफ टैग। पैराग्राफ टैग का क्या मतलब है, देखिए यहाँ अगर हम देखेंगे तो ये किस लिए यूज़ होता है, यूज्ड फॉर डिफाइनिंग पैराग्राफ्स। यानी अगर मेरे को कहीं अपनी वेबसाइट में एक पूरा का पूरा पैराग्राफ लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा, उसको पैराग्राफ टैग के अंदर लिखूंगा। ये भी हम ऑलरेडी देख चुके हैं जब हम टैग की डेफिनेशन देख रहे थे, सबसे कॉमन, वन ऑफ द सबसे कॉमन होता है हेडिंग के बाद पैराग्राफ टैग, इसलिए बहुत जगह देखने को मिल जाता है। तो देखिए यहाँ हमको क्या करना है, ओपनिंग टैग में क्या है, सिर्फ पी लिखा हुआ है, ऐसी क्लोजिंग टैग में स्लैश पी लिखा हुआ है। यानी अगर मैंने ओपनिंग पी क्लोजिंग, इसके अंदर जैसे यहाँ, यहाँ पे भी आपको दिख रहा होगा enclosed within P and slash P, तो इसके अंदर बीच में आप जो भी देखेंगे वो एक पैराग्राफ की तरह आ जाएगा। ये क्या करता है, ऑटोमेटिक स्पेसिंग, यानी इसके पहले और इसके बाद में देखिए थोड़ी थोड़ी स्पेस यहाँ पर खुद बन गई है। जैसे पैराग्राफ आप चाहते हैं कि अलग से दिखे, उसके ऊपर नीचे स्पेस हो, तो वो अपने आप यहाँ पर जनरेट कर देता है। दूसरा क्या है, text wraps to the next line inside tag, यानी अगर आपने बहुत लंबी लाइन लिख दिया तो अपने आप क्या होगा, नेक्स्ट लाइन में आने लगेगा जब आप वेब पेज पे देखेंगे तो। और ये कहाँ कॉमनली यूज होता है, टेक्स्ट हैवी कॉन्टेंट में ये जनरली कॉमनली यूज होता है। क्या करते हैं, चलिए इसको भी चला के देखते हैं। अभी हमने क्या बात की थी, एक्सप्लोरर में आएंगे, HTML में आएंगे। पहले हम यहाँ क्या करेंगे, ये इंडेक्स जो है इसको उठा के HTML के अंदर मूव कर देंगे। इसका नाम क्या कर देंगे, इसका नाम रीनेम करके कर देते हैं भाई हेडिंग, यानी इसके अंदर मैंने क्या चेक किया था, हेडिंग चेक किया था। उसके बाद क्या करते हैं, बाहर आके अपना एक नया फाइल बना लेते हैं जिसका नाम रख देते हैं index dot H T M L. क्या नाम रख देंगे, index dot H T M L. अभी क्या हुआ, ये भी अंदर ही बन गई है, तो उसको क्या करते हैं, इसको बाहर ले आते हैं। यहाँ पर फिर से एक्सप्लोरर को बंद करते हैं। इसके बाद क्या करेंगे, फिर से मैंने बैंग लगाया, ये मेरा डॉक्यूमेंट बन गया। इस बार टाइटल क्या होगा, हम क्या चेक कर रहे हैं, पैराग्राफ चेक कर रहे हैं। तो पैराग्राफ चेक किया, बॉडी के अंदर क्या लगाएंगे इस बार, पी लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ और बहुत इंपॉर्टेंट हम करने वाले हैं, एक चीज़ हम और इंपॉर्टेंट सीखने वाले हैं। वो इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, अगर आपको यहाँ पर पी में मेरे को क्या करना है, रैंडम बहुत सारा मेरे को टेक्स्ट चाहिए, वो आपको चाहिए तो उसको भी जनरेट करने का एक तरीका है। तरीका क्या है, आप लिखिए लॉरेम। देखिए मैंने सिर्फ एल ओ लिखा है, क्या दिखा रहा है, लॉरेम दिखा रहा है। तो मैं क्या लिखूंगा, लॉरेम। लॉरेम से क्या होता है, रैंडम टेक्स्ट जो है जनरेट हो जाता है। जैसे एमेट से हमने वो कोड पूरा किया था, ऐसे लॉरेम में क्या होगा, है ये भी एमेट की एक कमांड, इसमें क्या होगा, जैसे एक्सक्लेमेशन, ये सब एमेट की कमांड से एक्सक्लेमेशन लगाया था तो बॉयलर प्लेट कोड जनरेट हो गया था HTML वाला। लॉरेम लिखेंगे तो जिसके बाद आप जो भी नंबर लिखेंगे, मान लीजिए मैं लिख देता हूँ फिफ्टी, लॉरेम फिफ्टी, एंटर दबाऊंगा तो देखिए क्या हुआ, बहुत सारा रैंडम टेक्स्ट जनरेट हो गया। अभी एक ही लाइन में इसने जनरेट किया है। मैं यहाँ पर, यहाँ पर अगर वापस आ जाऊँ, देखिए अपना ये हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल लगा के, और दूसरा मैं क्या करूँगा, मैंने आपको क्या करके दिखाया था, यहाँ पर व्यू में आएंगे और क्या करेंगे, वर्ड रैप करेंगे। वर्ड रैप करते क्या होगा, देखिए लाइन नंबर नाइन में फिफ्टी मेरे वर्ड जरूर लिखे हैं, बट वो क्या हुआ, सेम लाइन में मेरे को दिखने लगा। मैं क्या करता हूँ, उसको दोबारा से अपना बड़ा कर लेता हूँ। ये कर दिया मैंने, इसको सेव किया। फिर से क्या करेंगे, ओपन विद लाइव सर्वर करेंगे। इस पैराग्राफ को मैं यहाँ ले आता हूँ। देखिए ये क्या हुआ, पेज यहाँ पर दिख गया। तो यहाँ क्या हुआ, मेरे जो फिफ्टी, अ, मेरे, अ, वर्ड्स हैं, रैंडम वर्ड्स हैं, वो यहाँ पर मेरे को दिखने लगे। तो हमने समझ लिया पैराग्राफ टैग में कैसे करते हैं। यानी अगेन मैं इसको अपनी नेक्स्ट स्क्रीन में डालता हूँ ताकि हमको कोड दिखता रहे। देखिए ये मेरा, अ, जो मेरा कोड है वो दिख रहा है, और यहाँ हमने क्या किया, पैराग्राफ में ये डाल दिया। अभी मान लीजिए मैं इसको कॉपी करता हूँ और फिर से एक और पैराग्राफ सेम जनरेट कर देता हूँ। यानी मैंने एक पैराग्राफ लगाया, एक और पैराग्राफ लगाया, बीच में ये नहीं लगाता, सेव करता हूँ, वापस जाके देखता हूँ। देखिए क्या हुआ, बीच में स्पेस जो है वो अपने आप बन गया, क्योंकि मैंने पैराग्राफ टैग लगाया था, मैंने एक के बाद एक लिखा। देखिए वहाँ पर कोई लाइन गैप नहीं है दोनों के बीच में, बट यहाँ पैराग्राफ टैग ने क्या किया, अपने आप दोनों के बीच में लाइन गैप जो है वो जनरेट कर दिया। तो पैराग्राफ टैग हमने देख लिया किस तरह से काम करता है, और उसमें ये टेक्स्ट हैवी जो मेरी चीज़ें उनमें यूज़ होगा, और किस तरह से वो अपने आप ही, अ, अ, मेरा जो, अ, स्पेसिंग है, ऑटोमेटिक स्पेसिंग वो करता रहेगा। तो पैराग्राफ टैग समझ आ गया। अगला टैग देखते हैं जिसका नाम क्या है, B R tag. B R tag का क्या मतलब है, ये क्या करता है, ये लाइन ब्रेक ऐड करता है। यानी अभी हमने देखा दो पैराग्राफ्स, अभी यहाँ पे अगर हम पहले एग्जांपल देखें, देखिए यहाँ दो पैराग्राफ्स हैं, थोड़ा सा स्पेस तो ये अपने आप ही बीच में इसके ऐड करेगा पैराग्राफ्स के बीच में। बट क्या होगा अगर एक ही पैराग्राफ में मुझे नेक्स्ट लाइन लेके जाना हो, इन जनरल HTML क्या करता है, आप जितने भी स्पेसेस दें, वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ, जितने भी लाइन एंटर दबाएं वो उनको ऑनर नहीं करता, हमेशा सिंगल लाइन में ही दिखाता है। तो चलिए सबसे पहले यही देख लेते हैं, इसका मतलब देख लेते हैं ताकि मैं आपको यहाँ पर दिखा सकूँ। इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, एमेट लगाते हैं, डिफ़ॉल्ट कोड मेरा जनरेट हो जाता है। अभी मैं आपको क्या दिखाने वाला था, मान लीजिए मैं एक पैराग्राफ टैग जो है वो बनाता हूँ, यानी मैंने पैराग्राफ टैग बना लिया, इसके अंदर क्या करते हैं, फिर से टेक्स्ट जनरेट करते हैं। मान लीजिए लॉरेम फिफ्टी नहीं करते, मान लीजिए ट्वेंटी वर्ड्स कर लेते हैं, ठीक है। ये भी काफ़ी लंबा हो गया है, इसको सेव करते हैं, वापस जो है स्क्रॉल करता हूँ मैं, और इसको क्या करते हैं स्टार्टिंग में ले आते हैं, एक बार वो भी कर लेते हैं ताकि टॉगल में हमको क्लियर दिखता रहे। तो मैं करूँगा व्यू वर्ड रैप, ये चाहें तो आप पूरे सेटिंग के लिए भी कर सकते हैं, ठीक है, ताकि पूरे ब्राउजर में हमेशा रहे। मैं फाइल वाइज करके दिखा रहा हूँ ताकि आप लोगों को इसकी आदत हो जाए। देखिए मेरे को लग रहा है ये बहुत लंबा है, ऐसे मत करो, एक काम करो, I S T E के बाद ये जो मैंने टेक्स्ट जनरेट किया है इसमें दो एंटर लगा देते हैं ना, और मेरे जो लॉरेम, लॉरेम और ये इप्सम है इसके बीच में भी चार पाँच स्पेस दे देते हैं, मेरे को यहाँ पर स्पेसेस देने हैं, ठीक है। एक मैं एंटर यहाँ लगा देता हूँ, मान लीजिए मेरे को इस तरह से दिखाने का मन है, घटिया लग रहा है मेरे को पता है, बट मान लीजिए मेरा मन है दिखाने का, भाई मेरा पेज में कुछ भी दिखाऊँ। ये मैंने सेव कर दिया, मैं वापस आके देखता हूँ, ये तो एक्चुअली चला गया है, जो मेरा ये सब मैं नाम चेंज करता जा रहा हूँ इसलिए ऐसा हो रहा है। अभी क्या करेंगे, इसको फिर से ओपन विद लाइव सर्वर करेंगे, ये मेरा पेज जनरेट हो गया। देखिए क्या लॉरम और इप्सम के बीच में कितना स्पेसेस आया, सिर्फ एक ही स्पेस आया, जबकि मैंने यहाँ पर कितने स्पेसेस दिए हैं, देखिए कितने सारे स्पेसेस दिए हैं। देखिए आईडी, देखिए छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखता है। आपको स्पेसेस काउंट करने पड़ेंगे, काउंट करना मुश्किल हो जाता है। देखिए क्या कर रहा है, डॉट्स दिखा रहा है जब आप सेलेक्ट करते हैं, तो ताकि आप उसको ध्यान से देख सकें। एनीवे, यहाँ पर इसने क्या किया, बाकी सारे वाइट स्पेसेस को इग्नोर कर दिया, सिर्फ एक ही स्पेस रखा है। जहाँ मैंने एंटर वगैरह दबाया था वो भी इसने इग्नोर कर दिया। यहाँ पर क्या किया, सबको एक ही लाइन में दिखा दिया। तो अगर मैं सच में यहाँ पर नेक्स्ट लाइन में ले जाना चाहता हूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पर नेक्स्ट लाइन में आपको टेक्स्ट लिखने की जरूरत नहीं है। आप क्या कर सकते हैं, मान लीजिए मैं यहाँ चाहता हूँ नेक्स्ट लाइन में जाए तो यहाँ पर एक बी आर लगा दीजिए, बी आर लगा दीजिए, तो उससे क्या होगा, लाइन ब्रेक हो जाएगी। बी आर का मतलब है लाइन ब्रेक। तो देखिए मैं यहाँ पर भी ये करता हूँ, यहाँ मैं तीन बार करना चाह रहा था तो मैं करता हूँ B R, B R, B R, यानी मैंने तीन लाइन ब्रेक लगा दिए। ठीक है, अभी स्पेसेस का हम एंड में डिस्कस करेंगे जब कैरेक्टर एंटिटी रेफरेंस देखेंगे कि मल्टीपल स्पेसेस कैसे दे सकते हैं। इसको मैं ऐसे कर देता हूँ, सेव करता हूँ, इधर आता हूँ, देखिए क्या हुआ, इसके के बाद क्या आ गया, लाइन ब्रेक आ गया, और इसके बाद यहाँ पर कितने लाइन ब्रेक आ गए, तीन लाइन ब्रेक आ गए। तो अगर कहीं पर आपको क्या दिखाना है, नेक्स्ट लाइन में लेके जाना है, तो आप वहाँ क्या करेंगे, बी आर से नेक्स्ट लाइन में ले जा सकते हैं। वापस आते हैं, देखिए क्या हुआ, B R adds a line break. अपने नोट्स को भी समझ लेते हैं, बाद में हमको इसी से समझना है। B R is empty with no closing tag. आपने ध्यान दिया, मैंने सिर्फ बी आर लिखा और उसके बाद कुछ नहीं लिखा, no opening tag closing tag, क्योंकि इसके अंदर कंटेंट कुछ नहीं होता। आप ये समझिए, ओपनिंग टैग क्लोजिंग टैग हमेशा लगाते ही जनरली इसलिए कि कंटेंट आप बीच में रखेंगे। बी आर सिर्फ एक, एक, एक सिग्नल है कि भाई यहाँ पर नेक्स्ट लाइन दे देना ब्राउजर को, तो इसलिए उसका ना कोई क्लोजिंग टैग होता है, तो बी आर बस जनरली ऐसे ही लिखा जाता है। ये अपने आप में कंप्लीट एलिमेंट है, ये इसमें opening tag closing tag content कुछ नहीं होता है। तो वापस आके एक चीज़ और याद रखिएगा, कुछ जगह पे आपको ये बी आर स्लैश इस तरह से भी मिल सकता है, ये दोनों ही वैलिड हैं, आप चाहे बी आर लिखिए चाहे ये लिखिए, बट जनरली यही आजकल प्रेफर किया जाता है modern H T M L five syntax में। आ जाते हैं अगले टैग के ऊपर, जिसका नाम क्या है मेरा, एच आर टैग। तो बी आर की तरह ही एच आर भी होता है, पर एच आर क्या करता है, देखिए एच आर का मतलब होता है हॉरिजॉन्टल रूल, यानी एक लाइन बना देता है पेज के बीच में। हमने बोला भाई हेलो वर्ल्ड मेरी हेडिंग है, ये दिस इज माई पैराग्राफ, इन दोनों के बीच में मेरे को एक लाइन बना के दे। तो इसने क्या किया, एच आर जैसी हमने यहाँ पर लिखा, इसने एक पूरा का पूरा लाइन बना दिया। एच आर भी क्या है, अपने आप में एक कंप्लीट टैग है, एम्प्टी है, तो ये डिवाइडर की तरह काम करता है, इसका कोई क्लोजिंग टैग नहीं होता है। तो जैसे हमने एग्जाम्पल में किया था वैसे ही कर लेते हैं, हेडिंग डिफाइन करते हैं, टेस्टिंग एच आर। ठीक है, ये आपकी जो कंपनी के एच आर होते हैं वो वाला नहीं है, बस टेस्टिंग एच आर टैग है। यहाँ आकर लगाते हैं एक पी, ठीक है, paragraph, this is the testing of H R tag. ये मैंने पैराग्राफ लगा लिया। अभी पहले एक बार इसको चला कर देख लेते हैं, ओपन विद लाइव सर्वर करते हैं। ये मैं यहाँ पर ले आया हूँ इसको, ये ले जाते हैं इसको यहाँ पर। देखिए क्या हुआ, पहला मेरा हेडिंग आ गया टेस्टिंग एच आर टैग, उसके बाद मेरा पैराग्राफ आ गया this is the testing of H R. पर बीच में क्या है, स्पेस तो बाय डिफॉल्ट आता है हेडिंग के और इसके बीच में, बट कोई लाइन नहीं है क्योंकि हमने अभी एच आर यहाँ पर लगाया ही नहीं। एच आर लगा के एंटर करेंगे, सेव करेंगे, वापस आएंगे, देखिए बीच में क्या आ गया, एक हॉरिजॉन्टल रूल खिंच गया दोनों के बीच में। ये जनरली वैसे यूज़ किस लिए होता है आप ये समझिएगा, पेज को कई बार हमको डिवाइड करना पड़ता है, यानी मान लीजिए मैं बोलूँगा अपना रिज्यूमे ही लिख रहा हूँ, तो ऑब्जेक्टिव के बाद जैसे बहुत लोग एक लाइन खींच देते हैं, अपना कॉन्टैक्ट देंगे, ऑब्जेक्टिव देंगे, लाइन खींच देंगे, उसके बाद एजुकेशन देंगे, एक लाइन खींच देंगे, ताकि थोड़ा सा सेक्शंस में डिवाइडेड रहे। आप हमारी नॉलेज गेट की वेबसाइट भी जाके देखेंगे तो कोर्सेज होंगे, मान लीजिए आपको हमारी टीम से मिलना है उसका कॉन्टैक्ट होगा, इन जनरल हमारे लोगों से बात करना उसका कॉन्टैक्ट होगा, तो क्या होगा, एक लाइन लाइन ड्रॉ होती रहेगी ताकि आप बीच बीच में आकर देख सके। तो इसलिए हम क्या यूज़ करते हैं, हमारा H R tag. Next tag पे आते हैं, H R B R tag और एच आर टैग क्लियर हो गए। नंबरिंग में कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों ही हमने 2.3 के नाम से लिखे हैं क्योंकि बहुत बड़ी चीज़ें नहीं है, बट अलग अलग साइड में, ताकि आप उनका आउटपुट अपने नोट्स में आप बात के लिए रख पाएँ। अब आ जाते हैं इमेज टैग पे। देखिए कितनी सुंदर लग रहे हैं संचित सर, एक प्यारी सी मैंने इमेज लगाई है यहाँ पर टेस्टिंग के लिए, बट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है वो देखते देखिए यहाँ इमेज टैग किस तरह से यूज़ करना है। ये मैंने क्या किया, ओपनिंग ब्रैकेट लगाया, उसके बाद क्या दिया यहाँ पर इमेज सोर्स। देखिए अब यहाँ पर हमने क्या डिफाइन किए हुए हैं, तीन एट्रीब्यूट डिफाइन किए हुए हैं, यानी एक सोर्स दिया हुआ है, एक ऑल्ट दिया हुआ है, एक हाइट दिया हुआ है। इनका क्या मतलब है ये भी हम देखेंगे। बट इमेज टैग यूज़ किस लिए किया जाता है, जैसे आपको क्लियर यहाँ पे दिख रहा है किस लिए किया जाता है, इमेज लगाने के लिए। मान लीजिए मेरे को अपने पेज में कोई इमेज लगानी है तो उसके लिए मैं क्या यूज़ करूँगा, इमेज टैग यूज़ करूँगा। जैसे ही लिखा है क्या करता है, सोर्स एट्रीब्यूट डिफाइन करता है। देखिए अभी तक हम टेक्स्ट लिख रहे थे तो अंदर टेक्स्ट लिख देते थे, बट भाई इमेज लगा रहे हो तो इमेज तो देनी पड़ेगी, इमेज बना तो सकते नहीं हो। तो एसआरसी का मतलब क्या है, सोर्स, यानी वो पूछता है भाई कहाँ है इमेज। यहाँ आप रिलेटिव यूआरएल भी दे सकते हैं और यहाँ आप एब्सोल्यूट यूआरएल भी दे सकते हैं। इनका क्या मतलब है ये भी अभी हम जब इसको यूज़ करेंगे तब समझेंगे। पहले ऑल्ट का मतलब देखते हैं। ऑल्ट का मतलब क्या है, ये इसका मतलब होता है ऑल्टरनेटिव टेक्स्ट, यानी कई बार किसी एरर की वजह से मान लीजिए ऐसा होता है कि आपकी इमेज नहीं लोड हो पाई, किसी का इंटरनेट स्लो है इस वजह से आप नहीं लोड हो पाई, या मान लीजिए कोई आदमी ब्लाइंड है वो नहीं देख पाता है, तो जैसे बहुत सारे एक्सेसिबिलिटी टाइप के प्रोग्राम होते हैं। एक्सेसिबिलिटी मतलब जैसे आप देखते हो ना कहीं पे अगर कोई व्हील चेयर लेके जा रहा है उसको भी बोला जाता है कि प्लेस को एक्सेसिबल बना रहे हैं। एक्सेसिबल बना रहे हैं मतलब जो मान लीजिए विकलांग है वो भी उसको यूज़ कर पाए। तो मान लीजिए कंप्यूटर में भी ऐसा होता है कि मान लीजिए किसी को नहीं दिखाई देता है तो वो भी आपका कंप्यूटर आपकी वेबसाइट यूज़ कर पाए। तो उस केस में हम क्या करते हैं, ऑल्ट टेक्स्ट वहाँ पर भी काम आता है, यानी वो इंसान जब इस पे आके होवर करेगा अपना माउस या वो जो भी डिवाइस यूज़ कर रहे हैं, जैसे ही वो यहाँ आके करेंगे तो उसमें नाम लिखा जाएगा संचित सर पासपोर्ट फोटो, यानी ये संचित सर की एक पासपोर्ट साइज फोटो है, तो उसको फोटो देखने की जरूरत नहीं है, पर उसको ये समझ आ जाएगा कि दिखाने की क्या इंटेंशन करी जा रही है। तो ऑल्ट इसलिए भी इंपॉर्टेंट होता है। तीसरा हमने क्या यूज़ किया यहाँ पर, हाइट यूज़ किया। देखिए इमेज का बाय डिफॉल्ट एक हाइट विड्थ और एस्पेक्ट रेशियो होता है, बट जरूरी नहीं कि आपको पेज में वो उसी तरह से दिखाना हो सकता है आपको इमेज छोटी बड़ी दिखानी हो, तो इसलिए हमेशा हम हाइट या विड्थ भी इसकी सेट कर सकते हैं। जनरली एक बार में एक ही सेट करते हैं, वरना क्या होगा, एस्पेक्ट रेशियो खराब हो जाएगी। एस्पेक्ट रेशियो क्या है, मान लीजिए इसकी कितनी हाइट है कितनी विड्थ है, अगर मैं दोनों डिफाइन करने की कोशिश करूंगा तो हो सकता है इमेज या तो चिपक जाए, श्रिंक हो जाए, या इस तरह से श्रिंक हो जाए, या चौड़ी हो जाए, खिंच जाए, तो वो ना हो, इसलिए हमेशा या तो एक बार में हाइट डिफाइन करें या विड्थ डिफाइन करें। दूसरी चीज़ वो सेम एस्पेक्ट रेशियो रखते हुए, यानी इमेज को सेम रखते हुए छोटा या बड़ा करता रहेगा। तो ये भी हम देखते हैं कैसे होता है। ये भी सेल्फ क्लोजिंग है, इसको एंड टैग की जरूरत नहीं होती है क्योंकि इमेज में सोर्स हम एज अ एट्रीब्यूट ही पास कर रहे हैं, अंदर पास नहीं कर रहे हैं। तो चलिए जल्दी से यूज़ करके देखते हैं कि इमेज टैग को हम यूज़ कैसे करेंगे। यहाँ पर अब हम क्या लगाएंगे, इमेज लगाएंगे। तो मैं इमेज तो लगा रहा हूँ, पर मेरी इमेज है कहाँ, मैंने इमेज तो निकाली नहीं। तो अभी हम क्या करेंगे, इमेज टैग को यहीं पर बंद करते हैं। देखिए अभी इसने क्लोजिंग टैग दे दिया क्योंकि मैंने यहाँ नहीं दिया था, इसको देने की जरूरत नहीं है, हम यहीं स्लैश देके इसको बंद भी कर सकते हैं। मैं क्या करता हूँ, अभी इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। अभी मैं सोर्स तो नहीं दे पा रहा हूँ, इसको मैं सेव करता हूँ और सबसे पहले एक इमेज ढूंढ के लाते हैं। इमेज कहाँ से लाएंगे ढूंढ के, तो मैं मान लीजिए अपने डाउनलोड्स में देखता हूँ, ये देखिए यहाँ पर एक इमेज पड़ी हुई है, इसको उठाकर अपने प्रोजेक्ट में यहाँ ले आते हैं। ये कितनी प्यारी सी एक बच्चे की इमेज है। इसका हम क्या करेंगे, एक नाम अपना चेंज कर देंगे। इसका नाम क्या रख देते हैं, इसका नाम रख देते हैं कुची डॉट जेपैग, ठीक है। इसका नाम गुच्ची डॉट जेपैग हो गया। इस इमेज को मैं बंद कर देता हूँ। अब देखिए ये मेरा रिलेटिव पाथ है। रिलेटिव पाथ मतलब हम ये बोल रहे हैं भाई कहाँ इंडेक्स डॉट html है और कहाँ ये इमेज है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, अभी यहाँ पर जब मैं सोर्स डिफाइन करूँगा तो मैं सोर्स में डायरेक्टली दे सकता हूँ क्या नाम, ये देखिए जैसे मैंने लिखना शुरू किया आईडी ने सेल्फ कंप्लीशन दिखा दिया, यानी कह रहा है गुच्ची डॉट जेपीजी बोल रहे हो क्या, गुच्ची डॉट जेपीजी मैंने जैसे किया एंटर हो गया, इसको मैं सेव करता हूँ। देखिए यहाँ समझने की बात क्या है, ये है relative URL, relative to what, this index dot HTML. मैं बोल रहा हूँ जहाँ इंडेक्स डॉट html पड़ी है वहीं गुच्ची डॉट जेपीईजी भी पड़ी हुई है, तो सोर्स में मैंने कोई और पाथ नहीं दिया, ये ऐसी दे दिया। अभी मैं इसके और ऑल्टरनेट वर्जन आपको करके दिखाता हूँ कि इसका क्या मतलब है और रिलेटिव पाथ किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं या एब्सोल्यूट पाथ क्या होता है वो कैसे डिफाइन कर सकते हैं। अभी पहले इसको चला कर देखते हैं। मैंने ये कर दिया, मैं करता हूँ उसको ओपन विद लाइव सर्वर। अभी देखिए क्या हो रहा है, इमेज एक्चुअली काफ़ी बड़ी है साइज में, इसलिए हमको यहाँ पर कुछ दिख नहीं पा रहा है। तो मैं क्या करूँगा, इस इमेज को छोटा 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 छोटा, अगर पेज को छोटा छोटा करता जाऊँ तो देखिए यहाँ इमेज हमको दिख रही है। यानी समझ के आया, समझ आया सर हमको इसकी हाइट डिफाइन करनी पड़ेगी, ये तो पूरे वेबसाइट पर हमारी इमेज ही आई और कुछ आया ही नहीं। तो अभी हम क्या करते हैं, एंटर दबाते हैं, अगला एट्रीब्यूट हम डालेंगे। एंटर दबाने की जरूरत नहीं है, यहाँ आपको दिखे मैं इसलिए कर रहा हूँ, और इसको थोड़ा थोड़ी देर के लिए बंद कर देता हूँ ताकि को ठीक से दिख पाए। इमेज एसआरसी हो गया। अभी मैं यहाँ क्या करूँगा, अगली चीज़ डिफाइन करूँगा, मेरा अगला जो एट्रीब्यूट है वो डिफाइन करूँगा जिसका नाम है हाइट। मान लीजिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर हाइट डिफाइन करता हूँ, जिसको मैं बोलता हूँ भाई आप हाइट दे दीजिए 300 पिक्सल की। इसको मैंने सेव कर दिया। मैं वापस आके देखता हूँ, देखिए इमेज सडनली कितनी छोटी हो गई, हमने पेज भी काफ़ी छोटा कर दिया था। अब ये मेरा हंड्रेड परसेंट पे है, जो हमें जनरली वीडियो में दिखा रहा था टू हंड्रेड परसेंट पे, देखिए मेरी इमेज ऐसी आ गई थ्री हंड्रेड में। और अगर आप छोटा करना चाहते हैं कि नहीं भाई मेरे को और छोटा करना है, मान लीजिए मैं इसको क्या दिखा देता हूँ, वन फिफ्टी करके दिखा देता हूँ। तो मैंने वन फिफ्टी करके दिखाया तो देखिए इमेज और छोटी हो गई। एक बार आपको फिर भी विड्थ भी मैं करके दिखा देता हूँ कि मैं क्या बात कर रहा था कि कैसे जो मेरी इमेज है वो छोटी बड़ी हो सकती है। मान लीजिए मैं कह देता हूँ भाई विड्थ भी आप वन फिफ्टी पे पिक्सल ही दिखा दो, मेरे को तो हाइट और विड्थ दोनों डिफाइन करना है। देखिए यहाँ तो देखिए क्या हुआ है, इमेज इस तरह से खिंच गई, क्योंकि मैंने क्या किया इसको स्क्वायर बना दिया, पर जो इमेज खींची थी जब इमेज क्लिक करी गई थी तो क्या हुआ था, वो स्क्वायर नहीं थी, तो क्या हुआ है इमेज खिंच गई। तो इसलिए हमेशा क्या करें, या तो मान लीजिए आप सिर्फ हाइट डिफाइन करें, या मान लीजिए मैं हाइट डिलीट कर देता हूँ, सिर्फ विड्थ रखता हूँ, तो देखिए इमेज थोड़ी सी बड़ी हो गई, बट एस्पेक्ट रेशियो जो है वो वापस यहीं पर आ गया है। तो ये तो बात हुई मेरी एसआरसी और विड्थ की। ऑल टेक्स्ट भी कैसे डिफाइन करेंगे, मान लीजिए मैं ऑल लिखता हूँ, ऐसे कर देता हूँ, इसमें हम बस लिख देंगे this is an image of Gucci, ठीक है। तो ये गुच्ची की इमेज हो गई, यहाँ पर आ गए तो गुच्ची की इमेज यहाँ पर दिख रही है, ठीक है। ये भी यहाँ पर आपको नहीं दिखेगा क्योंकि ये मतलब ठीक से चल रहा है, इसमें कोई इशू नहीं है। एक चीज़ और देख लेते हैं, देखिए हम बाद में जाके जाके जब फोल्डर स्ट्रक्चर पढ़ेंगे तब भी करेंगे, पर ये इस तरह से अच्छा नहीं लग रहा कि यहाँ मेरा html पेज भी पड़ा है और यहाँ मेरी जेपीईजी भी पड़ी हुई है। तो इस केस में जनरली क्या करते हैं, इमेजेस नाम का फोल्डर बना लेते हैं। जो भी मेरी इमेजेस होंगी वो सब मैं क्या करूँगा, डायरेक्टली उठा के इसके अंदर डाल दूंगा। तो गुच्ची को मैंने यहाँ डाल दिया, अभी मैंने सेव कर दिया इसको। अभी देखिए मैं जब यहाँ आता हूँ तो ये बोल रहा है अरे इमेज तो आपकी लोड ही नहीं हो पाई, और अब मेरा जो ऑल्ट टेक्स्ट था वो यहाँ पर दिखने लग गया, this is an image of Gucci. इसका क्या मतलब हुआ, अब देखिए मेरा पाथ तो कह रहा है कि जहाँ भाई इंडेक्स डॉट html पड़ी हुई है वहीं आपकी ये जेपीईजी भी पड़ी हुई है, पर ऐसा ट्रू नहीं है, क्योंकि गुच्ची डॉट जेपेग को तो मैंने क्या कर दिया, इमेजेस वाले फोल्डर के अंदर डाल दिया। तो मेरे को यहाँ करना क्या करना पड़ेगा, images slash Gucci dot JPEG करना पड़ेगा। देखिए खुद से सजेस्ट भी कर रहा है कि इमेजेस के अंदर गुच्ची डॉट जेपेग नाम की फाइल पड़ी हुई है। अब मेरे हिसाब से आपको समझ आ रहा होगा कि रिलेटिव पाथ का क्या मतलब है। इंडेक्स डॉट html से शुरू करिए, अब बताओ मैं कहाँ जाऊँ इमेज ढूंढने के लिए। तो हम कह रहे हैं इंडेक्स डॉट html वाली अगर आप जगह पर हैं तो वहीं पर सेम जगह पर सेम लेवल पर एक इमेजेस नाम का फोल्डर है, इमेजेस नाम के फोल्डर के अंदर गुच्ची डॉट जेपेग नाम की फाइल है, वहां जाकर इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो एक बार मैं एक्सप्लोरर को बंद कर देता हूँ, ये कोड आप ध्यान से देख लें। तो मैंने क्या किया, image source images slash Gucci dot JPEG. अब मैं जैसे इसको सेव करता हूँ और वापस आता हूँ तो क्या हुआ, वापस से मेरी इमेज दिखने लगी। आपको ऑल टेक्स्ट भी दिख गया। मान लीजिए आप, हम जब वेबसाइट होस्ट करते हैं तो कई बार वो चीज़ डाउनलोड नहीं हो पाती है, मिस हो जाती है, इमेज खराब हो गई है, डिलीट हो गई है, तो क्या हुआ, फिर भी दिख गया कि हम दिखाना चाहते थे एक गुच्ची की इमेज। अब एक चीज़ और यहाँ पर देख लेते हैं, क्या ये तो हुए रिलेटिव पाथ, यानी जो फाइल्स मेरी डायरेक्ट प्रोजेक्ट में है। अगर मेरी प्रोजेक्ट में कोई फाइल ही नहीं है, मैं डायरेक्ट इमेज कहीं ऐसी जगह से लिंक करना चाहता हूँ जो कहीं बाहर इमेज है, तो मान लीजिए मैं यहाँ आता हूँ और मैं खोलता हूँ गूगल, ठीक है, मैं गूगल डॉट कॉम पर गया और मैं इमेज सर्च करता हूँ किसी भी चीज़ का। मान लीजिए मैं क्या करता हूँ, गिटहब का इमेज सर्च करता हूँ, ठीक है। मैं गिटहब पे आया, मैंने आके बोला भाई मेरे को गिटहब की कोई इमेजेस दिखाओ, इसने मेरे को गिटहब की इमेज दिखाई। मैं यहाँ आया, मैंने क्या बोला, कॉपी लिंक एड्रेस। आपको ये दिख रहा है क्या? मैं एक्चुअली ये वाली इमेज का नहीं करता हूँ, मान लीजिए यहाँ से करता हूँ। ये देखिए क्या दिखा, कॉपी इमेज एड्रेस। मैंने एड्रेस कॉपी किया, वापस कहाँ चलते हैं, अपने प्रोजेक्ट में चलते हैं, इमेज एसआरसी में यहाँ डायरेक्टली जाके ये लिंक जो है हम पेस्ट कर देंगे। लिंक बहुत बड़ा सा है तो क्या करेंगे, अभी आपको दिखाने के लिए व्यू को क्या कर देंगे, वर्ड रैप। देखिए कितना बड़ा मेरा लिंक आ गया। अभी अगर मैं अपने सेम जूम लेवल पे जाके देखूंगा तो इमेज का लिंक कितना बड़ा यहाँ पर आ गया है, बट कोई बात नहीं, ये मेरा लिंक है। अब मैंने क्या किया, डायरेक्ट बोला भाई जो इमेज है वो इंटरनेट से लोड कर लियो, मेरे पास प्रोजेक्ट में इमेज नहीं है। तो अब मैं यहाँ आकर जब अपने प्रोजेक्ट में आकर देखूंगा तो क्या होगा, देखिए गिटहब की यही इमेज यहाँ पर दिख रही है। गुच्ची की इमेज गायब हो गई, किसकी इमेज आ गई, मेरी गिटहब की इमेज आ गई। तो मैं यहाँ क्या करता हूँ, हमको बाद में ये क्लियर रहे इसलिए हम इसको एक बार कंट्रोल जी कर लेते हैं, ठीक है। ये मेरी गुच्ची डॉट जेपेग थी, इसको इमेजेस करते हैं, ठीक है। एक ये मेरा इमेज हो गई थी, इन दोनों इमेजेस को एक के बाद एक डिस्प्ले कर लेते हैं ताकि आपके नोट्स में और कोड में भी बाद में इसी तरह से बना रहे। अब मेरे को क्या करना है इमेजेस में, अब मेरे को जाके वो लिंक जो है वो पेस्ट करना है। तो वो लिंक एक बार दोबारा से कॉपी कर लेते हैं, यहाँ आते हैं, इस लिंक को कॉपी करते हैं, कॉपी इमेज एड्रेस, वापस आकर सोर्स में वो दे देते हैं, सेव करते हैं, वापस आते हैं अपने पेज में। तो क्या हुआ, देखिए गुच्ची की इमेज भी आ गई और गिटहब वाली इमेज भी आ गई। तो अब आप दोनों देख सकते हैं कि भाई ये कैसे हुआ, और यहाँ पर हमने दोनों चीज़ें यहाँ पर डाल दी। तो वापस आ जाते हैं अपने इमेज टैग में। उम्मीद कर रहा हूँ आप इमेज टैग बहुत अच्छे से सीख गए हैं। इसके बाद अगले आते हैं वीडियो टैग के ऊपर। तो अगर हम जैसे हमने इमेज लगाई इसी तरह से हम वीडियो भी लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने वीडियो लगाई हुई है, संचित सर बोल रहे हैं भैया ठीक से पढ़ाई कर लो वरना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ये वीडियो हमारी यहाँ पर लगातार चल रही है। ये काफ़ी हद तक इमेज टैग की तरह ही है। यहाँ पर हम वीडियो लिखेंगे, फिर से उसका सोर्स देंगे, हाइट देंगे, और यहाँ पर ये कुछ चीज़ें हम ऐसे एट्रीब्यूट भी होते हैं जिनकी वैल्यू नहीं होती। तो यहाँ हम बोल रहे हैं इमेज में दे दूँ ऑटो प्ले, यानी अपने आप चलने, सॉरी वीडियो में दे दूँ ऑटो प्ले, यानी वीडियो अपने आप ऑटो प्ले होना चाहिए, उसके कंट्रोल्स दिखना चाहिए। देखिए जैसे ये माउस पॉइंटर यहाँ आ रहा है तो क्या हो रहा है, कंट्रोल्स दिख रहे हैं, full screen, download, play back speed, profile picture. तो क्या होगा, यहाँ पर ये ऑटो कंट्रोल से कंट्रोल दिखने लगेंगे। लूप की वजह से क्या हो रहा है, देखिए बार बार घूमते जा रही है। जैसी वीडियो खत्म होती है फिर से स्टार्ट हो जाती है, वीडियो खत्म होती है फिर से स्टार्ट हो जाती है। जनरली रिकमेंड नहीं होता है आप किसी वेबसाइट पर जाएँ और सडनली जैसे आप ऐड की वेबसाइट पर जाते हैं कोई चिल्लाना शुरू कर देता है, दिख, दिखने लगता है आपको, चलते रहता है। पर ये इस टाइप का अगर आप लूप लगाना चाहते हैं तो वो आप लगा सकते हैं। यहाँ भी एस आर सी और हाइट एट्रीब्यूट वही है, खींच के आप करेंगे हाइट और विड्थ दोनों डिफाइन करेंगे तो खींच जाएगी, नहीं तो आप सोर्स डिफाइन करिए। तो अब हमको यूज़ करना है वीडियो। अरे फिर से सेम चीज़ याद आई, वीडियो तो अभी है ही नहीं। वीडियो भी दोस्तों मैंने कहाँ डाली हुई है, फोल्डर दोबारा खोल लेते हैं। मैं आता हूँ डाउनलोड्स में, ये देखिए एक एम फाइल भी यहाँ पर पड़ी हुई है। एम फाइल को भी पहले मैं उठाकर यहाँ रख लेता हूँ। देखिए बोल रहा है भाई मैं एम फाइल नहीं खोल सकता, डायरेक्ट आपका आईडी है तो कोई बात नहीं, बंद। आप इसके भी एक्सटेंशन आते हैं, आप चाहें तो खोल सकते हैं, आपको ज़रूरत है नहीं भाई आईडी अंदर ही खोल के दिखा, वो भी एक्सटेंशन से कर सकते हैं। तो ये वीडियो किसकी है, संचित सर की वही वीडियो है जो भी हम देख रहे थे, उसका नाम मैं क्या कर देता हूँ, संचित डॉट एम जो वीडियो फाइल्स हैं वो जनरली इमेजेस फोल्डर में नहीं डाली जाती हैं, उसका एक नया फोल्डर बनाया जाता है जिसका नाम क्या रखा जाता है, एसेट्स। एसेट्स में हम जनरली क्या डालते हैं, चाहे मैं कोई फॉन्ट की फाइल हो, चाहे मेरी और ऐसी कोई भी अलग हैवी फाइल्स हैं जो इमेजेस में नहीं आ सकती, html नहीं है, सीएसएस नहीं है, कोड नहीं है, बाकी सब जो भी है वो एसेट में आएगा। तो मैं क्या करता हूँ, संचित डॉट एम को इस बार पहले से ही मूव कर लेता हूँ। ये हम समझ ही चुके हैं कि जब पाथ देंगे तो इस बार एसेट्स डॉट स्लैश करके पाथ देंगे। तो ये मेरा मूव हो गया, इसको बंद करते हैं, इसको आकर देखते हैं वीडियो टैग कैसे डिफाइन होगा। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर वीडियो टैग डिफाइन करता हूँ। वीडियो एस आर सी क्या देंगे, सबसे पहले सोर्स देंगे, इक्वल टू कहाँ है, relative path asset slash Sanchit dot M बस इतना ही करना था। ये मैंने जैसी बंद किया, हम यहाँ क्या कर सकते हैं, सेल्फ क्लोज कर सकते हैं इसको। इसके बाद इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। मैं जैसे ही सेव करता हूँ और फिर से क्या करना पड़ेगा हमको, ओपन विद लाइव सर्वर करेंगे, ये देखेंगे, इसको हम डाल देते हैं डेस्कटॉप में, पहले वाले को कर देते हैं बंद। अभी देखिए फिर से सेम प्रॉब्लम क्या हुई, बहुत बड़ी वीडियो है, एक्चुअली दिख ही नहीं पा रही है। तो पहले वापस जाके क्या करते हैं, हाइट इसकी सेट करते हैं। तो भाई हाइट कर दो इसकी 150 पिक्सल्स, तभी हमको दिख पाएगी, वरना नहीं दिख पाएगी। देखिए छोटी सी हो गई। अब ये वीडियो चल नहीं रही है, ना कंट्रोल्स आ रहे हैं ना चल रही है। तो हमको भी इसमें क्या करना पड़ेगा, बाकी एट्रीब्यूट्स डिफाइन करने पड़ेंगे। पहली बात तो यहाँ भी हम ऑल्ट कर सकते हैं, यानी ऑल्टरनेट टेक्स्ट। भाई अगर ठीक से लोड ना हो तो क्या दिखना चाहिए, संचित सर स्कोल्डिंग, ठीक है। ये मैंने इसका ऑल्ट टेक्स्ट सेव कर लिया। अब मैं क्या करूँगा, हाइट में डिफाइन कर चुका हूँ, मैं डिफाइन करूँगा कंट्रोल। सबसे पहले मैं बोलूँगा भाई इसमें कंट्रोल्स दे दो ताकि कम से कम बंदा वो वीडियो चला तो पाए। मैंने कंट्रोल्स लिखा, वापस आया इधर, तो अब देखिए कंट्रोल्स आ रहे हैं। अब मैं इसको वीडियो को आगे पीछे चलवा पा रहा हूँ, आगे पीछे चला पा रहा हूँ। ये एक्चुअली थोड़ी छोटी है अभी भी, तो हम क्या करते हैं, इसकी हाइट जो है वो 300 पिक्सल कर देते हैं और यहाँ पर आकर अपने पेज को जो है वापस अपने साइज़ पे ले जाते हैं। अभी क्या हो रहा था, वरना कंट्रोल दिख ही नहीं पा रहे थे। अभी देखिए मैं यहाँ क्या कर सकता हूँ,
ध्यान से पढ़ना है हाँ तुमको।
देखिए संजय सर बोल रहे हैं ध्यान से पढ़ना है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो ये मेरे वीडियो के कंट्रोल्स आगे मैं ये दबा रहा हूँ तो देखिए full screen, download, mute, playback, picture in picture, ये सारे के सारे मोड्स आजकल H T M L five browser के साथ सपोर्ट करता है, तो ये सारे के सारे कंट्रोल्स आपको दिख रहे हैं। बट देखिए अभी भी क्या हो रहा है, मैं पेज रिफ्रेश करता हूँ तो अभी प्ले का बटन दिखा रहा है, ये फाइल अपने आप से प्ले नहीं हो रही है। तो मैं क्या बोलता हूँ, मैं बोलता हूँ भाई इसको जरा ऑटो प्ले कर दो, ठीक है। मैं जैसे ही पेज कोई खोले ये वीडियो उनके सर पे चलनी शुरू हो जाए। मैं, मैंने जैसे ही रीलोड किया अच्छा अभी चली नहीं, ऐसा क्या हुआ? कई बार ऐसी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, फिगर आउट कर लेते हैं एक बार क्यों नहीं चल रहा है। तो देखिए अभी हमने इससे पहले क्या बात की थी, जब भी आप किसी चीज़ में अटके समझ नहीं आए तो हमको क्या करना है, डॉक्यूमेंटेशन चेक करना है। तो एक बार क्या करते हैं, ऑटो प्ले का डॉक्यूमेंटेशन चेक करते हैं। देखिए अब जैसे ही होवर करेंगे ऑटो प्ले के ऊपर क्या आ रहा है, डॉक्यूमेंटेशन बन के आ रहा है पूरा का पूरा। अभी एक्चुअली वीडियो से थोड़ा बाहर हो रहा है, इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं। ये देखिए बन के आया और अभी यहाँ लिंक नहीं दिखा रहा है, बट देखिए पूरा का पूरा आ रहा है। हम चाहें तो उसका एम डी एन पे जाकर खुद से भी सर्च कर सकते हैं। तो boolean attribute if specified the video automatically begins to play back as soon as it can do without stopping the line. ये देखिए, ये देख बोल रहा है to disable video auto play false will not work. तो video will auto play if the attribute is there, यानी अगर ऑटो प्ले आपने लिख दिया तो ऑटो प्ले होगा ही होगा। नीचे क्या बोल रहा है, in some browsers Chrome 70 और above auto play is not working if no muted attribute is present. देखिए शायद ये प्रॉब्लम हो रही है हमको भी, हमारा क्रोम वर्जन शायद 70 से ऊपर है, ये हम चेक कर लेते हैं। बट बेसिकली क्रोम ने क्या बोला, अगर आपने म्यूट नहीं दिया है, अगर आप म्यूट नहीं कर रहे हैं तो मैं ऑटो प्ले नहीं करूंगा, मेरे यूज़र का एक्सपीरियंस खराब होता है। तो चलिए यही चेक करते हैं। सबसे पहले जाते हैं अपने क्रोम के ऊपर, दोबारा से इसको बंद करते हैं, अपने पेज के ऊपर आते हैं। यहाँ एक बार क्रोम का जो है वर्जन चेक करते हैं। वर्जन कैसे चेक करेंगे, यहाँ आएंगे हेल्प में अबाउट गूगल क्रोम। देखिए हमारा वर्जन तो बहुत बड़ा है, हमारा वर्जन है 116, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे हमारा वर्जन क्या है 116। तो इसका मतलब ये शायद हमारे लिए नहीं चलेगा। एक बार चेक करके देख लेते हैं हमको क्या करना है। तो वापस विजुअल स्टूडियो में जाना है और एक बार यहाँ पर म्यूटेड लगाना है। अगर मैं यहाँ पर म्यूटेड लगा देता हूँ, सेव करता हूँ, वापस आता हूँ इधर आ, अपने क्रोम ब्राउज़र में, देखिए इस बार ही ऑटो प्ले होना शुरू हो गया। मैंने कुछ नहीं किया, मैं फिर से इसको रीलोड करता हूँ, देखिए वीडियो ऑटो प्ले हो रहा है। यानी ये एक्चुअली क्रोम का इशू था। क्रोम क्या कर रहा था, क्रोम ये बोल रहा था भाई अगर आप वीडियो म्यूट नहीं कर रहे हो तो मैं ऑटो प्ले नहीं करूँगा। मैं यहाँ आऊँगा, अभी देखिए मैं क्या करता हूँ, इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ ताकि यहाँ कंट्रोल्स और आसानी से दिखने लगें। तो यहाँ पर देखिए अनम्यूट का ऑप्शन आ रहा है, यानी वीडियो बाय डिफ़ॉल्ट क्या है, म्यूटेड है। तो चलिए इस चक्कर में हम एक और एट्रीब्यूट सीख गए जिसका नाम क्या है, म्यूट। तो चलिए ये हुआ हमारा वीडियो टैग। जल्दी से चलते हैं नेक्स्ट टैग की तरफ। सीधे कहाँ पर आते हैं, एंकर टैग पे। देखिए एंकर टैग भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब क्या है, link to anything else. Anchor tag में हम क्या करते हैं, इसको हाइपर लिंक भी बोला जाता है, यानी हम ये बोल रहे हैं कि भाई मेरी वेबसाइट से और भी चार जगह लिंक जा सकते हैं, वो मेरी वेबसाइट पर भी हो सकता है, वो बाहर भी कहीं हो सकता है। तो अगर वो लिंक आपको डिफाइन करना है तो उसके लिए कौन सा टैग हम यूज़ करते हैं, ये जो हाइफन ए वाला मेरा टैग है। इसके अंदर जो हम एट्रीब्यूट चूज करते हैं वो क्या है, एच एट्रीब्यूट है, टारगेट एट्रीब्यूट है। टारगेट को भी हम देखेंगे बाद में इसका क्या मतलब है। मेनली आपको अभी जो यहाँ पर देखना है वो क्या देखना है, एच एच के अंदर आप बस वो लिंक डाल देंगे और यहाँ पर डालेंगे कंटेंट, यानी ये लिंक दिखाना किस चीज़ में, तो यहाँ पर वो कंटेंट डालेंगे और ए को क्लोज करेंगे। इस कंटेंट को क्या बन जाएगा, देखिए जैसे नॉलेज गेट लिखा था यहाँ पर नॉलेज गेट एक लिंक बन गया, वो लिंक बन गया और लिंक पर क्लिक करके कहाँ जाएंगे, नॉलेज गेट डॉट इन पे जाएंगे। तो चलिए जल्दी से इसको चलाकर देखते हैं, इसको और थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं ताकि अच्छा अच्छा आपको दिखे। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, ए ऐसी मैंने जनरेट किया है, बोल रहा है ये देखिए बाय डिफॉल्ट इसने इस बार क्या जनरेट किया, भाई लिंक बनाओगे तो एड्रेस तो देना ही पड़ेगा, तो एच एफ भी इसने जनरेट कर दिया। इस बार मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर आकर पहले से ही ब्राउजर विंडो खोल लेता हूँ ताकि जब हम चलाएँ तो वो इसमें खुल जाए। इस बार क्या करते हैं, मान लीजिए हम पहले लिख के छोड़ लेते हैं, आपको अपनी नॉलेज गेट की वेबसाइट पे लेके चलते हैं। तो मान लीजिए मैं कह रहा हूँ नॉलेज गेट, ठीक है, ये मैंने सेव कर दिया। अब मैं क्या करता हूँ, इसको चला कर देखता हूँ, ओपन विद लाइव सर्वर, इसको ले जाते हैं।
इस वाले में नहीं खुला अभी भी, ये काफ़ी ज़िद्दी आपकी तरह। देखिए यहाँ क्या हुआ है, नॉलेज गेट लिंक दिखा रहा है। अब मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो क्या हुआ, कुछ हो ही नहीं रहा भाई, ये यहीं का यहीं है, क्योंकि हमने क्या किया, हमने लिंक तो डिफाइन किया ही नहीं। चलिए कहाँ चलते हैं, पहले नॉलेज गेट की वेबसाइट पर चलते हैं। ये लोड होने में अपना टाइम लगेगी, कोई बात नहीं। इसको जनरली सबसे पहले हम क्या करते हैं, लिंक को कर लेते हैं कॉपी, क्योंकि हमको क्या करना है, हमको तो लिंक पे ही जाना है। देखिए वेबसाइट पूरी खुल रही है, हम क्या चाह रहे हैं, इस वेबसाइट को लिंक करना चाह रहे हैं अपनी वेबसाइट पर। इसको कर देते हैं बंद, वापस आते हैं एच रेफ के अंदर दे देते हैं लिंक। मैंने क्या किया, यहाँ पर दे दिया नॉलेज गेट डॉट इन और नॉलेज गेट यहाँ पर डिफाइन कर दिया। इसको मैं जैसे सेव करता हूँ, वापस आता हूँ, देखिए लिंक तो अभी भी वही है, पर अब जब मैं इसमें क्लिक करता हूँ तो देखिए क्या हो रहा है, ये मेरे को सीधा कहाँ ले आया, वेबसाइट पे ले आया। तो अब देखिए मेरी वेबसाइट से मैं क्लिक करता हूँ, नेक्स्ट पेज पे पहुँच जाता हूँ। देखिए ब्राउजर बैक दिखा रहा है, बैक दिखाता हूँ, वापस अपनी वेबसाइट पे आ जाता हूँ। ये सिर्फ इसके लिए नहीं, हम और भी लिंक्स यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। मान लीजिए और मेरे को लिंक डिफाइन करने हैं तो मैं क्या करता हूँ, मान लीजिए इसको मैं कर देता हूँ W W W dot Google dot com. भाई तुम गूगल पे ले जाओ ज़रा इसको, तो ये मेरा हो गया गूगल। और बच्चे आजकल क्या यूज़ कर रहे हैं, किस चीज़ में आप लोग इंटरेस्टेड हैं, इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम इसको कर देते हैं इंस्टाग्राम डॉट कॉम। पता नहीं मेरे को वैसे इंस्टाग्राम डॉट कॉम ही होती है क्या, सब लोग वैसे फ़ोन पे ही चलाते हैं। ठीक है, ये मेरा हो गया इंस्टाग्राम डॉट कॉम। तो ये मैंने तीन लिंक दे दिए, सेव कर दिया। अब मैं जैसे ही अपने में आऊँगा, देखिए क्या हुआ, नॉलेज गेट, गूगल, इंस्टाग्राम सब एक ही लाइन में दिख रहे हैं अभी। क्यों, पैराग्राफ टैग थोड़ी है जो अगली लाइन में आ जाएगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए ए के बाद मान लीजिए यहाँ पर दे देते हैं बी आर कि भाई लाइन जो है वो ब्रेक कर दो। यहाँ पर भी दे देते हैं बी आर, क्योंकि B R H R हम ऑलरेडी पढ़ के आप देखिए यहाँ क्या हुआ, नेक्स्ट लाइन में आ गया। नॉलेज गेट पे क्लिक कर रहा हूँ, कहाँ जा रहा है, नॉलेज गेट पे जा रहा है। बैक करते हैं, गूगल पे क्लिक कर रहा हूँ, कहाँ जा रहा है, गूगल पे जा रहा है। बैक करते हैं, इंस्टाग्राम पे क्लिक कर रहा हूँ, कहाँ जा रहा है, इंस्टाग्राम पे जा रहा है। तो आप समझ गए यहाँ पर कि अगर मेरे को अपनी वेबसाइट से कहीं और लिंक्स बनाने हैं तो वो लिंक कैसे बनाएंगे, ए जो मेरा ए ये रेफरेंस टैग है इसकी मदद से बनाएंगे, एच एफ में देंगे और टारगेट हम यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। टारगेट का क्या मतलब है ये भी देख लेते हैं। देखिए बाय डिफॉल्ट टारगेट जो होता है वो होता है मेन, यानी मेन, मेन का मतलब क्या होता है, यानी मेरे ही पेज में खुल जाए। देखिए जब हम यहाँ खुल रहे थे, मैं नॉलेज गेट पे दबाया, उसी टैब में ये मेरे को नॉलेज गेट पर ले गया। बट कई बार ऐसा हम ये चाहते हैं यार हमारी टैब बंद ना हो, हम भले यूजर को कहीं और ले जा रहे हैं बट हमारी टैब तो खुली रहे। तो अब यहाँ आकर क्या डिफाइन कर सकते हैं, मान लीजिए मैं गूगल डॉट कॉम के साथ क्या डिफाइन कर देता हूँ, मैं बोलता हूँ भाई एक और एट्रीब्यूट है जगह इसके बाहर टारगेट अगर आप दे देते हैं अंडरस्कोर ब्लैंक, ठीक है। अभी मैंने सिर्फ गूगल वाले का चेंज किया है, ध्यान रखिएगा, गूगल वाले को मैंने क्या कर दिया, टारगेट अंडरस्कोर ब्लैंक। अब यहाँ आता हूँ, नॉलेज गेट दबाया, सेम पेज में खुला, पर जैसे गूगल दबाया देखिए क्या हुआ, दूसरी टैब में खुल गया। यानी मैं बोल रहा हूँ भाई टारगेट जो है वो मेरी टैब में मत खोलना, मेन में एक काम करना ब्लैंक करना, यानी अपने आप देख लेना गूगल को कहाँ खोलना है। तो ब्राउजर ने कहा भाई मैं ही खोल लेता हूँ, फिर हमने ब्लैंक देने का मतलब हमने कहा आप देख लेना कहाँ खोलना है, ठीक है। तो ब्लैंक जैसे ही दिया वो क्या हुआ, यहाँ अपने उसने दूसरी टैब में खोल दिया कि भाई आपको गूगल यहाँ खोलना है, मैं बंद करूंगा तो वापस मैं यहीं आ जाऊंगा, इंस्टाग्राम खोलूंगा यहीं खुल जाएगा, क्योंकि उसमें भी क्या है मैंने टारगेट डिफाइन नहीं किया, वो बाय डिफॉल्ट क्या है, ब्लैंक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ यहाँ आपको एंकर टैग भी ठीक से समझ आ चुका है।
चलिए चलते हैं अगले, ये थोड़े से ईजी हैं पर जल्दी समझने वाले हैं। देखिए bold italic underline strike through, मैंने इनको एक बार में एक, एक के अंडर रख दिया है, है ना। तो इसमें हम क्या देख रहे हैं, देखिए बोल्ड जब आप डिफाइन करते हैं यानी बी, हमने बी के साथ जिसको भी डिफाइन किया वो क्या हुआ, यहाँ पर मोटा हो गया यानी बोल्ड हो गया। उसके बाद इटैलिक के साथ जिसको डिफाइन किया वो क्या हो गया, यहाँ पर इटैलिसाइज्ड हो गया यानी थोड़ा सा टेढ़ा हो गया। क्यू के साथ डिफाइन किया अंडरलाइन के साथ आया, एस के साथ डिफाइन किया स्ट्राइक थ्रू आया। स्ट्राइक थ्रू का क्या मतलब है, टेक्स्ट लिख के काट के रहे हो भाई। कई बार करेक्शन दिखाना पड़ता है, आपको दिखाना पड़ता है भाई पहले ये था अब मैं ये कर रहा हूँ, बट आदमी कंफ्यूज ना हो कि यार मैं तो यहाँ शायद ये पढ़ के गया था। तो आप अगर कोई चीज़ करेक्शन करके दिखा रहे हैं तो स्ट्राइक थ्रू भी उस केस में काम आता है। तो काफ़ी सिंपल टैग्स हैं बी आई यू एस, है ना, और यहाँ पर या स्ट्राइक भी हम एस को हम स्ट्राइक भी यूज़ कर सकते हैं। एम एट यूज़ किया, बना लिया, हमको क्या देखना है, बी, बी लिखा, बी टैग इसने जनरेट कर दिया, वही करते हैं जो हमने वहाँ किया, बोल्ड कर देते हैं। बी आर की जगह क्या करते हैं, एच आर, ताकि बीच में लाइन रहे, अच्छा सा दिखता रहे। इटैलिक I T A मान लीजिए ये लिख देते हैं, या और कुछ लिखते हैं, मान लीजिए यहाँ लिख देते हैं नॉलेज गेट, ठीक है, यहाँ लिख देते हैं वेबसाइट, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा, अंडरलाइन, यहाँ लिख देते हैं यूट्यूब, ठीक है। अ, और हमको क्या करना है, अरे ये क्या खुल गया, हाँ यहाँ लिख देते हैं यूट्यूब, और एक हमारा बचा स्ट्राइक थ्रू यानी एस, एस में हम लिखते हैं कोर्स, ठीक है। इसको मैंने सेव किया, फिर से हमारा क्या प्रोसेस है, ओपन विद लाइव सर्वर। ये है क्या आ गया, knowledge gate website YouTube course. ये बोल्ड आया, ये इटैलिक आया, ये अंडरलाइन आया, ये स्ट्राइक थ्रू आया, बट लाइन तो एक ही आई। अरे एक के बाद ही तो एच आर डिफाइन किया, यहाँ भी एच आर डिफाइन करते हैं, यहाँ भी एच आर डिफाइन करते हैं, आप बी आर भी डिफाइन कर सकते हैं अगर सिर्फ नेक्स्ट लाइन में चाहते हैं तो। देखिए मैंने क्या किया, सबके बीच में लाइन्स डिफाइन कर दी, क्या हुआ, ये कितना अच्छा दिख रहा है, नॉलेज गेट, वेबसाइट, यूट्यूब और कोर्स, ये आपको यहाँ पर दिखने लगा। तो बोल्ड कोई चीज़ दिखाना है तो ऐसे यूज़ करिए, इटैलिक, ये ये। हालांकि थोड़ा सा अगर आप सोचेंगे तो हम कहाँ जा रहे हैं, सी एस के एस की कैटेगरी में जा रहे हैं कि टेक्स्ट दिखना कैसे है, बट ये काफ़ी जो बेसिक सिंटैक्सिंग है ये एच टी एम एल में मिलती है, जो आप यहाँ से भी आकर कर सकते हैं। इसमें इससे ज़्यादा बहुत ज़्यादा समझने के लिए कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये मेरा हो गया bold, italic, underline and strike through. चलिए चलते हैं अगले पे। इसका मतलब नाम क्या है, प्री टैग। प्री टैग का क्या मतलब है, प्री का मतलब होता है प्रिजर्व्स टेक्स्ट फॉर्मेटिंग, यानी अभी हमने पहले देखा था कि भाई अगर मैं बीच में ज़्यादा स्पेसेस दे रहा था या मैं एंटर दे रहा था तो एच टी एम एल क्या कर रहा था, ब्राउजर क्या कर रहा था, उसको इग्नोर कर रहा था। उसके लिए हम H R B R tag use कर रहे थे कि भाई मेरे को नेक्स्ट लाइन चाहिए तो मैं बी आर बी आर लगाता रहूँगा, बट हर जगह ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता है। कई बार क्या होता है, आपको कोई चीज़ एग्जैक्टली सेम फॉर्मेट में दिखानी है जहाँ से आप कहीं से कॉपी पेस्ट करके डाल रहे हो, किसी का कोई लेटर है, कुछ और चीज़ है, तो अब वो कहाँ तक पूरा फॉर्मेट करते रहोगे। तो उसके लिए आप क्या यूज़ कर सकते हो, ये प्री टैग यूज़ कर सकते हो। आप जो भी प्री टैग के अंदर डालोगे, ब्राउजर को हम ये बोल रहे हैं कि भाई ये प्री फॉर्मेटेड है, आप इसको प्रिजर्व करो और एज इट इज़ दिखाओ, अपना दिमाग मत लगाओ। तो प्री के अंदर हम जो भी लिखेंगे वो एज इट इज़ दिखेगा। देखिए जैसे मैंने पहले यहाँ नॉर्मल लिखा तो यहाँ क्या दिखा, फर्स्ट लाइन मोर स्पेसेस, सब उसने लाइन से लगा दिया, बीच में जो स्पेसेस थे वो हटा दिए, नेक्स्ट लाइन हटा दिया, फर्स्ट लाइन मोर स्पेसेस को सीधे एक लाइन में दिखाया। बट जब मैंने उसको दोबारा प्री टैग के अंदर लिखा तो उसने उसको एज इट इज़ उठा के डाल दिया, बल्कि जो इंडेंटेशन हमने लेफ्ट से करी हुई थी उसने वो भी यहाँ पर एज इट इज़ लगा के दिखा दिया। यानी इसका मतलब क्या है, this maintains white spaces and this maintains line breaks, ठीक है। तो अगर आपने बीच में स्पेसेस दिए हैं, लाइन ब्रेक दिए, उनको सबको ये प्रिजर्व करेगा। कोड दिखाने के लिए भी कई बार बहुत काम आता है, आपको एज इट इज कोड उठा के कहीं पे दिखाना है तो उसको प्री के अंदर डाल दिया तो कोड के लिए वो यूज हो गया। कैसे यूज होता है, opening tag, closing tag, pre के अंदर जो भी रखेंगे वो यहाँ पर दिख जाएगा। तो चलिए जल्दी से यहाँ आ जाते हैं, नई फाइल बनाते हैं, index dot H T M L, ये बी आई यू एस को करते हैं बंद, एक्सप्लोरर को बंद करते हैं, एमेट बनाया, यहाँ जल्दी से लगाते हैं प्री टैग, ठीक है। अब प्री टैग के अंदर हम क्या लिखते हैं, मान लीजिए छोटा सा एप्लीकेशन लिखते हैं, डियर सर थू, ठीक है, जैसे बहुत छोटा सा रेजिग्नेशन हम लिख रहे हैं, यानी डियर सर थू थैंक यू, ठीक बात है। इससे छोटा रेजिग्नेशन दोस्तों आज तक दुनिया में कभी किसी ने नहीं लिखा होगा। हम क्या बोल रहे हैं, सर आपके लिए बहुत काम कर लिया, अब थू, अब हम इसके बाद काम नहीं करेंगे, तो डियर सर थू थैंक यू, ये मैंने प्रिजर्व में लिखा। अगर मैं इसको बाहर लिखता, यानी मान लीजिए एक बार पहले इसको कहाँ लिखते हैं, एक बार पहले इसको पी टैग में भी लिख के देख लेते हैं, पैराग्राफ टैग में भी इसको हम लिख के देख लेते हैं कि अगर मैं इसको पैराग्राफ में लिखता तो ये मेरे को किस तरह से दिखता। तो मैंने डियर सर थ्रू जो थ्रू जो है ये भी इनको दो बार कर दिया, मेरा पेज बन के हो गया तैयार। इसको अब हम क्या करेंगे, इसको हम करेंगे ओपन विद लाइव सर्वर। यहाँ मैं आपको ला के इसको दिखाता हूँ कि ये मेरा विंडो जो है ये कैसे दिख रहा है। देखिए क्या हुआ, डियर सर थू थैंक यू, यानी पहला वाला तो एज इट इज दिख गया। उसने क्या किया, एज इट इज नहीं दिखा एक्चुअली, मतलब उसने सब इग्नोर कर दिया। मैंने यहाँ नेक्स्ट लाइन दिया है, यहाँ फिर से नेक्स्ट लाइन दिया है, इग्नोर कर दिया, बीच में जो स्पेसेस हैं वो सब इग्नोर कर दिए। डियर सर थू थैंक यू उसने क्या किया, पहली लाइन में एज इट इज दिखा दिया। बट मैंने जब इसके बाद जो प्री वाला लिखा था, वो देखिए जो प्री वाला आपको दिख रहा है, प्री में डियर सर थू थैंक यू जो करके लिखा है, वो यहाँ पर आपको बहुत अच्छे से प्री फॉर्मेटेड, जितना लेफ्ट से स्पेस था, जितना बीच में स्पेस था, जो था वो एज इट इज इसने दिखा दिया। जल्दी से चलते हैं अगले टैग पे, जिसका नाम क्या है, बिग और स्मॉल टैग। ये बहुत ही सिंपल है। इसमें अगर आप देखेंगे क्या है, कोई टेक्स्ट अगर आपको बड़ा दिखाना है तो उसको बिग के अंदर लिख दीजिए, कोई टेक्स्ट छोटा दिखाना है तो स्मॉल के अंदर लिख दीजिए। इसमें इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है। ये अगेन ये बहुत रेयरली कभी यूज़ किया जाता है, क्यों? क्योंकि ये सी एस एस के ऑल्टरनेटिव्स हैं, यानी जनरली लोग प्रेफर करते हैं ये सब काम सी एस एस से किया जाए, ये काम एच टी एम एल से ना किया जाए। कोई बात नहीं, ठीक है, ये मैंने कर दिया। यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, बोल्ड और इटैलिक में, बाकी मैं टाइटल नहीं चेंज किया है, आप कर लीजिएगा, सॉरी बिग और स्मॉल। तो अब यहाँ जल्दी से दो टैग बना के देख लेते हैं। बिग बनाते हैं, इसके अंदर क्या लिखते हैं, दिस इज बिग टेक्स्ट, ठीक है। उसके बाद बनाते हैं small, this is small text. Save कर दिया, जल्दी से देखते हैं चलाकर, ओपन विद लाइव सर्वर, यहाँ आ गया। पुराने वाले हमने जितने पाप किए हुए हैं उन सबको क्या कर देते हैं, बंद। क्या हुआ, this is big text, this is small text, एक ही लाइन में आ गया, क्योंकि ये क्या कर रहा है, बीच का स्पेस जो है वो इसने इग्नोर कर दिया जो नेक्स्ट लाइन हमने दिया था। तो यहाँ क्या दे देते हैं, हम कहते हैं भाई एक लाइन खींच दे दो, तो स्पेस भी मत दे, तो पूरी लाइन खींच दो। देखिए क्या हुआ, this is big text, this is small text, ये दोनों बड़ा छोटा दिख गया। अगला टैग क्या है, जो अभी इस बार एक्सरसाइज का लास्ट टैग है, लास्ट पेज है। मुझे पता है काफ़ी देर हो गई, आप लोग बोर हो गए होंगे, बट ये लास्ट टैग है। इसके बाद एक चीज़ छोटी सी और देखेंगे, हमारा जो लेवल टू है वो कंप्लीट हो जाएगा। इसकी एक एक्सरसाइज करेंगे, थोड़ा सा ब्रीदर स्पेस लेंगे, ठीक है। बस लास्ट माइल है, जल्दी से इसको देखते हैं।
देखिए यहाँ पर क्या है, कई बार क्या होता है आपको लिखनी पड़ती है मैथमेटिकल इक्वेशंस या आपको क्या लिखने पड़ते हैं केमिकल फॉर्मूले। तो अगर मेरे को कहीं मैथमेटिकल इक्वेशन लिखनी है, अगर आप यहाँ देखें मैं लिखना चाहता हूँ ए प्लस बी का whole square is equal to A square plus B square plus two A B, पर देखिए बड़ा अजीब लग रहा है, कैसा लग रहा है, ए प्लस बी उसका ब्रैकेट लगा के टू लिख दिया। अब ये समझ नहीं आ रहा है मल्टीप्लिकेशन है, ये सुपरस्क्रिप्ट है, क्या है। तो यहाँ हम क्या कौन से टैग्स पढ़ रहे हैं, सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट, यानी मेरे को दिखाना है ये देखिए प्रॉपर वे में ए प्लस बी का सुपरस्क्रिप्ट इज टू है ना, तो ए प्लस बी का whole square plus A square plus B is equal to A square plus B square plus two A B. तो देखिए यहाँ ये जो टू है ये ऊपर आ गए, टू ये सही दिख रहा है कि भाई ये मल्टीप्लिकेशन है। इसी तरह से सबस्क्रिप्ट क्या होता है, सबस्क्रिप्ट का मतलब होता है नीचे, यानी मेरे को कोई केमिकल इक्वेशन दिखानी है, मान लीजिए क्या है ये मीथेन का कंबशन, साइंस वाले स्टूडेंट आप में से कौन कौन से हैं, C H four plus O two, methane का कंबशन इज इक्वल टू क्या बना, पानी बना एच टू और क्या बना कार्बन डाइऑक्साइड यानी सी ओ टू। और देखिए यहाँ पर क्या हुआ, समझ नहीं आ रहा कैसे हो रहा है, तो ये फोर को हमने नीचे कर दिया, यानी अब दिख रहा है C H four plus O two equal to H two O, पानी बना और क्या बना कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये कैसे दिखाएंगे, देखिए अब इधर आके वापस से देखते हैं, ये थोड़ा सा बिग मैंने करके दिखाया ताकि आपको यहाँ दिखता रहे, बट यहाँ आप देखिए क्या किया, पहले नॉर्मली हम क्या लिख रहे थे, A plus B bracket two is equal to A two B two two A B. यहाँ क्या किया, टू को देखिए सब के अंदर लिखा, सब इज सुपरस्क्रिप्ट, सब के अंदर लिखा तो टू क्या हुआ, टू छोटा हो गया ए प्लस बी के ऊपर चला गया, है ना, सुपरस्क्रिप्ट ऊपर चला गया, ए के बाद टू लिखा ए स्क्वायर तो ये ऊपर चला गया, B square two A B, है ना, टू ए बी में कुछ नहीं करना था, कुछ नहीं किया। इसी तरह से जब यहाँ पर देखेंगे, देखिए हमने बिग और स्मॉल का भी पिछले वाले से यहाँ यूज कर लिया है। सी एच फोर में फोर को हम कैसे दिखाएंगे, सबस्क्रिप्ट में दिखाएंगे, यानी सब लिखा फोर लिखा, सी एच के बाद नीचे आ गया फोर। इसका बस इतना ही मतलब है, मैथमेटिकल इक्वेशंस में, फुटनोट्स में ऐसे तरह से दिखाता है। ये फॉन्ट साइज के लिए नहीं है, सिर्फ पोजीशन के लिए, यानी ये ऊपर नीचे कर रहा है, आपको साइज बड़ा छोटा करने के लिए इसको यूज नहीं करना है, आपको इसको सुपरस्क्रिप्ट सबस्क्रिप्ट करने के लिए यूज करना है। तो चलिए जल्दी से इसका भी जाके यूज देख लेते हैं। इंडेक्स डॉट html तो ऑलरेडी बना हुआ है, यहाँ आ गए। अभी हम क्या लिखते हैं, जो हमारी इक्वेशन थी, इक्वेशन क्या थी, ब्रैकेट लगाते हैं ए प्लस, इसको क्या लिख लेते हैं, पैराग्राफ के अंदर लिख लेते हैं कि थोड़ा सा ऐसा ना लगे कि हम किसी का, किसी ब्राउजर का, किसी बेचारे के लिए ब्राउजर का फायदा उठा रहे हैं, यानी हर चीज़ लिखो टैग के अंदर। तो यहाँ मैं क्या लिखता हूँ, A plus A plus B square, और तो कैसे लिख नहीं सकते, टू ही लिखेंगे, is equal to A square plus B square plus two A B. तो फ्रेंड्स ये हमने इक्वेशन लिख ली है नॉर्मली। एक बार पहले इसको रन करके देख लेते हैं। अगर मैं इसको रन कर रहा हूँ तो क्या दिख रहा है, लाइव सर्वर देखिए क्या दिख गया, एकदम गंदी सी यहाँ पर छोटी सी मेरी इक्वेशन दिख गई। क्या हुआ, A plus B two equal to A two plus B two plus two A B, ऐसे दिख रही है। अभी हमको इसको अच्छे से दिखाना है, यानी सबस्क्रिप्ट करके दिखाना है, जैसे हमने अभी प्रेजेंटेशन में दिखा था, जैसे हमने अभी अपने नोट्स में दिखा था। देखिए अभी हमको कैसे दिखाना है, इसको ऐसे ऊपर करके दिखाना है। तो मैं क्या करता हूँ, वापस अपने कोड में चलता हूँ, इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी पेस्ट। और अब मेरे को क्या करना है, इस टू को मेरे को कहाँ दिखाना है, सुपरस्क्रिप्ट में दिखाना है, क्योंकि स्क्वायर कहाँ लगता है, ऊपर लगता है। तो मैं क्या करूँगा, लिखूंगा सब, ये टू लगा हुआ है तो ये ऑटो कंप्लीट नहीं कर रहा है, मैं लिखता हूँ सब, ये देखिए इसने ऑटो कंप्लीट कर दिया, मैंने कर दिया टू। तो टू को मैंने क्या किया, इस सब के अंदर मूव कर दिया। इसको कर लेता हूँ मैं कॉपी पेस्ट अगेन, क्योंकि मेरे को क्या करना है, ए बी स्क्वायर करना है और बी बी स्क्वायर करना है। इस टू को भी मूव करना है क्या, अगले टू को भी मूव करना है क्या, नहीं मूव करना है। एक बार जरा इसको छोटा करके क्या कर लेते हैं, इसको हम कर लेते हैं टॉगल वर्ड रैप। ऑलराइट, ये मैंने कर लिया। देखिए क्या हो गया, ये मेरे को दिख रहा है मेरा प्लस टू ए बी यहाँ डायरेक्टली आ गया है। इसको मैं सेव करता हूँ, जाके देखता हूँ ब्राउजर में, देखिए कितना सुंदर सा अच्छा सा मेरे को दिख रहा है। यानी क्या हुआ, जो स्क्वायर है वो मेरा ऊपर चला गया, ए में भी स्क्वायर ऊपर चला गया, बी में भी स्क्वायर ऊपर चला गया, टू वाला नीचे ही रहा। तो ये क्लियर है कि भैया two multiply A multiply B है। तो ये मेरा फॉर्मूला हो गया। चलिए जल्दी से इसी तरह से हम देखते हैं किस चीज़ को, जो हमारा सबस्क्रिप्ट है उसको भी। तो मैं यहाँ पहले एक पैराग्राफ यहाँ भी शुरू करता हूँ। यहाँ हमको क्या लिखना था, मेरी इक्वेशन थी सी एच फोर यानी मेथेन प्लस ओ टू यानी ऑक्सीजन, कंबशन होगा तो क्या बनेगा, कंबशन होगा तो बनेगा वाटर यानी H two O plus C O two यानी कार, कार्बन डाइऑक्साइड। ये मेरी इक्वेशन है। अभी पर क्या हुआ, ये फोर टू अच्छे नहीं दिख रहे हैं, फिर भी मैंने सेव किया, जाके एक बार देखता हूँ कैसी दिख रही है। ये देखिए डायरेक्टली जैसा एक के बाद एक जैसे नंबर मैंने लगा दिया वैसी दिख रही है। वापस आता हूँ, इसको जल्दी से क्या करते हैं, इसको कर लेते हैं कॉपी पेस्ट। इस बार हमको क्या करना है, सुपर स्क्रिप्ट की जगह क्या यूज़ करना है, सबस्क्रिप्ट। तो सब लिखता हूँ, एंटर दबाता हूँ, ये मेरा हो गया सब। फोर को मैंने मूव कर दिया अंदर। देखिए क्या हुआ, सबस्क्रिप्ट फोर हो गया। उसके बाद क्या करना है, ओ में भी मेरे को सबस्क्रिप्ट यूज़ करना है क्योंकि ओ टू है, उसको मैं क्या कर देता हूँ, टू कर देता हूँ। उसको मैंने कर लिया कॉपी। इसके बाद क्या हुआ, एच टू ओ में भी टू क्या होना चाहिए, सबस्क्रिप्ट होना चाहिए, तो यहाँ भी मैंने टू को सबस्क्रिप्ट के अंदर डाल दिया। थोड़ा कम्बरसम है, छोटा सा एक नंबर को ऊपर नीचे मूव करने के लिए पूरा टैग लगाना पड़ता है, बट यही तरीका है। सी ओ टू में भी मैं यहाँ क्या करूँगा, मूव कर दूंगा, सेव करूँगा। जल्दी से जाके देखते हैं हमारे पेज में, वेब पेज में चेंज हुआ क्या है। देखिए कितनी सुंदर मेरी पूरी इक्वेशन बनकर आ गई है। यानी C H four plus O two is equal to क्या बनेगा, दोनों का कंबशन होगा तो क्या बनेगा, वाटर एंड सी ओ टू। वैसे by the way chemistry class नहीं है, क्लास कंप्यूटर साइंस की है, हम बस सीख रहे हैं कि ये सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट लगाने हैं, कैसे लगाने हैं। तो होपफुली ये आप सीख गए होंगे। यानी ये मेरा हुआ ए प्लस बी। एक बार दोबारा से देख लेते हैं। यहाँ अगर स्क्वायर लगाना था, ऊपर लगाना था तो उसको सबस्क्रिप्ट में यूज़ किया, अगर नीचे लगाना था तो उसको सबस्क्रिप्ट में यूज़ किया, ऊपर लगाना था तो सुपरस्क्रिप्ट में यूज़ किया, नीचे लगाना था तो सबस्क्रिप्ट में यूज़ किया। तो हमको समझ आ गया है। और ये साइज नहीं चेंज करता है, क्या करता है, जो हमारा नंबर है उसकी सिर्फ पोजीशन ऊपर नीचे करता है। तो यहाँ फ्रेंड्स हमारी दस की दस जो हम देखना चाह रहे थे, दस ग्रुप्स ऑफ टैग्स खत्म हुए हैं। टैग्स तो हमने उससे भी ज़्यादा पढ़ लिए हैं, काफ़ी ज़्यादा पढ़ लिए हैं। तो ये हमारे जो दस टैग्स थे दूर हो गए हैं। बस दो मिनट का एक टॉपिक और है, जल्दी से वो करेंगे। उसके बाद हमारा लेवल टू जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। और उसके बाद एंड में हम एक छोटी सी एक्सरसाइज करेंगे, प्रोजेक्ट करेंगे, ताकि हम क्या, हमको ये समझ आए कि हमको, हमने जितना भी काम किया हमको समझ भी आया या नहीं आया। तो चलिए जल्दी से चलते हैं किसकी तरफ। हमारा जो थर्ड चैप्टर था लेवल टू का, सिर्फ सिंगल इसमें एक पॉइंट हमको बताना है, पर इसको अलग रखा है क्योंकि ये टैग नहीं है। इसका नाम क्या है, कैरेक्टर एंटिटी रेफरेंस। इसका क्या मतलब है, चलिए जल्दी समझते हैं। मैं क्या बोल रहा हूँ यहाँ पर, अगर मेरे को कोई रिजर्व्ड कीवर्ड या स्पेशल कैरेक्टर्स मेरे को दिखाने हैं तो मैं क्या करूँ, इसका मतलब क्या है। अभी देखिए हम क्या करते आए थे अभी तक, हम ये जो एंगल ब्रैकेट्स आप लगा रहे हो टैग डिफाइन करने के लिए, इससे क्या हो रहा है, html को पता चल रहा है, नहीं ब्राउजर को पता चल रहा है कि भाई जब भी ये मेरा एंगल ब्रैकेट लगा हुआ होगा तो मेरे को क्या करना है, इसका मतलब उसके अंदर ओपनिंग टैग होगा या क्लोजिंग टैग होगा। बट भाई क्या होगा अगर मेरे को कहीं वेबसाइट पे ही ये दिखाना हो तो ब्राउजर तो कंफ्यूज हो जाएगा कि ये एक्चुअली कॉन्टेंट है या ये टैग है, टैग की स्टार्टिंग है। इसलिए क्या होता है, ये अभी मान लीजिए रिजर्व्ड कैरेक्टर है, इसको आप यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो अब अगर मेरे को फिर भी यही दिखाना हो तो उस इन कंडीशंस में कहाँ क्या किस चीज़ का यूज़ होता है, कैरेक्टर एंटिटी रेफरेंसेस का। एक चीज़ हमने पहले भी बोली थी कि यार मल्टीपल स्पेसेस भी ब्राउजर जो है वो इग्नोर कर देता है, मल्टीपल लाइन भी इग्नोर कर देता है। लाइन के लिए तो ब्रेक आ गया था, पर मल्टीपल स्पेसेस देने हैं तो क्या करें? तो देखिए उसके लिए ये यूज़ होता है N percent N B S P colon, यानी ये हमेशा कहीं से शुरू होते हैं कैरेक्टर एंटिटी रेफरेंस, जनरली हमेशा एंड से शुरू होते हैं और हमेशा कहीं पे खत्म होते हैं, कॉमा पे खत्म होते हैं। और इस बीच में अलग अलग चीज़ें हम यूज़ करते हैं ताकि एक स्पेशल चीज़, स्पेशल कैरेक्टर हम ब्राउजर को दिखा सकें। ब्राउजर को इससे पता चल जाता है कि भाई इसके बीच में जो भी है उसको आपको इंटरप्रेट करना है, उसका जो फाइनल आउटपुट आएगा उसको एज इट इज इंटरप्रेट करना है, उसको समझना नहीं है। यानी अगर मेरे को एक एम्प्टी स्पेस दिखाना है तो मैं लिखूंगा N percent N B S P colon semi colon, तो क्या होगा वहाँ पे वो स्पेस ऐड करेगा। मैं ये अगर दस बार लिख दूंगा एक के बाद एक, एक के बाद एक, तो क्या होगा दस बार मेरे स्पेसेस आ जाएंगे। इसी तरह मान लीजिए मेरे को यूरो का आइकन दिखाना है, या अभी जैसे हमने बात की थी एंगल ब्रैकेट्स दिखाने हैं, कुछ भी ऐसी चीज़ दिखानी है जो स्पेशल कीवर्ड हैं या रिजर्व्ड कीवर्ड्स हैं, उनको दिखाने के लिए एनबीएसपी यूज़ होता है। बहुत ज़्यादा इसका यूज़ नहीं है, टेबल याद करने की जरूरत नहीं है, बस आपको याद रखना है कि इस तरह का एक कॉन्सेप्ट है। तो अगर कभी कुछ मिस हो रहा है, कहीं आपको एरर दिख रही है या कोई आपने गलती से reserved keyword special character use कर लिया है दिखाने के लिए, तो वहाँ आप जाके उसका कैरेक्टर एंटिटी रेफरेंस ढूंढ के उसको रिप्लेस कर सकते हैं अपने कोड में, ताकि वो आप कैरेक्टर फाइनली एज टेक्स्ट जो है उसको दिखा सको। तो फ्रेंड्स यही था कैरेक्टर एंटिटी रेफरेंस। जल्दी से अब देखते हैं लेवल टू का रिवीजन। लेवल टू में हमने देखो क्या क्या देखा। सबसे पहले हमने समझा था कि HTML एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं, यानी टैग के साथ हम एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन अगर कुछ पास करना चाहते हैं तो उसको एज HTML attribute पास किया जाता है। हमने आईडी प्रॉपर्टी भी देखी, कैसे आईडी प्रॉपर्टी स्पेशल है, कैसे वो सीएसएस और जेएस के बाद में काम आएगी। जब हम सीएसएस और जेएस की भी एक्स्ट्रा वीडियोस करेंगे उसमें हम देखेंगे कि कैसे डायरेक्टली जो एक टैग है उसको टारगेट किया जाता है और कैसे जो आईडी है वो पूरे पेज में मेरी यूनिक होनी चाहिए। उसके बाद हमने शुरू किया अपना मैराथन HTML टैग्स का। हमने पहले देखे छह तरह के हेडिंग टैग्स, उनकी इंपॉर्टेंस, उनकी एसईओ की इंपॉर्टेंस, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की। उसके बाद हमने देखे पैराग्राफ टैग, उसके बाद हमने देखे दो बीआर और एचआर टैग जो क्या करते हैं तो नेक्स्ट लाइन में ले जाते हैं या रूलर लगाते हैं। इमेज टैग हमने देखा, काफ़ी सारी images, relative path, absolute path सब लगाकर देखा। वीडियो टैग में भी हमने देखा, वीडियो टैग में हमने प्रॉब्लम भी फेस की ऑटो प्ले के साथ, उसको भी हमने जाके देखा कि हम डॉक्यूमेंटेशन में कैसे सर्च करके इसको फिक्स करते हैं। एंकर टैग हमने देखा, बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन और स्ट्राइक थ्रू देखे, है ना, ये चारों के चारों हमने चला कर देखे। प्री देखा यानी जो प्री फॉर्मेटेड है, यानी मेरा जो टेक्स्ट है उसको ऐसे दिखा दीजिए, उसके लिए प्री टैग देखा। बिग स्मॉल टैग देखा यानी टेक्स्ट बड़ा छोटा दिखाने के लिए, और सुपरस्क्रिप्ट सबस्क्रिप्ट हमने अभी देखा नंबर्स को ऊपर या नीचे सुपरस्क्रिप्ट या सबस्क्रिप्ट में रखने के लिए। कैरेक्टर एंटिटी रेफरेंस हमने जस्ट अभी पढ़ा है, जिसका मतलब क्या है, रिजर्व्ड कीवर्ड को, रिजर्व्ड को या स्पेशल कैरेक्टर्स को शो करने के लिए। चलिए जल्दी से एक छोटी सी एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। मेरा जो प्रोजेक्ट है लेवल टू का, प्रोजेक्ट को देखते हैं। ये अब आपको खुद से करना है, आप ये करिए, उसके बाद हम जाएंगे लेवल थ्री के ऊपर। तो यहाँ हमको क्या करना है, अब एक पेज बनाइए आप जिसमें हेडिंग भी आपने यूज़ किया हो, पैराग्राफ यूज़ किया हो, लाइन ब्रेक्स यूज़ किए हो और लाइन सेपरेटर्स यूज़ किए हो। यहाँ पे मैं सबके नाम नहीं लिख रहा हूँ, आपको खुद फिगर आउट करने हैं क्या चीज़ किससे आती है। अगर नहीं याद आ रहा है नोट्स में जाके देखिए, वीडियो को पीछे करके देखिए, बट आप कोशिश करिए कि एक पेज में आप इन सबको यूज़ अच्छे से कर पाएँ। उसके बाद एक इमेज लीजिए, इमेज को भी दिखाइए, यहाँ रिलेटिव पाथ, एब्सोल्यूट पाथ दोनों को आप प्रैक्टिस कर सकते हैं और उसकी हाइट रखिए थ्री हंड्रेड। यहाँ पे एक स्पेशल चीज़ मैंने बोला है क्या, ये इमेज जो है ये अपने आप में एक लिंक होना चाहिए नेक्स्ट पेज के लिए। मैं यहाँ पे आपको एक छोटा सा हिंट दे देता हूँ, लिंक हमको जिस भी चीज़ को बनाना है उसको किस चीज़ के बीच में रखते हैं, एंकर टैग के बीच में रखते हैं।
तो अगर मैं एंकर टैग के अंदर एक इमेज टैग लगा दूं तो क्या होगा, वो इमेज जो है वो क्लिकेबल बन जाएगी। बट ये मैं प्रोजेक्ट आपके लिए दे रहा हूँ, ये आपको अपने प्रोजेक्ट में करना है। क्या करना है, एंकर टैग के अंदर एक इमेज टैग लगाना है, इमेज के अंदर कोई इमेज दीजिए और जब आपका पेज फाइनली रेंडर होगा, जब आप इमेज पे क्लिक करेंगे तो इमेज आपकी क्लिकेबल बन चुकी होगी। जो भी आपने लिंक दिया होगा अपने एंकर टैग में, आपकी इमेज जो है आपका क्लिक आपको वहां पर ले जाएगा। जब ये आप कर लें तो उसके बाद हम देखेंगे bold, italic, underline, strike through, ठीक है, ये आपको यूज करना है। और इसी तरह थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन आपको यूज करनी है, सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट। जहां आप इमेज देख रहे हैं, यहाँ आप इमेज के साथ एक वीडियो भी लगाकर देख सकते हैं कि अगर मेरे को वीडियो भी मिल गई है तो मैं वीडियो भी लगाऊं, उसकी भी हाइट चेक करूं, वीडियो को भी आप क्लिकेबल बना सकते हैं या नहीं, ये भी चेक करिएगा और नीचे कमेंट में बताइएगा मुझे कि वीडियो आप क्लिकेबल बना पाए या नहीं बना पाए। तो ये हुआ एंड मेरे लेवल टू का। फ्रेंड चलिए जल्दी से चलते हैं लेवल थ्री की तरफ। लेवल थ्री बहुत ही एक्साइटिंग है, उसमें हम ये सब देखेंगे जो ब्राउजर के टूल्स हैं। हमने बात की थी पहले कि हम सब्सक्राइबर्स बढ़ाएंगे, अपने जो मेरा इंस्टाग्राम है उसके लाइक्स बढ़ाना हो, मेरे को इन सब चीज़ों को लोकली चेक करना हो, किसी के वेब पेज का कोड देखना हो, किसी की वेबसाइट आपको बहुत सुंदर लग रही है उसका मेरे को कोड देखना है, वो सब काम हम लेवल थ्री में करने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से चलते हैं लेवल थ्री की तरफ। चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं लेवल थ्री। लेवल थ्री में क्या होने वाला है? लेवल थ्री में होने वाले हैं ब्राउजर टूल्स। ब्राउजर टूल्स में हम क्या क्या देखेंगे, देखिए लेवल थ्री को भी हमने क्या किया है, चार हमारे चैप्टर्स में छोटे छोटे डिवाइड किया है। ब्राउजर टूल्स के अंदर हम क्या क्या देखेंगे, ये अलग अलग टूल्स हैं। व्यू पेज सोर्स, यानी अगर कोई भी मेरे पास पेज है, कोई भी वेब पेज, उसका मैं कोड कैसे देखूँ तो व्यू पेज सोर्स से देख सकते हैं। उसके अंदर एक एक चीज़ को इंस्पेक्ट कैसे करना है, चेंज कैसे करना है, वो इंस्पेक्ट में देखेंगे। HTML को अगर हम बिना CSS के देखें वेब पेजेस में तो कैसा लगता है, सिर्फ HTML जो हम सीख रहे हैं उससे वेब पेजेस किस टाइप के बनेंगे। रिस्पॉन्सिव डिजाइन सीखेंगे। ये आजकल कंपनीज में इन जनरल बहुत इंपॉर्टेंट हो गया कि आपकी वेबसाइट फोन पे कैसे दिखती है, बड़ी डिवाइसेस पे कैसे दिखती है, वो देखेंगे। उसके बाद लाइव कोडिंग, हम लाइव कोड जो है वो हम एडिट करेंगे अलग अलग वेबसाइट्स का। क्या क्या एडिट करेंगे, HTML एडिट करके देखेंगे, CSS एडिट करके देखेंगे, JS एडिट करके देखेंगे और इसके बारे में और कुछ कुछ इसकी प्रॉपर्टीज समझेंगे। और लास्ट में हम देखेंगे जब हमने कोड लिख लिया है तो HTML को कोई कंपाइलर तो होता नहीं है। कंपाइलर मतलब कोई ऐसा तो होता नहीं है जो पहले कोड को गो थ्रू करे और बताए कोई एरर्स हैं या नहीं, बस ब्राउजर होता है जो थोड़ी बहुत एरर बताता है। बट उसके अलावा भी ऑनलाइन वैलिडेटर्स होते हैं जो आपको बताता है कि आपका कोड एकदम बेस्ट प्रैक्टिस वाला लिखा हुआ है या नहीं है, इसमें कुछ और किया जा सकता है या नहीं, तो वो देखेंगे। तो ये हुए हमारे चार चैप्टर्स। जल्दी से चलते हैं पहले चैप्टर की तरफ जिसका नाम क्या है, ब्राउजर के टूल्स। तो ब्राउजर टूल्स में कौन कौन से हैं, सबसे पहले हम कौन सा टूल देखेंगे, व्यू पेज सोर्स। तो ये कैसे हम देखते हैं, किसी भी वेब पेज पर अगर आप जाके राइट क्लिक करेंगे, देखिए राइट क्लिक मेन्यू की मैंने अपने सिस्टम की फोटो लगाई है यहाँ पर, तो यहाँ पर आपको क्या दिखेगा, नीचे की तरफ अगर आप जाएंगे तो आपको दिखेगा व्यू पेज सोर्स। अभी हम इसमें इंटरेस्टेड हैं तो हमको क्या करना है, इस व्यू पेज सोर्स पर जाकर क्लिक करना है किसी भी वेबसाइट के। इससे होगा क्या, this displays raw HTML and CSS, यानी उसका जो भी HTML CSS है वो पेज आपको वेब ब्राउजर जो है वो आपको दिखाना शुरू कर देगा। वो दिखाएगा भाई मेरे को ये HTML और CSS मिली थी जिसके बेसिस पर मैं आपको ये पेज पेंट करके दिखा रहा हूँ। यह हमें डीबगिंग के लिए और लर्निंग के लिए काफ़ी यूजफुल होता है और ये लिंक्स भी दिखाता है एक्सटर्नल जावास्क्रिप्ट्स के और बाकी चीज़ों के। तो चलिए जल्दी से किसी वेबसाइट की तरफ चलते हैं और वहाँ जाके देखते हैं कि व्यू पेज सोर्स दिखता कैसा है। तो ये इस, इस बार हमारे वी एस कोड का कोई काम नहीं है, ब्राउजर विंडो की तरफ चलते हैं। सबसे पहले यहाँ कहाँ जाएंगे, चलिए नॉलेज गेट की वेबसाइट पर चलते हैं। नॉलेज गेट की अगर मैं वेबसाइट खोल लेता हूँ, ये मैं ये हमारी वेबसाइट है, देखिए पूरी की पूरी दिख रही है।
अब मैं क्या करता हूँ, देखिए यहाँ पर कहीं पर भी आके मैं क्या करूँगा, राइट क्लिक करूँगा। राइट क्लिक में मेरे को यहाँ क्या दिख रहा है, ये व्यू पेज सोर्स दिख रहा है। मैंने जैसे व्यू पेज सोर्स पे क्लिक किया तो देखिए इसने क्या दिखा दिया यहाँ पर, ये देखिए ऊपर क्या दिखा रहा है, व्यू सोर्स कोलन। तो आप ये डायरेक्टली भी कर सकते हैं, आप यहाँ लिख सकते हैं व्यू सोर्स कोलन, उसका जो भी वेबसाइट लिखेंगे उसका एक जो सोर्स है वो एज इट इज़ यहाँ पर लाकर आपको रख देगा। तो ये बोल रहा है भाई इसका इतना ही कोड है। एक बार क्या करते हैं, एक बार इस पूरे कोड को कर लेते हैं कॉपी और जाकर कहाँ रख देते हैं, अपने एक जो अपन index dot H T M L बनाते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर इसको पेस्ट कर देते हैं। तो भाई जब मैंने उसका कोड पेस्ट कर लिया तो अब तो उसकी वेबसाइट मेरे से कॉपी हो गई, अब तो वो चल जानी चाहिए। चलिए देखते हैं ऐसा होता है क्या। अब मैं क्या करूँगा, इसको करूँगा ओपन विद लाइव सर्वर। एक बार जरा मैं एक्सप्लोरर बंद कर देता हूँ ताकि आपको दिखे ये पूरा का पूरा कोड मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। इसको मैं क्या करता हूँ, बोलता हूँ भाई इसको करो ओपन विद लाइव सर्वर। देखिए सर्वर स्टार्ट हो गया है, ये पेज खुल रहा है। तो देखिए वेबसाइट कुछ कुछ आई और कुछ कुछ नहीं आई। देखिए क्या ये एज इट इज़ दिख रही है। एक काम करते हैं, इसको हम यूआरएल को कॉपी करते हैं और वहाँ वहीं चले जाते हैं जहाँ हमने नॉलेज गेट खोल के रखी हुई थी। देखिए ये नॉलेज गेट खुला हुआ है, इसके बगल में मैं क्या खोल देता हूँ, ये खोल देता हूँ। सेम जूम लेवल पे देखते हैं ये कितने लेवल पे है अभी। देखिए ये भी 125% पे और ये भी 125% पे। तो देखिए मोस्टली वेबसाइट मेरी एकदम सेम यहाँ पर दिख रही है। तो हमने यहाँ क्या किया, इसका कोड कॉपी कर लिया। देखिए फिर भी कुछ कुछ चीज़ें नहीं चल रही हैं, जैसे यहाँ पर ये जो आइकन आ रहा था जिससे हम चैट कर सकते हैं डायरेक्ट नॉलेज गेट के लिए, ये आइकन यहाँ पर नहीं आ रहा है, है ना। और ये देखिए चीज़ें भी थोड़ी थोड़ी अलग दिख रही हैं, सारी एकदम सेम तरह से नहीं दिख रही हैं। होता क्या है आइडियली, और एक वेबसाइट का एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए चलो यूट्यूब खोलते हैं, है ना। मैं जाता हूँ यूट्यूब के होम पेज पे। अरे वाह, कितनी अच्छी अच्छी वीडियोस दिख रही हैं यहाँ पर, बहुत सारी चीज़ें दिख रही हैं। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर आकर कर देंगे व्यू पेज सोर्स। मैंने व्यू पेज सोर्स किया, यहाँ सोर्स मिल गया। इसको क्या करेंगे, इसको कर लेंगे कॉपी पेस्ट। यहाँ आते हैं वापस, इसको कर देते हैं सेव। मैं वापस आता हूँ नॉलेज गेट की वेबसाइट पर, क्या दिखने लग गया, देखिए यूट्यूब दिखने लग गया। तो ये मोस्टली आप इससे कॉपी कर सकते हैं। कुछ कुछ सीएसएस की चीज़ें ऐसी होती हैं जो कॉपी नहीं हो पाती हैं, बट आजकल क्योंकि काफ़ी हद तक वेबसाइट्स क्या चलती हैं, वेबसाइट्स चलती हैं जावास्क्रिप्ट के बेसिस पे, यानी शुरुआत में सोर्स में बहुत ज़्यादा कुछ कोड होता ही नहीं है। यानी अगर आप देखें क्या यूट्यूब का कोड सिर्फ चौबीस लाइन का है, नहीं। तो हो, हो यहाँ पर क्या रहा है, ये जनरली क्या करते हैं, जे एस एस, जे एस को बाद में डाउनलोड करते हैं और जे एस उससे आगे आगे काम करती रहती है। तो क्योंकि यहाँ मेन वही कोड लिखा होगा जो स्टार्टिंग वाला है, रिएक्ट वगैरह जो लोग फ्रेमवर्क यूज़ करते हैं, तो इसलिए ऐसा हो रहा है। बट मेन पॉइंट ये आप समझ गए, किसी भी पेज का मेरे को सोर्स कैसे देखना है, मैं वहाँ जाऊँगा और व्यू पेज सोर्स करूँगा तो उसका जो भी कोड है वो मेरे को देखने के लिए मिल जाएगा। देखिए इसके अंदर क्या क्या है, ये डॉक टाइप html जो हम लिख रहे थे वो है। यहाँ अगर आप इसको थोड़ा सा प्रिटी भी करके देख सकते हैं, मैं वो भूल गया कि यहाँ कैसे देखते थे। अच्छा लाइन रैप करेंगे तो शायद आ जाएगा। अभी तो ये लाइन रैप कर रहा है, इसमें प्रिटी का ऑप्शन भी होता है जिससे वो जो कोड है ये जो है ये पूरा प्रिटी करके दिखने लगता है। तो वो मैं आपको दिखाऊंगा जब हम इंस्पेक्ट एलिमेंट करेंगे कि वो कैसे देखते हैं। और देखिए यहाँ कितना सारा कोड है, कितना सारा कोड यहाँ पर है, वो एक ही लाइन में उसने पूरे पूरे जावास्क्रिप्ट की फाइल्स जो हैं वो लिखी हुई हैं। इसलिए हमको ऐसा लग रहा था अभी देखकर कि कोड छोटा है, बट देखिए कोड छोटा नहीं है। पर इसका भी मतलब ये नहीं है कि ये पूरा यूट्यूब का कोड है, इसके अलावा भी बहुत सारा कोड होता है जो जेएस का कोड है, जो सारा आपको यहाँ पर नहीं दिखेगा। बट पॉइंट ये है कि इससे आप काफ़ी हद तक देखकर कोई कोई एलिमेंट्स को कॉपी कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये हुआ हमारा व्यू पेज सोर्स। अब चलते हैं नेक्स्ट चीज़ की तरफ जो उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसका नाम क्या है, इंस्पेक्ट एलिमेंट। इंस्पेक्ट एलिमेंट का क्या मतलब होता है, इंस्पेक्ट एलिमेंट का मतलब ये होता है, देखिए ये भी कहाँ दिखता है, अगर मैं राइट क्लिक करूंगा जाकर अपने ब्राउजर में फिर से, तो जहां हम व्यू पेज सोर्स देख रहे थे उसी के नीचे क्या दिख रहा है, उसी के नीचे दिख रहा है इंस्पेक्ट, दिख रहा है ना। ये इंस्पेक्ट हम किसी भी एलिमेंट को जाके कर सकते हैं, यानी पूरे पेज को तो कर ही सकते हैं, बट पेज में मेरे को कोई स्पेसिफिक चीज़ देखनी है हम उसको भी इंस्पेक्ट कर सकते हैं। ये क्या करता है, ये हमको अलाउ करता है कि हम रियल टाइम एडिटिंग कर सकें। जब थर्ड चैप्टर में हम एडिटिंग करेंगे तो भी देखेंगे कि इंस्पेक्ट के थ्रू कैसे कर रहे हैं। ये भी डिबगिंग और टेस्टिंग में यूज़ होता है, एलिमेंट की हायरार्की वगैरह चेक करने के लिए यूज़ किया जाता है। कंसोल इसमें जावास्क्रिप्ट का स्क्रिप्ट का बाय डिफॉल्ट मिलता है, वो दिखाएंगे, और ये आप इससे कोई भी हाईलाइट करके, कोई भी एलिमेंट हाईलाइट करके उसका जो कोड है वो देख सकते हैं। तो चलिए जल्दी से इसको भी देखते हैं कि कैसे हम देखेंगे। माफ कीजिएगा, चलते हैं नेक्स्ट। अब मैंने गूगल डॉट कॉम खोला। अब मान लीजिए मेरे को ये बटन बहुत पसंद आ रहा है, सर ये बटन का कोड मुझे चाहिए, मैं भी इस तरह का बटन बनाना चाहता हूँ। देखिए इस बार हम क्या करेंगे, राइट क्लिक करके हम कहाँ गए, व्यू पेज सोर्स नहीं करेंगे इस बार, क्योंकि उससे तो पूरे पेज का सोर्स दिखता है। इंस्पेक्ट दबाएंगे, तो जैसे ही मैं इंस्पेक्ट दबाऊंगा, देखिए साइड में जो है ये मेरे एलिमेंट्स करके एक कंसोल खुल जाता है, और नीचे का क्या खुल जाता है, स्टाइल्स करके कंसोल खुल जाता है। तो एलिमेंट्स का मतलब है पूरा HTML और स्टाइल्स का मतलब है पूरा CSS। अभी CSS को थोड़ा नीचे कर देते हैं, हम CSS में कम इंटरेस्टेड हैं। देखिए यहाँ मैं जैसे जैसे माउस होवर कर रहा हूँ वही वही आइटम सेलेक्ट हो रही है। देखिए इनपुट सेलेक्ट हो रहा है। अभी हम जाके जब थोड़ा सा एडवांस लेवल में जाएंगे, इससे नेक्स्ट लेवल में, उसमें समझेंगे कि इनपुट टैग क्या होता है। बट बेसिकली देखिए जो बटन है वो दिखाने के लिए इनपुट टैग का इस्तेमाल किया जाता है। तो जैसे ही मैं इस पर आ रहा हूँ तो ये इनपुट टैग है, तो दिखा रहा है ये वो HTML कोड है जिससे गूगल सर्च का बटन आ रहा है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसको कॉपी कर सकता हूँ, इसको देख सकता हूँ, इससे जो चाहे मैं वो कर सकता हूँ। यहाँ पर हम एक चीज़ और देख सकते हैं क्या कि देखिए ये पूरा HTML है। HTML को सुंदर बनाने के लिए साथ साथ CSS लगा हुआ है, तो ये आपको दिख रहा है। यहाँ आकर आप कुछ भी चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ से हटा दूँ कि फॉन्ट साइज हटा दूँ, तो देखिए फॉन्ट थोड़ा सा बड़ा हो गया, फॉन्ट लगाऊंगा तो फॉन्ट थोड़ा सा छोटा हो गया। तो साथ साथ ये भी दिखा रहा है CSS में अभी हम घुसेंगे नहीं कि कैसे कर रहे हैं, बट ये बेसिकली इसके स्टाइल्स वगैरह डिफाइन कर रहा है और ये मेरा इनपुट डिफाइन कर रहा है। अगर मैं ये देखना चाहूँगा यार गूगल का पेज बिना CSS के कैसा लगेगा, इस तरह के बहुत आप यहाँ से अंदर जाके भी कर सकते हैं, बट ईजियर तरीका क्या है, बहुत सारे क्रोम के एक्सटेंशन आते हैं। देखिए जैसे कि एक्सटेंशन मैंने इस्तेमाल किया हुआ है, इसमें क्या होगा, जैसे ही मैं CSS के ऑप्शन में आऊँगा तो दिखा रहा है डिसेबल ऑल स्टाइल। तो मैं बोलता हूँ भाई इसके सारे CSS डिसेबल कर दो। तो मैंने जैसे ही सारी CSS डिसेबल कर दी और ये बंद किया, देखिए क्या आ रहा है, कुछ आ ही नहीं रहा है, कुछ बचा ही नहीं। यानी जितनी पोजिशनिंग करी हुई थी इस पेज पर, इसको थोड़ा सा छोटा करके मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए पेज कितना अजीब सा हो गया। अगर मैं हंड्रेड परसेंट पे भी देख रहा हूँ, देखिए गूगल कहीं पहुंच गया है, सर्च बार देखने का नाम नहीं ले रही है, मेरे अकाउंट का जो फोटो है वो यहाँ दिख रहा है। तो पूरा जो इसने लेआउटिंग किया हुआ था यानी इस पेज का, वो कहीं से किया हुआ था, देखिए गूगल की जो सर्च बार है वो यहाँ नीचे आ गई है। पेज अभी भी फंक्शनिंग है। ये देखिए आइकन ये कितना बड़ा हो गया, आइकन का साइज जो है वो CSS से डिफाइन किया हुआ होगा। तो ये सब आइकन्स यहाँ आ गए। ये मेरे I think recent searches हैं जो डायरेक्टली यहाँ पर दिखा रहा है। तो आप देखिए पेज बिना CSS के कैसा लगने लगता है। पर मेन इंपॉर्टेंट बात क्या है, इंस्पेक्ट दबाकर हम किसी भी एलिमेंट को अंदर जाकर देख सकते हैं, उसका कोड देख सकते हैं और उसको यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा हो गया HTML without CSS, इसकी हमने बात कर ली। अभी हमने देखा क्या यूट्यूब का, सॉरी गूगल का पेज कैसा दिख रहा था, अगर हम CSS हटा दें तो पेज कितना खराब दिखता है। इसी तरह मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट किसका लगाया, देखिए अगर मैं मोबाइल की फॉर्म में खोल रहा हूँ, मोबाइल की वेबसाइट खोल रहा हूँ, किसकी, हमारी नॉलेज गेट की, तो वो देखिए इस तरह से आती है, कोर्सेज लाइन से आ रहे हैं, बट जैसे ही मैं सी एस एस हटा देता हूँ तो देखिए क्या हो रहा है, WhatsApp का आइकन कितना बड़ा हो जाता है, ये चीज़ें एज लिस्ट करके यहाँ दिखने लगती हैं। इनके देखिए कलर बिल्कुल गायब हो गए हैं बटन्स के, कुछ समझ ही नहीं आ रहा है बटन्स कैसे हैं, सब चीज़ें एकदम बेयरबोन दिखने लगती हैं। तो ये आप भी किसी पेज का जाके देख सकते हैं। अभी जब हम एक्सरसाइज में जाएंगे तो हम आपको बताएंगे किस किस पेज का देखना है, बट बेसिकली समझने वाली बात यह है कि सी एस एस ही वो है जो आजकल पेज को थोड़ा सुंदर बनाती है, देखने लायक बनाती है, ऑर्गेनाइज बनाती है। HTML क्या कर रहा है, देखिए एलिमेंट्स अभी भी सारे हैं, जो यहाँ था वो सारी चीज़ें यहाँ पर हैं, पर क्या हो रहा है वो सारी चीज़ें थोड़ी अड़गम सड़गम दिख रही हैं, यानी ऊपर नीचे दिख रही हैं, इधर उधर दिख रही हैं, सुंदर नहीं दिख रही हैं, छोटी बड़ी दिख रही हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहा है पेज बहुत ज़्यादा देखने में अच्छा नहीं लग रहा है। तो ये हुआ हमारा बेसिक, जो बेसिक दो टूल थे, यानी दो टूल का कौन कौन से टूल हमने देखे, व्यू पेज सोर्स वाला टूल देखा और इंस्पेक्ट हमने टूल देखा कि वो हम कैसे यूज कर सकते हैं। अभी जल्दी से एक और काफी इंपॉर्टेंट टूल देखते हैं जिसका नाम, जिसका मतलब क्या है, रिस्पॉन्सिव डिजाइन। इसमें टूल भी देखेंगे, इसको समझेंगे भी। पहले रिस्पॉन्सिव डिजाइन का मतलब समझते हैं। रिस्पॉन्सिव डिजाइन का मतलब क्या है? रिस्पॉन्सिव डिजाइन का मतलब है डिफरेंट स्क्रीन साइजेस में आपकी जो ऐप है, आपका जो वेब पेज है वो कैसा दिखता है। यानी मान लीजिए यहाँ जैसे शॉर्ट में कैसे दिखा रहे हैं, आपकी वेबसाइट कोई डेस्कटॉप पर भी खोल सकता है, कोई लैपटॉप पर भी खोल सकता है, कोई आईपैड या टैबलेट्स पे भी खोल सकता है, कोई फोन पे भी खोल सकता है। आपको वेबसाइट इस हिसाब से डिजाइन करनी है कि वो सब पे ठीक दिखे। अब देखिए साइजेस जब आप डिफाइन करते हैं तो अगर आपने बोल दिया भाई डेस्कटॉप के हिसाब से बड़ा दिखाना है तो बड़ा साइज डिफाइन कर दिया तो फोन पे कैसा दिखेगा, फोन के हिसाब से छोटा डिफाइन कर दिया तो डेस्कटॉप पे कैसा दिखेगा। पर आजकल ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गई हैं क्योंकि मोस्ट ऑफ द लोग तो चीज़ें फ़ोन पे यूज़ कर रहे हैं। आप में से भी कितने लोग इस समय वीडियो फ़ोन पर देख रहे होंगे। तो इसलिए हमको क्या करना होता है, वेबसाइट इस हिसाब से डिज़ाइन करनी होती है कि वो हर स्क्रीन साइज पर अच्छी दिखे। अभी हम करेंगे कैसे, हम कितने डिवाइसेस खरीद के लाएंगे भाई, मेरे को वेबसाइट बनाने के लिए तो मेरे पास तो सिर्फ एक लैपटॉप है, मैं ऐसा क्या करूं। तो देखिए आजकल जितने भी मॉडर्न ब्राउजर्स हैं इंक्लूडिंग क्रोम, ये क्या प्रोवाइड करते हैं, हमको ऐसे टूल्स प्रोवाइड करते हैं जिससे हम अपने लैपटॉप पर बैठे बैठे देख सकते हैं कि डिफरेंट स्क्रीन साइजेस पर मेरी वेबसाइट, मेरी जो मैं जो ऐप बना रहा हूँ वो कैसी दिखने वाली है। क्या होता है इससे, तो इससे हम क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं कि डिफरेंट स्क्रीन साइजेस पर हमारा लेआउट कैसे दिखेगा। हम फ्लेक्सिबल लेआउट्स का यूज़ कर सकते हैं, इमेज और एसेट्स को भी ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। यानी अगर फोन पे दिखाना है तो बहुत बड़ी इमेज क्यों दिखाएं, बहुत हाई रेजोल्यूशन क्यों दिखाएं, छोटी वाली इमेज लोड कर लेते हैं क्योंकि फोन पे बहुत छोटी दिखने वाली है एनीवे, तो उससे ऑप्टिमाइजेशन भी हो सकते हैं। और क्या होता है, यूजर एक्सपीरियंस एनहांस होता है मोबाइल पे भी और डेस्कटॉप पे भी। तो चलिए एक बार चल के देखते हैं ब्राउजर में ये दिखता कैसे। तो यहाँ फिर से हम ब्राउजर पे आ जाते हैं, इस पेज को हम रीलोड कर लेते हैं ताकि ये दोबारा से इसकी सी एस एस लोड हो जाए। अभी देखिए मान लीजिए गूगल डॉट कॉम पेज है, सबसे पहले इसी को देख लेते हैं। अब हम क्या करेंगे, फिर से जाकर इंस्पेक्ट करेंगे, यहाँ आ जाते हैं और देखिए मैंने ये ये जो आप देख रहे हो एलिमेंट्स के बगल में जो बटन है, मैंने ये बटन दबाया तो ये किस चीज़ का बटन है, देखिए ओवर करेंगे तो टॉगल डिवाइस टूल बार, यानी डिवाइस टूल बार अब यहाँ पर आ गई है। देखिए मैं यहाँ पर आ रहा हूँ डिवाइस टूल बार पर, अब ये क्या बोल रहा है, डायमेंशंस रिस्पॉन्सिव। अभी मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए बहुत सारे पहले से ये मेरे को दिखा रहा है। रिस्पॉन्सिव का क्या मतलब बोल रहा है, आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा करके देख सकते हैं पेज कैसा दिखेगा। मैं यहाँ से छोटा बड़ा कर सकता हूँ, यहाँ से छोटा बड़ा कर सकता हूँ, तो रिस्पॉन्सिव अभी सेट है। और मान लीजिए मैं टोटल के लिए हैंडल नहीं करना चाहता, मैं तो बस चाहता हूँ मेरा जो वेबसाइट है वो आईफोन 12 प्रो पे अच्छा दिखना चाहिए। तो मान लीजिए मैं आईफोन 12 प्रो करता हूँ तो बाय डिफॉल्ट दिखा रहा है कि इस समय अगर आप आईफोन 12 प्रो पे होते और गूगल डॉट कॉम खोलते तो किस तरह से आपको यहाँ पर दिखाई देती। अगर मान लीजिए मैं आईफोन 12 प्रो नहीं, मैं तो पिक्सल 5 पे देखना चाहता हूँ, ये जो थोड़े से पॉपुलर स्क्रीन साइजेस हैं पहले से यहाँ पर डिफाइन होते हैं, तो आप देखिए पिक्सल 5 पर देख सकते हैं। आप अलग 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 यहाँ पर डिवाइस हैं। देखिए गैलेक्सी फोल्ड जो आजकल फोल्डिंग फोन आया है, मैं फोल्ड पे देखना चाहता हूँ कैसे दिखेगा, तो ये गैलेक्सी फोल्ड पर दिखा रहा है। पहले से डायमेंशन यहाँ पर सेट हैं। आप कस्टम चेक करना चाहते हैं, आप वही रिस्पॉन्सिव में जाइए और अपने हिसाब से इसको आप सेट कर सकते हैं। मान लीजिए कोई और वेबसाइट खोल के देखते हैं, यूट्यूब मान लीजिए खोल के देखते हैं फिर से। तो मैं यूट्यूब डॉट कॉम पर जैसे ही जाऊँगा, देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, अभी दिखा रहा है कि अगर मैंने इतनी छोटी स्क्रीन साइज रखी हुई है तो ये कैसा दिख रहा है। देखिए actually YouTube dot com crash हो गई, यानी बहुत अच्छी वो इस पर नहीं दिख रही है। तो देखिए मैं जैसे ही यहाँ आता हूँ, स्क्रॉल कर रहा हूँ, तो अलग अलग चीज़ें यहाँ पर मेरे को वीडियोज़ के हिसाब से दिख रही हैं। मैं रिस्पॉन्सिव को चेंज करके आईफोन 12 प्रो कर देता हूँ, तो देखिए 12 प्रो पर अगर होगा तो इस समय यूट्यूब कैसा दिखेगा। देखिए कितने अच्छे से हैंडल उन्होंने किया, 12 प्रो आते ही कैसे छोटी हो गई। अगर मैं सरफेस 7 देखता हूँ तो सरफेस 7 पर कैसे दिखेगी वेबसाइट, देखिए वो आपको यहाँ पर दिख रहा है। तो ये हो गई मेरी बात रिस्पॉन्सिव डिज़ाइन की। आप यहाँ पर आकर अलग अलग स्क्रीन साइजेस टेस्ट करिए और अपनी जब वेबसाइट बना रहे हैं तो भी ये ध्यान रखिए, जो हम सी एस एस, हालांकि मोस्टली जो काम है सी एस एस वाला है, ये सी एस एस में इस तरह के सिलेक्टर होते हैं कि आप पहले से डिफाइन कर सकते हैं कि भाई बड़ा होगा स्क्रीन साइज तो ऐसा दिखाइएगा, छोटा होगा तो ऐसा दिखाइएगा। html में तो मोस्टली क्या कर रहे हैं, लेआउट पेज डिफाइन कर रहे हैं, बट फिर भी आपको पता होना चाहिए कि मेरे को 10 फ़ोन पे चलाने के लिए, 10 फ़ोन पे अच्छा दिखने के लिए 10 फ़ोन खरीदने की जरूरत नहीं है। मेरा ब्राउजर जो है वो ये टूल्स प्रोवाइड करता है कि मैं ये सब अपने आप देख सकूँ। चलिए चलते हैं अब जो काफ़ी इंटरेस्टिंग पार्ट होने वाला है, जिसका नाम क्या है, लाइव एडिट कोड। यानी अब हम लाइव एडिटिंग करेंगे कोड की और देखेंगे कि हम अलग-अलग चीज़ों को एडिट कैसे कर सकते हैं, किसी और की वेबसाइट में भी हम चीज़ों को कैसे एडिट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए क्या कर रहा है सर्जन, क्या कर रहा है, रिमोट कंट्रोल से सर्जरी कर रहा है। तो इसी तरह से हम क्या करेंगे, किसी और की वेबसाइट पर रिमोट कंट्रोल लगाकर यहाँ पर एक सर्जरी कर देंगे उसकी वेबसाइट की, उसकी वेबसाइट को चेंज कर देंगे। तो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर क्या आता है, लाइव एडिटिंग HTML। यानी मान लो मैं HTML live edit करना चाहता हूँ, तो देखिए इससे आप क्या कर सकते हैं, मैंने यहाँ पर क्या करके दिखाया है, मैंने क्या करके दिखाया है, चेंज किया है सब्सक्राइबर काउंट। अभी देखिए जो केजी कोडिंग हमारा चैनल है, जो नया चैनल हमने लॉन्च किया है, इस पर भी बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर्स नहीं है, बट मान लीजिए मैं इसको फिर भी फन के लिए, देखने के लिए मैं दिखाना चाहता हूँ कि देखिए मेरे कितने ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हो गए हैं। तो देखिए मैं, मैंने इस समय करंट नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स कितने दिख रहे हैं, 10 मिलियन। मैं होप करता हूँ बहुत जल्दी ये 10 मिलियन पे एक्चुअली पहुँच जाएंगे। बट पॉइंट क्या है, पॉइंट ये है कि अभी तो ये सब्सक्राइबर 10,000 है, 10,000 को मैंने 10 मिलियन कैसे किया? तो देखिए आप इसमें क्या कर सकते हैं बड़े ईजिली, जो हमने इंस्पेक्ट किया था, आप इस किसी भी एलिमेंट को जाके इंस्पेक्ट कीजिए, वहाँ जैसे ही वो एलिमेंट साइड में आ जाता है, साइड में खुल जाता है, वहाँ जाके आप कुछ भी इसमें एडिट कर सकते हैं और वो आपके पेज में दिखाई देने लगेगा। तो चलिए इसको लाइव करके देखते हैं, लाइव जाके करके देखते हैं कि एक्चुअली ऐसा हो भी रहा है या नहीं हो रहा। तो मान लीजिए हम यहाँ क्या खोल लेते हैं, मान लीजिए विकीपीडिया खोल लेते हैं, ठीक है। विकीपीडिया पे लाइव एडिट हम करके देखेंगे। अभी मेरे को क्या है, मेरे को ये नहीं करना, स्क्रीन साइज अभी मुझे मेरे को चेंज नहीं करना, तो वो मैंने दोबारा से ऑप्शन ऑफ कर दिया। तो देखिए नॉर्मल मेरे स्क्रीन में खुल गया, मैं विकीपीडिया पे आ गया। मान लीजिए मैं यहाँ क्या करना चाहता हूँ, विकीपीडिया हमने खोल लिया है, मैं क्या करना चाहता हूँ, यहाँ पर कुछ भी मैं टेक्स्ट चेंज करना चाहता हूँ। तो देखिए जैसे यहाँ पर मान लीजिए लिखा हुआ है द फ्री एनसाइक्लोपीडिया, मैं इसको चेंज करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर आइए फ्री के ऊपर, यहाँ राइट क्लिक करिए और क्या क्लिक करिए, इंस्पेक्ट। तो मैं जैसे ही इंस्पेक्ट क्लिक करूंगा देखिए कहाँ पहुंच गया, ये उसी एलिमेंट पर पहुंच गया। मेरे को दिखा रहा है स्ट्रॉन्ग करके इसने एक एलिमेंट यूज किया है, स्ट्रॉन्ग करके एक टैग यूज किया है जिसके अंदर क्या लिखा हुआ है, द फ्री एनसाइक्लोपीडिया लिखा हुआ है। मैं क्या करूंगा, यहाँ आकर करिए डबल क्लिक, तो देखिए क्या हुआ, एडिटेबल बन गया। अब मैं अपने कीबोर्ड में जाऊंगा और यहाँ पर मैं कुछ भी कर सकता हूँ। मान लीजिए मैं फ्री एनसाइक्लोपीडिया को कर देता हूँ, भाई पेड एनसाइक्लोपीडिया कर दो। तो देखिए यहाँ पर अभी इस समय पेज में क्या आ गया, द पेड एनसाइक्लोपीडिया। तो मैंने क्या किया, विकीपीडिया के पेज में जाकर मैं कुछ भी टेक्स्ट चेंज करके कुछ भी फन करके यहाँ पर देख सकता हूँ। इसी तरह हमने क्या देखा था, जैसे अभी हमने एग्जाम्पल देखा था यूट्यूब का, तो मैं क्या करूँगा, मान लीजिए यूट्यूब में मैं आता हूँ, कोई भी हम वीडियो उठा लेते हैं किसी की भी, मान लीजिए अपनी वीडियो उठा लेते हैं, मैं सर्च कर लेता हूँ नॉलेज गेट, ठीक है, नॉलेज गेट पर आते हैं। मान लीजिए यहाँ पर अभी ये क्या दिखा रहा है, five lakh ninety five thousand subscribers. इसको मैं करता हूँ इंस्पेक्ट, कि क्या दिख गया मेरे को। जब मैं यहाँ आ रहा हूँ, यहाँ क्या लिखा हुआ है, फाइव नाइन्टी फाइव के सब्सक्राइबर्स लिखा हुआ है। मान लीजिए मैं इसको क्या कर देता हूँ, टेन एम यानी टेन मिलियन। जैसे मैंने किया, देखिए यहाँ पर अभी क्या दिखना शुरू हो गया है, टेन मिलियन सब्सक्राइबर्स। अभी मैं चाहूँ तो इंस्पेक्ट वाला ऑप्शन बंद भी कर दूँ तो यहाँ मेरे को टेन मिलियन सब्सक्राइबर जो है वो दिखने लगेगा। तो इस तरह से आप लाइव जाकर किसी के भी कोड में कुछ भी यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। मान लीजिए जो वीडियो है इसका पूरा का पूरा मेरे को टाइटल ही चेंज करना है, तो मैं यहाँ आऊँगा, ये मेरे को टाइटल पूरा का पूरा दिख रहा है। अच्छा, ये हमेशा आप नहीं कर पाएंगे, एक बार ये भी ध्यान रखिएगा। कई बार क्या होता है, ये जो चीज़ें होती हैं डायरेक्ट html में डिफाइंड नहीं होती, पर देखिए यहाँ पे तो एक्चुअली html में डिफाइंड है। तो मैं क्या करता हूँ, इसको पूरा उड़ा के कर देता हूँ माई वीडियो, ठीक है। मैंने इसका नाम चेंज करके कर दिया माई वीडियो। तो देखिए यहाँ क्या हुआ, इस वीडियो का टाइटल ही चेंज हो गया और वीडियो का टाइटल अभी यहाँ पे क्या दिखा रहा है, माई वीडियो दिखा रहा है। तो इस तरह से फ्रेंड्स आप क्या कर सकते हैं, लाइव एडिटिंग कर सकते हैं html की। हमने एक्सरसाइज में भी दिया है, इंस्टाग्राम पे जाके यही ट्राई करिएगा, अपने नंबर ऑफ लाइक्स जाकर चेंज करिए, उसके स्क्रीनशॉट लीजिए और अपने फ्रेंड्स को भेजिए कि देखो भाई मेरी पोस्ट कितनी ज़्यादा पॉपुलर हो रही है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट चीज़ की तरफ। नेक्स्ट चीज़ हम क्या करेंगे, नेक्स्ट चीज़ हम देखेंगे लाइव एडिटिंग ऑफ CSS। हालांकि CSS हमारा मेन पार्ट यहाँ पर नहीं है, पर मैं आपको यहाँ टूल्स के पॉइंट में दिखाना चाहता था कि लाइव एडिटिंग भी हम कर सकते हैं। तो इसमें बहुत डीप में मैं नहीं जाऊँगा, बहुत अंदर जाके आपको नहीं दिखाऊंगा, जब CSS की वीडियो करेंगे तब हम देखेंगे। बट पॉइंट ये देखिए, अभी जब इससे पहली स्लाइड में थे तो चैनल का नाम किस कलर से आ रहा था, केजी कोडिंग का नाम किस कलर से आ रहा था, ब्लैक कलर से आ रहा था। बट मैंने यहाँ पर क्या किया, मैंने यहाँ जाकर इसकी CSS चेंज की और CSS चेंज करने के बाद जो केजी कोडिंग का कलर है वो क्या कर दिया, रेड कर दिया। तो यहाँ पर आप सिर्फ html नहीं, आप CSS भी जाकर एडिट कर सकते हैं। सिमिलरली जल्दी से चलते हैं नेक्स्ट चीज़ की तरफ जो हम लाइव एडिट करते हैं, जो क्या होता है, लाइव एडिटिंग JS यानी जावास्क्रिप्ट। अगेन इसमें बहुत समय नहीं लगाएंगे, बट देखिए इस बार मैंने क्या किया, इस बार मैं गया, मैंने वो एलिमेंट ढूंढा जिस एलिमेंट में हम ये पूरा का पूरा कोड दिखा रहे थे। इन्होंने क्या किया था, जैसे मैंने बताया था आईडी टैग कितना इंपॉर्टेंट है, एक आईडी टैग है जिसके अंदर ये पूरा का पूरा एक एलिमेंट है जिसके अंदर इस पूरा का पूरा टेक्स्ट दिखता है। मैंने क्या किया, वो आईडी ढूंढ लिया, यानी मैंने बोला get element by ID inner header container. इन्होंने इस पूरा का नाम क्या रखा हुआ था, आईडी क्या रखी हुई थी, इनर हेडर कंटेनर रखी हुई थी। तो मैंने किया डॉक्यूमेंट डॉट, अभी आपको समझने की जरूरत नहीं है कैसे कर रहे हैं, बट मैं आपको वैसे दिखाना चाह रहा हूँ कि जावास्क्रिप्ट को भी आप लाइव एडिटिंग कर सकते हैं। तो मैंने उस एलिमेंट को जाके निकाला और उसकी विजिबिलिटी क्या सेट कर दी, हिडन सेट कर दी। मैंने जैसे ही उसकी विजिबिलिटी हिडन सेट की, देखिए पेज से पूरा का पूरा गायब हो गया। तो आपको ये समझना है कि ब्राउजर के पास जो भी आपने भेजा है, चाहे वो इमेजेस हों, चाहे वो html है, CSS है, JS है, कुछ भी है, उस सबको ब्राउजर पे लाइव एडिट करके डिबगिंग की जा सकती है, चीज़ें देखी जा सकती हैं।
और उसके बाद क्या किया जा सकता है, उसके बाद उसको मतलब जब भी आप इसको टेस्ट करना चाहें, अपने लोकल में देखना चाहें, रेंडर किया जा सकता है। इसका एडवांटेज क्या है बेटा? इसका मेन एडवांटेज ये है, कई बार आप ये अपनी website, most of the time आप ये क्या करोगे, अपनी ही वेबसाइट के साथ करोगे। आपने कोड लिख लिया, आपकी वेबसाइट लाइव हो गई, आपको कोई चीज़ टेस्ट करनी है, यार मैं बार बार कोड चेंज करूंगा तो ये कैसी दिखेगी, है ना। हर बार ये पॉसिबल नहीं होता है कि आप जाके पहले कोड चेंज करें फिर यहाँ आके पूरा चेक करें। अगर आपको एक चीज़ दस बार चेक करनी है, फॉन्ट साइज छोटा बड़ा चेक करना है, आप हर बार वहाँ चेंज करेंगे, यहाँ आके चेक करेंगे, तो आप क्या करेंगे, आप लाइव एडिट करके यहीं पर चेंज कर करके देख लेंगे और जो आपको बेस्ट लगेगा फिर जाके वो अपने कोड में एडिट कर देंगे। तो इससे क्या फायदा होता है, आप लाइव एडिटिंग में यहाँ ठीक से सब कुछ सीख जाते हो और उसके बाद जाकर उसको अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो अपनी वेबसाइट में। एक चीज़ और यहाँ समझने वाली है कि ये जो चेंजेस हो रहे हैं ये सिर्फ आपके क्लाइंट मशीन पर हो रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि आपने किसी की वेबसाइट हैक कर ली है और वहां जाकर सारे चेंजेस हो रहे हैं। एक चीज़ आपको और दिखाता हूँ, जैसे देखिए हमने यहाँ माई वीडियो चेंज कर दिया था, नॉलेज गेट का सब्सक्राइबर्स चेंज कर दिया था। अभी मैं एक बार जरा पेज रिफ्रेश करता हूँ। मैं जैसे ही पेज रिफ्रेश करता हूँ, आप देखिए मेरे सब्सक्राइबर भी वापस छः लाख के आसपास हो गए और मेरा जो टाइटल है वो भी वापस यहाँ पर आ गया है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है जो चेंजेस हुए वो टेम्परेरी थे, यानी जो चेंजेस हुए वो सिर्फ मेरे सिस्टम में हुए। इसका मतलब ये नहीं कि मैंने यूट्यूब का सर्वर हैक कर लिया और वहाँ जाकर मैंने अपने लाइक्स चेंज कर दिए, या इंस्टाग्राम में अगर आप चेंज करेंगे तो उसका ये मतलब नहीं है कि आपके लाइक्स एक्चुअली चेंज हो जाएंगे। देखिए चलता किस हिसाब से, हमने क्या बोला था, ब्राउजर क्या करता है, ब्राउजर चीज़ों को डाउनलोड करता है और उसके बाद उसको पेंट करके आपको दिखाता है। तो ये इस तरह से है, जैसे मान लीजिए टीचर ने क्वेश्चन पेपर सेट किया, उसके बाद उस क्वेश्चन पेपर की कॉपीज क्रिएट की और जो जो बच्चे टेस्ट दे रहे थे सबको वो कॉपीज बांट दी। अब अगर आपको एक क्वेश्चन नहीं आता आपके क्वेश्चन पेपर में और आप उस क्वेश्चन को काट के दूसरा क्वेश्चन लिख दो और उसका आंसर लिख दो, तो क्या वो क्वेश्चन जो आपके टीचर के पास जो क्वेश्चन पेपर है उसमें भी चेंज हो जाएगा? नहीं होगा। यानी जो मास्टर कॉपी है आप चेंज उसमें नहीं कर रहे हो, आप सिर्फ अपनी कॉपी में चेंज कर रहे हो। तो वेब पेजेस भी उसी तरह से होते हैं, मास्टर कॉपी सर्वर के पास होती है। जब भी कोई आप उस वेबसाइट पर जाते हो तो क्या करता है, उसकी कॉपी क्रिएट करके आपको दे देता है आपका ब्राउजर जिसको रेंडर करता है। तो हम लाइव एडिटिंग में हमने जितनी भी चीज़ें एडिट की वो क्या होंगी, वो सिर्फ हमारी कॉपी में एडिटिंग हो रही है, वो सर्वर की कॉपी में एडिट नहीं हो रही है। तो क्या होगा, जो चेंजेस हैं वो टेम्परेरी हैं, आप जैसे ही रिफ्रेश करोगे तो वो चेंजेस का क्या हो जाएंगे, चले जाएंगे। It only affects the current session. Current session कोई सिर्फ ये चेंज हो रहा है, जैसे ही आप क्या करोगे, जैसे आप रिफ्रेश करोगे तो वो क्या होगा, वहां से चला जाएगा। Not saved on the server, ये हमने बात कर ली, रीलोड पे चला जाएगा और ये सिर्फ टेस्टिंग के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये हमेशा आप क्वेश्चन पेपर वाला जो एग्जांपल है वो याद रखिएगा। जस्ट because मैं अपने क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन काट के क्या कर रहा हूँ, चेंज कर रहा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि टीचर के क्वेश्चन पेपर में भी वो चेंज हो जाने वाला है। तो ये हमारे यहाँ पर तीन चैप्टर खत्म हो गए। जल्दी से चलते हैं लास्ट चैप्टर की तरफ, जिसका नाम क्या है, वैलिडेटिंग वेब पेजेस। इसका क्या मतलब है, हमने बोला था कि जैसे मैंने पेज तो लिखा बट ये बहुत अच्छा है या नहीं, क्या मैं देखिए HTML क्या है, ब्राउजर्स आजकल इतने अच्छे हो गए हैं कि वो काफ़ी फॉरगिविंग है। यानी अगर आप एक आध टैग लूज भी कर दो, अगर आप कुछ मिस भी कर दो तो भी क्या होगा, ब्राउजर को फर्क नहीं पड़ेगा, ब्राउजर फिर भी ठीक से रेंडर करेगा। इसका मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। मान लीजिए, चलिए ये तो पता नहीं हमने किसका टेक्स्ट कॉपी कर लिया, हम अपनी पुरानी कोई फाइल देख लेते हैं। यहाँ से हम एक HTML file निकाल लेते हैं, कौन सी, मान लीजिए सुपरस्क्रिप्ट सबस्क्रिप्ट वाली, ठीक है। इसको मैं कॉपी करके वापस कहाँ ले आता हूँ, अपने इंडेक्स में ले आता हूँ। इसको मैं कर देता हूँ सेव। अभी मैं जाके देखता हूँ यहाँ पर, अच्छा ये लाइव एडिटिंग वाला तो हमने बंद कर दिया, एक बार इसको फिर से चला लेते हैं लाइव सर्वर को। मैंने कर दिया ओपन विद लाइव सर्वर।
ये पेज मेरा यहाँ पर दिख गया है, इसको लेके चलते हैं डेस्कटॉप में और देखिए यहाँ देखते हैं ये क्या दिख रहा है, मेरा पेज बड़ा काफ़ी सुंदर सा यहाँ पर दिख रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, वापस आता हूँ अपने कोड में, जरा इसको बंद कर दूँ एक्सप्लोरर को। मान लीजिए आप ये बॉट ये पैराग्राफ टैग को यहाँ पर बंद करना भूल गए, आपने पैराग्राफ टैग किया तो बट आप उसको बंद करना भूल गए। जब मैं यहाँ पे आया कोई एरर आई क्या? नहीं। ब्राउजर ने क्या किया, ब्राउजर ने फिर भी इसको ठीक से रेंडर कर दिया। मैं वापस आता हूँ, मान लीजिए आप बॉडी टैग भी लगाना भूल गए, मैं वापस आता हूँ, कोई प्रॉब्लम आई क्या? नहीं आई। ब्राउजर क्या करता है, ब्राउजर इस तरह की चीज़ों को आजकल ये जो मॉडर्न ब्राउजर है बहुत ही फॉरगिविंग है, यानी माफ कर देते हैं, चलो गलती है कोई बात नहीं, मैं समझ गया फिर भी क्या बोलना चाह रहे थे मोस्ट ऑफ द केसेस में, मैं इसको ठीक से रेंडर कर देता हूँ। अगर आप बिल्कुल ही भूल जाएंगे, वो मान लीजिए उसको समझ ही नहीं पा रहा है, तो ऑब्वियसली यहाँ पर क्या होगा, जो टेक्स्ट है उल्टा सीधा दिखने लगेगा, आपको ठीक से नहीं दिखेगा। बट पॉइंट is कि जस्ट बिकॉज ब्राउजर में ठीक से दिख रहा है, ये इस बात का मापदंड नहीं है, इस बात का क्राइटेरिया नहीं है कि आपने जो कोड लिखा है वो सही लिखा है। इसके लिए हम आजकल क्या यूज़ करते हैं, हम यूज़ कर सकते हैं वैलिडेटर्स। ये क्या करते हैं, वैलिडेट करते हैं किसी भी वेब पेज को। तो मान लीजिए ये वेबसाइट है validator dot W three dot org, हम इस पर जाकर क्या कर सकते हैं, आपने जो भी html लिखा है उसको html को यहाँ पर लिखिए, एंटर दबाइए और देखिए क्या करेगा, ये आपको बताएगा कि आपके html में क्या गड़बड़ है। जैसे इस html में जो मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल दिया हुआ है नोट्स में, इसमें क्या गड़बड़ है, देखिए html यहाँ भी ओपनिंग टैग है और यहाँ भी ओपनिंग टैग है। यहाँ मेरे को स्लैश करके html बंद करना चाहिए था, पर मैंने क्या किया, गलती से ओपनिंग टैग ही लगा दिया यहाँ पर। तो देखिए आप जैसे ही चेक क्लिक करेंगे तो दिखा रहा है भाई ये कुछ गलत है, stray tag, stray start tag, यानी स्ट्रे मतलब अकेला, यानी आवारा, जैसे स्ट्रे डॉग बोला जाता है ना, तो बोल रहा है भाई ये html टैग कैसे आपने यहाँ पर लगा दिया, ये स्ट्रे है, इसके ना मेरे को मैचिंग कोई टैग मिल रहा है ना ऊपर वाले का मैचिंग मिला है। तो ये आपको पता चल जाएगा कि भाई मेरी html जो है वो ठीक नहीं है। इसका फायदा क्या है, पहली बात तो इससे ये पता चलता है कि आप कितने अच्छे डेवलपर हैं, आप जो स्टैंडर्ड्स हैं उनको फॉलो कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं। और जस्ट बिकॉज क्रोम ब्राउजर बहुत स्मार्ट है, हो सकता है आप जाके सफारी में चेक करें तो सफारी उस चीज़ को ना हैंडल कर पा रहा हो। तो इससे ये भी फायदा होता है कि अगर आपका html सही है तो उसका मतलब आपके वो जो है वो हर ब्राउजर में ठीक से चलेगा। ये आपके क्रॉस ब्राउजर इश्यूज कम से कम होंगे और help in achieving better SEO results. हो सकता है जब गूगल आपको रैंकिंग दे रहा है, कुछ दे रहा है, तो आपके खराब html की वजह से वो आपको ना समझ पाए ठीक से, तो उस केस में क्या होगा, आपकी रैंकिंग बिगड़ जाएगी, तो इससे आपको रैंकिंग भी अच्छी मिलेगी। इससे डिबगिंग और मेंटेनेंस आसान हो जाती है और परफॉर्मेंस भी अच्छी हो जाती है, क्योंकि ब्राउजर को वो जो एरर्स हैं वो रन टाइम पर रिजॉल्व नहीं करनी पड़ रही। तो चलिए एक बार फिर से अभी जो हमने पेज बनाया था जिसमें दोनों चीज़ें मिसिंग थी, इसको कर लेते हैं कॉपी और लेके चलते हैं कहाँ, वैलिडेटर के पास। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, validator dot W three dot org, I think यही वेबसाइट थी। जी हाँ, ये खुल गई। अब देखिए हम यहाँ क्या करेंगे, ये बोल रहा है यूआरआई को किसी वैलिडेट करना है, यानी किसी वेबसाइट को आप वैलिडेट करना चाहते हैं। नहीं भाई, मैं तो डायरेक्ट इनपुट से वैलिडेट करना चाहता हूँ। डायरेक्ट इनपुट से मैं कैसे वैलिडेट करूंगा, इस पेज को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। यहाँ मैं डालता हूँ अपना वेब पेज जो मैं वहाँ से कॉपी करके लाया हूँ, ठीक बात है, और उसको मैं करता हूँ चेक। देखिए मैं इसको जैसे ही मैंने इसको चेक किया तो क्या होगा, ये चेक होके आ गया। अभी देखिए बोल रहा है document checking complete, no errors, warnings to show. Actually ये इसको नहीं पकड़ पाया, ये इसने भी बोल दिया कि भाई यहाँ पर ये जो दो एंटर एलिमेंट हैं ये होने चाहिए थे तो हो जाते। इसको भी यहाँ पर कोई बहुत बड़ा इशू नहीं मिला। बट क्या करें, मान लीजिए वही मैं, मैंने जो पहले किया था, यानी हेड को मैं यहाँ बंद कर दूँ, या मान लीजिए मैं डॉक टाइप html को यहाँ से एक्सक्लेमेशन हटा दूँ और मैं इसको फिर से चेक करूँ, तो देखिए क्या हो रहा है, एरर दे रहा है। क्या बोल रहा है भाई, डॉक टाइप html आपने लिखा है start tag seen without seeing a doc type first, यानी वो ये बोल रहा है ये एक्सपेक्टेड था बट आपने क्या किया, आपने ये लिख दिया। इसी तरह ये देखिए इसके इसको ये दो एरर में दे रहा है, तीन एरर में दे रहा है, इसी तरह से आगे भी बता रहा है। अभी आगे पूरा नहीं समझ पा रहा है, फेटल एरर हो गई, क्योंकि ये बोल रहा है भाई आपने ये मेरे को वर्जन नहीं बताया तो मैं इसको ठीक से नहीं समझ पाया। मैं इसको दोबारा से एक्सक्लेमेशन लगा देता हूँ मान लीजिए फिर से इसको एक बार बोलते हैं, चलिए ये एरर मैंने फिक्स कर दी, ये एरर मेरे को समझ आ गई, फिर चेक किया, अब ये बोल रहा है फिर से एक एरर है, क्या है, head seen button element of the same time was already open, यानी इसको बोल, ये, ये बोल रहा है कि भाई हेड आपने खोला तो और फिर से आपने एक और हेड खोल दिया, तो इस बात का क्या मतलब है, वो तो बंद नहीं हुआ और इस टाइप का ऑलरेडी मैं एक एलिमेंट देख चुका था, एक पेज में हेड जो एलिमेंट है वो एक ही बार हो सकता है। तो इस तरह से आप इस वैलिडेटर पर आकर अपनी जो चीज़ें हैं उनको वैलिडेट कर सकते हैं। अरे भाई रुकिए, आगे जाने से पहले जल्दी से हम अपना प्रोजेक्ट तो कर लें लेवल थ्री का। तो इस प्रोजेक्ट में अपन क्या करेंगे, इस प्रोजेक्ट में हम देखेंगे ब्राउजर टूल्स के प्रोजेक्ट। तो अभी देखिए हमने इंस्टाग्राम को बिल्कुल टच नहीं किया, हमने यूट्यूब को देखा, नॉलेज गेट की वेबसाइट को देखा, गूगल को देखा, विकीपीडिया को देखा। आपको यहाँ जाकर क्या करना है, इंस्टाग्राम खोलना है, उसका सोर्स जो है वो एक फाइल में सेव करना है और उसके बाद चेक करना है कि वो कितनी रेंडर हो पा रही है, कितनी रेंडर नहीं हो रही है, क्या चीज़ ठीक से रेंडर हुई, क्या चीज़ ठीक से रेंडर नहीं हुई। उसके बाद क्या करिए, इंस्पेक्ट करिए जो लाइक्स वाला एलिमेंट है, जहाँ पर कोई भी अपनी पोस्ट निकालिए जहाँ पर लाइक्स दिखते हैं उस एलिमेंट को इंस्पेक्ट करिए जाके, देखिए वो किस टाइप का एलिमेंट है, आपको समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है। उसके अंदर जाके चेक करिए कि आपको वो कोड जो है वो पढ़ के आपको समझ आता है या नहीं आता है। उसके बाद हमको क्या करना है, देखना है नंबर ऑफ लाइक्स कहाँ लिखे हुए हैं और उस नंबर ऑफ लाइक्स को जाकर चेंज करिए अपनी इंस्टाग्राम पोस्ट में और उसका एक स्क्रीनशॉट खींच के जरूर डालिएगा कमेंट्स में, मैं देखना चाहता हूँ कितने लोग ये एक्चुअली कर पाए। और लास्ट चीज़ है जो हमने लास्ट प्रोजेक्ट में जो हमने फाइनल पेज बनाया था उसको जाकर के ये डब्ल्यू थ्री जो मैंने आपको यू आर एल दिया अपने नोट्स में चेक करिए, इसको जाके वहाँ पे वैलिडेट करिए और देखिए उसमें आपने कोई गड़बड़ की है क्या या सब कुछ ठीक है नहीं। बहुत बड़ा प्रोजेक्ट नहीं है, बहुत बड़ा लेवल नहीं था, ब्राउजर टूल्स होप करता हूँ आपको समझ आए हैं। चलिए जल्दी से चलते हैं नेक्स्ट लेवल की तरफ। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं लेवल फोर। इस लेवल फोर में हम क्या पढ़ेंगे, H T M L and project का स्ट्रक्चर, यानी हमारे जो फाइल के अंदर टैग्स का क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए और साथ साथ हम जो फाइल सेव कर रहे हैं उस प्रोजेक्ट का क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए। देखिए वैसे अभी तक हम इतना पढ़ चुके हैं, हालत तो कैसी हो गई है, हालत ऐसी हो गई है कि I need a break. B R का क्या मतलब हुआ, ब्रेक टैग, तो I need a break. But फिर भी क्या करेंगे, दो लेवल्स और हैं, अभी थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल लेके जा रहे हैं, अभी बेसिक्स आप समझ गए हैं, काफी सारे टैग्स आप मोस्ट कॉमनली यूज करना सीख गए हैं। दो लेवल्स, लेवल फोर लेवल फाइव में इसको थोड़ा सा नेक्स्ट लेवल लेकर जाएंगे, सही तरह से काम करना सीखेंगे और उसके बाद बहुत सारे लिस्ट, जब लेवल नंबर फाइव पे जाएंगे तो लिस्ट फॉर्म वो सब टैग्स हम सीखेंगे, बटन्स कैसे बनाने हैं, इनपुट बॉक्सेस कैसे बनाने हैं, वो सब सीखेंगे। तो चलिए जल्दी से पहले देखते हैं लेवल फोर को हमने कितनी यूनिट्स में डिवाइड किया है। लेवल फोर को हमने चार चैप्टर्स में डिवाइड किया है। कौन कौन से, पहला हम समझेंगे सिमेंटिक और नॉन सिमेंटिक टैग्स कैसे क्या होते हैं, इसके बारे में बात नहीं करता, जब जाएंगे तो बात करेंगे। उसके बाद बॉडी टैग्स होते हैं हमारे पास बहुत सारे टाइप के, यानी बॉडी के अंदर हमको कंटेंट किस हिसाब से ऑर्गेनाइज करना चाहिए। तो हेडर टैग क्या है, मेन क्या है, सेक्शन, आर्टिकल, असाइड, फुटर, ये सब देखेंगे। उसके बाद देखेंगे हमारे फोल्डर का क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए, यानी हमारे प्रोजेक्ट का क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए। वैसे आप जब गिटहब के लिंक में जाएंगे वहां आप देखेंगे तो जो हमारा प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर है वो एकदम रिकमेंडेड स्ट्रक्चर है, वो भी आप फॉलो कर सकते हैं, बट यहाँ हम सीखेंगे एक्चुअली स्ट्रक्चर होना क्या चाहिए। और उसके बाद फिर थोड़े से और टैग्स देखेंगे, जब हम इतना समझ गए हैं उसमें देखेंगे नेविगेशन टैग्स क्या होते हैं, ब्लॉक और इनलाइन एलिमेंट्स क्या होते हैं, डिव टैग क्या होता है और स्पैन टैग क्या होता है। इसके बाद हमारा लेवल फोर कंप्लीट होगा। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं लेवल फोर का first chapter which is semantic non semantic tags. चलिए देखते हैं सिमेंटिक टैग्स क्या होते हैं। देखिए सिमेंटिक का क्या मतलब है अभी हम आगे देखेंगे, बट बेसिकली सही चीज़ के लिए सही टैग आपको यूज़ करना है, यानी जो टैग जिस चीज़ के लिए है वो टैग आप उसी के लिए यूज़ करें। अभी क्या होता है, अभी डिव टैग हम एंड में देखेंगे, बट डिव टैग अभी आप ये समझ लीजिए डिव होता है बस एक सेक्शन बनाने के लिए, ठीक है। तो जब आप डिव टैग यूज़ करते हैं तो सब सेक्शन क्रिएट कर सकते हैं। तो ये इतना जेनेरिक टैग होता है, आप चाहें तो पूरा का पूरा पेज सिर्फ डिव टैग से बना लें, बट सही तरीका क्या है, कहाँ पे हेडर टैग यूज़ करना है, कहाँ आर्टिकल यूज़ करना है, कहाँ फुटर यूज़ करना है, कहाँ कुछ और यूज़ करना है, वो सब अगर आप सही चीज़ सही जगह पर यूज़ करेंगे तो उन टैग्स को क्या बोलते हैं, सिमेंटिक टैग्स बोलते हैं। तो जल्दी से देखते हैं, अगर मैं ये मैंने थोड़ा सा नोट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया है आपके लिए, तो अगर आप देखेंगे सिमेंटिक और नॉन सिमेंटिक का डिफरेंस क्या है, तो सिमेंटिक टैग्स क्या होते हैं, मीनिंगफुल हैं और डिस्क्राइब करते हैं कंटेंट को। यानी अगर आप हेडर के अंदर हेडर रख रहे हैं, अभी हम देखेंगे फुटर के अंदर फुटर रख रहे हैं, मेन के अंदर अपना मेन कंटेंट रखते हैं, इस टाइप से आप जो टैग जिस चीज़ के लिए है उस टैग में आप वही रखते हैं। एग्जाम्पल्स यहाँ पे क्या क्या दिए हुए हैं, हेडर, फुटर, आर्टिकल, आर्टिकल के अंदर आर्टिकल लिखेंगे, सेक्शन बना रहे हैं आप अलग अलग, नेविगेशन के अंदर नेविगेशन देते हैं, तो क्या होता है आपका पेज ठीक से ऑर्गेनाइज होता है, कोई आदमी पढ़ रहा है उसको भी समझ आता है। इन जनरल इवन एसईओ के लिए गुड फॉर सर्च इंजन, यानी जब सर्च इंजन आके आपका पेज देखेगा तो उसको पता चलेगा अच्छा इस पेज का ये हेडर है, ये फुटर है, ये सेक्शन है, ये नेविगेशन है। नेविगेशन है तो वो नेविगेशन आपने देखा हो कई बार जब आप गूगल करते हैं तो कुछ नेविगेशन बाहर ही दिखाने लगता है वो कुछ वेबसाइट्स के, पॉपुलर वेबसाइट्स के, है ना। तो वो कैसे होता है, मैं बोल के एक बार आपको दिखा देता हूँ मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। मान लीजिए हम यहाँ आते हैं, मैं खोल लेता हूँ मान लीजिए विकीपीडिया, मैं सिर्फ सर्च किया विकीपीडिया, देखिए क्या हुआ, विकीपीडिया तो दिखाया बट साथ साथ उसके अंदर की अलग अलग चीज़ें भी दिखा रहा है, सिंपल इंग्लिश पोर्टल, ये अलग अलग चीज़ें आपको दिखा रहा है, किसी भी वेबसाइट के अंदर के नेविगेशन दिखाने लगता है। तो इसका मतलब क्या है, गूगल को पता है कौन कौन से इसके नेविगेशन टैग्स हैं, उस हिसाब से इसने यहाँ पर इसको दिखाना शुरू कर दिया है। तो क्या होता है इसका फायदा, इसका फायदा ये है सिमेंटिक टैग्स यूज़ करने का कि आप हमेशा करेक्ट चीज़ अगर करेक्ट में यूज़ करेंगे तो सामने वाले को, चाहे वो मशीन हो चाहे इंसान हो, पता रहेगा कि आपके उस टैग के अंदर एक्चुअली क्या कंटेंट है। नॉन सिमेंटिक टैग्स क्या होते हैं, काफ़ी जेनेरिक होते हैं जिनका कोई स्पेसिफिक मीनिंग नहीं होता। जनरली किस चीज़ के लिए यूज़ होते हैं, लेआउटिंग के लिए यूज़ किए जाते हैं। एसईओ फ्रेंडली नहीं होते हैं क्योंकि इतने जेनेरिक हैं कि किसी को कुछ पता नहीं होता कि इनके अंदर क्या है, इसके एग्जाम्पल्स क्या हैं। अभी हम आगे चल के देखेंगे डिव टैग, स्पैन टैग, अभी जैसे इटैलिक है, बोल्ड है, इसके अंदर कुछ नहीं पता क्या होगा, आप इटैलिक बोल्ड किसी भी चीज़ को कर सकते हैं। तो ये सिमेंटिक नॉन सिमेंटिक का फर्क है। इस थ्योरी में बहुत ज़्यादा नहीं जाऊंगा, बट आप ये समझिएगा जहां भी हम यूज़ कर सकते हैं वहाँ सिमेंटिक टैग यूज़ करना है। अगर सिमेंटिक टैग नहीं मिल रहा है तो या कोई जेनरिक आप काम कर रहे हैं तो उसके लिए नॉन सिमेंटिक टैग हम यूज़ कर सकते हैं। पहला चैप्टर इतना सही था, बहुत छोटा सा, बस ये समझाना चाह रहे थे कि आपको सिमेंटिक टैग यूज़ करना क्यों यूजफुल है और वो कैसे आपको एसईओ रैंकिंग्स में भी हेल्प करता है। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, बॉडी टैग, यानी हेडर तो आप मतलब जो हेड टैग है वो तो हम डिफाइन करते ही करते हैं, उसके अलावा ऐसे कौन कौन से बॉडी टैग्स हैं जो बॉडी के अंदर हैं जिसमें हमको अलग अलग तरह से अपना कंटेंट को डिवाइड करना चाहिए। यानी एक हेडर टैग है, अभी हम आगे चल के देखेंगे फुटर टैग है, अलग अलग हम सेक्शंस क्रिएट कर सकते हैं। सेक्शन किसके अंदर क्रिएट कर रहे हैं, मेन के अंदर क्रिएट कर रहे हैं। तो सबसे पहले कैसे डिवाइड होता है, जो बॉडी टैग है वो तीन सेक्शंस में डिवाइड होता है, हेडर, मेन और फुटर। ठीक है, अभी समझेंगे एक एक करके कि हेडर के अंदर क्या डिफाइन करना है, मेन के अंदर क्या डिफाइन करना है, फुटर के अंदर क्या डिफाइन करना है। और देखिए हेडर के अंदर जैसे आपके जो भी नेविगेशन हैं, आपके बहुत सारे पेजेस हो सकते हैं, कॉन्टैक्ट अस पेज है, कोई और पेज है जहाँ पे आप किसी को ले, ले जाना चाहते हैं, लिंक पर क्लिक करके कोई जा सकता है, तो वो सब कहाँ आएगा, हेडर में आएगा, नेविगेशन में। मेन के अंदर क्या है, मेन के अंदर आप अलग अलग सेक्शंस बनाते हैं किसी किसी चीज़ के लिए। मान लो आप अपना रिज्यूमे का वेबसाइट बना रहे हैं, पोर्टफोलियो बना रहे हैं, तो यहाँ मेन के अंदर कौन कौन से सेक्शन होंगे, मान लीजिए एजुकेशन का सेक्शन हो सकता है, मेरी इंटर्नशिप का सेक्शन हो सकता है, मेरी टेक्नोलॉजी जो मेरे को आती है उसका सेक्शन हो सकता है, है ना, मेरी हॉबीज़ का सेक्शन हो सकता है, कुछ कुछ हो सकता है।
असाइड क्या होता है? असाइड होता है जो है तो, पर एग्जैक्टली इतना इंपॉर्टेंट नहीं है मेन कंटेंट के लिए। जैसे कि मान लीजिए एक्स्ट्रा करिकुलर अगर हम मान के चले, वैसे एक्स्ट्रा करिकुलर इंपॉर्टेंट होते हैं, मैं आपको सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूँ। एक्स्ट्रा करिकुलर या हॉबीज को मान लीजिए जो सेक्शन है वो हम असाइड में मूव कर दें कि भाई ये है तो इंपॉर्टेंट, मतलब ये है तो हमारे पेज का पार्ट, बट उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, यानी अगर ये ना भी हो तो ऐसा नहीं कि पेज का मीनिंग मेरे कन्वे नहीं होगा, उसको असाइड बोलते हैं। मैं सारी चीजें आपको इसी स्लाइड में नहीं बताऊंगा, आगे चल के एक एक को यूज करके आप जल्दी से देखते हैं। सबसे पहले मेरा कौन सा आ गया? सबसे पहले आ गया हेडर टैग। हेडर टैग का पर्पस क्या है सबसे पहले समझ लेते हैं। पर्पस क्या है? Use to contain introductory content and navigation links, यानी अगर मेरे को कुछ इंट्रोडक्टरी कंटेंट दिखाना है, दो चार वो दिखाने हैं, हेडिंग दिखाना है, कुछ और दिखाना है या नेविगेशन के लिंक्स दिखाने हैं, तो वो मैं कहाँ दिखाऊंगा? अपने हेडर टैग में दिखाऊंगा। उसके बाद ये सिमेंटिक है, है ना, जैसे सिमेंटिक टैग ये प्रोवाइड मीनिंग करता है कि भाई इसके अंदर मेरे क्या होंगे, जो मेरा अगेन इंट्रोडक्टरी कंटेंट है, नेविगेशन है, मेरे हेडर के अंदर वही होगा। लोकेशन कहाँ होती है? Top of the web page generally होता है, है ना। ये आर्टिकल और सेक्शन के अंदर भी हो सकता है, but generally top of the web page होता है, यानी एकदम बॉडी के अंदर। टॉप का मतलब है एक्चुअल जो कंटेंट है उसमें बॉडी के एकदम अंदर। और उसके बाद क्या है, मल्टीपल इंस्टेंसेस, यानी एक बार तो हम डिफाइन कर ही सकते हैं। देखिए जैसे बॉडी के अंदर यहाँ पे डिफाइन किया हुआ है एग्जाम्पल में हेडर, बट आप चाहें तो उसको मल्टीपल बार भी डिफाइन कर सकते हैं। अगर मान लीजिए सेक्शन भी आपके इतने बड़े बड़े हैं कि आपको सेक्शन का भी हेडर देना है, तो आप सेक्शन के हेडर, सेक्शन का हेडर डिफाइन करने के लिए भी यहाँ पे हेडर टैग यूज कर सकते हैं। देखिए मैंने क्या किया, हेडर के अंदर एक बिग, जो हमने बिग और स्मॉल यूज किया था, वहां से बिग टैग यूज कर लिया हेडर के अंदर, लिख दिया दिस इज द हेडर, तो आउटपुट क्या गया, दिस इज द हेडर. अभी क्या है, मैं इसको सेक्शन में लिखूं, मैं इसको हेडर में लिखूं, मैं इसको किसी में भी लिखूं, आउटपुट तो यही आने वाला है। इसका पूरा पॉइंट क्या है? इसका पूरा पॉइंट बस ये है कि आपने सही चीज सही टैग के अंदर लिखी, ताकि मशीन को जब गूगल सर्च हो रहा है उसको, एसईओ को, सबको ये सही जगह पे मिल पाए। तो चलिए एक बार जल्दी से इसको यूज करके देख लेते हैं हेडर टैग को। ये जो हमारा पुराने वाला है, सब सब वाला, ये हमने कॉपी किया था, इसको हम यहाँ से उड़ा देते हैं, इसको मैं करता हूँ बंद। यहाँ पे हम क्या करते हैं, एम से क्या कर लेंगे, बेसिक कोड जनरेट कर लेंगे। बॉडी के अंदर क्या करना है, बॉडी के अंदर डायरेक्ट आप क्या लिख सकते हैं, हेडर। मैंने लिख लिया हेडर, ये हेडर टैग देखिए जनरेट हो गया। बिग यहाँ लिखने की जरूरत नहीं है, मैं कह सकता हूँ दिस इज माय हेडर. मैं जैसे ही सेव करता हूँ उसके बाद क्या करेंगे, ये टैब तो हमने बंद कर दिया है, तो run open with live server करते हैं। देखिए टैब इधर खुल गया, विकीपीडिया वाला सर्च बंद कर देते हैं। देखिए दिस इज माई हेडर, यहाँ पे दिख रहा है, इसको थोड़ा बड़ा करके आपको दिखा देता हूँ। तो ये हेडिंग नहीं है, बस मैंने नॉर्मल टैग लिखा है, ये बड़ा दिख रहा है क्योंकि मैं थोड़ा बड़ा पेज साइज का आपको करके दिखा रहा हूँ। बट यहाँ पर मेन समझने की बात क्या है, मेन समझने की बात ये कंटेंट में कहीं भी लिख सकता हूँ, बट मेरे जो हेडिंग्स है, मेरा जो हेडर है वो मैं हेडर टैग के अंदर लिखूँ तो थोड़ा बेटर होगा। हेडर टैग दोस्तों हमने पढ़ लिया है। अब इसके बाद क्या देखेंगे अगला, मेन टैग, यानी हेडर होता है, मेन होता है, फुटर होता है। मेन क्या है, जो आपका मेन कंटेंट है ये आप मेन के अंदर लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पर क्या हुआ, पर्पस क्या है, primary content of the web page. जो आपका मेन प्राइमरी कंटेंट है वो आप सारा कहाँ लिखें, मेन टैग के अंदर लिखें। ये भी अगेन सिमेंटिक टैग हुआ, मीनिंग ऐड कर रहा है, यूनिक है, यानी ये सिर्फ एक ही बार हो सकता है। आपके पेज में मेन कंटेंट चार बार नहीं हो सकता, मेन तो मेन है, यानी यूनिक होना चाहिए।
एक्सेसिबिलिटी यानी जो मान लीजिए जैसे हमने पहले बात की थी, मान लीजिए कोई ब्लाइंड है, कोई नहीं देख पा रहा है, उसको क्या करना है, वो ऐसा सॉफ्टवेयर यूज़ करता है जो मान लीजिए पेज को बोल बोल के पढ़ता है, उसको पता चल जाता है पेज पे क्या है, तो उसको पता चलता है कि इस पेज का मेन कंटेंट क्या है। तो एक्सेसिबिलिटी में काफ़ी हद तक हेल्प करता है। और नॉट फॉर साइड बार्स, यानी अगर आपने साइड बार में कुछ भी कंटेंट रखा है जो आपका मेन कंटेंट नहीं है, चाहे वो नेविगेशन हो चाहे वो कुछ भी हो, तो उसको ये क्या करते, क्या कर देता है, एक्सक्लूड कर देता है। वो सब इसके अंदर नहीं होना चाहिए, चाहे नेविगेशन हो, फुटर हो, कुछ भी हो। मैं इसमें इसके अंदर क्या होना चाहिए, बस जो मेरा मेन कंटेंट है, है ना। तो चलिए जल्दी से इसको भी यूज़ करके देखते हैं इसका क्या मतलब होगा। मैंने ये डिफाइन किया। जनरली जब आप ये मेन डिफाइन कर रहे हैं तो हेडर भी आपको डिफाइन कर लेना चाहिए। तो मान लीजिए मैंने हेडर डिफाइन करके बस यहाँ लिख दिया हेडर, इसके अंदर कुछ नहीं लिखते। उसके बाद क्या किया मैंने, उसके बाद मैंने डिफाइन किया मेन, ठीक है। मेन के अंदर मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। मान लीजिए मेन टैग के अंदर मैं एक पैराग्राफ लिख लेता हूँ। मैंने एक पी लिखा, पैराग्राफ बनाया और इसके अंदर क्या करेंगे, कोड जनरेट कर लेंगे। तो मैंने बोला लॉरेम 50, क्या हुआ, 50 जनरेट हो गए। मैंने सेव किया, तो कर देते हैं वर्ड रैप, वापस आके देखते हैं, देखिए क्या हुआ। मेन के अंदर मैंने क्या बना दिया, एक पैराग्राफ बना दिया। अभी जल्दी से ये सेव कर लिया, इसको करते हैं रन, चल के देखते हैं कि दिखा क्या। अगर मैं रिफ्रेश कर लूँ तो देखिए क्या दिख गया, ये मेरा, इसको पेज थोड़ा छोटा करके दिखा देता हूँ, ये मेरा हेडर है और ये मेरा मेन कंटेंट आ गया। ठीक बात है, ये मेरा हेडर, ये तो अब मेन टैग समझ गए, मेन टैग क्या होता है। जल्दी चलते हैं नेक्स्ट टैग की तरफ। देखिए मेन टैग के अंदर देखिए हम 2.2 पे थे, अब हम 2.2.1 पे आ गए, यानी मेन टैग को भी फर्दर डिवाइड किया है, यानी आपका मेन कंटेंट तो है पर मेन कंटेंट के अंदर क्या क्या हो सकता है। तो मेन कंटेंट के अंदर क्या आएगा, सेक्शन टैग। ये काफी इंपॉर्टेंट टैग है क्योंकि इससे आप मेनली पेज को डिवाइड करते हैं, है ना। बहुत लोग यहाँ पे डिव यूज करते हैं, डिव यूज नहीं करना है, सेक्शन एक बहुत अच्छी चीज़ है, सब सेक्शन डिवाइड करते हैं। हमने क्या बात की थी, मान लीजिए जैसे यहाँ एग्जांपल देखिए, मैंने क्या बोला, आप अगर अपना रिज्यूमे का वेबसाइट बना रहे हैं तो आप क्या डिफाइन कर सकते हैं, यहाँ टेक्नोलॉजीज डिफाइन कर सकते हैं। एक मान लीजिए मैंने सेक्शन बना लिया कोर्सेज का, जो मैं कोर्सेज पढ़ के आया हूँ या मेरे जो सब्जेक्ट्स हैं जो मेरे को अच्छे लगते हैं, हॉबीज़ का एक सेक्शन बना लिया, तो क्या हुआ, ये सब मेरे मेन कंटेंट के अंदर आ गया। दिखा कैसे, टेक्नोलॉजी, कोर्सेज, हॉबीज। यानी अगेन मैं फिर से वही बात करता हूँ, अब मैं इनको डायरेक्ट पैराग्राफ में लिख देता या मैं इनको डायरेक्ट डिव टैग में लिख देता जो हम बाद में देखेंगे, तो भी आउटपुट सेम ही दिखता। बट ये क्या हुआ, अगर कोई मेरा पेज सर्च कर रहा होगा, कोई मशीन आएगी, उसको पता चल जाएगा अच्छा इसके पेज के अंदर ये ये सेक्शंस हैं, तो उसको कहीं पे अगर दिखाना है, कहीं पे सर्च में मेरे को दिखाना है, तो वो यहाँ पर सेक्शंस को पढ़ के दिखा सकता है। इसका जल्दी से पर्पस देखते हैं। पर्पस क्या है, groups related content in a distinct section, यानी एक जैसा कंटेंट, यानी आप जो सारी टेक्नोलॉजीज के बारे में लिखना चाहते हैं जो आपको आती हैं एक एक करके, तो उनको आप एक ग्रुप में करके यहाँ पर लिख सकते हैं। अगेन ये भी सिमेंटिक टैग है और हेडर्स भी इसके अंदर जनरली यूज किए जाते हैं। तो ये सेक्शन आप बनाएंगे तो क्या होगा, सेक्शन का अगर मान लो आपको पहले हेडिंग लिखना है तो उसके लिए भी आप मतलब हेडिंग के साथ आप इसको लिख सकते हैं। नेस्टेड यानी एक के अंदर एक भी हो सकता है, यानी सेक्शन के अंदर सेक्शन भी डिफाइन करना पॉसिबल है, सेक्शन के अंदर आर्टिकल भी डिफाइन करना पॉसिबल है। तो जल्दी से देखिए सेक्शन को भी चला के देख लेते हैं। हमारा ये फाइल तो चल ही रहा है, इसी के अंदर देख लेते हैं, इसको पैराग्राफ को कर देते हैं थोड़ा सा छोटा, है ना। तो मेन के अंदर पहले हमने क्या किया था, डायरेक्ट पैराग्राफ लिख दिया था। अब मैं क्या करूंगा, पहले मैं बनाऊंगा सेक्शन। तो मैंने एक सेक्शन बनाया। मान लीजिए हम रिज्यूमे की जगह मान लीजिए कॉलेज की वेबसाइट बना रहे हैं ना, तो मान लीजिए पहला सेक्शन क्या होगा, एडमिशन डेट्स। तो मान लीजिए मैं इसको हेडर बना के लिखता हूँ एच टू।
एडमिशंस। ठीक बात, एक और सेक्शन बना लेते हैं। दूसरा सेक्शन क्या होगा, एडमिशन हो गया, मान लीजिए एक सेक्शन हम बना लेते हैं प्लेसमेंट्स। दूसरा सेक्शन क्या बन गया, प्लेसमेंट्स के नाम से बन गया। अभी जो बाहर मैंने लिखा था इसको मैं देता हूँ उड़ा और पेज को मैं करता हूँ सेव। अब देखिए सब मेरा मेन सेक्शन है, मेन के अंदर क्या क्या आ गया, मेन के अंदर मैंने दो सेक्शन बना दिए और दो सेक्शन के अंदर अभी फिलहाल मैंने दो हेडिंग्स लिख दिए। जब मैं यहाँ आके देखता हूँ, देखिए मेन के अंदर दो हेडिंग्स दिख रहे हैं, एक एडमिशन नाम का हेडिंग दिख रहा है, एक प्लेसमेंट्स नाम का हेडिंग दिख रहा है। इसके अंदर मैं इसका फिर कंटेंट भी लिख सकता हूँ सेक्शन के अंदर ही, है ना। मान लीजिए एडमिशंस विल स्टार्ट सून, ये मैंने यहाँ पर आके लिख दिया। तो यहाँ पर आप देखिए एडमिशन सेक्शन के अंदर ये दिखा रहा है एडमिशंस विल स्टार्ट सून। तो ये मेरा एक सेक्शन हुआ, ये मेरा दूसरा सेक्शन हुआ। तो कभी आके कोई सर्च करेगा तो उसको अलग से दिख जाएगा भाई एडमिशन सेक्शन है, ये सारी इन्फॉर्मेशन एडमिशन वाली। वापस आ जाते हैं, चलते हैं अगले टैग की तरफ जिसका नाम क्या है, आर्टिकल टैग। देखिए ये किस लिए यूज़ होता है, मान लीजिए आपको कोई न्यूज़ पोस्ट दिखाना है या स्टोरी दिखाना है तो उसके लिए यूज़ होता है। तो आप मेन के अंदर एक तो सेक्शन बनाया, मान लीजिए सेक्शन के अंदर आपको एक पूरा आर्टिकल लिखना है, यानी थोड़ा लंबा कंटेंट अगर लिखना है तो उसके लिए आर्टिकल जनरली यूज़ किया जाता है। पर्पस क्या है, enclosed content that stands alone like a blog post और अ न्यूज़ स्टोरी। तो अगर आपको ब्लॉग पोस्ट लिखना है, न्यूज़ स्टोरी लिखना है, जो थोड़ा सा है आपके सेक्शन के अंदर है, आपके पेज के अंदर, बट उस पूरे का अपने आप में कोई मतलब है, वो ऐसा नहीं कि एक सेंटेंस है या एक लाइन है या हेडिंग लिखा हुआ है, अपने आप में एक पूरा टॉपिक है जिसके बारे में वो लिखा हुआ है, तो उस आर्टिकल को आप यहाँ लिख सकते हैं। ये भी सिमेंटिक है। इंडिपेंडेंस यानी जनरली कभी यूज होता है content should make sense even if taken out of the page context, यानी ये आर्टिकल जो है ये आपके पेज से रिलेटेड हो सकता है बट ये आपके पेज पे डिपेंडेंट नहीं है ना। अब देखो यहाँ पे मैंने क्या किया, एक यहाँ पर पूरा पूरा नॉलेज गेट के बारे में क्या लिखा है, एक आर्टिकल लिख दिया जो बता रहा है कि नॉलेज गेट जो यूट्यूब चैनल है वो क्या क्या करता है। तो ये हम अपने पेज पर भी दिखा सकते हैं, बट अगर मैं कहीं और भी लिखता हूँ तो भी अपने आप में मीनिंगफुल है, ऐसा नहीं कि इसी वेब पेज के लिए लिखा गया है। और ये मल्टीपल इंस्टेंसेज यानी आप कई बार इसको यूज़ कर सकते हैं। चलिए फिर से चल के देख लेते हैं जो हमारी फाइल है, इसके अंदर एक और बना लेता हूँ। जब आप फाइनली एक्चुअली कोड देखेंगे तो उसमें फाइल्स अलग अलग बना लूँगा। अभी मैं यहाँ पे आपको सेम चीज़ के अंदर ही करके इसको दिखा रहा हूँ। तो मेन के अंदर हमने सेक्शन बना लिया, सेक्शन के साथ साथ आप क्या कर सकते हैं, आर्टिकल अलग से भी बना सकते हैं, आर्टिकल इसके अंदर भी बना सकते हैं। अभी मैंने अलग से बना लीजिए मान लीजिए सेक्शन में, और क्या करते हैं टेक्स्ट जनरेट करने के लिए तो हमको पता ही है हम क्या करेंगे, लॉरेम मान लीजिए 500 कर देते हैं इस बार, यानी 500 भाई वर्ड्स को जनरेट कर दे। कितने सारे वर्ड जनरेट कर दिए, हमारी स्क्रीन पर भी नहीं आ रहे, सेव कर लिया। यहाँ के देखते हैं, देखिए कितने सारे वर्ड्स इसने यहाँ पर जनरेट कर दिए 500। और यहाँ प्लेसमेंट्स के बारे में इसने पूरा मान लीजिए एक आर्टिकल जो है, एक्चुअली प्लेसमेंट्स के बारे में नहीं, प्लेसमेंट सेक्शन अलग था, उसके बाद हमने बनाया तो एक आर्टिकल पूरा का पूरा अलग इसने यहाँ पर लिख दिया है। सिमिलरली हम इसको जैसे कि बात की थी, एक किसी के अंदर भी हो सकता है ना, आर्टिकल हो सकता है किसी सेक्शन के अंदर अंदर हो तो आपको आर्टिकल सेक्शन के अंदर अगर मूव करना है तो वो भी कर सकते हैं, उसमें भी कोई इशू नहीं है। पर उम्मीद करता हूँ आपको ये तीनों समझ आए होंगे, है ना। यानी इसके अंदर मेरे को सेक्शन कैसे करना है, आर्टिकल कैसे करना है, असाइड कैसे करना है, ठीक है। एक्चुअली नंबरिंग थोड़ा गलत हो गया है, 2.2.1 है, 2.2.2 होना चाहिए, फिर 3 होना चाहिए। इसको मैं फिक्स कर देता हूँ, जब नोट्स मिलेंगे तो आपको ये बिल्कुल ठीक मिलेगा। एक बार आप जल्दी से असाइड भी देख लेते हैं। असाइड टैग का क्या मतलब है? असाइड टैग का मतलब है ऐसा कोई कंटेंट जो आप लिख तो रहे हैं बट वो आपके पेज से डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, बहुत ज़्यादा रिलेटेड नहीं है। जैसे हमने पहले देखा था क्या, मान लीजिए हॉबीज़ लिख सकते हैं, कुछ ऐसा लिख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने क्या लिखा है, एग्जाम्पल दिया है, यानी नॉलेज गेट की वेबसाइट है, मैं वहाँ पर बुक्स रिकमेंड कर रहा हूँ, यानी ये अच्छा है बच्चे के लिए कि भाई आप चाहें तो ये बुक्स आप पढ़ सकते हैं। ये देखिए रिकमेंडेड बुक्स मैंने लिख दिया हेडिंग लगा के, उसके अंदर एक लिस्ट बना दिया। लिस्ट कैसे बनाते हैं अभी आप देखेंगे, इसके इस, इससे कंफ्यूज मत होइएगा। बट पॉइंट ये है कि यहाँ मैंने लिस्ट बना के लिख दिया कि भाई इंट्रोडक्शन टू एल्गोरिथम्स है, learn Python the hard way, दो बुक्स हैं जो आप पढ़ सकते हैं।
तो इसलिए यहाँ पर क्या करना है, इन चीज़ों को असाइड टैग में आप मूव कर सकते हैं। जो सर्च है उसको पता चल जाएगा, मान लीजिए कोई एल्गोरिथम्स की बुक सर्च कर रहा है तो उस केस में वो आपके पेज को ना दिखाए, क्योंकि आपने भले ही लिखा ये ज़रूर है बट ये आपका मेन कंटेंट नहीं है, उसको ऐसा ना लगे कि आपका पेज जो है वो एक बुक रिकमेंडेशन पेज है, ठीक है। उसका पर्पस क्या है, साइड बार या सप्लीमेंट्री कंटेंट आप इसमें दिखाते हैं जो थोड़ा सा टेंजेंशियली रिलेटेड, टेंजेंशियल मतलब टेंजेंट क्या होती है, जैसे आपके सर्कल में टेंजेंट हम बनाते हैं क्या होता है, छू के निकल जाती है, तो है थोड़ा सा रिलेटेड बट डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, यानी आपको इंटरसेप्ट नहीं कर रही, आपको छू के जो निकलने वाला आपने कुछ ऐसा किया है तो उसको यहाँ पर आप लिख सकते हैं this is not crucial. Examples क्या है, आप विजेट्स ले सकते हैं, कोट्स ले सकते हैं, या मान लीजिए एडवर्टीजमेंट, जनरली ये एड्स के लिए ही यूज़ किया जाता है। आप मान लीजिए एड्स लगा रहे हैं अपनी वेबसाइट पर, उस एड का तो आपकी वेबसाइट से कोई रिलेशन नहीं है, वो एड तो आप बस दिखा रहे हैं, कल को कोई और एड दिखाएंगे, तो उन सब चीज़ों को जनरली आप कहाँ यूज़ कर सकते हैं, असाइड टैग में यूज़ कर सकते हैं। ये भी मैं दिखा देता हूँ आपको करके। जैसे यहाँ हमने आर्टिकल लिख लिया था, आर्टिकल के बाद एक और टैग लगा लेते हैं, क्या लगा लेते हैं, असाइड टैग। तो मैं बनाता हूँ असाइड, असाइड के अंदर हम क्या लिखते हैं, बस डायरेक्टली कुछ पैराग्राफ लिख देते हैं, दिस इज़ नॉट रिलेटेड, ठीक है। इसको सेव करते हैं, जाके देखते हैं असाइड टैग कैसे यूज़ हुआ। देखिए पैराग्राफ के बाद क्या आ गया, दिस इज़ नॉट रिलेटेड अलग से लिखा गया। अगर आप यहाँ बॉटम में देख रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, ये मेरा अलग से एक जो असाइड टैग था वो नीचे आ गया, सब मेरा है बॉडी का पार्ट, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ ये आप समझ गए होंगे। यानी हमने अभी तीन चीज़ देख ली, हमने क्या देख लिया, हमने देखा बॉडी के अंदर हमको क्या क्या करना था, बॉडी के अंदर हेडर था, फिर मेन था, मेन के अंदर हमने तीनों देख लिए क्या क्या, सबसे पहले आया सेक्शन, उसके बाद आया आर्टिकल और उसके बाद आया असाइड। तो मेन जो हमारी मेन है, बॉडी के अंदर मेन है, मेन के अंदर भी ये तीन हो सकते हैं, और उसके बाद क्या होगा, फुटर। अब जल्दी से देखते हैं फुटर क्या है। अगेन ये नाम से काफी हद तक क्लियर हो रहा है। फुटर कंटेंट ये आपको इन्फो लिंक्स देने हैं। जैसे आप देखते हो किसी भी वेबसाइट में नीचे क्या होता है, मेरे कॉन्टैक्टर्स क्या हैं, अलग अलग चीज़ें आप फुटर में देते हो। जनरली जो इस, इस तरह के लिंक्स होते हैं, या मान लीजिए किसी को सपोर्ट का लिंक देना है ना, हेल्प का लिंक देना है, या अपने ब्लॉग पोस्ट का लिंक देना है, किसी और चीज़ का लिंक देना है, वो जनरली लोग क्या करते हैं, फुटर में देके रखते हैं। अपने फेसबुक, इंस्टाग्राम, उन इन चीज़ों के लिंक, कोरा के लिंक, कहीं पर भी वो सब जो आपको देना है वो सब जनरली क्या देते हैं, फुटर में देते हैं। तो फुटर का पर्पस क्लियर है। एक्स्ट्रा इन्फो या कंटेंट अगर दिखाना है तो फुटर उसके लिए यूज होगा। ये भी सिमेंटिक है। Location is typically at the bottom, आप दिखा कहीं भी सकते हैं, बट फुट का मतलब ही क्या होता है, फुट कहाँ होता है, बॉटम ही होता है ना। तो टिपिकली ये कहाँ दिखाया जाता है, बॉटम में दिखाया जाता है। Content, this can include copyright, contact info, social links, whatever, है ना। और ये कई बार हो सकता है, है ना। जनरली होता एक बार है, एक बार होना चाहिए, बट आप चाहें तो सेक्शन वाइज फुटर भी अगर आप दिखाना चाह रहे हैं तो दिखा सकते हैं। मान लीजिए आपने कोई आर्टिकल लिखा, आप उसके नोट्स दिखाना चाहते हैं या उस जो ग्लॉसरी जैसे जनरली बनाया जाता है वो दिखाना चाहते हैं, तो आप सेक्शन वाइज आर्टिकल फुटर भी अगर बनाना चाह रहे हैं तो वो बना सकते हैं। इसको भी देख लेते हैं जल्दी जल्दी से। देखिए मेन तो मेरा खत्म हो गया, फुटर मेरे को दिखाना है तो इसके बाद दिखाना है, तो मैं जनरली क्या करता हूँ, फुटर बना लेता हूँ। यहाँ बोलता हूँ फर्स्ट लिंक, इसने लिंक को टैग मान लिया, ये थोड़ा सा नुकसान भी है, है ना। ये लिंक मैं बना नहीं रहा हूँ, मैं बस लिख रहा हूँ, है ना। तो आप यहाँ इसको लगेगा फर्स्ट लिंक है, सेकंड लिंक है, थर्ड लिंक है, और ये मेरे फुटर में मैं दिखा सकता हूँ उसको। इनको आप एक्चुअली एंकर टैग बनाकर यहाँ पर दिखा सकते हैं। मैं सेव करता हूँ, वहाँ जाके देखता हूँ, बताइए क्या गड़बड़ की है मैंने अभी। स्क्रॉल करने से पहले एक बार सोच लीजिए मैंने क्या गड़बड़ की। नीचे देखिए क्या हुआ, एक के बाद एक दिख गया, क्योंकि मैंने क्या किया, कंटेंट वहाँ पर लाइन से लिख दिया था। तो यहाँ मेरे को क्या देना पड़ेगा, लाइन ब्रेक देना पड़ेगा। मैंने बोला यहाँ भी लाइन ब्रेक करो भाई, यहाँ भी लाइन ब्रेक करो। एक काम करो, मेन और फुटर के बीच में मेरे को एक हॉरिजॉन्टल रूल भी दो ताकि पता चले मेरा कंटेंट शुरू कहाँ से हो रहा है। मैं यहाँ के देखता हूँ, देखिए फुटर से पहले मेरे एक अच्छी प्यारी सी लाइन आ गई और तीनों लिंक मेरे यहाँ पर दिख रहे हैं। तो ये मेरा काम हुआ फुटर का। उम्मीद करता हूँ आपको ये पूरा का पूरा जो बॉडी है ये समझ आया होगा, है ना। इसके बाद हम फोल्डर स्ट्रक्चर देखेंगे, बट अगर थोड़ा सा वापस जाके देखें तो हमने क्या क्या देख लिया है। हमने सबसे पहले देखा हेडर टैग क्या होता है, मेन टैग के अंदर फिर क्या क्या होता है। मेन टैग के अंदर आया section tag, article tag, aside tag और उसके बाद एक हमने देख लिया फुटर टैग। तो अब जल्दी से चलिए देखते हैं क्या होगा हमारा फोल्डर स्ट्रक्चर। वो चाहे हमारे फोल्डर का स्ट्रक्चर है, हमने पेज का स्ट्रक्चर तो देख लिया अभी, है ना। पेज का स्ट्रक्चर हमने क्या देखा, हम कैसे डिवाइड कर रहे हैं, बॉडी को डिवाइड कर रहे हैं, हेडर में, फुटर में, मेन में, मेन को डिवाइड कर रहे हैं अलग अलग सेक्शंस में, या उसमें हम आर्टिकल यूज़ कर सकते हैं, असाइड यूज़ कर सकते हैं। अब हम देखते हैं हमारे प्रोजेक्ट का एक्चुअली क्या स्ट्रक्चर होना चाहिए। तो देखिए जैसे हमने प्रोजेक्ट बनाया है, हम ऑलरेडी भी आप देख रहे हो ठीक से प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर बना के चल रहे हैं, बट क्या क्या होना चाहिए, एक रूट डायरेक्टरी जो कि होती है, यानी ये क्या है, मेन फोल्डर जिसमें आपकी सारी की सारी फाइल्स होंगी। उसके बाद HTML फाइल्स के लिए एक फोल्डर बनाना ज़रूरी है, यानी क्या होगा, आपकी जो सबसे main index dot H T M L file है जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, वो तो क्या है, वो तो भारी पड़ी हुई होगी, है ना। बट उसके अलावा एक जो आप HTML का आपको एक फोल्डर बनाना चाहिए जिसके अंदर आप बाकी HTML की जो फाइल्स हैं उनको रखें। वो यहाँ पर नहीं है अभी, जब हमने बनाया था तो उस समय और HTML फाइल्स नहीं थी, है ना। बट यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए, HTML का एक फोल्डर बनाना चाहिए। उसके अलावा क्या करना है, एक CSS का भी एक फोल्डर बनाना है, यानी सारी की सारी जो आपकी CSS है वो एक ही फोल्डर के अंदर रहेगी। तो जब आप CSS बनाएंगे तो CSS का एक फोल्डर बनेगा, एक फोल्डर JS का बनेगा, यानी जावास्क्रिप्ट जब आप बनाएंगे तो एक फोल्डर जावास्क्रिप्ट का बनेगा। इमेजेस का एक फोल्डर बनेगा जो आपने देखा था, हमने इमेजेस के टाइम पे बनाया। एसेट्स हमने बनाया था वीडियो के लिए, आपको फॉन्ट डालना है, एसेट डालना है, जो भी डालना है वो सब कहाँ आएगा, एसेट में आएगा। और उसके अलावा सब डायरेक्टरीज भी अलाउड हैं, यानी जैसे अगर मान लीजिए मैंने HTML का एक फोल्डर बना लिया, बट अभी आप मेन में भी देखेंगे हमारा जो प्रोजेक्ट है उसमें कितनी सारी फाइल्स हो गई हैं। तो मान लीजिए मैं कल को इसको लेवल के हिसाब से डिवाइड करना चाहूँ तो मैं उसके अंदर भी सब डायरेक्टरीज बना सकता हूँ। आप लॉजिकली उनको डिवाइड करने के लिए सब डायरेक्टरीज बना सकते हैं, बट मेन रूट के अंदर आपकी ये डायरेक्टरीज तो नेसेसरीली अगर इनमें से कोई कंटेंट है आपका तो वो होनी ही चाहिए ताकि आपका कंटेंट उस हिसाब से डिवाइड हो सके, ठीक है। फोल्डर स्ट्रक्चर में इतना ही था, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बहुत ज़्यादा बड़ा भी हम प्रोजेक्ट भी नहीं बना रहे हैं, हम सिर्फ HTML का प्रोजेक्ट बना रहे हैं ना, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। तो अगर आपने इतने फोल्डर भी बना लिए हैं तो वो मोर देन इनफ है। आपको बस ये समझना है कि मैं सही चीज़ सही फोल्डर में डालूँ, उसको उसका ठीक से रेफरेंस करूँ, तो इसका मतलब मेरा फोल्डर स्ट्रक्चर जो है वो एकदम ठीक चल रहा है। चलिए जल्दी से आते हैं जिस चीज़ का हमें जनरली इंतजार रहता है, और टैग्स। यानी हमने लेवल फोर में काफ़ी सारी चीज़ें देख ली अभी तक, स्ट्रक्चर देख लिया है ना, सिमेंटिक नॉन सिमेंटिक देख लिया, फोल्डर स्ट्रक्चर देख लिया। अब जल्दी से थोड़े से और टैग्स पढ़ लेते हैं जो चाहे हमको स्ट्रक्चर में ही हेल्प करें, पर थोड़े से और टैग्स हमको पढ़ने को मिले। तो देखिए सबसे पहला टैग हम कौन सा पढ़ने वाले हैं, नेविगेशन टैग्स। तो नेविगेशन टैग का क्या मतलब होता है, देखिए नेविगेशन टैग कैसे डिफाइन करते हैं, नेव से डिफाइन करते हैं। जो भी मेरे को नेविगेशन के लिए टैग्स इंपॉर्टेंट हैं, यानी मान लीजिए मैं अपने ये एंकर टैग यूज़ करके मैं अपने ही पेज की अलग अलग चीज़ों को रेफरेंस कर रहा हूँ। देखिए यहाँ मैंने क्या लिया, हैश होम, हैश अबाउट, ये क्या है, आईडी है उन टैग्स की जिन पे मैं डायरेक्टली लिंक कर रहा हूँ। देखिए अब यहाँ आईडी काम आ गई, यानी अगर मैंने कोई ऐसा टैग डिफाइन किया हुआ होगा जिसकी आईडी मैंने होम डिफाइन करी है तो ये लिंक डायरेक्टली उसके लिए बन जाएगा। यानी मैं मान लीजिए जो सबसे पहला टैग डिफाइन करता हूँ अपने पेज में उसको मैं होम बोलता हूँ, तो जब भी कोई कहीं पे भी पेज पे होम क्लिक करेगा तो क्या करेगा, वापस पेज स्क्रॉल करके मेरे को टॉप पे ले आएगा। अबाउट सेक्शन मान लीजिए मैंने सबसे एंड में डाला हुआ है या कॉन्टैक्ट सेक्शन मैंने सबसे एंड में डाला हुआ है, तो वो सेक्शन जहां भी होगा पेज में, जैसे ही कोई आदमी इस लिंक पे क्लिक करेगा वहां पहुंच जाएगा। तो ये क्या हुआ, एक तरह से नेविगेशन फंक्शनैलिटी प्रोवाइड हम कर रहे हैं कि आदमी नेविगेशन यूज़ करके कहीं भी जा सकता है। तो ये भी एक सिमेंटिक टैग है। अगेन आप ये चाहें तो बिना नेव के भी अगर आप ये लिंक्स डालेंगे तो ये लिंक्स एकदम चलेंगे। बट हम क्या चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि नेविगेशन के अगर आप ये अंदर डालेंगे तो अगेन जब एसईओ होगा तो उसको पहले से ही बाहर से पता चल जाएगा कि भाई ये इसके सारे लिंक्स हैं। अगर वो पेज के बाहर जैसे गूगल सर्च में दिखाना चाहेगा तो वो आपके लिंक्स को उठा करके दिखा देगा। देखिए पर्पस क्या है, नेविगेशन या लिंक मेन्यू। सिमेंटिक में क्या होगा, signals that content is meant for navigating the site. Commonly generally क्या होता है, इसके अंदर लिस्ट बनाई जाती है यूएल ओएल से, वो हम देखेंगे कैसे बनाते हैं। एक्सेसिबिलिटी के लिए भी फायदेमंद होता है, अगर कोई अगेन कोई ब्लाइंड आदमी है, वो देखना, वो देख मतलब आपके पेज को नेविगेट करना चाहता है, आपके पे, पे, पेज पे एक्सपीरियंस करना चाहता है क्या क्या कंटेंट है, तो उनके लिए भी काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो चलिए एक बार नेविगेशन टैग को यूज़ करके देख लेते हैं जल्दी से। ये आ गया मेरा स्टूडियो, इसको कर देते हैं बंद, इन सारे फाइल्स को भी कर देते हैं बंद जो हमारी पुरानी खुली हुई हैं। अभी देखिए बॉडी के अंदर मेरे को दिखाना है, तो नेविगेशन हमने अभी क्या पढ़ा था, कहाँ पर दिखाना चाहिए, आइडियली हेडर के अंदर दिखाना चाहिए। तो सबसे पहले करेंगे हेडर, है ना। हेडर के अंदर अब क्या दिखाएंगे, नेव। तो एक बना देते हैं नेव, तो मैंने नेव बना दिया। इसके अंदर अब आप लिंक बना सकते हैं। तो मान लीजिए मैंने ए बनाया, अब आप इसको हैशटैग लगा के कोई भी आईडी दे करके कर सकते हैं। मान लीजिए मैं एक हेडर के बाद एक मेन भी बना लेता हूँ, ठीक है, मेन बनाता हूँ, मेन के अंदर बना लेता हूँ एक टैग, मान लीजिए पैराग्राफ टैग बनाते हैं और इसको आईडी दे देते हैं कंटेंट, ठीक है। इसको मैंने आईडी दे दी कंटेंट। अब मैं क्या कर सकता हूँ, मैं लिंक में आकर करूंगा हैश कंटेंट, यानी इस आईडी के पास आपको जाना है और कंटेंट नाम का यहाँ पर एक लिंक बना दूंगा। अब मैं करता हूँ इसको सेव, और हम जैसे यहाँ पर आके देखेंगे, देखिए क्या हो रहा है, कंटेंट के लिए लिंक बन गया है। अभी देखिए दबा के हो कुछ नहीं रहा है क्योंकि कंटेंट भी मेरा बेचारा यहीं पड़ा हुआ है और उसके अंदर मैंने लिखा भी कुछ नहीं है। मान लीजिए मैं यहाँ इसके अंदर लॉरेम कर देता हूँ, लॉरेम ट्वेंटी फाइव, तो ताकि कम से कम पच्चीस कैरेक्टर तो ये जनरेट कर दे। अब मैं कंटेंट दबा रहा हूँ तो देखिए मेरा यूआरएल चेंज हो जाता है, हैश टैग हैश कंटेंट, यानी ये मेरे को यहाँ पर ले जाने की कोशिश कर रहा है। इसको एक बार देख लेते हैं। हम क्या करते हैं, बीच में एक बड़ा सा पैराग्राफ ऐड कर देते हैं, है ना। तो बीच में क्या करेंगे, एक बड़ा सा पैराग्राफ ऐड कर देंगे। मान लीजिए इससे पहले मैं एक और पैराग्राफ ऐड कर देता हूँ, है ना, और इसको हम दे देते हैं लॉरेम फाइव हंड्रेड, ठीक है। इससे यहाँ हमने पाँच सौ जनरेट करा लिया। अभी मैं इसको टॉगल सॉफ्ट रैप इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि पूरा पेज मेरा चला जाएगा। पाँच सौ मैंने जनरेट किए हैं, यहाँ आपको ये समझ आए। मैंने एक पाँच सौ वाला बना लिया, कंटेंट के लिए ऊपर लिंक है और ये कंटेंट वाला है। अब मैं इसको ले जाता हूँ यहाँ पे, देखिए पेज तो क्या हुआ, रिफ्रेश हो गया। पहले कंटेंट है, उसके बाद पहले ये पूरा कंटेंट आया, उसके बाद ये मेरा एक्चुअल कंटेंट वाला टैग है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं यहाँ के जैसे ही इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए ऑटोमेटिकली पेज स्क्रॉल होकर कहाँ पर आ गया है, नीचे आ गया है, क्योंकि मैंने इसको क्या किया हुआ है, यहाँ पर लिंक किया हुआ है। तो क्या हुआ, ये मेरा नेविगेशन जो है कंटेंट से यहाँ तक का पूरा प्रॉपर बन। चलिए चलते हैं अगले टैग की तरफ। अच्छा ये टैग नहीं है, इस पहले एलिमेंट के एक बार बारे में पढ़ लेते हैं। यहाँ आपको मैंने अगेन डिफरेंस फॉर्म में दिखाया है ताकि ये आपके नोट्स का काम करे। ब्लॉक और इनलाइन एलिमेंट्स क्या होते हैं, तो सबसे पहले देखते हैं ब्लॉक एलिमेंट क्या है। ब्लॉक एलिमेंट वो है जो स्टार्ट होता है न्यू लाइन पे, अपने आप न्यू लाइन डाल देता है ना, हमेशा पेज की फुल विड्थ लेता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है ब्लॉक एलिमेंट का, यानी आप उसको पेज में कितनी भी विड्थ दें वो पूरी की पूरी विड्थ ले लेगा, है ना। Styling it can have margin, padding, इस ये तो सी एस एस वाला बात है, इससे बहुत ज़्यादा आपको मतलब नहीं रखना है।
Width and height can be set, ये दोनों चीज़ें हम सेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल्स क्या है, div tag, P tag, paragraph tag आपने देखा था, हमने देखा था ऊपर नीचे स्पेस छोड़ता है इसलिए छोड़ता है, हेडिंग टैग ऊपर नीचे स्पेस छोड़ता है इसलिए छोड़ता है। यूएल और एलआई हम एक बार लास्ट वाली यूनिट में जब जाके पढ़ेंगे तो आपको क्लियर हो जाएंगे कि ये भी ब्लॉक एलिमेंट्स कैसे हैं। साथ साथ देखते हैं इनलाइन एलिमेंट्स क्या हैं, ये stays in line with the text, यानी ये साथ साथ वहीं रहते हैं, ऊपर नीचे स्पेस नहीं छोड़ते, और जितना कंटेंट होगा सिर्फ उतना ही ये स्पेस लेते हैं, कोई लाइन ब्रेक नहीं करते, इनका साइज भी सेट नहीं किया जा सकता। एग्जाम्पल्स क्या है, स्पैन है, ए है, स्ट्रॉन्ग है, इमेज है, जो हमने बनाए थे। तो एक बार जल्दी से देखिए, ए टैग हमारा एंकर टैग भी पड़ा हुआ है, तो एंकर टैग को चला के देखते हैं और जो हमारा पैराग्राफ टैग है इसको एक बार जाके इंस्पेक्ट करके देखते हैं कि ताकि हमको पता चले कि ब्लॉक और इनलाइन एलिमेंट क्या होते हैं, है ना। तो मैं सबसे पहले मान लीजिए एक पैराग्राफ टैग बनाता हूँ और इसमें कर देता हूँ दिस इज अ, ज़्यादा कंटेंट नहीं लिखना चाह रहा मैं इसमें, ठीक है, दिस इज अ पैराग्राफ. उसके बाद मैं क्या बनाता हूँ, एक एंकर बनाता हूँ, एंकर टैग, और इसको दे देता हूँ हैश टैग पैरा, ठीक है। अभी मैं ये डिफाइन नहीं भी करूँ तो चलेगा, बट मैं इसको यहाँ पे मान लीजिए आईडी डिफाइन कर देता हूँ। मैं बोल रहा हूँ भैया इसी का लिंक है मेरा पैरा, ठीक है, और इसको यहाँ लिंक को बोल देते हैं गो टू पैराग्राफ। ठीक बात हो गई, जाके चला के देखते हैं क्या हुआ। देखिए this is paragraph, go to paragraph, ये मेरा पैराग्राफ आ गया, मेरा ये आ गया, तो सेम ही है। नेक्स्ट लाइन में भी आया, पर ये नेक्स्ट लाइन में इसलिए आया क्योंकि ये पैराग्राफ ने नेक्स्ट लाइन दिया था। इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, आप देखिए एक बार। अब क्या करते हैं, अपने ही पेज को इंस्पेक्ट करके देखते हैं। ये मैंने किया इंस्पेक्ट, देखिए क्या दिखा रहा है, ये पैराग्राफ दिखा रहा है जो मैंने पैराग्राफ बनाया था, और ये मेरा लिंक दिखा रहा है। पर देखिए जैसे ही मैं पैराग्राफ को होवर करता हूँ तो ये पेज की पूरी विड्थ मेरे को यहाँ पर लाकर दिखा रहा है। अभी मैं इसको होवर हटा नहीं सकता, बट देखिए मैंने अगर मान लो यहाँ लगा दिया तो ये पूरा का पूरा यहाँ तक कलरफुल दिखा रहा है, यानी ये बोल रहा है आपके पैराग्राफ ने आखिर तक जगह ली हुई है, यानी पूरी की पूरी विड्थ उसने यहाँ पर ली हुई है। बट जब मैं एंकर टैग पे होवर करता हूँ तो देखिए सिर्फ कितना सेलेक्टेड पार्ट दिखा रहा है, जितना मेरा एक्चुअल टैग है। इसका मतलब क्या हुआ, ये मेरा इनलाइन एलिमेंट है, यानी अगर मैं एक के बाद एक और लिंक लगाऊं, मान लीजिए मैं ये एंकर टैग एक, एक बार इसको कॉपी पेस्ट करके फिर यहीं पे लगा देता हूँ, ठीक है। जैसे मैं कॉपी पेस्ट करके लगाता हूँ देखिए एक ही लाइन में आ रहा है, यानी ये इस वाले ने बेचारे ने उतनी ही विड्थ ली थी जितनी इसको चाहिए थी, ये भी उसके बाद उसी लाइन में आ गया, इसने भी बेचारे ने उतनी ही विड्थ ली जितनी इसको चाहिए थी, है ना। अगर हम दोनों एंकर टैग को देख रहे हैं, दोनों अपनी अपनी विड्थ ले रहे हैं जिसको जितनी विड्थ चाहिए। पैराग्राफ ने क्या किया, पैराग्राफ पूरी लेके बैठ गया, यानी अगर मैं पैराग्राफ को कॉपी पेस्ट करता, अगर मैं यहाँ पर एक और पैराग्राफ को सेम ही लाइन में भी अगर मैं कॉपी पेस्ट कर दूँ, यहाँ से मान लीजिए मैं ये लाइन हटा लेता हूँ, वैसे तो आपको पता है इन लाइन्स का फर्क नहीं पड़ता, तो देखिए ये कहाँ आया, ये दूसरी लाइन में है, यानी ये था एक ब्लॉक टैग, ब्लॉक एलिमेंट जिसने क्या किया, पूरा का पूरा स्पेस ले लिया और ऊपर नीचे भी स्पेस छोड़ दिया। ये भी ब्लॉक एलिमेंट था, पर ये क्या थे, इनलाइन एलिमेंट थे, जिन्होंने ना स्पेस लिया और ना नेक्स्ट लाइन में गए। तो उम्मीद करता हूँ आपको ब्लॉक और इनलाइन समझ आ गए होंगे। तो हमने ब्लॉक और इनलाइन एलिमेंट समझ लिए कि ब्लॉक और इनलाइन एलिमेंट्स क्या होते हैं। अब फिर से टैग देखते हैं, डिव टैग। ये आपने इससे पहले एग्जांपल्स में कई बार देखा होगा, मैं यूज कर चुका हूँ। डिव टैग क्या है, डिव टैग एक जेनरिक टैग है, यानी नॉन सिमेंटिक टैग है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात क्या है, ये नॉन सिमेंटिक है, यानी इसके अंदर आप कुछ भी रख सकते हैं। इसका पर्पस क्या है, इसका कोई पर्पस नहीं है, this is just a container for other HTML elements. यानी, यानी मान लीजिए आपको और HTML एलिमेंट्स के लिए कंटेनर चाहिए ताकि आप बस चीज़ों को उसके अंदर रख के उसको कहीं रख सकें। इसका क्या फ़ायदा होता है, मान लीजिए आप सेक्शन नहीं बनाना चाह रहे, पर फिर भी दो तीन लॉजिकली रिलेटेड चीज़ें जिनको आप एक साथ रखना चाहते हैं या जिनको आप एक साथ मूव कराना चाहते हैं, जिनको एक साथ कलर देना चाहते हैं, सी एस एस अप्लाई करना चाहते हैं, ट्रांजिशंस लगाना चाहते हैं, पोजीशंस लगाना चाहते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, या तो इंडिविजुअली आपको जाके वो हर एक चीज़ पे अलग अलग करना पड़ेगा, या दूसरा तरीका क्या है, आप उन सबको एक डिव के अंदर बांधें, उस डिव को एक आईडी दे दें, उस डिव पे करें जो भी आपको करना है। तो डिव से क्या होता है, एक लॉजिकल पैकिंग है। मान लीजिए आप सामान बाजार से खरीद के लाते हैं, पन्नी भी साथ में मिलती है ना, डिव जो है वो पन्नी है, पन्नी है या पेपर बैग है, आजकल पेपर बैग चल रहा है, तो अगर ये डिव जो है वो पेपर बैग है जो सारी चीज़ों को साथ में रखता है, पर इसका अपने आप में कोई मतलब नहीं है, डिव टैग का अपने आप में कोई मतलब नहीं है, this is just a container for other elements. अब डिव के अंदर और डिव्स भी हो सकते हैं और डिव के अंदर और बाकी टैग्स भी हो सकते हैं, ठीक है। तो जनरली स्टाइलिंग के लिए या फ्लेक्सिबिलिटी के लिए अपन लोग इसको यूज, थोड़ा जूम मैंने कर दिया गलती से, स्टाइलिंग या फ्लेक्सिबिलिटी के लिए इसको हम यूज कर सकते हैं। एक बार जल्दी से डिव टैग को भी यूज करके देख लेते हैं। देखिए इसमें है कुछ नहीं क्योंकि ये कंटेनर है तो इसके अंदर हम कर तो कुछ नहीं पाएंगे। ये गलती से डिर बना लिया मैंने, तो ये बना लिया मैंने डिव। डिव के अंदर क्या करते हैं, मान लीजिए एक मैं बनाता हूँ पैराग्राफ फिर से, है ना, दिस इज अ पैरा, और एक मैं क्या बना लेता हूँ पैरा के साथ साथ मान लीजिए एक हम यूज़ कर लेते हैं बिग, है ना, दिस इज बिग. इनको मैंने क्या कर लिया, बंद कर लिया एक डिव के अंदर। अब मैं यहाँ आता हूँ, इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। देखिए this is a para, this is a big दिख रहा है, पर अगर मैं यहाँ पर आकर इंस्पेक्ट कर रहा हूँ तो मैं जैसे ही इंस्पेक्ट करता हूँ आप देखेंगे ये दोनों क्या हैं, ये देखिए पैरा भी और जो बिग है दोनों एक डिव के अंदर है। तो अगर मैं आके डिव पे होवर कर रहा हूँ तो देखिए दोनों सेलेक्टेड दिखा रहा है। अब मैं इस डिव पे अगर कुछ भी चीज़ अप्लाई करूँगा, कोई सी एस एस अप्लाई करूँगा, कोई जावास्क्रिप्ट अप्लाई करूँगा, कोई टेक्स्ट साइज अप्लाई करूँगा, कुछ भी अगर मैं करूँगा तो वो क्या होगा, वो इन दोनों पे बाय डिफॉल्ट अप्लाई हो जाएगा। तो ये बात आपको समझ आनी चाहिए कि div is just a grouping of tags. अब आ गए स्पैन टैग। जैसा डिव टैग था ऐसा ही स्पैन टैग था, ओनली फर्क क्या था, जब हमने ब्लॉक और इनलाइन एलिमेंट्स पढ़े थे, देखिए वापस चलते हैं उस नोट्स पर, ब्लॉक और इनलाइन पर, तो देखिए डिव किस चीज़ का एग्जाम्पल था, ब्लॉक एलिमेंट का, और स्पैन किस चीज़ का एग्जाम्पल है, इनलाइन का। यानी अगर मैंने किसी चीज़ को डिव के अंदर डाल दिया तो क्या होगा, वो पूरी की पूरी ब्लॉकिंग स्पेस उसके बाद लेने लगेगा। मान लीजिए, चलो इसका मैं आपको एक फिर से एक एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। वापस चलते हैं, डिव वाली फाइल खोल लेते हैं। अगर मैं आपको डिव वाली फाइल खोल के दिखाऊँ, ये देखिए विंडोज सिक्योरिटी, डिव वाली फाइल अगर मैं आपको खोल के दिखाऊँ, अभी देखिए मैंने पी डाला था, ये तो अपने आप में आ, वो था। मैं एक बार क्या करता हूँ, नए इंडेक्स वाली फाइल में आपको करके दिखा देता हूँ, नोट्स में उसको डाल देंगे। तो मान लीजिए मैं बॉडी में क्या कर रहा हूँ, पहले सबसे पहले बनाता हूँ एक डिव, फिर से डिव बना लिया मैंने। ये कम टाइप करने की वजह से ना मैं सोच रहा हूँ डी आई से ही वो कंप्लीट कर देगा, बट देखिए डिर पहले दिखा रहा है, डिव बाद में दिखा रहा है। तो मैंने एक डिव बनाया। मान लीजिए मैं इसके अंदर क्या करता हूँ, एक मैं इनलाइन एलिमेंट लगाता हूँ। अभी हमने क्या देखा था, एंकर क्या था, इनलाइन था, यानी उतना ही दिखा रहा था, हैश टैग डमी, ठीक है, और इसका मैं नाम रख देता हूँ डमी। अब मैंने इसको कर दिया डिव के अंदर। अब देखिए अगर मैं यहाँ आकर इसको चेक करता हूँ और मैं इसको कर रहा हूँ इंस्पेक्ट, तो देखिए जब मैं एंकर टैग पे आता हूँ तो ये क्या ले रहा है, सिर्फ उतनी ही विड्थ ले रहा है जितनी इसको चाहिए। बट अब मैं जैसे डिव पे आके देखता हूँ तो देखिए क्योंकि ये ब्लॉक एलिमेंट है तो ये क्या कर रहा है, पूरे के पूरे पेज की विड्थ ये ले ले रहा है। तो अगर आपने कोई भी डिव डिफाइन किया है तो क्या होगा, एक तरह से सेक्शंस क्या बना रहे हो आप, वर्टिकल सेक्शंस बना रहे हो, क्योंकि हर डिव क्या करेगा, अपनी पूरी की पूरी हॉरिजॉन्टल विड्थ अपने साथ में ले लेगा। ठीक बात है, इसको भी उठाकर क्या करते हैं, कॉपी कर देते हैं एक और डिव की तरह, div dot H T M L के अंदर ही, ताकि ये भी आप बाद में देख पाओ।
ठीक है, डिव तो हमने देख लिया। अब हम एक्चुअली पढ़ क्या रहे थे, हम देख रहे थे डिव के बाद हमने डिव देख लिया, हम देख रहे थे स्पैन, यानी स्पैन हमने देखा span is a inline element, span जो है वो ब्लॉक एलिमेंट नहीं है। तो देखिए स्पैन में आप इसके स्पैन को आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं, पैराग्राफ के अंदर यहाँ मैंने आपको डिफाइन करके दिखाया है। यानी अगर आपको कोई एक लॉजिकल ग्रुपिंग बनानी है इनसाइड टेक्स्ट, यानी बहुत छोटी चीज़ों के लिए जनरली स्पैन यूज होता है, तो मैंने क्या किया, मान लीजिए this is a highlighted word in a paragraph. अभी मैंने यहाँ पे इसकी क्लास डिफाइन करी है ताकि बाद में जैसे आईडी होती है ऐसी क्लास भी होती है, बट ये इसलिए मैंने डिफाइन करी कि मैं बाद में इस हाईलाइटेड वर्ड पे कोई भी सीएसएस अप्लाई कर सकूँ। जैसे आप आईडी पे सीएसएस अप्लाई करते हैं, ऐसे आप क्लास पे भी सीएसएस अप्लाई कर सकते हैं। तो पर्पस क्या है, used for inline elements to style और manipulate a portion of the text. यानी टेक्स्ट में से अगर मेरे को किसी पोर्शन के लिए कुछ करना है तो मैं स्पैन डिफाइन कर दूँ। आप देखिए क्योंकि इनलाइन एलिमेंट है तो ये लेगा भी अपनी विड्थ सिर्फ इतनी, यानी मैं इसको पैराग्राफ के बीच में भी डालूंगा तो किसी को कुछ पता नहीं चलेगा। अगर मान लीजिए मैं डिव यूज कर लेता तो क्या होता है, ये हाईलाइटेड अलग पूरी की पूरी लाइन में आता, ऊपर नीचे वाले अलग अलग हो गए होते। ये क्या है, नॉन सेमेंटिक है। अगेन इस पता नहीं इसको कि स्पैन के अंदर है क्या, स्पैन के अंदर आप कुछ भी डाल सकते हैं, स्टाइलिंग के लिए जनरली यूज होता है, और ये इनलाइन इसका नीचे है। इसका भी एक बहुत छोटा सा एग्जाम्पल जल्दी से बना के देख लेते हैं। यानी मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, मैं यहाँ बना रहा हूँ पैराग्राफ। अच्छा, मैं आपको एक्सप्लेन करने के लिए क्योंकि जल्दी जल्दी बनाना चाहता हूँ, छोटे कोड बना रहा हूँ, आप देखेंगे अब बॉडी के अंदर मैंने हेडर मेन वो सब यूज़ करना बंद कर दिया है, क्योंकि अगर मैं एक्चुअल पेज बनाऊंगा तो वो सब मैं यूज़ करूंगा, बट अभी मैं आपको बॉडी के अंदर डायरेक्टली पैराग्राफ टैग लगा के दिखा रहा हूँ। मान लीजिए हम करते हैं लॉरेम, इसने कितना जनरेट कर दिया, I think ten इसने जनरेट कर दिया, पर हम इसको छोटा कर लेते हैं। मान लीजिए हम बस इसको यहाँ तक कर लेते हैं, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इस डॉलर को क्या डिफाइन कर देता हूँ, एज अ स्पैन डिफाइन कर लेता हूँ। मैंने स्पैन किया और डॉलर को इस स्पैन के अंदर डाल लिया। क्योंकि ये एक इनलाइन एलिमेंट है तो ये कितनी विड्थ लेगा, ये इतनी ही विड्थ लेगा जितनी इसको मिली हुई है। और यहाँ पर आप चाहे आईडी डिफाइन करें चाहे क्लास डिफाइन करें, बाद में आप उसको यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए मैंने इसको डॉलर के नाम से डिफाइन कर दिया। अब मैं जनरली इसको सेव करके देखता हूँ, देखिए अभी यहाँ लाइन तो सिंपल ही आ रही है, अगर कोई देख रहा है तो उसको तो कुछ पता नहीं चलेगा, बट अगर मैं डॉलर पे जाके इंस्पेक्ट करता हूँ तो देखिए ये पूरा का पूरा पैराग्राफ है, ये ब्लॉक एलिमेंट था, पर इसमें देखिए पहले लॉर ये लॉरम इप्सम अलग से दिखा रहा है, ये सिट एमेट अलग से दिखा रहा है और डॉलर को एक स्पैन के अंदर दिखा रहा है। यानी मैं चाहूँ तो इस डॉलर के ऊपर अब कुछ भी जो है वो अप्लाई कर सकता हूँ। सीएसएस में यहाँ दिखाना नहीं चाहता हूँ, बट देखिए मैं फिर भी दिखा देता हूँ। इस एलिमेंट के लिए हम मान लीजिए स्टाइल अप्लाई कर सकते हैं डॉलर के लिए। तो मैं यहाँ क्या करूँगा, मान लीजिए डिफाइन कर देता हूँ कलर रेड। तो देखिए क्या हुआ, डॉलर का कलर क्या हो गया, रेड हो गया। ये सीएसएस है, अगेन आपको बहुत ज़्यादा समझना नहीं है क्या हुआ, बट आप किसी भी एलिमेंट का यहाँ आकर जो है, जो हमने लाइव एडिटिंग में देखा था, यहाँ से वो कर सकते हो आप। यहाँ आपकी जो सीएसएस है वो दिखती है, सीएसएस से आप यहाँ कुछ भी आके, जैसे मैंने कलर चेंज कर दिया टेक्स्ट का, तो देखिए यहाँ डॉलर हो गया। तो स्पैन का आपको मतलब समझ आ रहा है, टेक्स्ट के बीच में भी अगर आपको किसी चीज़ पर कुछ टारगेटिंग करनी है, कुछ अप्लाई करना है, तो वो आप इसकी मदद से कर सकते हैं। ये हो गया मेरा सेव, इसको हम उठा के मूव कर लेते हैं यहाँ पे और इसका नाम कर देते हैं स्पैन, ठीक है। ये आपके नोट्स और आपका कोड एकदम साथ साथ बनता जा रहा है, उसके लिए अलग से कुछ नहीं करना पड़ेगा। आपको जब भी देखना है आप पहले नोट्स देखें, वैसे तो नोट्स के अंदर भी हमने एग्जाम्पल दिए हुए हैं, शायद आपको अलग से ना देखना पड़े, ये सब आपको दिख जाएगा कि इसका क्या मतलब। फिर भी आप इसका कोड देखना चाहते हैं तो आप गिटहब पे जाके पूरा का पूरा कोड देख सकते हैं। तो ये क्या हो गया मेरा, ये हो गया स्पैन।
जल्दी से आ जाते हैं लेवल फोर रिवीजन पे। देखिए लेवल फोर भी पता नहीं चला, थोड़ा सा छोटा लेवल था। हमने क्या क्या देखा लेवल फोर में, हमने देखा सिमेंटिक नॉन सिमेंटिक टैग्स क्या होते हैं, है ना। डिव की जगह हमको क्या यूज़ करना है, हमको सबसे पहले बॉडी के अंदर यूज़ करना है हेडर, उसके बाद क्या यूज़ करना है मेन, उसके बाद यूज़ करना है फुटर। और मेन भी इंटरनली कैसे डिवाइडेड है, सेक्शन में डिवाइडेड है, आर्टिकल में डिवाइडेड है, असाइड, यानी सेक्शन आप बना सकते हैं। उसके अलावा कहीं आर्टिकल की जरूरत हो तो आर्टिकल यूज़ करिए, कहीं कोई एडवर्टीजमेंट दिखाना है या अनरिलेटेड चीज़ दिखानी है तो उसको असाइड टैग के अंदर रखिए। फोल्डर स्ट्रक्चर हमने देखा कैसे हम HTML का अलग से फोल्डर बनाएंगे, CSS का, JS का, इमेजेस का, एसेट्स का, उन सब के अलग अलग फोल्डर बनाएंगे और उसके अंदर भी सब फोल्डरिंग हम कर सकते हैं। उसका टैग्स हमने देखे, नेविगेशन टैग हम कहाँ डिफाइन करते हैं, नेविगेशन टैग हम सेक्शन के, सॉरी हेडर के अंदर हम डिफाइन करते हैं। हमने नेविगेशन टैग्स बना के देखे, नेविगेशन टैग को हमने ये भी देखा कि सेम पेज पे हम कैसे नेविगेट कर सकते हैं, अगर कोई चीज़ नीचे है तो कैसे ऑटोमेटिकली स्क्रॉल होके जा रही है। ब्लॉक इनलाइन एलिमेंट्स देखे, कैसे कुछ एलिमेंट्स जैसे पैराग्राफ या डिव पूरी की पूरी विड्थ लेते हैं और कुछ एलिमेंट्स उतनी ही लेते हैं जितनी वो है, जैसे एंकर और स्पैन हमने चला के देखे। डिव टैग हमने देख लिया कैसे बस एक लिफाफा है, उसके अलावा कुछ नहीं, यानी ग्रुपिंग करता है। और स्पैन टैग हमने देख लिया, यानी जो इसको आप क्या कर सकते हैं, टेक्स्ट के बीच में अगर आपको कुछ टारगेटिंग करनी है, कुछ बनाना है, तो वहाँ आइडिया क्लास डिफाइन करके आप इसकी टारगेटिंग कर सकते हैं। तो ये हुआ मेरा लेवल फोर का रिवीजन। जल्दी से चलते हैं लेवल फोर के प्रोजेक्ट की तरफ। चलिए दोस्तों, जो हमारा लेवल फोर है उसका क्या देखते हैं, जल्दी से हम अपना प्रोजेक्ट देखते हैं। इसमें हम हमने पढ़ा क्या है, HTML and project structure पढ़ा है, तो उसी टाइप के प्रोजेक्ट करेंगे। क्या करिए, एक पेज बनाइए जिसके अंदर हेडर हो, फुटर हो, मेन सेक्शन हो, मेन के अंदर क्या क्या हो, सेक्शन हो, आर्टिकल हो और असाइड टैग हो। इन सब का यूज़ करके पहले एक पेज बनाइए। उसके बाद आपको क्या करना है उस पेज में, make sure that it has correct folder structure. आपका जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट है उसमें आपने वो सारे फोल्डर्स बनाए या नहीं बनाए, इमेजेस क्या इमेज फोल्डर के अंदर हैं, क्या जो वीडियो हमने बनाया था क्या वो वीडियो फोल्डर के अंदर है। मेक श्योर करिए सारे फोल्डर स्ट्रक्चर्स करेक्ट हों। HTML के अंदर भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप HTML फोल्डर के अंदर भी सब फोल्डर्स बनाइए और अपने जितनी भी आपने फाइल्स बनाई है, मान लीजिए चाहे आप उनको लेवल के हिसाब से एडजस्ट करना चाह रहे हैं या कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से एडजस्ट करना चाह रहे हैं, उनको सबको अंदर अलग अलग सब फोल्डर्स में डिवाइड कीजिए। उसके बाद क्या करना है आपको, अपने इस मेन पेज के अंदर ही क्या करना है, ग्रुपिंग्स बनानी है अलग अलग डिव्स की। कोई भी ग्रुपिंग बनाइए, उसको कोई भी आईडी दीजिए, अभी चाहे वो यूज़ हो रहा है या नहीं हो रहा है, बट आप मान लीजिए टेक्नोलॉजी की आपने ग्रुपिंग बना दिया, सेक्शन बना दिया, उसको एक डिव में रखिए और उसकी क्या करिए, एक आईडी डिफाइन करिए। उसके बाद सेम चीज़ जब वो आईडी आप डिफाइन कर देंगे तो आपको डिफाइन करना है नेविगेशन, यानी हेडर के सेक्शन के अंदर आप एक नेविगेशन डिफाइन करिए। आप मान लीजिए अपने रिज्यूमे की वेबसाइट बना रहे हैं तो इंपॉर्टेंट जो भी चीज़ें हैं, जितने भी सेक्शन हैं, एजुकेशन सेक्शन है, जितने भी आप सेक्शंस बना रहे हैं, हर सेक्शन का एक नेविगेशन लिंक ऊपर दीजिए, ताकि मुझे आपकी पूरी वेबसाइट ना देखनी पड़े, आपका पूरा रिज्यूमे ना देखना पड़े, मैं सिर्फ आपकी हॉबीज़ देखना चाहता हूँ तो मैं हॉबीज़ पे क्लिक करके हॉबीज़ वाले सेक्शन में चला जाऊँ। अगर मैं आपके सिर्फ इंटर्नशिप देखना चाहता हूँ या आपका एक्सपीरियंस देखना चाहता हूँ तो मैं वहाँ पर चला जाऊँ। ये होगा आपका प्रोजेक्ट लेवल फोर, इसको पूरा बनाइए और फिर जल्दी से चलते हैं लेवल फाइव की तरफ, जो होगा हमारा लास्ट लेवल ऑफ HTML, जिसमें हम काफ़ी सारे एडवांस जो हमारे टैग्स हैं उनका यूज़ देखेंगे। थोड़ा सा डिफिकल्ट होगा बट साथ साथ चलेंगे तो जैसे हम देख रहे हैं नोट्स के साथ धीरे धीरे कर देखेंगे तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट आपको नहीं लगने वाला है। बहुत सारी एक्साइटिंग चीज़ें देखेंगे, फॉर्म्स बनाएंगे, बटन्स बनाएंगे, बहुत सारी चीज़ें हम बनाने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से चलते हैं लेवल फाइव की तरफ।
तो चलिए शुरू करते हैं हमारा लेवल फाइव। लेवल फाइव जो होगा लास्ट लेवल होने वाला है, थोड़ा सा एडवांस लेवल होने वाला है, है ना। तो इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे, हम लिस्ट पढ़ेंगे, हम लिस्ट कैसे क्रिएट करते हैं, हम टेबल्स पढ़ेंगे और हम फॉर्म्स पढ़ेंगे। तीनों ही थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, बड़ी चीज़ें हैं, तो ध्यान से पढ़ेंगे। आखिर में आई फ्रेम भी देखेंगे कि हम किसी और वेबसाइट को अपनी वेबसाइट के अंदर कैसे खोल सकते हैं, वो भी एक छोटा सा उसका जो डेमो है वो हम देखेंगे। सबसे पहले पढ़ना शुरू करते हैं लिस्ट, है ना। तो लिस्ट हमारी किस किस टाइप की होती है? अगर हम लिस्ट टैग की बात करें तो लिस्ट, पहली बात तो लिस्ट का मतलब समझते हैं। लिस्ट का मतलब क्या है? लिस्ट का मतलब कि आपको किसी भी चीज़ की कोई लिस्ट बनानी है। मान लीजिए आप अपनी, अगर हम अभी रिज्यूमे वेबसाइट की बात कर रहे थे या पोर्टफोलियो वेबसाइट की बात कर रहे थे, मान लीजिए आपको लिस्ट बनानी है सब्जेक्ट्स की जो आपको बहुत अच्छे से आते हैं, है ना। या मान लीजिए हम नेविगेशन में बात कर रहे थे कि नेविगेशन में जो है लिस्ट बहुत सारी दिखाई जाती है। तो अगर इस टाइप की कोई भी चीज़ें हैं जो आपको लिस्ट में दिखानी है, जैसे शॉपिंग लिस्ट का यहाँ पे आप देख रहे हो एग्जाम्पल्स दिखाए हुए हैं, कोई भी तरह की अगर आपको लिस्ट बनानी है तो ऐसे एग्जाम्पल्स बहुत बार आते हैं जहाँ आपको वेब पेज में कोई लिस्ट बनानी पड़ेगी। लिस्ट जो है वो दो टाइप की है, एक होती है ऑर्डर्ड लिस्ट, एक है अनऑर्डर्ड लिस्ट। सबसे पहले देखते हैं ऑर्डर्ड लिस्ट का क्या मतलब है। ऑर्डर्ड लिस्ट का क्या मतलब है, आपने जब आप वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट जनरली चलाते हैं वहाँ भी आपने बहुत बार देखा होगा, जब आप कोई लिस्ट बनाते हैं तो आप किस हिसाब से बना सकते हैं, उसमें अपने आप नंबरिंग आए वन टू थ्री फोर फाइव। अब देखिए यहाँ हमने कोड क्या लिखा है, यहाँ हमने लिस्ट किस हिसाब से बनाई है, बॉडी के अंदर डायरेक्टली लिस्ट बनाई है O L, O L means ordered list. एक बात आप और ध्यान रखिएगा, ये सब अब हम इतने टैग्स पढ़ते जा रहे हैं, अभी हम और बहुत सारे टैग्स पढ़ेंगे, ये सब टैग्स सर याद कैसे रहेंगे, याद नहीं आते भाई, आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। पहली बात तो आपका जो आईडी है वो ऑटो कंप्लीट देता है। इसके अलावा आपको बस ये याद होना चाहिए कि मैं लिस्ट बना सकता हूँ, कभी भी गूगल सर्च करके चेक कर सकते हैं भाई लिस्ट कैसे बनाते हैं, उसके जो टैग्स हैं वो आप देख के इस्तेमाल करने लगे। तो बहुत ज़्यादा इसको रटने की या याद रखने की कोशिश मत करें, बस समझिए कि पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं, यानी इस तरह की लिस्ट में बना सकता हूँ, अगर आपको ये पता है तो ऑप्शन तो आप हमेशा ढूंढ सकते हैं, टैग आप हमेशा ढूंढ सकते हैं, कोई याद करने की जरूरत नहीं है। यहाँ देखिए ओएल का क्या मतलब हुआ, ऑर्डर्ड लिस्ट, और उसके अंदर एल का क्या मतलब हुआ, दो टैग्स हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं, ओएल और एल आई। ओएल का मतलब है ऑर्डर्ड लिस्ट, तो अब इसके अंदर जो भी पूरा होगा जब तक क्लोजिंग टैग नहीं आएगा तो आप लिस्ट का कंटेंट है, और उसके अंदर जब हमको लाइन आइटम्स बनाने हैं तो हम एल आई से बना सकते हैं। एल आई का क्या मतलब है, लाइन आइटम। पर्पस क्या है इसका, used for creating lists with item that have a specific order, यानी ये अनऑर्डर्ड नहीं है, सिर्फ डॉट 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 नहीं दिख रहा है, वन टू थ्री फोर फाइव, यानी सपोज आप ये किसी चीज़ के स्टेप्स हो सकते हैं, कोई एल्गोरिथम हो सकती है, है ना, कुछ भी हो सकता है, तो इसलिए ये ऑर्डर्ड की तरह आता है। तो डिफॉल्ट क्या है, ये ऑटोमेटिकली नंबर्ड होता है, वन टू थ्री फोर फाइव आते हैं, और ये एक लिस्ट के अंदर दूसरी लिस्ट भी हो सकती है। ये कैसे हो सकती है ये अभी देखेंगे हम जब हम एक्चुअली इसका एग्जाम्पल करेंगे। तो चलिए पहले एक ऑर्डर लिस्ट बना के हम देख लेते हैं, चलते हैं अपनी आईडी की तरफ। ये हमारा बन के तैयार है। इस बार जरा बहुत टाइम बाद टाइटल भी इसका चेंज कर लेते हैं, क्या कर लेते हैं, लिस्ट्स, ठीक है। ये मैंने कर लिया। अब मैं आ गया बॉडी के अंदर, मैं आ गया बॉडी के अंदर। बॉडी के अंदर हम बनाते हैं एक OL। मान लीजिए किस चीज़ की लिस्ट बनाए, मान लीजिए हम लिस्ट बना रहे हैं टेक्नोलॉजीज दैट I know, है ना। तो इसका लाइन आइटम बनाएंगे क्या, मान लीजिए आप अपने कॉलेज के लिए बना रहे हैं तो हम यहाँ लिख देते हैं, मान लीजिए सी लैंग्वेज मेरे को आती है, है ना। उसके बाद क्या करेंगे, एक और लाइन आइटम बनाएंगे, क्या बनाएंगे, सी प्लस प्लस, ठीक बात है। अगली आइटम क्या बनाएंगे, जावा। मान लीजिए अभी फिलहाल के लिए मैंने ये तीन आइटम्स बनाए। अच्छा HTML लिख रहे हैं तो HTML तो लिख ही लेते हैं, एक लाइन आइटम लिखते हैं html भाई मेरे को इस वीडियो कोर्स की तरफ से आ गई है। मैंने सेव किया, मैंने वहाँ, अब मैं ब्राउजर पे जाके देख रहा हूँ, देखिए क्या हो रहा है, वन टू थ्री फोर इसने नंबरिंग अपने आप दे दी। इसका एक फायदा और क्या है, आपको नंबरिंग याद नहीं रखनी है, आपको नंबरिंग नहीं देनी है। अब मैं मान लीजिए html को उठा के यहाँ ऊपर मूव कर देता हूँ, ये html वन हो गया है, बाकी सब अपने आप टू थ्री फोर नंबर इनके आ गए हैं। तो क्या हुआ, मेरी एक ऑर्डर्ड लिस्ट क्रिएट हो गई और इसके अंदर ये नंबर अपने आप आ गए। नेस्टेड वाला जो वहाँ एक पॉइंट था वो कैसे करेंगे, मान लीजिए अब मैं क्या दिखाना चाह रहा हूँ, मैं ये भी बताना चाहता हूँ html के अंदर मैंने क्या क्या पढ़ लिया है ना। तो मैं html के बाद यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, एक और ओएल डिफाइन कर सकता हूँ कि भाई मेरी एक और ऑर्डर्ड लिस्ट है और इसके अंदर मैं क्या करूँ, मान लीजिए मैं बोल देता हूँ लेवल, इसकी लाइन आइटम्स बनाते हैं। लाइन आइटम क्या होगी, मान लीजिए मैंने पढ़ लिया है लेवल ज़ीरो, है ना। एक दूसरी आइटम क्या होगी, मान लीजिए पढ़ लिया है लेवल वन। अभी मैं इतना ही दिखा रहा हूँ, बहुत ज़्यादा डिटेल में ऐड करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। पॉइंट हमको क्या देखना है, ओएल के अंदर एक और ओएल मैंने ऐड कर दिया लाइन आइटम की जगह। अब मैं देखूँ ये कैसे दिख रहा है, तो देखिए अपने आप क्या हुआ है, नेस्टिंग होकर दिख गया, यानी ये वन है, इसके अंदर का वन इसने यहाँ फिर से दिखा दिया, यानी ये दिखा रहा है कि भाई ये देखिए नेस्टेड लेवल में, ये स्पेसिंग हमने ऐड नहीं करी है, ये स्पेसिंग बाय डिफॉल्ट इसने पेज में ऐड कर दी। ये दिखाने के लिए देखिए थोड़ा जीरो वन थोड़ा कंफ्यूजिंग हो रहा है, हालांकि हमने जीरो वन दिया है, पर यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको ए और बी कर देता हूँ। मान लीजिए लेवल ए लेवल बी होता है ये, तो यहाँ पर आएंगे वापस, तो देखिए वन में लेवल वन आ गया, टू में लेवल बी आ गया। इसकी ऑर्डरिंग इसने फिर से अपने आप शुरू कर दी। तो ये क्या हुआ, हमारी ये हो गई ऑर्डर्ड लिस्ट। हम कैसे देखते हैं, समझ होप कर रहा हूँ आपको ऑर्डर्ड लिस्ट यहाँ पर समझ आ गई है। एक इंपॉर्टेंट बात क्या है देखने वाली यहाँ पर ऑर्डर्ड लिस्ट में, कि ऑर्डर्ड लिस्ट कई टाइप की होती है। यानी अभी हमने देखा जो, वो देखिए मैंने यहाँ पर दिखाई नहीं है, पर वो कैसे चल रही थी, वन टू थ्री फोर से चल रही थी। बट ये और किस टाइप की हो सकती है, हो सकता है आपको ए बी सी डी चाहिए हो, है ना। तो आप इसमें टाइप डिफाइन कर सकते हैं, एक एट्रीब्यूट डिफाइन कर सकते हैं टाइप। अगर आप नहीं डिफाइन करते हैं तो बाय डिफॉल्ट वो वन मान के चलता है, यानी आप नंबर्स चाहिए। और अगर आप टाइप ए डिफाइन कर देंगे तो लिस्ट कैसे आएगी, ए बी सी डी करके आएगी। आप टाइप छोटा ए डिफाइन कर देंगे तो ऐसे छोटा ए बी सी डी आ जाएगा। आप रोमन डिफाइन करेंगे तो रोमन आएगा, और छोटा आई मान लीजिए बड़ा आई डिफाइन करेंगे तो रोमन आएगा, छोटा आई डिफाइन करेंगे तो छोटे वाला रोमन आ जाएगा। चलिए इसको जल्दी से इंप्लीमेंट करके देख लेते हैं। लिस्ट तो हमने ऑलरेडी बनाई हुई है, इसको हमको बस क्या करना है, यहाँ पर डिफाइन करना है टाइप। तो मान लीजिए मैंने यहाँ टाइप डिफाइन कर दिया कैपिटल ए, मैं इसको सेव करता हूँ, वापस आके देखता हूँ, देखिए अपने आप ए बी सी डी सारे चेंज हो गए वन टू थ्री फोर से, है ना। तो मैंने सिर्फ जहाँ पे मैं ओ एल डिफाइन कर रहा हूँ, लिस्ट आइटम में नहीं डिफाइन करना है, जहाँ मैंने ऑर्डर लिस्ट डिफाइन किया वहाँ मैंने टाइप डिफाइन कर दिया ए, तो ये अपने आप आकर डिफाइन हो गया। मान लीजिए अंदर वाला है, इसको मैं बना देता हूँ छोटे वाला रोमन, तो मैं यहाँ अंदर टाइप डिफाइन कर रहा हूँ, क्या मैंने स्मॉल आई यहाँ पर लिख दिया, सेव किया, जब वापस आए तो देखिए क्या हुआ, ये आई बना पर ये नहीं बना, ऐसा क्यों हुआ? अच्छा मैंने देखिए क्या किया, मैंने लिस्ट आइटम के अंदर डिफाइन कर दिया। जो अभी मैं गलती आपको समझा रहा था वो गलती मैंने खुद कर दी। करना कहाँ था, ओएल में डिफाइन करना था। तो मैंने ओएल में जैसे ही टाइप डिफाइन किया, वापस आए तो देखिए क्या हुआ, ये लिस्ट का जो टाइप है वो अपने आप जो क्या क्या हो गया, छोटे वाला रोमन वन और टू शुरू हो गया। तो उम्मीद करता हूँ आपको यहाँ से दोनों चीज़ें समझ आ गई। आपको क्या क्या समझ आ गया, ऑर्डर्ड लिस्ट समझ आ गया, और ऑर्डर्ड लिस्ट के ये पांच टाइप्स हो सकते हैं। वन टू थ्री डिफॉल्ट है, उसके अलावा capital A B C D, small A B C D, Romans capital और रोमन्स स्मॉल, ये हमको चारों टाइप के हमको समझ आ गए। क्या करते हैं जल्दी से इस फाइल को उठा के, अब देखिए मैंने क्या किया, html में अपने लेवल्स के हिसाब से अरेंज कर दिया ताकि जब आपको नोट्स दिखे तो सब लेवल के हिसाब से दिखें। इंडेक्स को उठा के डाल देते हैं लेवल फाइव में और इसका नाम रीनेम करके क्या कर देते हैं, ऑर्डर्ड लिस्ट, है ना। इसको कर देते हैं सेव, बाहर आते हैं और एक नई अपनी फाइल क्रिएट कर लेते हैं इंडेक्स डॉट एच टी एम। ये हो गई लेवल फाइव के अंदर क्रिएट, बाहर ले आते हैं इसको, ये मेरी बाहर आकर क्रिएट हो गई। ऑर्डर लिस्ट करते हैं बंद और इसको कोड को जनरेट करके यूज़ करना स्टार्ट करते हैं। ऑर्डर लिस्ट हमारी खत्म हो गई, हमने ऑर्डर लिस्ट भी देख लिया और इसके टाइप्स भी देख लिए। अब हम क्या देखेंगे, अनऑर्डर्ड लिस्ट। अगर आपने ऑर्डर्ड पहले देख ली है तो अब अनऑर्डर्ड में कुछ नहीं बचा है। अनऑर्डर्ड लिस्ट में हमको क्या करना है, देखिए अनऑर्डर्ड लिस्ट कैसे डिफाइन किया है इसने, डिफाइन किया है यूएल से, यानी अनऑर्डर्ड लिस्ट। ऑर्डर्ड लिस्ट कैसे डिफाइन किया था, ओएल से। लाइन आइटम सेम रहेंगे, अंदर आपको ये नहीं सोचना है कि ये मेरी ऑर्डर्ड लिस्ट है या अनऑर्डर्ड लिस्ट है। तो मैंने यहाँ यूएल डिफाइन किया, तो अब ये देखिए क्या हुआ है, अनऑर्डर्ड आ गया, यानी by default dot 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 दिखा रहा है, इसमें ऑर्डर्स नहीं है। पर्पस क्या है, used for list where order of the items doesn't matter, यानी वन टू थ्री फोर नहीं दिखाना, आप बोल रहे हो वैसे चार चीजों को लिस्ट में दिखाना है, ऑर्डर कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका मतलब ये नहीं है कि रैंडम देगा, इसका बस मतलब ये है कि ये यहाँ पर डॉट्स लगा देगा। डिफॉल्ट क्या है, बुलेटेड आइटम्स आते हैं and can be nested with other list, ये भी और उसकी तरह नेस्टिंग की जा सकती है। वापस चलते हैं एक बार देखते हैं अनऑर्डर्ड लिस्ट कैसे डिफाइन करेंगे। तो मैं बॉडी के अंदर हूँ, बॉडी के अंदर सबसे पहले डिफाइन करते हैं एक अनऑर्डर्ड लिस्ट, इसको एंटर कर देते हैं। फिर से लाइन आइटम डिफाइन करते हैं। मान लीजिए इस बार मैं क्या डिफाइन कर रहा हूँ, अपनी हॉबीज डिफाइन कर रहा हूँ। तो मैं लिखता हूँ साइकिलिंग मेरी हॉबी है, है ना। एक और डिफाइन करते हैं, मान लीजिए क्रिकेट लिख देते हैं, वैसे है नहीं बट ठीक है, क्रिकेट लिख देते हैं, है ना। या मान लीजिए आजकल जो सबकी हॉबी आजकल मैं देख रहा हूँ क्या है, सिर्फ यूट्यूब ही है, है ना। तो यूट्यूब हमारी एक हॉबी है, हालांकि इसको अपने रिज्यूमे में कभी लिखना मत, ये आपको मैं इसमें दिखाने के लिए लिख रहा हूँ। तो मैंने यहाँ क्या कर दिया, यूट्यूब कर दिया। अब मैं यहाँ आया, पेज रिफ्रेश किया, देखिए क्या हुआ, डॉट के साथ मेरे को तीनों साइकिलिंग, क्रिकेट, यूट्यूब मेरे को यहाँ पर हॉबीज मिल गई। यानी अगर मेरे को अनऑर्डर्ड लिस्ट दिखानी है तो मैं बस यूएल लिखूंगा, L I L I L I लिखूंगा और वो काम हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट चैप्टर की तरफ, वो चैप्टर क्या है, टेबल्स। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं सेकंड चैप्टर हमारे लेवल फाइव का, यानी last last level of H T M L का, विच इज टेबल्स. यानी हमको अगर टेबल्स दिखानी है, हमने लिस्ट तो देख लिया अभी कि हमको लिस्ट दिखाना है तो कैसे दिखाएंगे, बट अगर सपोज हमको कोई टेबल बनानी है, अभी हम पूरे नोट्स में कितनी बार हमने डिफरेंस के टेबल्स बनाए, राइट, एक साइड पे एक चीज, एक साइड पे एक चीज, उसका टेबल हम बनाते आ रहे हैं, उसमें रोज बनाते आ रहे हैं। अगर इस टाइप का टेबल आपको अपने html के पेज में बनाना है तो कैसे बनाएंगे, तो चलिए जल्दी से देखते हैं कौन कौन से इसके लिए टैग्स यूज होते हैं। इसके लिए तीन टैग्स यूज होते हैं, टी आर, टी डी और टी एच, ठीक है। इनका क्या मतलब है, देखिए टी आर का मतलब है टेबल रो, ठीक है। यानी अगर आपको पहले लेफ्ट में मत देखिएगा, जो कोड है सबसे पहले राइट में देखते हैं। ये मेरी एक टेबल यहाँ पर बन के आ रही है बहुत सुंदर सी। अगर मैं देखूं इसमें से टेबल रो क्या है, टेबल रो ये है, जो मेरा एक्चुअल डेटा का जो रो है उसको क्या बोलेंगे, टेबल रो बोलेंगे, चाहे वो डेटा हो चाहे वो हेडर हो, ठीक है ना। एक रो अगर मेरे को दिखानी है, चाहे वो हेडर की रो है चाहे वो एक्चुअल डेटा की रो है, वो क्या होगी, एक टी आर होगी। उसके अलावा टी एच क्या होगा, टेबल हेडर, और टी डी क्या होगा, टेबल डेटा, है ना। और एक हमारा टैग हो ही गया जिसका नाम है टेबल। तो अब कौन कौन से टैग हो गए, चार टैग हो गए। टेबल से आप टेबल डिफाइन करेंगे, उसके बाद हर एक रो डिफाइन करने के लिए आप यूज करेंगे टी आर। उसके बाद अगर आपको हेडिंग डिफाइन करनी है जैसे कि नेम, एज, ईमेल, तो हम यूज करेंगे टी एच यानी हेडिंग। और अगर एक्चुअल डेटा डिफाइन करना है तो क्या करेंगे, टी डी यानी टेबल डेटा। तो एक बार जल्दी से अब लेफ्ट में देखते हैं, देखिए क्या किया है, यहाँ पहले टेबल टैग डिफाइन किया, इसमें एट्रीब्यूट क्या पास किया, बॉर्डर इक्वल टू वन, वन क्या है, विड्थ है। तो यानी देखिए एक वन विड्थ का बॉर्डर इसके चारों तरफ आ गया। अगर आप बॉर्डर नहीं देंगे तो बॉर्डर नहीं आएगा, टेबल फिर भी आएगी। ठीक है, देखने में आपको शायद ना लगे कि वो टेबल है, बट वो टेबल होगी, अपने हिसाब से साइज एडजस्ट करेगी। उसके बाद देखिए, उसके बाद हमने क्या किया है, पूरी टेबल को हमने टी आर टी आर में रैप किया है। ये एक टी आर है, ये एक टी आर है, यानी हम टेबल रो टेबल रो यहाँ पर बना रहे हैं। पहली वाली रो के अंदर टी आर के अंदर हमने क्या किया, T H T H T H दिया, यानी table heading table heading table heading दिया, और उसके बाद T D T D T D दिया, यानी table data table data table data हमने दिया। तो ये चार टैग्स का यूज हम जल्दी से देखते हैं अपने आईडी के अंदर आकर। अभी देखिए यहाँ आपको दिख रहा है बॉडी, बॉडी के अंदर अब मैं सबसे पहले क्या बनाना शुरू करता हूँ, सबसे पहले बनाते हैं टेबल। तो देखिए टेबल हुआ, ओपनिंग क्लोजिंग टैग हो गया। हमने क्या देखा, सबसे पहले टेबल बनाएंगे, उसके बाद उसके अंदर क्या होंगे, टेबल के रोज होंगे। तो मैं करता हूँ टी आर, अब ये मेरा एक टेबल रो बन गया। पहली रो में हम क्या डिफाइन करेंगे, हेडिंग डिफाइन करेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, डेटा डिफाइन करेंगे। हम क्या करते हैं, पहले डेटा डिफाइन करते हैं, हेडिंग उसके बाद में डिफाइन करेंगे, यानी मतलब बाद में ऊपर डिफाइन कर लेंगे। यानी मैं क्या करता हूँ, टेबल डेटा। अब मान लीजिए हमको तीन चीजें डिफाइन करनी है, है ना, तो मैं मान लीजिए हम अपना रिज्यूम बना रहे हैं, तो मैं दो चीजें डिफाइन करता हूँ, यानी उसमें क्या क्या लिखेंगे, उसमें लिखेंगे टेक्नोलॉजी और कॉम्पिटेंसी लेवल अंडर टेन। यानी मैं लिख रहा हूँ भाई अगर मेरे को सी आती है तो मेरे को सी कितनी आती है, दूसरा लिख लेते हैं, यानी इसमें लिख लेते हैं मेरे को सी आती है फाइव आउट ऑफ टेन, है ना। मैं लेवल्स दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, मेरी अलग अलग चीज़ों की कॉम्पिटेंसी कितनी है। यहाँ मान लीजिए अभी लिख लेते हैं कितने टाइम हो गया मेरे को ये टेक्नोलॉजी सीखते हुए, तो मान लीजिए सी के लिए मैं लिख लेता हूँ टेन ईयर्स, ठीक है, बहुत ज़्यादा हो गया वैसे, पर थोड़ा बूढ़ा फील हो रहा है इसलिए मैं भी टेन ईयर्स लिख, ठीक है। तो ये मेरी एक टेबल रो बन गई। अभी जल्दी से चल के इसको देखते हैं कि कैसे दिख रही है। पेज को रिफ्रेश करते हैं, ठीक है, सी दिखा, फाइव बाई टेन दिखा और टेन दिखा, पर यार टेबल सी नहीं लग रही। क्यों? क्योंकि हमने बॉर्डर नहीं दिया। वापस आके टेबल में क्या देते हैं, बॉर्डर देते हैं, बॉर्डर इक्वल टू वन दे दिया, सेव किया, वापस आए, ये देखिए टेबल दिखी जिसमें एक सिंगल रो है, तीनों किस टाइप की रो है, डेटा टाइप की रो है। सी दिखा, फाइव बाई टेन दिखा, टेन दिखा। एक रो और ऐड करते हैं ताकि थोड़ा सा समझ आए कि भाई एक्चुअली एक टेबल है। तो इसमें मैंने क्या किया, एक और रो ऐड की, इस बार सी की जगह क्या लिख देता हूँ, जावा लिख देता हूँ। तो मैंने लिखा मान लो जावा मेरे को आती है, फाइव बाई टेन की जगह इसको एट बाई टेन कर देते हैं, जावा को हम कर देते हैं मान लीजिए नाइन ईयर्स, ठीक है। इसको मैंने फिर से सेव किया, बाहर आके देखा, आप देखिए क्या हो गया, मेरी दो रो बन गई है। यानी हर रो बनाने के लिए मेरे को क्या लगाना है, टी आर लगाना है, और हर उसको उसका एक पर कॉलम डिफाइन करने के लिए मेरे को क्या करना है, टेबल डी यानी टी डी डिफाइन करना है। अब एक बार इसके ऊपर इसके हेडर डिफाइन कर देते हैं, है ना। तो मैं क्या करता हूँ, एक और मैंने टी आर लिया, पर टी जो हेडर है उसमें टी आर की टी डी की जगह क्या होगा, टी एच होगा। तो ये सब डिलीट कर देते हैं। पहला क्या होगा, टी एच, तो इसमें लिख देते हैं लैंग्वेज। अगला क्या है, कॉम्पिटेंसी, है ना, यानी मेरे को कितना आता है, ठीक है। और लास्ट क्या है, कॉम्पिटेंसी हो गई, कॉम्पिटेंसी को बंद कर देते हैं यहाँ पर।
और लास्ट है मेरा नंबर ऑफ ईयर्स, है ना। तो बस ईयर्स लिख देते हैं वरना बहुत बड़ा हो जाएगा। तो मैंने लिख दिया ईयर्स। इसको अब मैंने सेव किया, वापस आके देखा, देखिए अच्छी सी हेडिंग आ गई है, लैंग्वेज, कॉम्पिटेंसी और ईयर्स। आप ये सारी चीज़ समझ गए, यानी सबसे पहले मैंने टेबल लगाया तो टेबल से पूरा का पूरा टेबल डिफाइन हुआ। उसके बाद T R T R T R यानी तीन रोज मैंने डिफाइन किए। पहले वाले का अगर हेडिंग डिफाइन करना है तो मैंने T H T H T H से डिफाइन किए, और उसके बाद जो एक्चुअल डेटा डिफाइन करना है वो मैंने T D T D T D से डिफाइन किया। तो होप करता हूँ हमको ये बहुत अच्छे से समझ आ गया है कि हमको टेबल्स डिफाइन कैसे करने हैं और उसमें टेबल का, टी आर का, टी डी का और टी एच का क्या क्या यहाँ पर रोल है। जल्दी से देखते हैं टेबल की और छोटी छोटी दो प्रॉपर्टीज। पहला क्या है, कैप्शन। यानी अगर मेरे को टेबल तो दिखानी है बट यार टेबल में हेडिंग भी दिखानी है। देखिए यहाँ मैंने क्या किया, पुरानी वाली टेबल में यहाँ कैप्शन ऐड कर दिया विच इज स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन। तो ये ऊपर यहाँ पर लिखा हुआ आ गया कि भाई ये टेबल है किस चीज़ की। पर्पस क्या है, एक टाइटल या डिस्क्रिप्शन देना टेबल का, है ना। प्लेसमेंट क्या होता है, immediately after table opening tag के बाद ही आपको इसको रखना पड़ेगा, यानी जहां मैंने टेबल टैग शुरू किया है इसके जस्ट बाद आपको एक कैप्शन देना पड़ेगा। दिखता कहाँ है, सेंटर अलाइंड, यानी इस पूरी टेबल के एकदम सेंटर में होगा, बीच में सेंटर अलाइन हो गया, जो भी आप यहाँ लिख रहे हैं वो आपको दिख जाएगा। और अगेन ये हेल्प करता है अगर कोई मान लीजिए ब्लाइंड है या एक्सेसिबिलिटी में उसको हेल्प करता है। चलिए सेम टेबल में हम भी कैप्शन ऐड करते हैं, ये हमारी टेबल तो है ही, है ना। कैप्शन क्या होगा इसका, मान लीजिए टेक्नोलॉजीज इसका कैप्शन रख देते हैं, ठीक है। ये मेरा कैप्शन हो गया। मैं अपनी टेबल में आके देखता हूँ क्या हुआ, देखिए टेक्नोलॉजीज ऊपर एकदम सेंटर अलाइन में लिखा हुआ आ गया। तो अगर मेरे को टेबल की हेडिंग देनी है या टेबल का टाइटल देना है, टाइटल देना है कि टेबल किस बारे में है, तो मैं कैप्शन देके वो देख सकता हूँ, और वो कहाँ दिखेगा, सेंटर अलाइन दिखेगा टेबल के एकदम ऊपर। तो कैप्शन हमको समझ आ गया। जल्दी से चलते हैं नेक्स्ट एक लास्ट चीज जो कि है कॉलम स्पैन। अभी आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, मान लीजिए कोई चीज़ ऐसी है, कोई एक पर्टिकुलर चीज़ ऐसी है जो एक कॉलम से ज़्यादा ले रही है। जैसे आप पहले राइट में देखिए, राइट में आपको क्या दिख रहा है, यहाँ देखेंगे अगर तो मैंने एक टेबल बनाई है, स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन, नेम, एज, ईमेल है, जॉन थर्टी जॉन है। ये क्या कर रहे हैं, सब एक एक कॉलम ले रहे हैं। जॉन भी एक कॉलम में आया, थर्टी एक कॉलम में आया, ये फिर से जो ईमेल आईडी एक कॉलम में आया। पर मान लीजिए कोई डेटा आपको उसके बाद ऐसा डालना है जो मल्टीपल कॉलम्स लेने वाला है, तो उसमें आप क्या कर सकते हैं, जब आप टीडी या टीएच डिफाइन कर रहे हैं साथ में क्या दे सकते हैं, कॉल स्पैन, यानी कॉलम स्पैन, कितने कॉलम ये स्पैन करेगा। अब मैंने दे दिया कॉल स्पैन थ्री, तो जहां भी शुरू होगा वो वो और उसके बाद के दो कॉलम हो, यानी टोटल तीन कॉलम अपने आपस में मिला लेगा, ताकि इन सबका एक ही सेल काइंड ऑफ बन जाए। इसका ये क्या है, एट्रीब्यूट है जो आप या तो टीडी में दे सकते हो या टीएच में दे सकते हो। हेडिंग्स भी आप कंबाइन कर सकते हो, है ना। या पर्पस क्या है, allows a cell to span multiple columns horizontally. अगर एक कॉल एक रो में आपको मल्टीपल कॉलम्स को मिला के एक ही बनाना है कॉलम, तो उसको क्या करेंगे, उसको कॉलम स्पैन देकर हम यहाँ पर कर लेंगे। अलाइनमेंट क्या होगा, जहां से भी आप देंगे वहीं से अलाइनमेंट हो जाएगा। और अगर थोड़े से कॉम्प्लेक्स आपको लेआउट्स बनाने हैं तो उसमें भी ये काम आता है। तो चलिए जल्दी से हम भी कॉलम स्पैन देके देखते हैं अपनी टेबल में। अभी हम यहाँ क्या करते हैं, मान लीजिए जो टेक्नोलॉजीज मैंने कैप्शन दिया है ना, इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करके मेरे को एक और रो में लिखना है, है ना। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे पहले मैं लिखता हूँ टी आर, एक और मैं रो डिफाइन करता हूँ टॉप पे ही, ठीक है, हेडिंग के भी ऊपर मैं एक और रो डिफाइन कर रहा हूँ। यहाँ मैं क्या रखता हूँ, टी एच, एक सिंगल कॉलम देता हूँ, यहाँ पे कॉलम स्पैन क्या देता हूँ, कॉलम स्पैन देता हूँ थ्री, यानी सारे के सारे मिलाकर एक और रो बनाओ और पहला उसमें वो कर दो और उसमें लिख देता हूँ tech I am good at, ठीक है। ये मैंने एक और हेडिंग दे दिया, मान लो कैप्शन के लिए हम इसको, मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, हालांकि करना नहीं चाहिए क्योंकि कैप्शन मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ, और मैं एक पूरी रो मिलाकर एक सिंगल कॉलम बनाना चाहता हूँ जिसमें मैं लिखना चाहता हूँ tech I am good at. देखिए एक और टेबल हेडिंग मैंने डिफाइन कर दिया इसका, जो है tech I am good at आ गया। आपने देखा था जो हमने स्लाइड में लिखा है, आपके नोट्स में लिखा है, वहाँ मैंने ऑलरेडी दिखाया कि आप टेबल डेटा में इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ मैंने कैसे दिखाया कि मैं टेबल हेडिंग में इसको कैसे यूज़ कर सकता हूँ। थ्री लिखा तो देखिए थ्री हो गए, अब मैं इसको थ्री के बजाय टू कर देता हूँ मान लीजिए, तो मैं जैसे इसको टू करूंगा तो क्या होगा, देखिए दो कॉलम इसने ले लिए, ये वाला खाली छूट गया क्योंकि मैंने उसके बाद एक और टी एच डिफाइन ही नहीं किया। मेरे को तीन कॉलम के लिए आइडियली अब दो डिफाइन करने चाहिए थे क्योंकि ये दो विड्थ ले रहा है, एक और विड्थ का डिफाइन करना चाहिए था, मैंने नहीं किया तो उसने वो खाली छोड़ दिया html, है ना। तो देखिए दो में आ गया। अगर मैं कॉल स्पैन वन लिखूंगा तो आप मान सकते हैं कि col span one is default, यानी अगर आप कुछ नहीं देते हैं तो कॉल स्पैन वन ही होता है। तो मैं इसको वापस क्या कर देता हूँ, मान लीजिए फिलहाल के लिए कॉल स्पैन थ्री कर देता हूँ ताकि आपको दिखे कि मैंने पूरा का पूरा कैसे लिया। I think वैसे टू से ज़्यादा अच्छा समझ आ रहा है नोट्स के लिए भी, बाद के लिए भी, तो उसको टू करते हैं ताकि आपको दिखे कि ये दो कॉलम में आ गया है, ये ऐसा नहीं है कि पूरी टेबल पे ही आ रहा है। तो वापस आता हूँ जल्दी से, हमने यहाँ क्या देखा, कॉल स्पैन भी देख लिया। तो देखिए यहाँ पर ये खत्म हो गया है मेरा टेबल। टेबल में हमने तीन चीज़ें क्या देखी जल्दी से देख लेते हैं। हमने पहले टेबल डिफाइन करी, टेबल के अंदर टेबल रो डिफाइन करेंगे टी आर से, हेडिंग डिफाइन करनी है तो टी एच यूज़ करेंगे, डेटा डिफाइन करना है तो टी डी यूज़ करेंगे। टेबल का अगर टाइटल देना है, कैप्शन देना है तो वो कैप्शन टैग से यूज़ करेंगे जो टेबल के जस्ट बाद इमीडिएटली होना चाहिए और जो कि टेबल के ऊपर एकदम सेंट्रल लाइन दिखता है। और लास्ट चीज़, अगर एक पर्टिकुलर आपको कॉलम्स मर्ज करने हैं, जैसे एक्सेल में भी लोग क्या करते हैं कॉलम मर्ज करते हैं, मर्ज आपको करना है तो आप कॉलम स्पैन लिख सकते हैं जो हॉरिजॉन्टली क्या करेगा, कॉलम्स को मर्ज करके आपका एक बड़ा सेल बना देगा, तो उसके लिए होगा आपका कॉलम स्पैन। चलिए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं अपना थर्ड चैप्टर लेवल फाइव का, जिसका नाम क्या है, फॉर्म्स। ये थोड़ा सा दोस्तों बड़ा होने वाला है पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अगर पूरे html में अभी तक हमने कुछ पढ़ा है बेसिक्स के अलावा तो वो फॉर्म्स होगा, क्योंकि जनरली जब आप यूआई बनाते हैं तो उसमें डेटा कलेक्शन का बहुत ज़्यादा काम होता है। अभी तक हमने जितनी भी चीज़ें देखी हैं वो डेटा दिखाने के लिए देखी हैं, बट अगर मेरे को डेटा कलेक्ट करना है, यानी यूजर से इनपुट चाहिए, बटन्स दिखाना है, इनपुट टेक्स्ट दिखाने हैं, डेट लेनी है, बहुत सारी चीज़ें हम ले सकते हैं, कलर लेना है, तो उस सब के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, फॉर्म्स यूज़ करते हैं। जैसे आपने गूगल फॉर्म्स भी बहुत सारी चीज़ों के लिए भरे होंगे, है ना। तो हम क्या करेंगे, फॉर्म्स देखेंगे कि हमको अगर अपने html में फॉर्म्स बनाने हैं तो वो हम कैसे बनाएंगे। बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, आराम से देखेंगे, सिंपल सिंपल चीज़ें हैं। अगर लाइन से फॉलो करते जाएंगे, नोट्स देखेंगे, साथ में प्रैक्टिस करते रहेंगे तो बड़ा ही आसान लगेगा। तो चलिए देखते हैं फॉर्म्स क्या होता है। तो सबसे पहला टैग जो है हम फॉर्म के अंदर जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे इनपुट टैग, है ना। ये सबसे कॉमन टैग है जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। आप देखिए राइट में मैं क्या दिखा रहा हूँ, पहले राइट में देख लेते हैं क्या आया। मेरे को दिखा रहा है कि भाई यहाँ टेक्स्ट आपको डालना है, यहाँ पासवर्ड आपको डालना है, है ना। और मैंने डिफाइन इसको कैसे किया, देखिए सबसे पहले बॉडी के अंदर हमने क्या डिफाइन किया हुआ है, एक फॉर्म टैग डिफाइन किया हुआ है, टेक्स्ट यहाँ पे डायरेक्टली लिखा हुआ है, इसका कोई मतलब नहीं। उसके बाद मैंने क्या किया है, इनपुट टाइप डिफाइन किया है, यानी मेरे को जब ये कहीं पे आपको मान लीजिए टेक्स्ट बॉक्स दिखाना है जिसको आप, जिसमें आपको कलेक्ट करना है, एक बॉक्स दिखाना है जिसमें कोई जो यूजर है वो टाइप कर सके कुछ भी, तो उसको क्या दिखाएंगे, एज इनपुट दिखाएंगे। और टाइप क्या देंगे, टेक्स्ट, यानी इसके अंदर क्या टाइप होने वाला है, टेक्स्ट होने वाला है। प्लेस होल्डर का क्या मतलब है ये भी देखते हैं जब नीचे सारे एट्रीब्यूट्स देखेंगे। मान लीजिए मैंने इनपुट डिफाइन कर दिया, एक और मैंने पासवर्ड टाइप का इनपुट डिफाइन किया, इस बार टाइप टेक्स्ट की जगह क्या दिया है, पासवर्ड दिया है। टाइप टेक्स्ट की जगह पासवर्ड देने से क्या होगा, होगा तो फिर भी टेक्स्ट ही, बट देखिए यूआई पे क्या होगा, डॉट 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 दिखेगा। जैसे जब आप किसी भी वेबसाइट पे पासवर्ड एंटर करते हैं तो दिखता तो नहीं है, है ना। तो इसलिए वो पासवर्ड फील्ड को अगर पासवर्ड लगाएंगे तो क्या होगा, हाइड हो जाएगा, उसमें टेक्स्ट जाएगा बट वो हाइड हो जाएगा।
तो एक बार पर्पस समझते हैं क्या है, ये फॉर्म के अंदर यूज होता है जो फॉर्म टैग है इनपुट के इनपुट हमारा, और इनपुट टैग क्या है, सेल्फ क्लोजिंग है, यानी इसका ओपन क्लोजिंग टैग कुछ नहीं होता, बस इनपुट टैग होता है, क्योंकि जो है सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो हम एज एट्रीब्यूट्स ही इसके अंदर पास कर देते हैं, इसके अलावा इसका और कोई नाम वगैरह नहीं, मतलब इसका कोई कंटेंट वगैरह नहीं होता है। एट्रीब्यूट्स क्या क्या इसके अंदर यूज होते हैं, देखिए नेम और वैल्यू को भी छोड़ दीजिए, नेम और वैल्यू को हम एक दो स्लाइड बाद ढंग से समझेंगे कि नेम और वैल्यू क्या होता है। टाइप आप समझ गए, यानी टाइप हमने टेक्स्ट दिया तो टेक्स्ट हो गया, पासवर्ड हुआ तो पासवर्ड हो गया। प्लेस होल्डर क्या है, प्लेस होल्डर का मतलब ये है कि अगर मैंने यहाँ पर प्लेस होल्डर कुछ दे दिया तो बाय डिफॉल्ट कुछ यहाँ पर लिखा हुआ आएगा। ये अभी हम प्रैक्टिस में करके देखते हैं। रिक्वायर्ड का क्या मतलब है, यानी अगर आप जैसे कभी कोई फॉर्म भरते हैं तो उसमें कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कंपलसरी हैं, जिनके आगे लाल कलर का स्टार बना हुआ आता है, या कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो ऑप्शनल है, आप दें या ना दें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अगर आप कभी एक ऐसा फॉर्म बनाना चाह रहे हैं जिसमें कोई एक फील्ड कंपलसरी है देना, बिना उसके एरर आनी चाहिए, बिना उसके फॉर्म सबमिट नहीं होना चाहिए, तो आप उसमें रिक्वायर्ड फील्ड को क्या कर सकते हैं, ट्रू पास कर सकते हैं। चलिए जल्दी से अभी जो इनपुट टैग है इसको हम बना के देखते हैं अपनी आईडी में जाके। तो यहाँ हमारा बॉडी के साथ एकदम ये तैयार है। तो सबसे पहले हम क्या बनाएंगे, एक फॉर्म बनाएंगे, है ना। ये मेरा फॉर्म बनके तैयार हो गया। इसके बाद मैं क्या करता हूँ, एक इनपुट टाइप बनाता हूँ। इनपुट का मेरे को टाइप क्या देना है, टेक्स्ट देना है, बहुत अच्छी बात है। हम इससे पहले बस नाम क्या लिख रहे हैं ताकि हमको पता चल जाए। मान लीजिए मैं लिख देता हूँ भैया नेम आपको यहाँ पर एंटर करना है, ठीक है। दूसरा क्या कर देता हूँ, एक और हमको डिफाइन करना है यहाँ, उसका नाम क्या होना चाहिए, उसका टाइप क्या होना चाहिए, पासवर्ड। मान लीजिए नाम और पासवर्ड ले लेते हैं, या नेम की जगह इसको क्या कर देते हैं, यूज़र नेम कर देते हैं ताकि थोड़ा सेंस, सेंसिबल लगे। तो मैं कह रहा हूँ यूज़र नेम दो भाई और पासवर्ड, ठीक है। इसको मैंने सेव किया, वहाँ जाके देखा तो देखिए यूज़र नेम आ गया, पासवर्ड, अरे बार एक ही लाइन में आ गया, क्योंकि ये क्या है, इनलाइन एलिमेंट्स हैं, ब्लॉकिंग ब्लॉक एलिमेंट्स नहीं है। तो मेरे को यहाँ क्या करना पड़ेगा, एक बी आर टैग देना पड़ेगा ताकि नेक्स्ट लाइन में आ जाए, थोड़ा सुंदर सा दिखे। तो देखिए क्या हुआ, एक यूज़र नेम का आ गया, एक पासवर्ड का आ गया। यूज़र नेम के अंदर मैं कुछ भी टाइप कर पा रहा हूँ, पासवर्ड के अंदर जब मैं टाइप कर रहा हूँ तो क्या हो रहा है, वो केस बन जा रहा है, यानी वो एलिप्सिस इसको बोलते हैं, एलिप्सिस बन जा रहा है, यानी दिख नहीं रहा है, ठीक है। वापस आ जाते हैं, तो हमने देख लिया हमको यूज़र नेम और पासवर्ड कैसे देना है। प्लेस होल्डर का मतलब एक बार देखते हैं। मान लीजिए मैंने प्लेस होल्डर दिया ईमेल, ठीक है। अब मैं वापस आ जाता हूँ और फॉर्म, फॉर्म को, ये देखिए मेरा गूगल क्रोम जो है सेव करने की कोशिश कर रहा है, समझ रहा है कि भाई कहीं यूज़र नेम पासवर्ड डाला, मैं सेव कर लूँ क्या, मत करो भाई प्लीज़। मैंने रिफ्रेश किया, अब देखिए ईमेल कहाँ दिख रहा है, बाय डिफॉल्ट यहाँ दिख रहा है। तो कई बार आपने देखा होगा अंदर क्या टाइप करना है या किस टाइप का टाइप करना है, वो जनरली हिंट दिया जाता है। तो प्लेस होल्डर क्या हुआ, एक हिंट हुआ जो आपको फील्ड के अंदर दिखेगा। तो मैंने इसमें लिख दिया कि भाई यूज़र नेम में आप ईमेल भी अपना टाइप कर सकते हो, तो प्लेस होल्डर मैंने ईमेल दिया तो वो यहाँ पर दिख गया। एक बार रिक्वायर्ड भी करके देख लेते हैं। रिक्वायर्ड में अभी यहाँ पर कुछ दिखेगा नहीं क्योंकि हम सबमिट नहीं करने वाले हैं, बट मान लीजिए मैं रिक्वायर्ड क्या दे सकता हूँ, ट्रू दे सकता हूँ। रिक्वायर्ड मैंने ट्रू दिया तो अब यहाँ पर कुछ दिखेगा नहीं जब तक हम सबमिट नहीं कर रहे। बट अगर फॉर्म सबमिशन हम लगाएंगे, एक बटन लगाएंगे सबमिट का, तो अगर ये फील्ड एम्प्टी होगा उस समय तक तो ये क्या बोलेगा, ये बोलेगा भैया इसको एंटर नहीं कर सकते। तो उम्मीद करता हूँ ये आप समझे होंगे। ये फॉर्म हम जो हमने बेसिक बनाया इनपुट के साथ, ये हम समझ गए, यानी इनपुट फील्ड का क्या मतलब है। और उसमें अगर हमने टाइप दो टाइप देखे, अब इसके बहुत सारे टाइप्स हम आगे, आगे, आगे एक्सप्लोर करेंगे, बट अभी हमने टेक्स्ट टाइप और पासवर्ड टाइप यहाँ पर समझ लिया है ना। तो जो हमारा फाइल है इसको जल्दी से मैंने क्या किया, लेवल फाइव के अंदर क्योंकि बहुत सारे आने वाले हैं फॉर्म्स, तो मैंने इंडेक्स को उठा के एक, एक और इसके अंदर सब फोल्डर बना दिया है जो जिसका नाम रख दिया है फॉर्म, और इसको हम रीनेम कर देते हैं क्या, इनपुट बेसिक, ठीक बात है। ये टेक्स्ट हम कॉपी कर लेते हैं क्योंकि हमारे फिर से काम आएगा, जो नया हम फाइल बना रहे हैं उसमें एज इट इज़ इसको ही यूज़ कर लेते हैं। ठीक है, आ जाते हैं वापस। इनपुट टैग हमने देख लिया। अब इसमें पहले थोड़ा सा और देख लेते हैं इसका मतलब क्या है। दो चीज़ें और देखेंगे, उसके बाद बहुत सारे टाइप के इनपुट जो है हम एक्सप्लोर करेंगे। यानी पहला मैं क्या दिखाना चाह रहा हूँ आपको, एक्शन एट्रीब्यूट। यानी फॉर्म पहले हमने ब्लैंक बनाया था, राइट। फॉर्म के अंदर हम एक्शन एट्रीब्यूट भी पास कर सकते हैं। एक्शन का क्या मतलब, देखिए जब हम डेटा कलेक्ट कर रहे हैं तो ये डेटा कहीं जाना तो चाहिए, ये डेटा किसके लिए कलेक्ट हो रहा है, कहाँ जाएगा ये डेटा। तो इसमें जनरली क्या होता है, आप एक यूआरएल डिफाइन करते हैं। तो फॉर्म में जब आपको यूआरएल डिफाइन करते हैं तो क्या होता है, जब वो डेटा पूरा का पूरा भर देगा यूजर और सबमिट का बटन दबाएगा, जैसे ही वो सबमिट का बटन दबाएगा ब्राउजर क्या करेगा, उस पूरे डेटा को इकट्ठा करेगा। आपने जो यूआरएल दिया है, यूआरएल मतलब सर्वर का एड्रेस, आपने जो सर्वर का एड्रेस दिया है पूरा डेटा लेकर अपने कंधे पे रखेगा और धीरे धीरे जाकर सर्वर पे देकर आएगा कि भाई किसी ने आपका फॉर्म भरा और ये रहा डेटा, आप अपने पास रख लो। ठीक है, अभी हम क्योंकि इस वीडियो में बैकएंड नहीं बना रहे हैं तो हम ये पूरा जो प्लम्बिंग है, पूरा जो बनाना है नहीं करेंगे। अभी के लिए आप ये समझिए फॉर्म का जो एक्शन है वो वो यूआरएल डिफाइन करता है जहां पर ये डेटा जाकर सबमिट होगा। यहाँ पर पाथ कैसा दिया, पाथ स्लैश से क्या बात है, स्लैश का मतलब भाई मेरी वेबसाइट, यानी अगर मान लीजिए मैं इस समय नॉलेज गेट डॉट इन पे ये फॉर्म भर रहा हूँ तो knowledge gate dot in slash submit dot P H P, यानी ये रिलेटिव पाथ हुआ। यानी मैं बोल रहा हूँ इन जनरल आपको नहीं ढूंढना है, मेरी ही वेबसाइट पे स्लैश लगा के सबमिट डॉट पी एच पी के पाथ पे जाना, यहाँ से जो डेटा कलेक्ट हुआ वो मुझे दे देना। मेथड भी उसी टाइप की चीज़ होती है, यानी मेथड हम बोल रहे हैं पोस्ट, ये एक एच टी टी पी जो प्रोटोकॉल है उसका एक तरीका होता है डेटा ले जाने का, तो मैं बोल रहा हूँ भाई पोस्ट, पोस्ट प्रोटोकॉल यूज़ करते हुए, पोस्ट मेथड यूज़ करते हुए मेरे को submit dot P H P पे पूरा डेटा उठाकर दे देना। तो अगर मैं इनपुट टाइप सबमिट देता हूँ और वैल्यू सबमिट देता हूँ, नेम और वैल्यू हम इसके बाद देखने वाले हैं, तो वैल्यू आप भूल, वैल्यू से कंफ्यूज मत होइए। बट अगर मैं इनपुट टाइप सबमिट देता हूँ तो इनपुट टाइप सबमिट में अपने आप एक बटन बन के आ जाता है। जैसे टेक्स्ट में टेक्स्ट आया था, पासवर्ड में पासवर्ड वाला फील्ड आया था, अगर मैं सबमिट दे रहा हूँ यहाँ पर तो सबमिट में क्या बन रहा है, जैसे ही मैंने यहाँ पर सबमिट दिया तो सबमिट में क्या बना, सबमिट में एक बटन बन के आ गया यहाँ पर। ठीक बात है, एक बार जल्दी से देख लेते हैं नोट्स में हमने क्या लिखा है। पर्पस क्या है, स्पेसिफाइज द यूआरएल. एक्शन क्या करता है, यूआरएल स्पेसिफाई करता है। अगर नहीं स्पेसिफाई किया है तो जहां पर फॉर्म भर रहे हैं वहीं पे वो सबमिट कर देगा, है ना। और ये क्या है, सर्वर साइड के लिए जनरली यूज होता है, सर्वर साइड की स्क्रिप्ट्स को पॉइंट करता है जहां पर हमको ये एक्चुअली सबमिट करना है। तो हम क्या करते हैं, हम भी अपने फॉर्म में जाके जल्दी से बस एक्शन एट्रीब्यूट ऐड कर देते हैं, हालांकि हम इसको यूज नहीं कर पाएंगे अभी, है ना। तो एक डमी हम जो पाथ है वो यहाँ पर दे रहे हैं क्योंकि सर्वर तो हमने बनाया नहीं है, पर इसमें क्या देते हैं, मान लीजिए मैं एक्शन दे देता हूँ contact me dot P H P, P H P दे सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, सिर्फ कॉन्टैक्ट मी पाथ हो, कॉन्टैक्ट मी मैंने दे दिया। मेथड डिफाइन करना भी कंपलसरी नहीं है, बस एक नया इनपुट डिफाइन कर देते हैं, किस नाम से, एक इनपुट डिफाइन करते हैं, टाइप क्या दे देते हैं, सबमिट। तो अब जैसे ये पूरा हो जाएगा तो यहाँ पर एक बटन भी दिखाई देगा, इस बटन के साथ क्या होगा, अब देखिए फिर सेम लाइन में आ गया, तो मेरे को यहाँ क्या करना पड़ेगा, बी आर करना पड़ेगा। मैंने बी आर कर दिया, देखिए सबमिट मेरा बटन आ गया, मैं ये बटन भी दबा पा रहा हूँ। तो ये देखिए क्योंकि ये रिक्वायर्ड फील्ड था तो क्रोम क्या बोल रहा है, भाई ये फील्ड भरो पहले तभी आप सबमिट क्लिक कर पाओगे। देखिए बहुत सुंदर नहीं दिख रहा है, स्टार नहीं दिख रहा है, एरर नहीं आ रही है, वो सब काम जनरली सी एस एस और जावास्क्रिप्ट से होता है। पर देखिए यहाँ भी सबमिट में बोल रहा है भाई सबमिट आप नहीं कर सकते क्योंकि ये फील्ड हमने क्या दिया है, कंपलसरी दिया है, ऐसा रिक्वायर्ड हमने ट्रू किया हुआ है। तो फील्ड करने पे क्या मेरे को मिल रही है, एरर मिल रही है। तो ये हो गया दोस्तों मेरा इनपुट टाइप सबमिट, है ना। जल्दी से एक नेम और वैल्यू देखते हैं और उसके बाद हम बहुत सारे टाइप्स के एक्सप्लोर करेंगे कि इनपुट और किस किस टाइप के होते हैं। देखिए नेम और वैल्यू क्या है, आप यहाँ ध्यान दीजिएगा, इनपुट में मैंने क्या किया, इनपुट टाइप तो मैं टेक्स्ट दे रहा हूँ, अब मैंने नेम भी दिया और वैल्यू भी दिया, दो एट्रीब्यूट्स दिए, नेम और वैल्यू। इनका मतलब समझते हैं। देखिए नेम प्रॉपर्टी का क्या मतलब है, this is ID for data, यानी इससे आइडेंटिफाई होगा कि आप यहाँ पर कलेक्ट क्या करना चाहते हैं। यानी मैंने नेम मान लीजिए दिया यूजर नेम, तो यहाँ से कलेक्ट हुआ कि भाई ये यूजर नेम है। अब देखिए जो मैं बोल रहा था कि सबमिट दबाते ही जो ब्राउजर है वो डेटा इकट्ठा करेगा और लेकर जाएगा। अगर ब्राउजर ने वो डेटा ठीक से इकट्ठा ही नहीं किया और वहां जाके वो मान लीजिए उसमें आपका फादर का फोन नंबर है, आपका फोन नंबर है, आप, आपके स्कूल का फोन नंबर है, वो अगर वहां जाके आपको बताए ना कि कौन सा फोन नंबर किसका है और बस जाके तीन नंबर दे तो आपको पता कैसे चलेगा मेरा डेटा क्या आया है ना। तो हर टाइप के इनपुट में आपको एक नाम देना पड़ता है, नेम, जो डिफाइन करता है कि ये डेटा है क्या। तो जब फाइनली सर्वर, जब आपका ब्राउजर इसका डेटा इकट्ठा करेगा तो बोलेगा भाई यूजर नेम में ये डेटा आया मिला, जो आपका नेम है उसमें ये मेरे को डेटा मिला, मान लीजिए फादर्स फोन नंबर है उसमें मेरे को ये डेटा मिला। तो ये नेम क्या है, ये एक यूनिक एट्रीब्यूट, यूनिक होना चाहिए within a form, so that जब उस फॉर्म का डेटा कलेक्ट हो रहा हो तो आपका ये, ये होगा आपका की उस डेटा के लिए, है ना। तो वो ये रखेगा कि भाई ये इस टाइप का डेटा मिला और वैल्यू क्या होगा, अब हम समझ रहे हैं नेम जब वो नेम है तो वैल्यू क्या होगा, उसका वैल्यू होगा। यानी यहाँ आप जो भी एंटर करेंगे वो उसकी वैल्यू बन जाएगी। तो वैल्यू फिर बाय डिफॉल्ट हमको फॉर्म में डिफाइन क्यों करनी पड़ रही है? अगर आप मान लीजिए कोई डिफॉल्ट वैल्यू डालना चाहते हैं, हाँ, तो मान लीजिए आपको पहले से किसी का नाम पता है, बहुत बार ऐसा होता है जब आप अकाउंट की इन्फॉर्मेशन मेरे पास पहले से, फिर भी मैं एक फॉर्म भरवा रहा हूँ तो मैं चाहता हूँ वो नाम चेंज करना चाहे तो कर ले, बट मेरे को तो लगता है इसका यही नाम है। तो उस केस में आप क्या कर सकते हो, पहले से वैल्यू डिफाइन करके छोड़ सकते हो। तो ये क्या होगा, डिफॉल्ट वैल्यू की तरह काम करेगी, बट जब वो वैल्यू उसको चेंज करेगा, अगर यूजर चाहे इसको चेंज करेगा, चेंज करके सबमिट करेगा तो नई वाली वैल्यू ही सबमिट होगी। तो जब ब्राउजर इसका पूरा डेटा निकालेगा तो नेम और वैल्यू के पेयर्स लेकर के जाएगा और वहां ले जाकर दे देगा, है ना। तो ये वैल्यू क्या है, ये डिफॉल्ट डेटा है, सेंड टू सर्वर होता है। नेम क्या है, यूनिक आईडी है, आईडी फॉर डेटा है और यूनिक होना चाहिए विद इन अ फॉर्म, ठीक है। तो उम्मीद कर रहा हूँ नेम और वैल्यू भी यहाँ पर समझ गए। अब देखते हैं एक और, अच्छा एक चीज और देखते हैं अभी अ, अ, अगले वाले इनपुट से पहले लेबल क्या होता है, है ना। तो अभी तक आपने देखा पहली वाली स्लाइड में मैंने क्या किया था, जब मैंने इनपुट डिफाइन किया तो उससे पहले बस मैंने टेक्स्ट लिख दिया था, तो उसको मान के चल रहा था कि वो लेबल है। बट लेबल अलग से फील्ड भी होता है, लेबल अलग से टैग भी होता है, जिससे आप प्रॉपर्ली लेबल डिफाइन कर सकते हैं। इसके बहुत सारे एडवांटेजेस होते हैं जो मैं अभी आपको हर टैग जब हम यूज करेंगे, हर इनपुट टाइप जब हम यूज करेंगे तो उसमें दिखाऊंगा फॉर्म में। बट अभी के लिए समझिए इसका पर्पस क्या है, this adds a text description to the form elements. ये मैं बिना टैग के भी कर सकता हूँ, बट अगेन हमको सिमेंटिक टैग क्यों यूज करने हैं, ये भी सिमेंटिक है क्योंकि लेबल क्या दिखा रहा है, इनपुट का लेबल दिखा रहा है। तो ये सिमेंटिक टैग हुआ, तो ये सिमेंटिक टैग हुआ तो इसका ऐड करने से क्या होगा, हमारे पेज की जो रीडेबिलिटी है वो बढ़ेगी, एसईओ जो, अ, स्कोर है वो बढ़ेगा और इन जनरल अच्छे से पता चलेगा। और एडवांटेजेस भी हैं जो हम आगे जाके डिस्कस करेंगे, बट बेसिकली ये फील्ड से रिलेटेड है। इसमें दूसरी चीज क्या है, फॉर एट्रीब्यूट आप डिफाइन कर सकते हैं। इससे क्या होता है, अब देखिए मैंने यहाँ क्या डिफाइन किया है, label user name, user name, for user name. For में क्या डिफाइन कर दिया मैंने, फॉर में मैंने उस एक्चुअल इनपुट का, उस एक्चुअल जो मेरा इनपुट टैग है उसका क्या डिफाइन कर दिया, आईडी डिफाइन कर दिया। मैंने क्या कहा था, आईडी जब भी हम डिफाइन करते हैं, चाहे सीएसएस हो, जावास्क्रिप्ट हो या यहाँ पर फॉर्म हो, किसी भी स्पेसिफिक एलिमेंट को टारगेट करने के लिए आईडी इस्तेमाल की जाती है। तो जब मैंने यहाँ आईडी इसकी यूजर नेम दिया और इसके लेबल में लिख दिया कि भाई ये लेबल किसके लिए है, ये लेबल उस एलिमेंट के लिए है जिसकी आईडी यूजर नेम है, तो ये जो यूजर नेम है डायरेक्टली इससे कनेक्ट हो जाता है। इस कनेक्ट होने का फायदा क्या है ये हम आगे देखेंगे, बट अभी के लिए समझिएगा हम किसी भी इनपुट फील्ड के साथ एक लेबल अटैच कर सकते हैं और वो लेबल उससे अटैच हो जाता है, क्योंकि उसमें पता होता है कि तुम किसके लिए बने हो, उसकी आईडी उसमें डाली जाती है। अगेन ये भी एक्सेसिबिलिटी के लिए सबसे पहली बात अच्छा होता है। जैसे मान लीजिए कोई ब्लाइंड पर्सन इसमें एंटर करने के लिए कोशिश करेगा तो उसमें लेबल उसको पढ़ के सुना सकता है कि भाई इसमें आपको ये लेबल इन्फॉर्मेशन एंटर करनी है, और इससे रीडेबिलिटी और यूजेबिलिटी तो मेरी बढ़ती ही बढ़ती है। एक बार ये लेबल हम यूज़ करके देख लेते हैं अपने कोड में जो अभी हमने लिखा था उसमें। अब हम क्या करते हैं, जो हमने यहाँ ऐसे डिफाइन किए थे इनको क्या कर देते हैं, लेबल करके डिफाइन करते हैं। तो मान लीजिए मैं पहले इसमें क्या करता हूँ, यहाँ डिफाइन करता हूँ लेबल, है ना। ये फॉर किसके लिए है, अरे अभी आईडी तो मैंने अपने टेक्स्ट वाले की डिफाइन ही नहीं की थी, तो इसमें मैं आईडी भी डिफाइन कर देता हूँ। आईडी इसकी क्या होगी, मैं बोल रहा हूँ आईडी है इसकी ईमेल, ठीक बात है। यहाँ मैंने, हाँ सॉरी, मैंने आईडी डिफाइन की, तो मैं अब यहाँ पर क्या डिफाइन करूँगा, फॉर ईमेल। तो अभी आईडी कनेक्ट हो जाएगी आपस में कि भाई तुम्हारी जो आईडी है लेबल इसके लिए है, और ये जो टेक्स्ट हमने यहाँ लिखा था इसको हटाकर कहाँ मूव कर लेंगे, इसको हटाकर यहाँ मूव कर लेंगे। एक बार इसको सेव करके देखते हैं कि अभी क्या दिख रहा है इंडेक्स डॉट html में। देखिए दिख तो अभी भी वैसा ही रहा है, बट अब ये थोड़ा अच्छे से कनेक्ट हो गया है, यूजर नेम जो है वो ईमेल के साथ अच्छे से कनेक्ट हो चुका है। तो अब हम सेम चीज़ एक और लेबल यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं, किसके लिए, पासवर्ड के लिए। अब वो पासवर्ड वाले ईमेल में भी यहाँ पर आईडी देना पड़ेगा, तो यहाँ इसका आईडी क्या दे देते हैं, आईडी भी मान लीजिए दे देते हैं यूज़र पासवर्ड, है ना। मैं थोड़ा अलग इसलिए दे रहा हूँ, सीधे पासवर्ड भी दे सकते थे ताकि आपको ये ना लगे कि जो टाइप है वही हमको यहाँ पर डिफाइन करना होता है। ये मैंने फॉर दे दिया और ये पासवर्ड को पूरा का पूरा उठा करके हम डाल देते हैं यूज़र नेम के अंदर। ठीक बात है, इसको सेव किया, ये फॉर्म अभी ऐसा ही दिख रहा है, बट अभी क्या हुआ है, ये लेबल इससे कनेक्ट हो गया और ये इससे पासवर्ड कनेक्ट हो गया। लेबल हमने समझ लिया, अब हम चलते हैं बाकी इनपुट टैग्स की तरफ। अब देखिए इनपुट में और किस टाइप का कलेक्ट कर सकता हूँ मैं। इनपुट टाइप अगर यहाँ पर दे दूँ डेट, आपने देखा मैंने इनपुट टाइप दे दिया डेट, माफ कीजिएगा, अगर मैंने इनपुट टाइप दे दिया डेट तो यहाँ पर क्या हुआ, कैलेंडर आ गया। अब इनको जल्दी जल्दी एक एक करके देखते रहेंगे, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर अब एक काम करते हैं, पुराने वाला सारा डेटा हटा देते हैं और एक ही फॉर्म में जल्दी से इन सबको देखते जाते हैं। तो मैं क्या करूँगा, मैं मान लीजिए इनपुट दे रहा हूँ, टाइप क्या दे रहा हूँ, डेट, ठीक है। बोल रहा है नाम और आईडी भी दो, अभी के लिए हम नहीं दे रहे क्योंकि हम तो सिर्फ अलग अलग टाइप एक्सप्लोर करना चाहते हैं। तो यहाँ अगेन अगर मैं इसको प्रॉपर्ली कर रहा होता तो मेरे को ये डेट किस में लिखना चाहिए, लेबल में लिखना चाहिए, बट अभी मैं ऐसे ही लिख रहा हूँ ताकि समय बचे और यहाँ पर स्पेस जो है वो बहुत ज़्यादा यूज़ <clears throat> ना हो। तो देखिए मैंने यहाँ डेट लगा दिया, सेव कर दिया, यहाँ जाकर दोबारा से देखते हैं डेट में देखिए क्या आ गया, D D M M Y Y Y Y आ गया। अब इसमें बहुत सारे एट्रीब्यूट्स हैं, आप जाकर क्या कर सकते हैं। मान लीजिए मैं चाहता हूँ टाइप को इसको एक्सप्लोर करना, राइट, डेट टाइप को एक्सप्लोर करना, तो आप यहाँ जाकर देख सकते हैं अलग से इनपुट में जाइए, एम डी एन रेफरेंसेज में देखिए अलग अलग टाइप क्या होते हैं डेट के लिए, उसके बाद में क्या क्या अलग से एट्रीब्यूट पास कर सकता हूँ, ताकि मान लीजिए मेरे को डेट इस फॉर्म में कलेक्ट नहीं करनी, मैं तो चाहता हूँ मंथ पहले हो, डेट बाद में हो, वाई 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 सबसे एंड में हो। तो ये सब आप चेंजेस कर सकते हैं, बट आप यहाँ करेंगे देखिए सुंदर सा कैलेंडर खुल रहा है, सिर्फ एक डेट लिखने से ये सब कुछ हो रहा है। मैं कोई भी डेट सेलेक्ट करूंगा तो देखिए वो डेट यहाँ भरकर आ गई है। तो इस तरह से आप क्या कलेक्ट कर सकते हैं, डेट कलेक्ट कर सकते हैं। अगला देखते हैं, अगला क्या है, फाइल। अरे वाह, तो अगर मैं इनपुट टाइप फाइल कर दूं तो ये मेरे पास अच्छा सा फाइल पिकर जो है वो आ जाएगा। तो चलिए जल्दी से करके देखते हैं। अगर मैं इसको कर दूं फाइल और इनपुट करूं फ़ाइल। ठीक बात है, बस मैंने इतना ही लिखा। ये बहुत आ, आप इधर उधर कोर्स करते होंगे, बहुत सारी आपने चीज़ें देखी होंगी, ये सारी चीज़ें डिटेल में आपको कोई नहीं समझाएगा, है ना। तो चलिए फाइल देखते हैं। फाइल में क्या है, जैसी फाइल किया मैंने तो दिखाने लग गया नो फाइल चूजन। अभी मैंने क्या एक गड़बड़ कर दी, बी आर मैंने नहीं दिया, उसकी वजह से क्या हुआ, वो मेरा जो लेबल है वो सेम लाइन में चला गया था। देखिए अब जैसे मैंने बी आर दिया तो यहाँ गया फाइल चूज अ फाइल। अभी मैं जैसी चूज अ फाइल कर रहा हूँ, देखिए मेरे सिस्टम में एक बहुत प्यारा सा डायलॉग खुल गया है। मैं इसमें से कोई भी फाइल सेलेक्ट करके मान लीजिए डाउनलोड्स में मैं जाता हूँ, यहाँ ये मान लीजिए वॉकॉम का कोई एप्लीकेशन है, ये मैंने सेलेक्ट कर लिया, ये फाइल अब यहाँ पर सेलेक्ट हो गई है। जब आप सबमिट करेंगे तो इस फाइल का पूरा पाथ चला जाएगा। आप इस फाइल को अपलोड करना चाहते हैं, कुछ और करना चाहते हैं, वो सब आप यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे मैं रिफ्रेश करूँगा तो देखिए फिर से क्या हुआ, रीसेट हो गया और यहाँ पर एक स्टेटस दिखा रहा है कि भाई अभी तक आपने कोई फाइल चूज नहीं करी है। तो ये मेरा क्या हुआ, ये मेरा हुआ input type of file. Next type देखते हैं। नेक्स्ट टाइप क्या है, कलर। यानी मैं इसके साथ साथ कलर भी ले सकता हूँ जिसमें प्रॉपर कलर पिकर आ जाएगा। जनरली इसकी जरूरत कम पड़ती है, मैंने कभी ये देखा नहीं इनपुट में लेते हुए, बट मान लीजिए आप कोई टी शर्ट की वेबसाइट बना रहे हैं, कोई कपड़े की वेबसाइट बना रहे हैं, आप बोल रहे हैं भाई आप जो कलर दोगे मैं पेंट कर दूंगा, है ना। या आजकल तो स्कूटर मोटरसाइकिल में भी ऐसा होता है कि आप कस्टम कलर दोगे तो कंपनी वो पेंट करके दे देती है। तो मान लीजिए मेरे को यहाँ पर कलर पिकर करना है, इस बार मैं बी आर लगाना भूलूंगा नहीं, सीधे मैं क्या करता हूँ, कलर, कलर दीजिए। इनपुट टाइप क्या होगा, इनपुट होगा, इसमें क्या टाइप दूंगा, कलर दूंगा, ठीक है। इसको सेव किया, जल्दी से जाके देखते हैं। देखिए अब यहाँ कलर आ गया, बाई डिफॉल्ट क्या सेलेक्टेड है, ब्लैक। मान लीजिए ब्लैक को देखते हैं थोड़ा बड़ा दिख रहा है, इसको थोड़ा सा क्या कर लेते हैं, ढाई सौ परसेंट पर भी मैंने लगाया हुआ है, छोटा कर लेते हैं ताकि कलर पिकर थोड़ा सा ठीक से दिखे। कलर पिकर आ गया। अब देखिए आप चाहें तो यहाँ डायरेक्ट आर जी बी दे सकते हैं, अगर मेरे को पता नहीं आपको ये ठीक से इस, इसमें क्लैरिटी है या नहीं, बट अगर देखिए हम यहाँ से कलर कोई भी चेंज करें, यहाँ से मैंने ये चेंज कर लिया, अब मेरे को ये ग्रीन पसंद आ रहा है, मैंने मान लीजिए ये ग्रीन सेलेक्ट कर लिया, मेरे को ये ब्लू पसंद आ रहा है, मैंने ब्लू सेलेक्ट कर लिया, रेड पसंद आ रहा है, मैंने रेड सेलेक्ट कर लिया। अब इस कलर का एक कलर कोड देखिए, मैं जैसे ही कोई भी कलर सेलेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ इसका आरजीबी कलर कोड अपने आप यहाँ पर दिखा रहा है। तो इसकी आरजीबी वैल्यूज जो है मेरे फॉर्म को सबमिट करते हुए वहाँ पर ले जाएगा। मैं चाहूँ तो पिक भी कर सकता हूँ, मैं कहता हूँ यार यहाँ से नहीं, मेरे को तो एक्चुअली ये वाला कलर चाहिए। ये देखिए अलग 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 पिक्सल दिखा रहा है, है ना। मैं बोलता हूँ यार ये जो गियर वाला मेरे को पिक्सल दिख रहा है, मेरे को तो इसका ये पिक्सल चाहिए। अब मैंने जैसे ही सेलेक्ट किया तो क्या हुआ, इसके वाला कलर कोड इसने पिक कर लिया और ये यहाँ पर आ गया। ठीक बात है, उसको वापस कर लेते हैं बड़ा जैसा ही था। अभी आ जाते हैं वापस, कलर हमको समझ आ गया, यानी जैसे ही हम यहाँ पर फाइल इनपुट टाइप कलर देंगे तो कलर यहाँ पर ऐसे दिखाने लगेगा। नेक्स्ट क्या हम देख सकते हैं, रेंज। अब रेंज देखिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। रेंज में हम क्या कर रहे हैं, मान लीजिए आपको अगेन जैसे मैं अभी पहले अपनी मार्क्स की बता रहा था, राइट, अपने हमने जब सी जावा और ये सब लिखा था, सी सी प्लस प्लस लिखा था, तो उसमें क्या बता रहे थे, रेंज बता रहे थे कि भाई हमको क्या चाहिए। मान लीजिए आप कहीं पे आपने देखा होगा बहुत बार कपड़ों कपड़े खरीदने की वेबसाइट पे या इवन अमेजॉन वगैरह पे जब आप कोई चीज़ फिल्टर करते हैं तो वहाँ रेंज आती है कि भाई अपना प्राइस रेंज बता दीजिए हमको कैसे सेलेक्ट करना है। तो वो सब टूल्स आप कैसे बनाएंगे, वो सब बनाएंगे आप रेंज से। तो आके चलो इसमें जल्दी से करते हैं, एक और बी आर टैग लगाते हैं। इस बार लिखते हैं सपोज इसको हम प्राइस रेंज ही कर देते हैं, है ना। मैं बोलता हूँ प्राइस रेंज इनपुट।
टाइप क्या हो गया, रेंज। और नेम, नेम और आईडी को हम क्या कर देते हैं, नेम और आईडी को हटा देते हैं फिलहाल के लिए। जब एक्चुअल होगा तो ऑब्वियसली हम नेम वैल्यू आईडी सब कुछ डिफाइन कर रहे होंगे, बट अभी हम जल्दी जल्दी देख रहे हैं, है ना। अब देखिए रेंज आ गया, ये बीच में अपने आप सेलेक्ट हो रहा है, बट यहाँ पर एक्चुअली अभी कुछ दिख नहीं रहा है। इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो हम रेंज के अंदर डिफाइन कर सकते हैं, यानी आप मान लीजिए इसका स्टार्टिंग वैल्यू डिफाइन कर सकते हैं, एंडिंग वैल्यू डिफाइन कर सकते हैं। जब आप किसी भी चीज़ के डीप में जाएंगे, डॉक्यूमेंटेशन पढ़िए जाकर, एमडीएन पर देखिए इसको कैसे यूज़ करना है, तो आप देख पाएंगे कि इसमें और क्या एट्रीब्यूट्स हम पास करके वो सब कर सकते हैं। बट अगेन अभी के लिए मैं इन सबका सिर्फ आपको इंट्रोडक्शन देना की, देने की कोशिश कर रहा हूँ, इसलिए इसको बहुत डीप में नहीं देखेंगे, बट आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये सब आपको बनाने की जरूरत नहीं है कस्टम, ये सब by default H T M L five बना के देता है, आपका ब्राउजर आपको रेंडर करके देता है, आपको बस लिखना है टाइप रेंज और आपको एक रेंज जो है यहाँ पर मिल जाएगी। ये हो गया मेरा रेंज। इसके बाद क्या देखते हैं, बटन। बटन हम सबमिट बटन ऑलरेडी एक देख चुके हैं, बट ये क्या है, एक कस्टम बटन है, यानी हम कुछ और बटन अगर मान लीजिए देना चाहें तो वो भी यहाँ पर दे सकते हैं। चलिए बटन एक लगा के देखते हैं। मैं बोल रहा हूँ भाई पोक मी, है ना, एक बटन है कि भाई उंगली कर सकते हैं आप इस बटन में। तो मैंने क्या बोला, इसको बोल दिया इनपुट, टाइप बोल दिया बटन। अब मैं वैल्यू डिफाइन करूँ या ना करूँ, देखिए अगर मैं वैल्यू डिफाइन करूँगा, बटन की वैल्यू जनरली इसलिए डिफाइन करनी होती है क्योंकि इन सब की वैल्यू तो यूजर दे देगा, डेट एंटर करेगा, फाइल एंटर करेगा, कलर एंटर करेगा, प्राइस एंटर करेगा, बट बटन में तो सिर्फ बटन क्लिक करेगा तो वैल्यू तो दे नहीं रहा है। तो यहाँ वैल्यू हमको पास करनी पड़ती है ताकि जब भी बटन क्लिक हो तो वो ये वैल्यू लेकर जाएगी, भाई ये बटन भी क्लिक हुआ था। तो वैल्यू मैं मान लीजिए क्या दे देता हूँ, पोक्ड, है ना, ये मेरी वैल्यू हो गई। मैंने इसको सेव किया, अंदर जाके मैंने देखा तो देखिए पोक्ड नाम का यहाँ पर बटन आ गया जिसका नाम भी इसने पोक्ड रख दिया। जब मैं इसको क्लिक करूंगा, जब वैल्यू जाएगी तो भी यही जाएगी। जनरली ऑल्दो बटन की वैल्यू लोग लेकर नहीं जाते हैं, बटन पे जनरली क्या होता है, क्लिक लिसनर नाम की एक चीज़ होती है जो हम एक्चुअल लैंग्वेज या एक्चुअल कोडिंग पढ़ेंगे तब देखेंगे। तो उसमें क्या होता है, आप ये बोलते हैं यार बटन क्लिक होते ही ऐसा होना चाहिए, है ना। तो उसके अंदर आप कुछ कोड लिख सकते हो और उससे कुछ कुछ अलग अलग अगर आप अगर आप फीचर परफॉर्म करना चाह रहे हो, कोई फंक्शन परफॉर्म करना चाह रहे हो तो वो आप कर सकते हो। तो ये मेरा क्या हुआ, ये मेरा हुआ बटन। सबमिट हम ऑलरेडी देख चुके हैं स्टार्टिंग में जब हमने फॉर्म सबमिट देखा था। सबमिट को यहाँ क्विकली एक बार लगा के देख लेते हैं कि भैया मेरे को ये सारी की सारी वैल्यूज जो है वो सबमिट करनी है। तो वैसे यहाँ सबमिट अलग से लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि बटन के ऊपर भी आएगा। तो मैं क्या बोलता हूँ, इनपुट, है ना, टाइप में क्या कर देता हूँ, बटन की जगह सबमिट। तो आप ये मान सकते हैं कि submit is a special type of button, है ना, वो है तो बटन ही बट थोड़ा सा स्पेशल है। क्यों? क्योंकि वो पूरे के पूरे फॉर्म को सबमिट करने वाला है। सबमिट में कोई वैल्यू देने की जरूरत नहीं है। मैंने इसको सेव कर दिया, आया देखिए सबमिट सबमिट आ गया, बट फिर से मैं क्या भूल गया, बी आर देना भूल गया था कि ये नेक्स्ट लाइन में आए। ये बटन आ गया। अब देखिए जैसे मैंने क्लिक किया, मैंने फॉर्म का ऑलरेडी डिफाइन क्या कर दिया था कि स्लैश कॉन्टैक्ट मी पे सबमिट करना। ये देखिए आप भूल गए होगे फॉर्म में एक्शन मैंने क्या दिखाया था कि स्लैश कॉन्टैक्ट मी पे सबमिट कर देना। अब मैं जैसे यहाँ पर आकर सबमिट दबा रहा हूँ तो ये क्या बोल रहा है, can not get contact me. वो कह रहा है भैया ये एड्रेस तो मेरे को मिल ही नहीं रहा आपके सर्वर पे, क्योंकि हमने डिफाइन तो किया नहीं है। तो जब पहले हम सबमिट दबा रहे थे तब क्यों नहीं आ रहा था, क्योंकि तब हमने एक नेम नाम का फील्ड डिफाइन किया हुआ था जो कि कंपलसरी था। तो फॉर्म एक्चुअली सबमिट नहीं हो रहा था। html बोल रहा था भैया कंपलसरी रिक्वायर्ड फील्ड है जो कि भरा नहीं गया है, तो मैं फॉर्म सबमिट नहीं कर रहा हूँ। अभी हमने, हमने, हमने इनमें से किसी को भी रिक्वायर्ड मार्क नहीं किया है। मैं सबमिट दबाया तो इसने सबमिट करने की कोशिश की, बट ये बोल रहा है भैया यूआरएल मिसिंग है, मेरे को यूआरएल नहीं मिला। तो ये हमने देख लिया कि एक्चुअली सबमिट भी काम करता है और सबमिट कैसे काम करता है।
अब देखते हैं ये दो तीन थोड़े से इंपॉर्टेंट हैं जो जनरली हम यूज़ करते हैं, जैसे कि रेडियो बटन है ना, चेक बॉक्सेस। अब इनको एक बार देखेंगे। तो पहले रेडियो बटन को यहाँ पर समझते हैं। देखिए रेडियो बटन यहाँ पर डिफाइन हमने कैसे किया है। रेडियो बटन जनरली कब होता है? रेडियो बटन का मतलब होता है जैसे आपके एग्जाम में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाते हैं ना, उसमें क्या होता है कि भाई चार ऑप्शन है बट सही एक ही होगा। मैं मल्टीपल जो करेक्ट वाला है उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, उस केस में शायद चेक बॉक्सेस हम यूज़ करेंगे, बट जहाँ पर आपको सब में से एक सेलेक्ट करना है, मान लीजिए जेंडर पूछा जा रहा है तो जेंडर में आप दे रहे हैं मेल, फीमेल या अदर, आप तीनों में से एक ही सेलेक्ट कर सकते हैं। आप ये नहीं बोल सकते भाई मैं मेल भी हूँ या फीमेल भी हूँ, है ना। तो इसलिए ऐसी जहाँ भी चीज़ हो जहाँ पर आपको, या मान लीजिए दो गिफ्ट हैं, दो गिफ्ट में से एक गिफ्ट आपको चूज करना है, अगर इस टाइप की कोई भी बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं जहाँ पर सिंगल चॉइस हो, आपको सिंगल चॉइस लेना चाह रहे हो तो आप क्या कर सकते हैं उस केस में रेडियो बटन दे सकते हैं। इसका थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे कि रेडियो बटन हमको डिफाइन कैसे करना है। अभी लेवल छोड़ दीजिए आप, सबसे पहले क्या देखिए, इनपुट देखिए। तो मैंने इनपुट डिफाइन किया, टाइप क्या दिया, रेडियो, आईडी दिया, नेम दिया और वैल्यू दिया। वैल्यू क्या है जो यहाँ पर दिख रहा है, देखिए मेल इतना बड़ा करके दिख रहा है, नहीं ये तो सॉरी वो है, वैल्यू वो होगा जो इसको क्लिक करके फॉर्म में जाएगा। मान लीजिए अगर मैंने मेल सेलेक्ट किया है और सबमिट किया तो वैल्यू क्या सबमिट होगा, ये वाला वैल्यू सबमिट होगा, मेल सबमिट होगा। नेम क्या है, जेंडर। देखिए जब मैं नेम सबके सेम दूंगा, यानी मैंने जब मेल डिफाइन किया, फीमेल डिफाइन किया और अदर डिफाइन किया, तीनों में नाम सेम दिया, क्योंकि मैं बोल रहा हूँ इन तीनों में से एक ही सेलेक्ट हो सकता है, तो नाम तो हमेशा जेंडर रहेगा, वैल्यू या तो मेल होगी या फीमेल होगी या अदर होगी, ये तीनों वैल्यू हो सकते हैं। इससे फॉर्म को ये पता चलता है कि इन तीनों में से सिर्फ एक ही सेलेक्ट हमेशा होना चाहिए। चलिए एक बार इसको चल के फंक्शनिंग इसकी जल्दी से देखते हैं ताकि हमको ठीक से ये समझ आए। तो मैं सबसे पहले पहला इनपुट डिफाइन करता हूँ। इनपुट मैंने टाइप क्या दिया, मैंने टाइप दिया रेडियो, नेम दिया, मान लीजिए यहाँ पर दे देते हैं जेंडर, है ना, नेम दिया जेंडर और वैल्यू दिया मेल। ठीक है, अभी मैं कोई लेबल डिफाइन नहीं कर रहा हूँ, कुछ और डिफाइन नहीं कर रहा हूँ। अभी हम क्या करते हैं, ये तीन टाइप के डिफाइन कर लेते हैं। बाकी और क्या मेरे को चेंज करना और कुछ चेंज नहीं करना, ये फीमेल हुआ, ये अदर हुआ। एक बार देखते हैं दिखता कैसा। मैंने देखा ये तो सिर्फ तीनों बटन एक के बाद एक बटन दिख गया, यानी मैं मेल सेलेक्ट कर रहा हूँ, फीमेल कर रहा हूँ, अदर कर रहा हूँ। देखिए जैसे ही मैं दूसरा सेलेक्ट कर रहा हूँ, पहला अनसेलेक्ट हो जा रहा है अपने आप। एक बार मैं वापस जाके देखता हूँ, काम करते हैं, इसको जेंडर वन, इसको जेंडर टू कर देते हैं, यानी मैं नाम ही अलग अलग कर दे रहा हूँ। देखिए क्या होगा, मैंने पहला सेलेक्ट किया, फिर दूसरा सेलेक्ट किया, ये भी सेलेक्ट हो गया, फिर तीसरा सेलेक्ट किया, ये भी सेलेक्ट हो गया। ये क्या हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है क्योंकि आपने फॉर्म को ये बताया ही नहीं कि इन सब में से एक वैल्यू जाएगी। यानी जब मैं नाम डिफाइन कर रहा था सबके, तो मैंने कहा ये जेंडर है तो वो जेंडर की वैल्यू मान के चल रहा है, मेल हो सकती है या नल हो सकती है, ऐसे ही जेंडर वन की भी वैल्यू ऐसी हो सकती है, जेंडर टू की वैल्यू ऐसी हो सकती है। जब मैं यहाँ पर तीनों को जेंडर डिफाइन करता हूँ तो उससे फॉर्म को ये समझ आता है कि भाई ये तीनों रेडियो बटन एक ग्रुप का पार्ट है, ये एक रेडियो बटन का ग्रुप है और इसमें से एक ही वैल्यू सेलेक्ट हो सकती है, क्योंकि मैं फाइनल नेम तो मेरे को एक ही लेके जाना है। जब मैं वैल्यू लेके जाऊंगा तो मेरे को बताना पड़ेगा जेंडर के लिए क्या सेलेक्ट हुआ, नेम क्या है, नेम की है, वैल्यू क्या है, वैल्यू है, तो एक की वैल्यू है, तो जेंडर अगर मेरे को दिखाना है तो जेंडर में तीनों में से एक ही सिलेक्ट हो सकता है। तो जैसे ही मैं इनका नाम सेम करूंगा, अब आके क्लिक करूंगा तो देखिए तीनों में से सिर्फ एक ही सिलेक्ट हो रहा है। अब हमारा वैल्यू का गेम तो क्लियर हो गया, ये सेलेक्ट कर रहा हूँ तो मेल जा रहा है, ये कर रहा हूँ तो फीमेल जा रहा है, ये कर रहा हूँ तो अदर जा रहा है। पर भाई यूजर को तो कुछ नहीं दिखा, यूजर को तो समझ ही नहीं आया कि आपने कैसे डिफाइन किया, ठीक बात है। तो उसके लिए क्या करते हैं, हम यहाँ पर मान लीजिए लेबल डिफाइन कर देते हैं। मैंने लेबल दिया, अभी फॉर जो है वो नहीं देते, मैं तो सीधे लेबल डिफाइन करता हूँ। लेबल क्या डिफाइन करता हूँ, मेल, ठीक है। इसी तरह से हम यहाँ पर तीन मान लीजिए लेबल हम यहाँ पर डिफाइन सॉरी गड़बड़ हो गया। हम यहाँ पर जो लेबल हैं ये ठीक से डिफाइन कर लेते हैं। ये मेरा लेबल हुआ, ये फीमेल के लिए, इसको कर देते हैं फीमेल, इसको कर देते हैं अदर। देखिए एक चीज़ मैं मिस कर गया हूँ जो मैं हमेशा मिस करता हूँ, आप बताइए, इतने मैं पेज पे पहुँच रहा हूँ क्या है। ओह, पहली बात तो स्पेलिंग मैंने गलत कर दी। तो ये देखिए मेल फीमेल अदर, अभी ये सिंगल रो में आ रहे हैं। ऐसा भी आप कर सकते हैं, जनरली जब मल्टीपल चॉइस होते हैं तो आप सिंगल रो में ही दिखाते हैं, आप चाहें इनको अलग अलग रो में दिखाना है तो उसमें भी हम यहाँ क्या ऐड कर सकते हैं, बी आर टैग्स हर इनपुट के बाद ऐड कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए वापस आया, अब मेल फीमेल अदर में से सिर्फ एक ही सेलेक्ट हो पा रहा है। मैंने लेबल ठीक से सेलेक्ट कर लिया है ना। अब देखिए जो हमने पहले लेबल के टाइम पे बात की थी कि आप लेबल क्या कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं किसी डॉट से। अभी देखिए क्या हो रहा है, कई बार ऐसा होता है आप यहाँ क्लिक नहीं करते हो, आप बोलते हो अच्छा फीमेल, आपने फीमेल पे क्लिक किया, देखिए यहाँ भी कुछ नहीं हो रहा है, है ना, क्योंकि फॉर्म को ये नहीं पता कि ये लेबल और ये इनपुट आपस में कनेक्टेड है। तो हमने क्या कहा था, अगर आप इनपुट में आईडी डिफाइन करें और लेबल में उसको फॉर करके डिफाइन कर दें तो वो इनपुट और लेबल आपस में कनेक्ट हो जाते हैं। तो चलिए करते हैं। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर इसकी आईडी डिफाइन करता हूँ। आईडी इसकी क्या होगी, इसकी आईडी होगी मेल, है ना, मान लीजिए। इसी तरह से इसकी आईडी क्या होगी, इसकी आईडी होगी फीमेल, है ना, और अगले की आईडी क्या होगी, अदर। मैंने आईडी डिफाइन कर दी। अब मैं सेम चीज़ लेबल में डिफाइन कर रहा हूँ, यानी मैं ये बोल रहा हूँ ये लेबल भाई किसके लिए है, ये लेबल जिसकी आईडी मेल है उसके लिए है। ये दूसरे वाला लेबल किसके लिए है, ये लेबल उसके लिए है जिसकी आईडी फीमेल है। अभी मान लीजिए अदर की बाद में ऐड करते हैं ताकि आपको डिफरेंस भी मैं दिखा सकूँ। वापस आते हैं, पेज रीलोड हो गया है। अब देखिए मैं अगर यहाँ क्लिक कर रहा हूँ तो चल रहा है, बट अगर मैं मेल पे भी क्लिक करूंगा तो भी चल रहा है। ये समझ रहा है कि भाई ये लेबल इसी रेडियो बटन के लिए है, तो आप लेबल पे क्लिक करेंगे, मैंने मेल पे क्लिक किया तो चला, फीमेल पे क्लिक किया तो भी चला, अदर पे क्लिक किया तो नहीं चला। क्यों? अदर के लेबल में मैंने अभी भी फॉर डिफाइन नहीं किया है। मैं यहाँ भी डिफाइन कर देता हूँ, मान लीजिए कि भाई फॉर किसके लिए है ये, जिसकी आईडी अदर है उसके लिए है। तो अब मैं आकर देखिए मैं अदर पे क्लिक करता हूँ तो ये भी चलना शुरू हो गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये आपने समझी रेडियो बटन के केस में कि कैसे मैं लेबल को उस एक्चुअल इनपुट से कनेक्ट करके उसी का पार्ट बना सकता हूँ और मेल फीमेल और अदर पे भी क्लिक करके सब कुछ मस्त एकदम बढ़िया चल रहा है, है ना। तो ये हो गया मेरे लेबल की कहानी। इनपुट आपको रेडियो बटन लगाने आ गए, उसमें नेम डिफाइन करके इनकी ग्रुपिंग कैसे करेंगे और वैल्यू डिफाइन करके इनको इनकी एक्चुअल वैल्यू कैसे जाएगी फॉर्म के अंदर। वापस आते हैं, रेडियो बटन हम अब अच्छे से समझ चुके हैं, है ना। रेडियो बटन का हमने लेबल समझ लिया, इनपुट समझ लिया, वैल्यू समझ लिया, आईडी समझ लिया, नाम समझ लिया, सबके सिग्निफिकेंस हम टाइप समझ लिया, सबके सिग्निफिकेंस हम समझ चुके हैं। अब देखते हैं अगला जो कि है चेकबॉक्स। अब अगर आपको रेडियो बटन समझ आ गया है तो चेकबॉक्स काफी हद तक सिमिलर है। यहाँ पर देखिए क्या होगा, चेकबॉक्स का मतलब होता है आप मल्टीपल चीजें एक, एक ही वैल्यू की जब मल्टीपल वैल्यूज हो सकती हैं, एक ही नाम के लिए जब मल्टीपल वैल्यूज जा सकती हैं। जैसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो वो वाले आते हैं जहाँ मल्टीपल करेक्ट हो सकते हैं ना, तो वहां पर क्या है, नाम चाहे एक है, वैल्यू मल्टीपल हो सकती है, यानी वैल्यू कॉमा सेपरेटेड होंगी। तो सब कुछ अगर सेम रहे और मैं क्या करूं, बस टाइप को चेकबॉक्स कर दूं। देखिए हम क्या बोल रहे हैं भाई, आपको क्या खाना है, एप्पल खाना है, बनाना खाना है, चेरी खाना है, बट आप ये बोल सकते हैं भाई मेरे को एप्पल भी खाना है और बनाना भी खाना है, है ना। तो मान लीजिए इसको हम क्या करते हैं, अपने वापस अपने कॉन्टेक्स्ट में ले आते हैं। इसमें मान लीजिए हम देखते हैं आपको कौन कौन सी लैंग्वेजेस भाई आती हैं। तो इसको क्लियर करके एक बार दोबारा से शुरू करते हैं।
क्योंकि काफ़ी थोड़ा सा कम्बरसम हो जाएगा, चेंजेस ज़्यादा करने पड़ेंगे, तो अपने आप हम शुरुआत से ही स्टार्ट कर लेंगे। तो हम क्या करते हैं, हम मान लीजिए इसके अंदर डिफाइन कर रहे हैं इनपुट, तो मैंने इनपुट डिफाइन किया, अब मैं टाइप कर दे रहा हूँ चेक बॉक्स, ठीक बात है। मैंने इनपुट चेक बॉक्स डिफाइन किया, इसको सेव करता हूँ, जाके देखता हूँ कि मैंने रिफ्रेश किया, कंटेंट पे अटका हुआ है, एक सेकंड दीजिएगा, इसका नाम अभी, अच्छा मैं मैं एक्चुअली रेडियो में चेंज कराया, मेरे को चेंज करना कहाँ था, इंडेक्स वाले में चेंज करना था, कि यही यहाँ पर गड़बड़ हो गई थी, इसलिए मेरा जो आउटपुट है वो वहाँ पर नहीं दिख रहा। देखिए हम इसको क्या करते हैं, जल्दी से चेंज करते हैं, एक नया इनपुट डिफाइन करते हैं। यहाँ पर क्या इनपुट टाइप मेरा क्या था इस बार, चेक बॉक्स, है ना। नेम आईडी ब्लैंक छोड़ देते हैं, अभी हम डिफाइन नहीं कर रहे हैं। यहाँ के देखिए एक चेक बॉक्स मेरा बनकर आ गया है, बहुत अच्छे। अब हमको क्या करना है, चेक बॉक्स मेरा आ गया, अब मान लीजिए हम लैंग्वेजेस डिफाइन कर रहे हैं, है ना, तो मैं इसका नाम डिफाइन कर देता हूँ सी, है ना। ये मेरी सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसकी आईडी भी सी दे देते हैं, दे देते हैं और नाम भी इसका सी दे देते हैं। पर इसके लिए अब मेरे को क्या करना पड़ेगा, एक्चुअली लेबल भी डिफाइन करना पड़ेगा, क्योंकि यूजर को तो दिख नहीं रहा है, है ना। अब ये मल्टीपल चॉइस का क्यों हो सकता है, हो सकता है भाई मेरे को सी भी आती हो, जावा भी आती हो, पाइथन भी आती हो, है ना। तो हम इनकी नाम और आईडी क्या कर देते हैं, जावा और पाइथन कर देते हैं। सॉरी नेम एक्चुअली ये नहीं होगा, नेम क्या होगा, नेम होगा लैंग्वेजेस। देखिए मैं यहाँ गड़बड़ कर रहा था, यानी लैंग मान लो इसको मैं लिख देता हूँ कि भाई कौन कौन सी लैंग्वेजेस आपको आती है, तो इसका सिंगल फील्ड बनेगा, और अगर आपने एक चेक किया है तो वैल्यू सी जाएगी, आपने सी जावा सेलेक्ट कर लिया तो सी कॉमा जावा इसकी वैल्यू चली जाएगी, पाइथन भी सेलेक्ट कर लिया C comma Java comma Python इसकी वैल्यू चली जाएगी। तो मैं बोल रहा हूँ भाई चेकबॉक्स एक ही टाइप का है, यानी लैंग्वेज में पूछ रहा हूँ आपको कौन कौन सी आती है, बट आप सेलेक्ट जो है वो मल्टीपल कर सकते हो। अभी यहाँ वैल्यू तो दिख नहीं रही क्योंकि हमने लेबल नहीं दिया है। तो देखिए मैं एक चेक कर सकता हूँ, फिर दो चेक कर सकता हूँ, तीन चेक कर सकता हूँ, चेक अनचेक मैं किसी को भी यहाँ पर कर सकता हूँ। जल्दी से इसके लेबल भी डिफाइन कर लेते हैं ना। अब मैं लेबल जब डिफाइन करूँगा तो फॉर किसके लिए कर रहे हो, आईडी सी के लिए कर रहे हो, लेबल क्या है, सी है, बहुत अच्छी बात है। देखिए यहाँ पर क्या कर देते हैं, बी आर भी ऐड कर देते हैं। अगला फिर मेरे को लेबल ऐड करना है, इसके लिए लेबल ये फॉर किसके लिए है, ये जिसकी आईडी जावा है उसके लिए है, और लेबल क्या है एक्चुअल, लेबल भी जावा है, इसको भी हम ब्रेक कर देते हैं। एक चीज़ जो मैं अभी यहाँ पर मिस कर गया वो ये कर गया कि मैंने अभी वैल्यू इनकी डिफाइन नहीं की। मैं फिर से लेबल करता हूँ फॉर पाइथन, है ना, मैंने सिर्फ आईडी डिफाइन की, वैल्यू डिफाइन नहीं की। पाइथन क्या होगा, ये भी होगा पाइथन। ये हो गया। मैं यहाँ आया, अभी देखिए सी जावा, अच्छा एक लाइन ब्रेक मैं यहाँ पर लेबल के बाद दे दिया गलती से, बट देना कहाँ चाहिए था, देना चाहिए था लैंग्वेज के बाद। देखिए यहाँ क्या हो गया, सी जावा पाइथन आ गए मेरे, एकदम बढ़िया सुंदर, है ना। और ये मैं इनको डिफाइन कर पा रहा हूँ, कर पा रहा हूँ, बट एक्चुअली वैल्यू नहीं जाएगी क्योंकि वैल्यू मैंने डिफाइन नहीं की है। तो यहाँ वैल्यू भी डिफाइन कर देते हैं। वैल्यू क्या होगी, इसकी वैल्यू होगी सी, है ना, इसको कॉपी कर लेते हैं। जावा वाले की वैल्यू होगी जावा, आवा कर दिया मैंने, और लास्ट वाले की वैल्यू क्या होगी, पाइथन।
ठीक बात है। तो मैंने सी जावा पाइथन यहाँ पर डिफाइन कर दिए हैं, तो ये आपको थोड़ा सा दिख नहीं रहा है, इसको थोड़ा सा और स्क्रॉल करके दिखाता हूँ। देखिए सी जावा पाइथन मैंने वैल्यूज़ जो है वो डिफाइन कर दी हैं। यहाँ पर आके देखेंगे तो सी जावा पाइथन एकदम मस्त चल रहे हैं। और क्योंकि मैंने फॉर भी डिफाइन कर दिया है तो मैं जावा पे भी अगर क्लिक कर रहा हूँ तो देखिए क्या हो रहा है, मैं चेक अनचेक के लिए मेरे को उस पर क्लिक करने की जरूरत नहीं है, मैं डायरेक्टली क्या कर पा रहा हूँ, टेक्स्ट पे क्लिक करके भी कर पा रहा हूँ। देखिए अलाइन नहीं दिख रहा है, है ना। तो एक्सरसाइज में हम आपको देंगे कि आप एक फॉर्म तो बनाइए, चेक बॉक्सेस तो बनाइए, बट इनको एक टेबल के अंदर डाल दीजिए बिना बॉर्डर के। ये पहला कॉलम हो, ये दूसरा कॉलम हो, तो देखिए सब अलाइन होकर कितने प्यारे दिखेंगे। एक अच्छा आइडिया है, एक्सरसाइज में इसको डालेंगे, वो आप करके देखिएगा। ठीक बात है। तो आप जो है चेक बॉक्सेस यहाँ पर समझ गए कि आपको चेक बॉक्सेस जो है वो कैसे बनाने हैं। चलते हैं अगले फील्ड की तरफ। अगला इनपुट टाइप हमारा क्या है दोस्तों, अगला इनपुट टाइप हमारा है सेलेक्ट। सेलेक्ट का क्या मतलब है, देखिए बहुत बार ऐसा होता है जब आप यूआई यूज़ करते हैं तो आपको क्या बोलते हैं, फील्ड में क्या होता है, जैसे ही आप सेलेक्ट करते हैं तो क्या मिलता है, एक ड्रॉप डाउन ऐसे खुल जाता है, ड्रॉप डाउन में से आपको कुछ सेलेक्ट करना पड़ता है। तो ये कब यूज़ करना है, देखिए ये वहाँ यूज़ करना होता है जनरली जहाँ या रेडियो बटन यूज़ करते हैं बट ऑप्शंस बहुत सारे हैं। जैसे मान लीजिए आपको कंट्री का लिस्ट सेलेक्ट करना है, अब 200 कंट्री हैं, अगर आप उसमें पूरा रेडियो बटन लगा देंगे तो बंदा कितना तो आपका पेज भर जाएगा और कहाँ तक आप उसको देखेंगे, बंदा भी कहाँ तक जाके उसको देखेगा। तो इसलिए उन केसेस में हम क्या करते हैं, उन केसेस में हम एक ड्रॉप डाउन देते हैं जो जैसे कि सेलेक्ट से निकलता है, है ना। और वो ड्रॉप डाउन में क्या होता है, ऑप्शन होते हैं, वो कोई भी एक ऑप्शन वहाँ से चूज कर सकता है। इसके लिए भी देखिए हमने क्या लिखा है, लेबल लिखा है। इसके लिए जो टैग है उसका क्या नाम है, सेलेक्ट है। सेलेक्ट के अंदर हम क्या देते हैं, ऑप्शन देते हैं। जैसे हमने देखा लिस्ट में, फॉर्म में, इन सब में क्या होता है, एक पहले मेन टैग होता है, उसके अंदर आप उसके वैल्यूज दे सकते हैं। जैसे हमने लिस्ट में देखा या, या हमने टेबल में देखा, इसी तरह से क्या है, मेन टैग यहाँ है सेलेक्ट, जिसमें आप आईडी या नेम देते हैं, और उसके बाद ऑप्शन में आप वैल्यू देंगे और उसका ये ये मान लीजिए लेबल है जो आप लेबल डिफाइन करते रहेंगे, वैल्यू देंगे, लेबल देंगे, वैल्यू देंगे, लेबल देंगे। तो चलिए जल्दी से इसको चला के देखते हैं। फॉर्म में हम क्या करते हैं, हम बनाते हैं कंट्री सिलेक्शन, ठीक है। या मान लीजिए अगर आप अपना रेज्यूमे बना रहे हैं और वहाँ आप कॉन्टैक्टस बना रहे हैं तो वहाँ के लिए क्या आइडिया हो सकता है कि कोई आपको जॉब के लिए रीच आउट कर रहा है तो जॉब का लोकेशन क्या है, मान लीजिए वो सिटी डाल सकता है कि क्या जॉब का लोकेशन है। तो यहाँ मान लीजिए फॉर्म में पहले हम क्या डालना शुरू करते हैं, एक सेलेक्ट बनाते हैं, है ना। सेलेक्ट में हमने नाम क्या दिया, मान लीजिए अभी हम क्या बना रहे हैं, कंट्री बना रहे हैं, इसका नाम भी कंट्री दे देते हैं और आईडी भी कंट्री हम दे देते हैं, ठीक है। नाम और कंट्री मैंने डिफाइन किया था, मेरे को क्या डिफाइन करना है, ऑप्शंस, ठीक है। अब मैंने पहला ऑप्शन डिफाइन किया, वैल्यू क्या है, पहला ऑप्शन तो भाई हमेशा हमारे लिए क्या होने वाला है, इंडिया होने वाला है, तो हमने मान लीजिए इंडिया कर दिया, ठीक है। उसके बाद आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो उसके बाद जॉब कहाँ ढूंढ रहे हैं, मान लीजिए यूएस में ढूंढ रहे हैं। मैंने क्या कर दिया, इसको इंडिया हो सकता है, यूएस हो सकता है, है ना। जैसे फेसबुक में अगर आप में से किसी का PLACEMENT होगा, फेसबुक का PLACEMENT कहाँ होता है, लंदन में होता है, तो मान लीजिए उसके लिए क्या लिख देते हैं, यूके लिख देते हैं। और एक लास्ट ऑप्शन क्या दे देते हैं कि भाई अगर आप इनमें से कहीं नहीं हैं तो प्लीज़ बता दीजिए आप कहाँ हमको जॉब दे रहे हैं, तो मान लीजिए इसको अदर कर देते हैं। तो ये मैंने क्या किया, ये मैंने चार ऑप्शंस दे दिए। जल्दी से चल के देखते हैं कैसे दिख रहा है। देखिए जो पहला ऑप्शन है वो बाय डिफॉल्ट सेलेक्टेड दिख रहा है, इंडिया सेलेक्ट किया तो इंडिया, यूएस, यूके या अदर में यहाँ पर सेलेक्ट कर सकता हूँ। जल्दी से इसके लिए एक और क्या डिफाइन कर लेते हैं, लेबल डिफाइन कर लेते हैं। हमने लेबल इसके लिए डिफाइन नहीं किया, फॉर किसके लिए है, ये कंट्री के लिए है, और यहाँ क्या लिख देते हैं, सेलेक्ट।
your country, ठीक बात है। यहाँ पर आप देखिए सेलेक्ट योर कंट्री आ रहा है, मैंने इसको सेलेक्ट किया तो मैं यूएस, यूके या अदर यहाँ पर सेलेक्ट कर सकता हूँ। इस केस में भी क्या होगा, नेम क्या जाएगा, कंट्री जाएगा, यानी जब वैल्यू जाएगी तो जाएगी कंट्री की वैल्यू क्या आई है, या तो इंडिया, यूएस, यूके या अदर, आप जो सेलेक्ट करेंगे वही वैल्यू यहाँ पर चली जाएगी। सेलेक्ट हमने देख लिया, लेबल कैसे दिखाना है, सेलेक्ट कैसे दिखाना है, ऑप्शन कैसे दिखाने हैं, कैसे सेलेक्ट होता है, कैसे इसके लिए लेबल हमको डिफाइन करना है। एक लास्ट इनपुट टाइप जो हमको देखना है वो हम क्या देखेंगे, टेक्स्ट एरिया। यानी हमने टेक्स्ट तो ऑलरेडी देख लिया था, बट क्या होता है कई बार अब ये इनपुट टाइप भी डिफरेंट है, इसमें टाइप नहीं है, है ना, ये पूरा का पूरा टैग ही डिफरेंट है, यानी टेक्स्ट एरिया टैग है। तो इस टेक्स्ट एरिया के लिए हम क्या, ये टेक्स्ट एरिया कब यूज होता है, जब मान लीजिए आपको ज़्यादा टेक्स्ट कलेक्ट करना है। मान लीजिए जैसे अगर मान लो रिज्यूमे की बात करें, कोई हो सकता है बोल रहा हो कि भाई जॉब डिस्क्रिप्शन दे दीजिए, या हम लोग अपना सीवी के, के साथ जैसे एक ऑब्जेक्टिव अटैच करते हैं, या कुछ और भी कुछ भी आपको लिखना है, है ना, तो वो अगर आपका टेक्स्ट थोड़ा सा ज़्यादा एक इनपुट टेक्स्ट बॉक्स में नहीं आएगा तो उसके लिए आप एक टेक्स्ट एरिया डिफाइन कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर टेक्स्ट एरिया कैसे डिफाइन किया हुआ है, टेक्स्ट एरिया इसने डिफाइन किया, पूरा का पूरा टैग है, टेक्स्ट एरिया डिफाइन किया, नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स डिफाइन किया, है ना। यानी मैंने बोला भाई इसकी, इसे बाय डिफॉल्ट कितने में दिखाना है, चार रो में दिखाना है और चालीस कॉलम में दिखाना है। उसका अभी देखिए यहाँ पर ये सिलेक्शन आता है, इसका बड़ा छोटा यूजर जो है वो कर सकता है अपने हिसाब से। तो ये सिर्फ डिफॉल्ट साइज है, यानी डिफॉल्ट साइज इतना होना चाहिए, उसके बाद यूजर इसको बड़ा छोटा कर सकता है। और अंदर जो है हम क्या देते हैं, डिफॉल्ट टेक्स्ट देते हैं। तो पर्पज क्या है टेक्स्ट एरिया का, use for multi line inputs in forms. तो इसमें एक रो प्रॉपर्टी होती है, कॉलम प्रॉपर्टी होती है, है ना, और इसमें ये हमेशा रिसाइजेबल होता है, ब्राउजर जो है इसको रिसाइजेबल बनाता है, यानी इसको कभी भी चेंज किया जा सकता है इसका साइज। तो जल्दी से बना के देखते हैं, है ना। मान लीजिए फॉर्म के अंदर ही मैं इसको बनाता हूँ टेक्स्ट एरिया, है ना, नाम हम इसका कुछ भी दे देते हैं, मान लीजिए स्टोरी इसका नाम है, हम यूजर से एक स्टोरी लिखवा रहे हैं, आईडी भी स्टोरी दे देते हैं, है ना। अब देखिए रोज और कॉलम्स इसने बाय डिफॉल्ट बोल दिया कि भाई मैं दस रो और तीस कॉलम दे रहा हूँ, जो कि बहुत ज़्यादा है। मान लीजिए रोज हम बोल देते हैं चार और कॉलम्स हम बोल देते हैं बीस, कि भाई बीस रो और चार कॉलम आप इसके बना दो। मैं जाके देखता हूँ, देखिए क्या हो रहा है, चार रो हैं, एक दो तीन चार। अब मैं एंटर दबाऊंगा तो उसके बाद देखिए क्या होगा, यहाँ पर मैं ये मेरे को रोकेगा नहीं कि आप चार ही रो दे सकते हैं। देखिए यहाँ इसने क्या दिया, ये बार दे दिया। और मैं चाहूँ तो उसका बड़ा छोटा भी पेज पे हमेशा कर सकता हूँ, ये रिसाइजेबल होता है। आप चाहें तो उसको बोल सकते हैं कि भाई ये रिसाइजेबल नहीं होना चाहिए, उसके लिए आप एट्रीब्यूट पास कर सकते हैं, but basically by default resizable होता है। आप रिफ्रेश करेंगे तो जो आपका बाय डिफॉल्ट साइज था वो उसमें आ जाएगा। तो यहाँ हम लिख सकते हैं दिस इज अ स्टोरी. अभी मैंने क्या किया था, यहाँ पर इसकी डिफॉल्ट वैल्यू पास नहीं करी थी, तो मान लीजिए यहाँ मैं डिफॉल्ट वैल्यू क्या देता हूँ, प्लीज राइट अ स्टोरी। ठीक है, मैंने इसकी डिफॉल्ट वैल्यू दे दी प्लीज़ राइट अ स्टोरी। यहाँ जैसी आया तो देखिए क्या डिफॉल्ट वैल्यू दिख रही है, प्लीज़ राइट अ स्टोरी। इसने क्या किया, इसने पूरा जो आप टेक्स्ट भी इससे पहले बचा हुआ है वो भी यहाँ पर इंक्लूड कर लिया है। बीस से इसको स्टार्ट कर रहा है तो क्या आ रहा है, प्लीज़ राइट अ स्टोरी। अब जब मैं यहाँ पर कुछ लिखना शुरू करूँगा तो मैं क्या करूँगा, इसको डिलीट करके यहाँ पर मैं कुछ भी अपनी टाइप कर सकता हूँ। तो कर रहा हूँ आपको टेक्स्ट एरिया भी समझ आ गया है ना। तो टेक्स्ट एरिया किस लिए है, जब आपको बड़ा टेक्स्ट लेना है तो आप टेक्स्ट एरिया यूज़ करेंगे, इसमें by default number of rows और कॉलम्स देंगे और उस हिसाब से टेक्स्ट एरिया आपका यूज़ हो जाएगा। तो ये दोस्तों हमने फिनिश किया है फॉर्म, इतने सारे टाइप के हमने फॉर्म के एलिमेंट्स देखे। एक्सरसाइज इसकी जरूर देखिएगा, एक इंटरेस्टिंग सी एक्सरसाइज देंगे जिसमें आप ये सब चीज़ें यूज़ कर पाएँ। यहाँ पर हमारा चैप्टर थ्री खत्म होगा और जल्दी से एक लास्ट जो छोटा सा बस आपका चैप्टर बताया बचा है html का, जो कि है आई फ्रेम। इसे करते ही हमारा लेवल फाइव खत्म हो जाएगा। उसके बाद जो बोनस चैप्टर है उसकी तरफ जाएंगे। तो चलिए जल्दी से आई फ्रेम देखते हैं क्या है। तो आई फ्रेम का मतलब क्या होता है दोस्तों, देखिए जैसे यहाँ इमेज में भी दिख रहा है, यानी हम क्या कर रहे हैं, किसी और वेबसाइट को अपने अंदर इंक्लूड कर रहे हैं। अपनी वेबसाइट के अंदर किसी और वेबसाइट को इंक्लूड क्यों करना चाहेंगे?
मान लीजिए हम कोई टॉपिक पढ़ा रहे हैं, मान लीजिए आप नॉलेज की वेबसाइट बना रहे हैं, हो सकता है मैं वहाँ अपनी कोई यूट्यूब वीडियो डालना चाहूँ, या मैं अगर HTML के बारे में कोई टॉपिक लिख रहा हूँ तो यही वीडियो जो आप देख रहे हैं इसी को मैं वहाँ पे लिंक करना चाहूँ कि कोई चाहे तो ये वीडियो वहीं पर देख ले। तो उस केस में क्या होता है, या तो पार्ट्स ऑफ वेबसाइट या पूरी पूरी वेबसाइट्स को भी आप कहीं पर भी इंक्लूड कर सकते हैं। तो आई फ्रेम क्या करता है, मान लीजिए आपकी एक ब्राउजर टैब होती है, ब्राउजर टैब के अंदर, है ना, तो कैसे होता है, उसका मतलब क्या है यूजिंग आई फ्रेम्स। देखिए जैसे यहाँ एग्जाम्पल में हमने क्या किया, हमने विकीपीडिया को अपने पेज के अंदर ही खोल दिया है। तो कैसे करते हैं, आई फ्रेम पूरा टैग है, आई फ्रेम टैग को यूज़ करेंगे, उसकी हाइट और विड्थ देंगे कि वो आपके पेज पे कितना बड़ा दिखेगा, और उसके बाद सोर्स देंगे, यानी HTML का सोर्स देंगे कि भाई ये वेबसाइट कहाँ से लाकर लोड करनी है, और आई फ्रेम को खत्म कर देंगे। इतना ही करना होता है। इससे क्या होता है, आई फ्रेम आपका पूरा का पूरा आपके अंदर आ जाएगा। तो आई फ्रेम का मतलब क्या है, एम्बेडेड कंटेंट है ना, और किसी वेब पेज का या मल्टीमीडिया कंटेंट आप इससे अपने अंडर में यूज़ कर सकते हैं। सोर्स एट्रीब्यूट इसमें देना होता है और विड्थ और हाइट देना होता है। तो चलिए इसको मेनली प्रैक्टिकल यूज़ करके देखते हैं इसका जल्दी से कैसे यूज़ होएगा। तो इसमें क्या करते हैं, मान लीजिए पहले कोई यूट्यूब वीडियो को उठाकर हम इसमें ऐड करने की कोशिश करते हैं, है ना। तो मैं यहाँ पर खोल लेता हूँ यूट्यूब, है ना। मान लीजिए यहाँ खोलते हैं हम नॉलेज गेट, नॉलेज गेट में आते हैं और मान लीजिए हमको ये ब्लैक बॉक्स वाइट बॉक्स करके जो वीडियो है ये मेरे को एम्बेड करनी है।
नमस्कार दोस्तों।
तो देखिए बाय डिफॉल्ट आप यहाँ क्या कर सकते हैं, जब आप यहाँ शेयर दबाएंगे देखिए एम्बेड का ऑप्शन दे रहा है यूट्यूब, तो मैं मान लीजिए एम्बेड सेलेक्ट करता हूँ। तो देखिए इसने आई फ्रेम का कोड मेरे को बाय डिफॉल्ट लिख के दे दिया है, है ना। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं बस ये आई फ्रेम कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से। मैंने मान लीजिए इसको कर लिया, अच्छा ये कॉपी नहीं हो पाया शायद, एक बार दोबारा से कॉपी कर लेते हैं। एम्बेड किया और इसको क्या कर लिया, कट कर लिया, ठीक है। वापस आ जाते हैं अपनी वेबसाइट में और बॉडी के अंदर इसको मैं एज it is फिलहाल के लिए उठाकर डाल देता हूँ और सेव कर लेता हूँ। इसने क्या क्या लिखा है मैंने वो नहीं देखा, बट अभी मैंने देख लिया इसने हाइट और विड्थ थोड़ी ज़्यादा दी है, तो मैं इसको क्या कर लेता हूँ, विड्थ को कर लेता हूँ तीन सौ और हाइट को कर लेता हूँ दो सौ। ठीक बात है, ये मैंने अपना बना लिया, सेव कर लिया। अब मैं जैसे ही अपने पेज पे आऊँगा, देखिए ये हमारे वाला पेज है, यूट्यूब नहीं है, one twenty seven dot zero dot zero dot one. इसके अंदर क्या हो रहा है, देखिए यूट्यूब वाला वीडियो दिखना स्टार्ट हो गया है। मैं इसको प्ले करके वीडियो को प्ले भी यहाँ पर कर सकता हूँ।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं।
तो क्या किया हमने, यूट्यूब को यहाँ पर अपने अंदर समा लिया। मान लीजिए मैं एक चीज़ और, एक और आई फ्रेम लगाना चाहता हूँ, है ना, ताकि हम इसकी अंडरस्टैंडिंग देख पाएँ। ये वाला तो हमको यूट्यूब ने लिख के दे दिया है ना, तो मैं क्या करता हूँ, आई फ्रेम लगाता हूँ एक और। इस बार सोर्स किसका दे देते हैं, मान लीजिए डब्ल्यू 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 डॉट, एक काम करते हैं पहले किसी और वेबसाइट का देके देखते हैं। आपको मैं एक केस और दिखाना चाहता हूँ ना, यूट्यूब का नहीं देते अभी। मान लीजिए मैं क्या खोलता हूँ, फेसबुक खोल लेता हूँ, है ना। फेसबुक मैंने खोल लिया, फेसबुक डॉट कॉम का लिंक उठाते हैं और वापस यहाँ लाकर सोर्स के अंदर डाल देते हैं, ठीक है। फिर ये फ्रेम बॉर्डर इसने बाय डिफ़ॉल्ट बना दिया है, ये हमको नहीं चाहिए। फ्रेम बॉर्डर हम हटा देते हैं यहाँ से, हम देते हैं विड्थ थ्री हंड्रेड, हाइट थ्री हंड्रेड, दोनों को थ्री थ्री हंड्रेड दे के अपना पेज रेंडर करने की कोशिश करते हैं। सेव कर लिया मैंने, चल के देखते हैं, देखिए क्या मिल रहा है डॉक्यूमेंट के अंदर। देखिए ये क्या हुआ, ये लोड नहीं हो पाया। देखिए यूट्यूब तो मेरा लोड हो गया, यूट्यूब आई फ्रेम सपोर्ट कर रहा है, पर फेसबुक ने क्या बोला, फेसबुक ने बोला Facebook will refuse to connect.
तो ये थोड़ा सा सिक्योरिटी फीचर आजकल बहुत सारी वेबसाइट लगा कर रखती हैं कि ऐसा ना हो कि फेसबुक का कंटेंट कोई अपने पास यूज़ कर रहा हो या अपने पास दिखा रहा हो, उससे पैसे कमा रहा हो या कोई डेटा उससे लीक हो जाए। इसलिए बहुत सारी वेबसाइट्स आजकल अपने आप को किसी आई फ्रेम के अंदर लोड होने नहीं देती। ये भी मैं आपको दिखाना चाह रहा था, पर ऐसी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो अलाउ भी करती हैं। जैसे हमने यूट्यूब देखा या अगर विकीपीडिया की बात करें, या फ्री वेबसाइट है, इनका कंटेंट हमेशा फ्री यूज़ करने के लिए होता है, तो मैं क्या करता हूँ, मान लीजिए, या ये भी छोड़िए, हम किसी पर्टिकुलर आर्टिकल को भी कर सकते हैं। मान लीजिए अभी देखिए ये भी बेचारा पैसे मांग रहा है, बट देख, मैं मान लीजिए ये कोई आर्टिकल आया है, है ना, ये कोई शिप जो है वो सिंक हुआ था, इसको उठाते हैं और इसको हम एम्बेड करने की कोशिश करते हैं। सोर्स को मैं चेंज कर देता हूँ टू विकीपीडिया का ये आर्टिकल सेव करता हूँ। देखिए यहाँ क्या हुआ, ये विकीपीडिया का आर्टिकल बढ़िया से एकदम रेंडर हो रहा है। ये पूरा का पूरा पेज देखिए विद स्क्रॉल बार पूरा का पूरा पेज इसके अंदर आ रहा है। आप ये पूरा का पूरा पेज अपनी वेबसाइट के अंदर डाल करके भी यूज़ कर सकते हो। ठीक बात है। आई फ्रेम हमको समझ आ गया, हम इसकी हाइट डिफाइन कर सकते हैं, विड्थ डिफाइन कर सकते हैं, सोर्स डिफाइन करेंगे और वो पेज जो है वो हमारे अंदर आ जाएगा। तो ये था हम आपका आई फ्रेम। जल्दी से देखते हैं हमने लेवल फाइव में क्या क्या पढ़ा। ये हमारा लास्ट लेवल था, प्रो लेवल था। मैं उम्मीद कर रहा हूँ इसके बाद HTML की ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो आपको नहीं आती हो। जब आप इसके बाद C S S J S को कंबाइन करेंगे तो आप बहुत ही ज़्यादा अच्छी वेबसाइट्स बना रहे होंगे। तो सबसे पहले क्या देखा हमने, लिस्ट देखे, लिस्ट में ऑर्डर्ड लिस्ट देखे, टाइप ऑफ ऑर्डर्ड लिस्ट देखे, पांच टाइप कौन कौन से टाइप्स थे, है ना, स्मॉल ए, बड़ा ए, छोटा रोमन, बड़ा रोमन, हमने सब टाइप के लिस्ट देखे। अनऑर्डर्ड हमने लिस्ट देखे कि डॉट वाले लिस्ट मेरे को कैसे दिखाना है। उसके बाद हमने टेबल्स देखे, टेबल्स में हमने देखा कैसे टेबल रो बनानी है, कैसे टेबल डेटा दिखाना है, कैसे टेबल हेडिंग दिखाना है, कैसे पूरा टेबल दिखाना है, उसके अंदर कैप्शन कैसे देना है, यानी हेडिंग कैसे देना है टेबल का, और अगर एक मल्टीपल कॉलम्स को मर्ज करना है, कॉलम स्पैन करना है तो वो कैसे करेंगे, हॉरिजॉन्टली स्पैन कैसे करेंगे। फॉर्म्स में हमने क्या देखा, इनपुट टैग देखा, एक्शन एट्रीब्यूट देखा कैसे सबमिट होता है, नेम वैल्यू प्रॉपर्टी देखी, लेबल टैग देखा, और कितने सारे टाइप्स के हमने उसके बाद कुछ इनपुट टाइप्स भी थे, कुछ इनपुट टाइप्स के अलावा जैसे टेक्स्ट एरिया भी हमने देखा, सेलेक्ट देखा, तो उस टाइप के हमने इनपुट देखे कि हम कैसे ले सकते हैं। और लास्ट में हमने क्या देखा, हमने देखा कैसे हम आई फ्रेम्स को यूज़ करके दूसरी वेबसाइट्स को अपनी वेबसाइट का पार्ट बना सकते हैं। जल्दी से इसकी एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं, प्रोजेक्ट की तरफ चलते हैं लेवल फाइव के। तो आपको क्या करना है, एक पहले पेज बनाना है जिसमें ऑर्डर्ड और अनऑर्डर्ड लिस्ट हो सब टाइप्स की, ठीक बात है। उसके बाद एक टेबल वाला हम बनाएंगे, टेबल में आप हेडिंग बनाइए, कैप्शन बनाइए फ्यू रोज को मिला के, है ना। एक heading should take at least three of the columns, तो इस टाइप की बनाइए कि हेडिंग को मिलाकर तीन कॉलम बनाएं ताकि आप यहाँ कॉल स्पैन यूज़ करके देख पाएँ। ये एक्सरसाइज आपको नंबर थ्री छोटी लग रही होगी, ये सबसे बड़ी है, इस पर थोड़ा टाइम लगाइए। अपनी पर्सनल वेबसाइट के लिए यहाँ पर कॉन्टैक्ट मी फॉर्म बनाइए, यानी मैं अगर आपकी वेबसाइट पे आऊँ और मैं आप, आपको रीच आउट करना चाहता हूँ तो मैं अपनी सारी डिटेल्स छोड़कर यहाँ पर क्या कर सकूँ, आपसे कॉन्टैक्ट कर सकूँ, वो सारी डिटेल्स आपके पास चली जाएँ। अभी आपको वो स्टिचिंग नहीं करनी है कि डिटेल कैसे जाएगी, आपको सिर्फ फॉर्म बनाना है। तो आप जो आपकी वेबसाइट पर आए उसकी क्या क्या इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करना चाहते हैं, नेम, ईमेल, फ़ोन नंबर, ये सब चीज़ों का आप एक वो बनाइए, फॉर्म बनाइए। कोशिश करिए ज़्यादा से ज़्यादा इनपुट टाइप आप यहाँ पर यूज़ कर पाएँ और उसके बाद वो फॉर्म बनाकर उस आ, आ, अपने कोड में यहाँ पर रखेंगे, ताकि हम इसको गिटहब पे भी चेक इन कर पाएँ, ताकि हमारा एक मेजर प्रोजेक्ट भी हम इसको अपने रिज्यूमे में दिखा सकें। उसके अलावा लास्ट चीज़ हम क्या करेंगे, कोई भी दूसरी वेबसाइट जो यहाँ पर अलाउ कर रही हो, विकीपीडिया का आप कोई पेजेस ट्राई कर सकते हैं, और भी आप बहुत सारी वेबसाइट देख सकते हैं जो आई फ्रेम बनाकर ये वीडियो आई फ्रेम बनाकर जिसको आप अपने उसमें ऐड कर पाएँ।
ठीक बात है। तो इसमें क्या करना है आपको, आई फ्रेम में यही वीडियो मान लीजिए जो जिस जो वीडियो आप अभी HTML की देख रहे हैं इसी को शेयर करके कोशिश करिएगा कि इसको आप वहाँ पर दिखा पाएँ। ये हुआ हमारा एंड ऑफ लेवल 5, यानी ये हुआ हमारा HTML complete, है ना। HTML हमने VS Code से पूरा का पूरा बच्चों देख लिया है। अगर पसंद आया हो या कोई और चीज़ चाहिए आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो भी यहाँ पर एंड नहीं हो रही है, अभी पूरा एक सेक्शन बचा हुआ है बोनस सेक्शन, जिसमें आपको दिखाऊंगा बिना VS Code के आप HTML कैसे सीख सकते हैं, ऑनलाइन गिटहब पे आप कैसे देख सकते हैं, जो कोड आपने सारा लिखा है या आप एक्चुअल अपने गिटहब अकाउंट पे कैसे डालेंगे, स्टेप बाय स्टेप देखेंगे अकाउंट क्रिएशन से लेके आखिरी स्टेप तक आप अपनी वेबसाइट पब्लिश कैसे करेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, प्रोजेक्ट तो बना लिया पर दिखाने के लिए नहीं होता, सर बनाया था, इंटरव्यू में आदमी बोलता है भाई मैं देख कैसे सकता हूँ, तो हम क्या करेंगे कि यूआरएल बनाएंगे जिसपे आपकी वेबसाइट जो भी आप अपनी रिज्यूमे वेबसाइट बना रहे हैं वो पब्लिश हो जाएगी, कोई भी कभी भी क्लिक करके आपके रिज्यूमे वाली वेबसाइट को, आपके प्रोजेक्ट को वहाँ पर देख सकता है। तो ये सेक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें हम गिटहब का अकाउंट बनाएंगे, रिपोजिटरी बनाएंगे, पेजेस बनाएंगे और मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे आपको लोकल इसको एडिट करने की जरूरत ही नहीं है। गिटहब कोड स्पेसेस जो एक नया एडिटर आया जो ऑनलाइन एडिट करता है गिटहब का, हम वहां पर VS Code को ऑनलाइन कैसे चलाएंगे और वहीं पे यूज करके इसको कैसे देखेंगे। तो चलिए जल्दी से चलते हैं बोनस लेवल की तरफ। ऑलराइट फ्रेंड्स, तो स्टार्ट करते हैं हमारा बोनस लेवल जिसका नाम क्या है, GitHub pages and code space. देखिए इस लेवल में हम क्या करने वाले हैं, HTML हमने सीख लिया, अब हम बेसिक पेजेस बना पा रहे हैं, ठीक ठाक पेजेस बना पा रहे हैं, बट यार सबसे बड़ी प्रोजेक्ट्स के साथ प्रॉब्लम क्या होती है कि पहली बात तो आपके लोकल सिस्टम पे रह जाता है, तो ये दिखा पाना कि मैं कंसिस्टेंट कोडिंग कर रहा हूँ अपने इंटरव्यू में बड़ा मुश्किल होता है। इसका बेस्ट एविडेंस ये होता है कि सर आप मेरा गिटहब पेज खोल के देखिए, मैं 3 साल से लगातार जो जो प्रोजेक्ट्स कर रहा हूँ वो मैं चेक इन कर रहा हूँ। तो पहली बात तो ये हुई कि हमारा प्रोजेक्ट गिटहब पे चला जाए। दूसरी बात क्या है, जो लोग अभी नहीं समझ पा रहे गिटहब है क्या, ये गिट बला क्या है, वो हम सब इस सेक्शन में डिस्कस करेंगे। बट बेसिकली आप ये मान लीजिए इंटरनेट पे एक जगह है जहाँ पब्लिकली आपका कोड अवेलेबल है, जहाँ कोई भी आके वो कोड देख सकता है, देख सकता है आपने कब लिखा, कैसे कैसे लिखा, क्या गलतियाँ की, क्या फिक्स किया। तो एक ये इतनी अच्छी हिस्ट्री बन जाती है जिसमें कोई डिस्प्यूट नहीं कर सकता कि प्रोजेक्ट आपने खुद बनाया था। दूसरी बात जो हमने सबसे पहले डिस्कस की थी कि हम इस पूरे वीडियो में क्या यूज़ कर रहे थे, VS Code use कर रहे थे एज अ एडिटर। अब यहाँ पर गिटहब ने एक नया चीज़ लॉन्च किया है जिसका नाम क्या है, कोड स्पेसेस। यानी देखिए कोड स्पेसेस की ब्रांडिंग भी वो कैसे कर रहे हैं, स्टार्ट कोडिंग इंस्टेंटली, यानी आपको कुछ इंस्टॉल नहीं करना है, आपकी मशीन विंडोज है, लाइनक्स है, आप मैक पे काम करते हैं, आप फोन पे हैं, टैबलेट पे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, एक विंडो खुलेगी, जैसे ब्राउजर के आप विंडो खोलते हैं उसके अंदर सब कुछ अवेलेबल होगा, including server, including code complete, including everything. आपको ये बात समझना है कि GitHub is also owned by Microsoft, यानी माइक्रोसॉफ्ट ने गिटहब को भी खरीद लिया है, माइक्रोसॉफ्ट का VS Code भी है, तो वो क्या कर रहे हैं, VS Code को ही ऑनलाइन होस्ट कर रहे हैं और इतना अच्छा तरीका है, आप आईडी इंस्टॉल करना ही भूल जाएंगे। और दूसरा, आपका सिस्टम स्लो है, अच्छा नहीं चलता है, क्या है जो, उस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि क्या यूज हो रहा होगा, माइक्रोसॉफ्ट का सर्वर यूज हो रहा होगा, वो भी एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, तो कोड स्पेसेस हम देखेंगे उसके बाद, और साथ साथ क्या करेंगे, आपकी वेबसाइट जो भी आप बना रहे हैं, मान लीजिए आप रिज्यूमे की वेबसाइट हमारे साथ साथ बनाते हुए आए हैं, उसको इंप्रूव करेंगे। जब हम CSS भी सीख जाएंगे तो उसमें CSS डालेंगे, पूरी सुंदर वेबसाइट बना देंगे। बट यार होस्ट करने के लिए पैसा देना पड़ता है, होस्ट नहीं हो पाती है, मैं कैसे अपनी रिज्यूमे की वेबसाइट बनाऊं, उसके लिए है गिटहब पेजेस। यानी गिटहब पेजेस क्या बोलता है, आपके पास अगर वेबसाइट है जिसमें स्टैटिक कंटेंट है, यानी जिसमें आप सर्वर यूज नहीं कर रहे हैं, सिर्फ HTML, C S है, CSS है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी वेबसाइट गिटहब पे होस्ट हो जाएगी, आपको एक URL मिलेगा, आप वो URL अपने रिज्यूमे में डालिए, कोई भी उस URL पे क्लिक करेगा, क्या होगा, आपका पूरा का पूरा रिज्यूमे खुल के आ जाएगा अप टू डेट, जिसमें आप डे टू डे उसमें अपडेट कर सकते हैं। तो ये सब देखेंगे, यानी हम क्या क्या देखने वाले हैं। दो चैप्टर्स हमने इसमें बेटा मोटे मोटे रखे हैं। पहला गिटहब से रिलेटेड है पूरा का पूरा, जिसमें हम क्या देखेंगे, ये वर्जन कंट्रोल बला क्या है, क्या होता है वर्जन कंट्रोल, या गिट या गिटहब जो आपने नाम सुने हैं इसका मतलब क्या है, ठीक है। उसके बाद जाएंगे गिटहब पे अपना अकाउंट एकदम फ्रेश से स्टार्ट करेंगे, अकाउंट क्रिएट करेंगे जिन बच्चों का अकाउंट नहीं है, रेपो देखेंगे, रेपो होती क्या है और बनानी कैसे है, रेपो बनाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे, कोड स्पेस देखेंगे जिसकी हमने बात की, कोड स्पेस में जाके कोड कैसे एडिट करना है, कैसे चलाना है। गिटहब पेज बनाएंगे ताकि हमारा जो कोड है वो वहाँ पर हम देख पाएँ कि कैसे गिटहब पेजेस के द्वारा पब्लिश होता है और हमारा प्रोजेक्ट वहाँ पर पब्लिश हो जाएगा। एक यूआरएल उठाएंगे और अपने रिज्यूमे में डाल देंगे। तो इससे क्या होगा, हमारा पूरा का पूरा गिटहब वाला पोर्शन खत्म होगा। और आखिर में थोड़े से मैं फ्रेमवर्क्स आपके साथ डिस्कस करूंगा जो पॉपुलर फ्रेमवर्क्स हैं। ये बहुत छोटा डिस्कशन करेंगे इन पे, पर रिएक्ट, एंगुलर और व्यू जेएस जो आजकल फ्रेमवर्क्स चलते हैं इनका क्या मतलब है, और इनमें अगर मेरे को लगेगा इंटरेस्ट है आप लोग कमेंट करके बताएंगे तो फिर इन पे भी एक फुल फुल एक एक वीडियो बनाएंगे ताकि आप पूरी एक वीडियो में रिएक्ट, एंगुलर या व्यू सीख सकें, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं बोनस लेवल हमारा। सबसे पहले हम क्या देख रहे हैं, गिटहब। तो हमारा चैप्टर फर्स्ट चैप्टर शुरू होता है गिटहब। इसमें सबसे पहले क्या देखेंगे, वर्जन कंट्रोल आखिर बला क्या है। अगर आपने वर्ड नहीं सुना है वर्जन कंट्रोल, तो गिट जो है वो एक वर्जन कंट्रोल सिस्टम है। क्या होता है वर्जन कंट्रोल सिस्टम, डेफिनेशन क्या है इसकी, a system to track changes in files over time. यानी अब देखिए होता क्या है, आपने आज अपना ये प्रोजेक्ट बनाना शुरू किया, आप कल को इसमें चार फाइल ऐड करेंगे, उसका दो फाइल डिलीट करेंगे, कभी एक सिस्टम पे काम कर रहे हैं, कभी कॉलेज में काम करते हैं, कभी प्राइवेट अपने लैपटॉप पे काम करते हैं। आप अगर मान लीजिए शेयर्ड प्रोजेक्ट बना रहे हैं, आप हैं, आपके तीन फ्रेंड्स हैं, सब एक साथ एडिट कर रहे हैं, कोई HTML लिख रहा है, कोई सीएसएस लिख रहा है, कोई जावास्क्रिप्ट लिख रहा है, बट यार कैसे सिंक होगा, बार बार आप फाइल्स बनाएंगे, एक जगह लाके डालेंगे, कंपाइल करके देखेंगे, कोई और कुछ और चेंज कर रहा होगा। तो ये ये इस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। वर्जन कंट्रोल क्या प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, वर्जन कंट्रोल करता है अगर आपके पास एक शेयर्ड जगह होती है जहां सब लोग आके अपना कोड मर्ज करते और वो अपने आप बिल्ड होता, अपने आप सब चीज होती कि हाँ भाई मस्त चल रहा है, मेरा कोड है। अगर कभी भी आपको पुराने वर्जन पे वापस जाना है, मैंने गड़बड़ कर दी यार, पिछले दो घंटे में जो कोड लिखा है खराब है, मेरे को नहीं चाहिए, तो पुराने वर्जन पे जा पाना, कभी के भी जब आपने शुरू किया था प्रोजेक्ट दो साल पहले, किसी भी वर्जन पे जा पाना, तो ये वर्जन की ट्रैकिंग ओवर टाइम और शेयरिंग कंट्रोल करना, मल्टीपल लोगों की शेयरिंग कंट्रोल करना ओवर टाइम, क्या कौन सॉफ्टवेयर करता है, इसको बोलते हैं वर्जन कंट्रोल। आजकल वैसे अनडिस्प्यूटेड किंग है गिट। आपने जो गिट का नाम सुना है, गिट एक वर्जन कंट्रोल सिस्टम ही है, पर इससे पहले मोस्ट ऑफ द कंपनीज में यूज होता था एसवीएन। अभी भी कुछ जगहें ऐसी हैं जहां एसवीएन यूज होता है। मैं करंटली अभी जिस प्रोजेक्ट में काम करता था माइक्रोसॉफ्ट में, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस अगर आपने सुना हो, वो पूरा का पूरा अभी तक एसवीएन पे था। अभी चार महीने पहले उसको गिट पे मूव किया गया है और गिट पे मूव करने में तीन साल लगे। आप देखिए कितना कोड होगा कि उसको गिट पर मूव करने के लिए तीन साल लग गए, इतने एक्सपीरियंस डेवलपर्स को, एक एक डेढ़ डेढ़ सौ लोगों की टीम को, ठीक है। तो ये मूव करना इतना आसान नहीं होता है, बट आप ये समझिए कि उससे पहले भी, गिट से पहले भी अलग अलग तरह के वर्जन कंट्रोल सिस्टम होते थे। एसवीएन जो है वो सेंट्रलाइज्ड होता था, यानी एक ही मशीन पे सारा कोड आता था, एक सर्वर होता था, सब लोग उसी पे अपने चेंजेस सिंक करते थे, उसी से चेंजेस लेते थे। बाकी लोगों के आपको चेंजेस लेने पड़ेंगे। आप टीम में, जैसे अगर मैं अगेन माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की बात करूँ तो एक हज़ार लोग हैं टीम में, सब लोग कितना कोड लिखेंगे रोज, उसको सिंक में रख पाना किसने क्या लिखा है, बहुत टफ प्रॉब्लम है। तो क्या करते थे, एसवीएन उसके लिए यूज करते थे, अभी फाइनली उसके लिए गिट यूज किया जाता है। पर्पस क्या है, helps in team work and fixes mistakes, यानी एक की मिस्टेक दूसरे की मिस्टेक अपने आप वो बिल्ड करता है, अपने आप चेक करता है। अगर दो लोगों ने सेम फाइल में चेंज कर दिया तो किसके चेंज रहेंगे, किसके चेंज उड़ेंगे, ये सब जो मैनेजमेंट है वर्जन कंट्रोल करता है। स्नैपशॉट्स के द्वारा ये काम करता है। ये क्या करता है, ये कमिट्स बनाता है, जो गिट काम करता है कमिट्स पे काम करता है। यानी मान लीजिए आज मैंने दो फाइल में चेंजेस किया, तो मैं दो फाइल को लूंगा, उसका एक कमिट बनाऊंगा और क्या करूंगा, उसको पुश कर दूंगा कि भाई ये मेरा कमिट है। उसके बाद वो बाकी कमिट से कंपेयर होगा। देखिए बहुत ज्यादा डिटेल में हम इस वीडियो में गिट पे नहीं जा पाएंगे। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारी एक फुल वन आवर की गिटहब की वीडियो मिलेगी जिसमें हमने पूरे गिट की एक एक कमांड एक्सप्लेन की है, गिट को ठीक से ढंग से बताया, गिट को कैसे यूज करना है। तो अगर आप इसको डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो उस वीडियो पे क्लिक करिएगा, पूरा गिट हमने डिटेल में वहां पर बताया है। यहाँ मेरा जो ऑब्जेक्टिव है वो आपको थोड़ा सा ओवरव्यू देने का है, जिन लोगों को आता है उनको हल्का सा रिफ्रेशर देने का है, ताकि हमारा जो मेन मोटिव है यानी गिटहब कोड स्पेसेस और गिटहब पेजेस, वो जो फीचर्स हैं वो हम यूज कर पाएं और अपनी जो वेबसाइट है उसको पब्लिश कर पाएं। इसमें एक ब्रांचिंग का कॉन्सेप्ट होता है, मर्जिंग का कॉन्सेप्ट होता है, अंडू का कॉन्सेप्ट होता है। ब्रांचिंग का मतलब एक वर्जन है, आप भी कुछ और काम करने लग गए, मैं भी कुछ और काम करने लग गया, तो एक कोड से हमने दो ब्रांचेस बना ली और वापस लाके फिर उसको मेन में मर्ज कर देंगे कि भाई मेरे भी चेंजेस पूरे हो गए, मैंने एक फीचर ऐड कर दिया, आपने भी एक फीचर ऐड कर दिया, फिर से लाके उसको मेन में मर्ज कर देते हैं। तो ब्रांच पहले बनती है, उसके बाद वो मर्ज होती है। अंडू जैसे मैंने बताया, आप किसी भी ओल्डर फाइल वर्जन पे कभी भी जा सकते हैं कि यार जो लास्ट वाला वर्जन था वही ठीक था, या उस लास्ट वाले वर्जन में कोई एक स्पेसिफिक चीज ऐसी थी जो सही चलती थी, या मेरे को चीज देखनी है, तो हमेशा सारे के सारे वर्जन जो है वो हमेशा इसमें मेंटेन किए जाते हैं। तो ये तो है वर्जन कंट्रोल। आपको समझ आ गया वर्जन कंट्रोल है क्या। अब ये गिट और गिटहब बला क्या है? जैसे मैंने बोला गिट एक वर्जन कंट्रोल सिस्टम है, ठीक है, ये काफी टाइम से चल रहा है। लाइनस, लाइनक्स जो आपने ऑपरेटिंग सिस्टम सुना होगा, उसके जो फाउंडर हैं लाइनस, ये उन्होंने ही लिखा था और लाइनक्स को बनाने के ही लिखा था। लाइनक्स क्या है, एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, वो इसको मेंटेन किया करते थे, बट उनको लगा कि यार ये एसवीएन में मैनेज करने में बहुत हेडेक है, तो मैं क्या करता हूँ, मैं अपना ही वर्जन कंट्रोल सिस्टम लिख देता हूँ। ऐसे भी लोग दुनिया में एग्जिस्ट करते हैं जो प्रॉब्लम सिर्फ देखते नहीं है, इमीडिएटली सॉल्व करते हैं, वो भी इस लेवल पे कि आज शायद लाइनक्स से ज्यादा गिट यूज हो रहा है, ठीक है। वैसे मेरे को ये नहीं बोलना चाहिए, ऑलमोस्ट सब चीजें लाइनक्स पे चलती हैं, पर ये शायद दो सबसे पॉपुलर चीजें होंगी ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर की जो यूज होती हैं, जो दोनों एक ही आदमी ने अपने लैपटॉप पर लिखी, ठीक है। तो ये गिट उन्होंने ही लिखा है। गिट धीरे धीरे चलता है। गिट आप अपनी मशीन पे भी होस्ट कर सकते हैं, कहीं पे भी होस्ट कर सकते हैं, एक सेंट्रल जो सर्वर लगता है। पर गिटहब ने क्या प्रॉब्लम सॉल्व की, गिट गिटहब को ये लगा कि यार सब लोग कहाँ अपने अपने सर्वर अपनी अपनी टीम्स में लगाते रहेंगे, तो गिटहब ने क्या बोला, गिटहब ने बोला भाई मैं गिट होस्ट कर रहा हूँ क्लाउड पे, यानी आपको गिट का सर्वर बनाने की जरूरत नहीं है, आप गिटहब पे आके एक अकाउंट बनाइए मेरे साथ, और उसके बाद गिट का जो मेन फाइल है, जो वर्जन सिस्टम है, सब मैं रखूंगा, आप बस एक कॉपी अपने सिस्टम पे रख लीजिएगा। आप लोग चार लोग एक प्रोजेक्ट के लिए कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, अपने अकाउंट्स आपस में शेयर कीजिए, जो इसका स्टोरेज है जो है वो सब मैं करूंगा और वो भी करूंगा एकदम फ्री। यानी अगर आप अपने प्रोजेक्ट्स पब्लिक रखने के लिए तैयार हैं, यानी आपका प्रोजेक्ट प्राइवेट ना हो, उसका कोड आके कोई भी देख पाए, एज फार एज आप ये बोल रहे हैं कि ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, तो उसकी होस्टिंग एकदम फ्री देता है, कोई पैसा चार्ज नहीं करता है। तो अगर गिट की हम डेफिनेशन देखें, डेफिनेशन क्या है, a software tool that tracks changes in code, जो कि अभी वर्जन कंट्रोल की हमने डेफिनेशन देखी वही गिट की होगी। गिट क्या है, वर्जन कंट्रोल है, ये एनेबल करता है कोलैबोरेशन एंड वर्जन कंट्रोल। ये भी कमिट, ब्रांच और मर्ज के कॉन्सेप्ट पे काम करता है। गिटहब क्या है, GitHub is a web service for hosting and collaborating on Git repositories, समझे। तो ये इसने एक सर्विस लॉन्च कर दी बस। जैसे आप मान लीजिए पहले आप आप और आपके दोस्त, मेरे को याद नहीं आप अभी इस जनरेशन के हैं नहीं, पहले अगर फोटो शेयर करने होते तो लोग ब्लूटूथ से शेयर किया करते थे कि भाई ब्लूटूथ अपने आपस में दो फोन लेके बैठेंगे और फोटो शेयर कर लेंगे। इंस्टाग्राम ने क्या किया, इंस्टाग्राम ने बोला यार आपस में क्यों फोटो शेयर करते हो, सब लोग, मैं एक वेब सर्विस बना रहा हूँ, इस पर फोटो शेयर करो, सब लोग देख पाएंगे। तो आप ये समझिए GitHub is Instagram of Git repositories, यानी ये क्या बोल रहा है कि भाई आप अपने अपने अपनी मशीन पे क्यों गिट रखते हो, कहीं एक सर्वर पे अपने आप पैसे देके क्यों गिट रखते हो, उसके बाद से उससे सिंक करते हो। मैं दे रहा हूँ ना पब्लिक में, मैं दे रहा हूँ वेब सर्विस और फ्री दे रहा हूँ, तुमको जो करना है यहाँ से करो। ये किस बेसिस पे चलता है, फोर्क, पुल रिक्वेस्ट और इश्यूज। ये जब हम आप गिटहब डिटेल में देखोगे तो हो जाए, आप, आप समझोगे। फोर्क का मतलब होता है आप किसी भी आ, किसी की एग्जिस्टिंग रेपो है, आप उसकी कॉपी बना सकते हो, आप बोल सकते हो यार इसकी कॉपी मैं बना रहा हूँ, अब इसको मैं अपने हिसाब से मेंटेन करूंगा, उसको बोला जाता है फोर्क। पुल रिक्वेस्ट ही होती है अगर किसी और की रेपो है, ठीक है, पर आपको लगता है कि आप उसमें बग फिक्स कर सकते हो। ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर जनरली ऐसे ही चलता है। आपने मान लीजिए मान लीजिए लाइनक्स में कोई बग पकड़ लिया, तो आप क्या कर सकते हैं, उसको फिक्स कर सकते हैं और एक पुल रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। पुल रिक्वेस्ट मतलब अपना कोड उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि देखिए आपके कोड में ये प्रॉब्लम थी, मैंने इसको फिक्स कर लिया है, ये मेरी रिक्वेस्ट है पुल रिक्वेस्ट, आप इसको भी मेरे कोड को मर्ज कर लीजिए। उसके दो फायदे हैं। पहली बात तो जो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है वो इसी तरह से फ्री में मेंटेन किए जाते हैं, जो अच्छे एंथुसियास्टिक डेवलपर है वहाँ पे कंट्रीब्यूट करते हैं। आपके लिए एडवांटेज ये है कि आपको भी ये लग रहा है कि ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर में मेरी भी एक लाइन चली गई, जो सोचिए मिलियंस बिलियंस ऑफ डिवाइसेस पे उसके बाद जब भी नेक्स्ट वर्जन रिलीज होगा तो रिलीज होगी। आपके लिए कितनी बड़ी अचीवमेंट है। आप अपने रिज्यूमे में भी लिख सकते हैं कि आप एक कंट्रीब्यूटर हैं ओपन सोर्स में, सपोज लाइनक्स में, गिट में आप मिलियंस ऑफ प्रोजेक्ट्स हैं किसी में भी, और आपका प्रोजेक्ट अब किसी के काम आ रहा है। और इश्यूज क्या है, अगर उसमें कोई एक्टिव इशू है तो उसकी ट्रैकिंग के लिए इश्यूज होता है, गिटहब इस सब का इंटीग्रेशन टोटली वहां पर आपको देता है, ठीक है। तो मैं मोटा मोटा मैं समझ रहा हूँ कि आपको इंट्रोडक्शन पता चल गया होगा, वर्जन कंट्रोल क्या होता है, गिट क्या होता है और गिटहब क्या होता है, ठीक है। वर्जन कंट्रोल वर्जन कंट्रोल है, गिट एक टाइप का वर्जन कंट्रोल है, और गिट की जो होस्टिंग सर्विस है, वेब सर्विस जो है, उसका नाम है गिटहब। अब हम नेक्स्ट चीज क्या देखेंगे, अकाउंट क्रिएशन। जिन बच्चों का अकाउंट है, जिन दोस्तों का अकाउंट है, यहाँ पर बहुत अच्छी बात है अगर आपका ऑलरेडी गिटहब पर अकाउंट है। जिनका अकाउंट नहीं है, हम दो मिनट लेंगे, जल्दी से बस बताएंगे गिटहब का अकाउंट क्रिएशन कैसे करना होता है। मैंने देखा है बहुत बच्चे बेसिक चीजों में भी कई बार कंफ्यूज रहते हैं, समझ नहीं आता है, लगता है शायद पैसे लगेंगे, कुछ और लगेगा, कुछ नहीं है, एकदम फ्री क्रिएशन है। अपनी वेबसाइट, अपनी ईमेल आईडी लेंगे आप, जो भी पर्सनल ईमेल आईडी, और उस पर अभी लाइव हम अकाउंट क्रिएट करके देखते हैं। तो अब वीएस कोड को तो बंद कर देते हैं भाई, बाय बाय, तुम्हारी अभी हमको जरूरत नहीं है। सीधे जाते हैं वेब ब्राउजर पे और यहाँ जाके हम खोलते हैं, सर्च करिए गिटहब। देखिए पहले से कितनी बार मैंने खोला हुआ है, गिटहब लॉन्च हो गया। आपको सिर्फ गिटहब सर्च करना है, जाकर क्लिक करिए। एक्चुअली मैं लॉग्ड इन हूँ, तो हम क्या करते हैं, हम एक खोल लेते हैं इनकॉग्निटो ब्राउजर, ताकि इसके अंदर हम जाके देख सकें कि भाई एक्सपीरियंस क्या होता है नए यूजर के लिए, ठीक है। तो हमने गिटहब खोल लिया, इसके बाद गिटहब खोलते हैं, यहाँ से आके गिटहब सर्च किया, गिटहब खोल लिया। इसमें जाके आपको लिंक क्लिक करना है साइन अप। तो मान लीजिए मैंने साइन अप लिंक क्लिक कर दिया। देखिए अपने आप क्या बोल रहा है, welcome to GitHub, let's begin the adventure. यहाँ पे आपको ईमेल डालना है। मान लीजिए मैं एक ईमेल डाल देता हूँ, ये मेरा पर्सनल ईमेल है, मान लीजिए मैं डाल देता हूँ Om Prashant Jain at the rate Gmail dot com. अभी वैसे इस पर भी गिटहब अकाउंट बना हुआ है, देखते हैं कोई एरर तो नहीं दे रहा। अभी देखिए उसके बाद सीधे क्या मांग रहा है, पासवर्ड मांग रहा है। तो मान लीजिए मैं पासवर्ड दे देता हूँ एक, ठीक है। ये बोल रहा है पासवर्ड में भी कॉम्प्रोमाइज्ड, इसको और थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग कर देते हैं, स्ट्रॉन्ग हो गया। मैंने बोला continue, enter a user name. मान लीजिए यूजर नेम में क्या बोलता हूँ, के जी अंडरस्कोर प्रशांत।
May only contain alpha numeric characters. अच्छा, तो ये बोल रहा है सिर्फ अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स कर सकते हैं या सिंगल हाइफन कर सकते हैं, तो मैं सिंगल हाइफन दे देता हूँ। ये बोल रहा है K G hyphen Prashant is available. मैं बोलता हूँ continue. Would you like to receive product updates, इसमें आप वाई एन लिख सकते हैं। मैं जनरली चाहता हूँ कि आप इसमें एन लिखें ताकि आपको फालतू के जो ईमेल्स हैं वो ना आए, तो मैंने नो कर दिया। नेक्स्ट दबाएंगे, अभी देखिए वेरीफाई your account बोल रहा है, यानी please, uh, solve this puzzle to know you are a real person. ठीक है, use arrow to rotate animal to face in the right direction. Okay, तो ये बोल रहा है हाथ का और एरो का जो डायरेक्शन है वो सेम होना चाहिए, तो ये मैंने सबमिट कर दिया। फिर से यही बोल रहा है, ये भी सबमिट कर दिया, फिर से यही बोल रहा है, सबमिट कर दिया। ठीक है, तो इसके बाद आपका बस ये क्रिएट अकाउंट हो जाएगा। मैं इस अपनी आईडी पे अकाउंट बना नहीं रहा हूँ, बट आप यहाँ के बाद बस क्रिएट अकाउंट क्लिक करिएगा। मैक्सिमम क्या होगा, इसके बाद जो स्टेप मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, शायद एक ईमेल पे आपके मैक्सिमम वेरिफिकेशन लिंक आएगा, वो लिंक क्लिक करेंगे, आपका अकाउंट जो है बन के क्रिएट हो जाएगा। तो हम यहाँ पर ये समझ गए कि अगर हमको अकाउंट क्रिएट करना है तो अकाउंट क्रिएट कैसे होगा। ठीक है, तो अकाउंट क्रिएशन हमारा गिटहब पे हो गया है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप देखते हैं। नेक्स्ट स्टेप क्या है, अगर आपका सबका गिटहब पे अकाउंट क्रिएट हो गया, नेक्स्ट स्टेप हमको क्या करना है, हमको एक रिपोजिटरी क्रिएट करनी है। रेपो का क्या मतलब है एक बार ये समझ लेते हैं। नाम रिपोजिटरी होता है, रिपोजिटरी रिपोजिटरी आप जो भी बोलना चाहें, पर इसको जनरली शॉर्ट में सब लोग रेपो ही बोलते हैं। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए रेपो का क्या मतलब है। रिपोजिटरी, रिपोजिटरी का आप ये मतलब समझ लीजिए, एक सेंटर हम एक बना रहे हैं, किसी नाम से बनाएंगे कि भाई मान लीजिए अभी आप जो हमारे इस पूरे प्रोजेक्ट का कोड है अगर आप वो भी देखेंगे तो उसकी भी हमने एक रेपो बनाई है नॉलेज गेट के अंदर जाके कि भाई हम इसमें html का जो यूट्यूब पे हमने पूरा कोर्स चलाया है उसकी ये रेपो, यानी उसका सारा कोड एक जगह पे हम डालेंगे। तो ये आइडेंटिफिकेशन है। वैसे मान लीजिए चाहे एक फोल्डर मान लीजिए आप, एक, एक सेंटर पॉइंट मान लीजिए जो हमने बनाया है जिसमें सारा का सारा इस चीज़ का कोड रहेगा, उसका जितने लोग उसमें कंट्रीब्यूट करेंगे, अगर उसमें कुछ भी होने वाला है वो सब उस रेपो में ही रहेगा। तो एक सेंट्रल जगह होगी जहां कोई भी आकर वो देख सकता है। तो चलिए जल्दी से एक रेपो बना के देखते हैं। मैं क्या करता हूँ, मैं अपने नॉर्मल केजी वाले अकाउंट में चला जाता हूँ, ठीक है ना। इसको मैं कर देता हूँ बंद और हम आ जाते हैं अपने एक्चुअल वाले अकाउंट में जो मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन है, है ना। और इसमें जाके हम देखते हैं कि रेपो एक्चुअली बनानी कैसे। तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको दिखे कि मैं क्या कर रहा हूँ। देखिए आपको क्या करना है, यहाँ लेफ्ट में आपको दिखाएगा रेपोज, ये मेरी पर्सनल रेपोज है, इनको आप छोड़ सकते हैं। आपको हमेशा क्या देखना है, यहाँ पर आपको देखना है, ये देखिए न्यू बटन दिखा रहा है, यानी इससे आप एक नई रेपो क्रिएट कर सकते हैं। तो आप आकर हमेशा ये न्यू बटन दबाइएगा। हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो यूआई थोड़ा बहुत चेंज हो गया हो, बट आपको ये न्यू रेपो वाला जो बटन है आराम से दिख जाएगा। अभी देखिए क्या बोल रहा है, create a new repository, repository contains all project files, ये समझा रहा है, यहाँ डेफिनेशन देखिए खुद समझा रहा है, इंक्लूडिंग रिविजन हिस्ट्री। इफ आपका प्रोजेक्ट अगर कहीं पर ऑलरेडी है तो आप उसको इंपोर्ट कर सकते हैं या यहाँ पर नया बना सकते हैं। या मान, ये मान लीजिए मेरा यूजर नेम है ओम प्रशांत जैन जो ऑलरेडी बना हुआ है, मैं इसमें एक रिपोजिटरी नेम बना देता हूँ। मान लीजिए मैं क्या बोल रहा हूँ, H T M L, H T M L भी वैसे अवेलेबल है क्योंकि ये मेरे नेम स्पेस के अंदर है, बट फिर भी मैं बोलता हूँ मान लीजिए HTML टेस्ट नाम से मैं एक रेपो बनाना चाहता हूँ। ये इसने बोल दिया ठीक है, आप ऑप्शनल डिस्क्रिप्शन देना चाहें तो दे सकते हैं, this is a test repo to put my HTML project. मान लीजिए अभी मैं टेम्परेरी ऐसी एक समरी दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद पब्लिक और प्राइवेट में आप हमेशा यहाँ पे पब्लिक सेलेक्ट कीजिएगा। इस बात से डरना घबराना नहीं है, मेरी गलतियाँ किसी को दिखेंगी नहीं दिखेंगी, मेरा प्रोजेक्ट तो प्राइवेट है, आप में से मतलब ये बोलना नहीं चाहिए, बट आप में से कोई अभी ऐसा कोड नहीं लिख रहा है जो चोरी हो जाएगा, ठीक है। पब्लिक में दिखाना आपका काम क्या है, आपको तो अपनी प्रोफाइल पब्लिक रखनी चाहिए ताकि लोग देखें कि आप किस किस तरह का काम कर पाते हो, अच्छा हो बुरा हो उस बात से प्रॉब्लम नहीं है। फ्रेशर्स को जनरली क्या लोग देखते हैं या बाद में भी क्या लोग देखते हैं कि आप ट्राई कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, तो प्राइवेट रेपो रखने की कोशिश मत करना, हमेशा इसमें पब्लिक रेपो रखना। आप, आपका मन है अगर आप कुछ पर्सनल डेटा कुछ रखना चाह रहे हैं, कोई पर्सनल प्रोजेक्ट करना चाह रहे हैं तो आप प्राइवेट रख सकते हैं, but in general we will start with public projects, ठीक है। रीडमी फाइल आप ऐड करना चाहें तो कर सकते हैं। रीडमी फाइल का क्या मतलब होता है, प्रोजेक्ट के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन की प्रोजेक्ट है किस लिए। कोई भी अगर आके आपकी रेपो को देख रहा है कि भाई ये क्या प्रोजेक्ट है, तो रीडमी फाइल में जनरली थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन आपके प्रोजेक्ट में दे दिया जाता है ताकि अगर कोई इंटरेस्टेड है आपके प्रोजेक्ट में तो वो भी उसमें कंट्रीब्यूट कर सकें, उसका कोड देख सकें, उसको समझ सकें। तो आप ये चाहे लगा सकते हैं, चाहे छोड़ सकते हैं। गिट इग्नोर फाइल अभी छोड़ दीजिएगा, अगर आपको मेरी गिटहब वाली वीडियो देखनी है तो उसमें देखिएगा हमने एक्सप्लेन किया है गिट इग्नोर का क्या मतलब है। अदरवाइज यहाँ पे आपको लाइसेंस चूज करना है, आप इसको भी छोड़ सकते हैं फिलहाल के लिए, बट वैसे अलग अलग रेपो के अलग अलग लाइसेंस होते हैं, पब्लिक जो रेपोज होती हैं जिनका अलग अलग लाइसेंस का मतलब होता है, यानी कोई रेपो ऐसी बोल सकता है कि भाई मेरा कोड पब्लिक है बट आप इसको कमर्शियल पर्पजेज के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं, आप भी इसको फ्री पर्पज के लिए यूज़ कर सकते हैं। कोई लाइसेंस ऐसा हो सकता है कि भाई मैंने तो पब्लिक डाल दिया, आप इसको जैसे इस्तेमाल करना चाहो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको पैसा कमाना है आप पैसा कमा सकते हैं। आप नहीं भी लाइसेंस ऐड करते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता। अभी हम इसको नन छोड़ देते हैं और ये मैंने क्या किया, क्रिएट रिपोजिटरी पे क्लिक कर दिया, यानी मेरी एक रेपो यहाँ पर बनकर तैयार हो गई है। देखिए HTML test नाम से यहाँ पे एक रेपो बनके दिखाई दे रही है। तो थोड़ा सा छोटा करता हूँ ताकि यूआई थोड़ा सा बेटर दिखे। देखिए क्या बोल रहा है, इसके और फीचर्स भी हैं गिटहब कोपायलट का भी, इस पर भी अगर बच्चों की डिमांड होगी तो एक वीडियो बनाएंगे कि कैसे गिटहब कोपायलट को यूज़ करके हम अपना कोड आधा तो गिटहब कोपायलट से ही लिखवा सकते हैं। आप जैसे ही कोड लिखना शुरू करेंगे पूरे पूरे सजेशन देगा। देखिए नॉर्मल आईडीई भी कोड कंप्लीशन देता है कि आप क्या लिखना चाह रहे हैं, बट गिटहब कोपायलट क्या करता है, मान लीजिए आपने कोई फंक्शन लिखना शुरू किया किसी चीज़ का, तो वो समझ आएगा अच्छा ये तो वो फंक्शन लिखना चाह रहे हो आप, तो आठ लाइन का कोड अपने आप ही जनरेट कर देगा। तो ये इस लेवल का कोपायलट है। अगर कभी इसमें इंटरेस्ट होगा बच्चों का या सबका तो इसमें भी इसमें हम स्टार्ट करेंगे। देखिए बोल रहा है अभी आप अपने प्रोजेक्ट में क्या क्या स्टार्ट कर सकते हैं, या आपको कम से कम पहली फाइल डालनी है तो क्या करें। अभी हम इसमें कुछ नहीं करेंगे, हम सीधे वापस आ जाते हैं। हमने क्रिएटिंग अ रेपो देख लिया है, ठीक है। अब, अब जो हमारा इस वीडियो का प्रोजेक्ट है हम आगे उसी से प्रोसीड करेंगे। इस पॉइंट का ये मतलब था कि आप रेपो क्रिएट करना सीख जाए, उससे आप घबराए ना। न्यू रेपो पे क्लिक करना है, मेन स्टेप्स फॉलो करने हैं, पब्लिक रेपो बना लेनी है, ठीक है। रेपो के अंदर कोड चेक इन कैसे करते हैं, कोड कैसे डालते हैं, अगेन उसके लिए मैं ऑलरेडी एक, एक घंटे की वीडियो बना चुका हूँ, वो यहाँ पर बता पाना पॉसिबल नहीं होगा। उसके बाद आते हैं कोड स्पेस पे। अब ये कोड स्पेस क्या चक्कर है, है ना। हमने रेपो बना, हमने अकाउंट बना लिया, रेपो बना ली, कोड स्पेस का चक्कर है। कोड स्पेस का जैसे मैंने बताया था क्या है, ऑनलाइन एडिटर। तो हम क्या करते हैं, देखिए इस वीडियो का मैं सारा का सारा कोड ऑलरेडी डाल चुका हूँ। देखिए जावा की भी ऑलरेडी हमारी एक वीडियो गई हुई है जिसमें हमने तीन घंटे में पूरा जावा पढ़ाया था। ये उसी का मैंने स्क्रीनशॉट डाला हुआ है, उसमें जो भी हमने कोड लिखा था वो सब इस रेपो में पड़ा हुआ है, आप चाहें तो देख सकते हैं, knowledge gate coding Java for beginners. तो ये जावा फॉर बिगिनर वाला वाला जो रेपो है इसमें मैंने दिखाया है कि कैसे आप यहाँ पर कोड में क्लिक करके create code space on main कर सकते हैं। तो चलिए हम एक्चुअली में जाके देखते हैं अपने नए वाले रेपो पे, है ना, कि उसमें हमको ये कैसे करना है। तो पहले हम देखते हैं, ये देखिए नॉलेज गेट कोडिंग के अंदर मैंने एक रेपो क्रिएट की है which is YouTube complete HTML, जो इस वीडियो का जिसमें सारा का सारा कोड पड़ा हुआ है। तो आप देखेंगे अभी तक जो हम लिख रहे थे, देखिए हमारा इंडेक्स डॉट html यहाँ पे पड़ा हुआ है। html के अंदर जाएंगे तो देखिए सारे हमारे पाँच के पाँच लेवल पड़े हुए हैं, इनके अंदर सारा का सारा कोड हमारा, जैसे हम देखिए फोर के अंदर आए तो सारा कोड पड़ा हुआ है, लेवल फाइव के अंदर आए तो जो जो हमने कोड्स लिखे हैं वो सब यहाँ पर पड़े हुए हैं। आप किसी को भी खोल के कभी भी देख सकते हैं। मान लीजिए हमने टेबल कैसे बनाई थी, भाई टेबल हमने ये बनाई थी, पूरा का पूरा कोड यहाँ पर पड़ा हुआ है। ठीक बात है, हमको यहाँ पर क्या करना है, कोड स्पेस बनाना है। तो हम वापस चलते हैं होम पे, यूट्यूब complete html जो हमारा रेपो है उसके होम पे जाते हैं और एक बार देखते हैं कि ये कोड स्पेस बनता कैसे है। तो देखिए कोड स्पेस कैसे बनेगा, आपको यहाँ कोड पर क्लिक करना है, इसको थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ। आपको यहाँ कोड पर क्लिक करना है, अगर आप ये देख पा रहे हैं तो कोड पर क्लिक करिए और देखिए जनरली लोकल दिखाता है, यानी अभी दिखा रहा है कि आप ये कोड लोकल कैसे ले सकते हैं। लोकल पे मत दबाइए, आप क्या दबाइए, कोड स्पेस दबाइए। अभी ये बोल रहा है भाई इस रेपो के अंदर अभी तक कोई कोड स्पेस नहीं बना है, क्या बनाना चाहते हैं? हाँ हम बनाना चाहते हैं क्रिएट कोड स्पेस ऑन। आपने जैसे ही दबाया दस से पंद्रह सेकंड का बस टाइम लगेगा, ये सब कुछ काम खुद कर लेगा, इसमें आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। ये देखिए बिल्कुल एग्जैक्टली सेम इंटरफेस खुला या नहीं, आप देखकर बताइए। ये पूरा वी एस कोड इन्होंने ऑनलाइन शुरू कर दिया है, आपका प्रोजेक्ट यहाँ पर लोड हो रहा है, टर्मिनल आउटपुट जो जो आप देखना चाह रहे थे सब आपको यहीं पर दिख गया। देखिए वेलकम आ गया और मेरा पूरा का पूरा प्रोजेक्ट जो हम वहाँ यूज़ कर रहे थे, देखिए इंडेक्स डॉट html हमारी यहाँ खुलकर आ गई है, कोड कंप्लीशन आ रहा है। क्या यहाँ पर भी पूरा कोड कंप्लीशन होगा? मान लीजिए मैं क्या करता हूँ, एच टू लिखता हूँ, देखिए बिल्कुल जैसे लोकल में ये चल रहा था एग्जैक्टली ऐसे ही चल रहा है। एच टू मैंने दबाया, देखिए एच टू बड़ा हो गया, इसको और थोड़ा बड़ा करके आपको दिखा देता हूँ। ये फाइल एक्सप्लोरर जैसे वहाँ बंद हम कर रहे थे यहाँ भी बंद कर सकते हैं, है ना। ये देखिए एच टू पूरा कोड कंप्लीट हो रहा है। मान लीजिए मैं यहाँ आर्टिकल लिखना चाहता हूँ, मैं जैसे लिखता हूँ आर टी, आर्टिकल पूरा बन रहा है, मैं इसको चला करके देख सकता हूँ। तो देखिए बिल्कुल एग्जैक्टली जो आपका लोकल का एक्सपीरियंस था वो इन्होंने यहाँ वेब में एकदम फ्री आपको दे दिया है। आप यहाँ कोड लिखिए, सेव करिए, डायरेक्टली आपकी रेपो में ऑटोमेटिकली सेव होता रहेगा, आपको कुछ भी इसके लिए करने की जरूरत नहीं है। आपने जब भी फाइल चेंज कर लिया आप बस यहाँ क्लिक करिए, ये देखिए दिखा रहा है कि आपने index dot H T M L change करी है, आपने क्या चेंज करा है उसका एक छोटा सा मैसेज लिखेंगे, कमिट दबाएंगे, आपका कोड ऑटोमेटिकली कमिट होता जा रहा है। आपको कोई कमांड याद रखने की जरूरत नहीं है, कुछ भी आपको करने की जरूरत यहाँ पर नहीं है। अभी पर बात यही सर यहाँ रन कैसे करेंगे, अभी मैं यहाँ राइट क्लिक कर रहा हूँ तो भाई यहाँ तो नहीं दिख रहा गो लाइव सर्वर, है ना। बेटा आप सब कुछ जो हमने वहाँ किया था वो यहाँ कर सकते हैं। एक्सटेंशन में आएंगे, लाइव सर्वर सर्च करेंगे, मैं देखो लाइव सर्वर सर्च किया, जो हमने वहाँ पर किया था एग्जैक्टली सेम यहाँ पर करा है। लाइव सर्वर यहाँ भी मिल गया, इसको इंस्टॉल कर लेंगे, है ना। प्रिटियर की अभी ऐसी कोई बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है। लाइव सर्वर हमने इंस्टॉलिंग दबाया, ये बिल्कुल आप ये मान के चलिए जैसे आपका लोकल मशीन है उसी तरह चल रहा है। देखिए लाइव सर्वर इंस्टॉल हो गया, इसको मैं बंद करता हूँ, वापस इस पर आता हूँ। अभी मैं यहाँ आके फिर राइट क्लिक करता हूँ, देखिए आ गया open with live server. Open with live server पे हम क्लिक करेंगे, अब देखिए लाइव सर्वर स्टार्ट हो रहा है सर्वर पे और अपने आप आपका यहाँ पर खुल के दिख गया और ये मेरी इंडेक्स फाइल दिख गई, this is the index dot index file dot H T M L. देखिए किसी सर्वर पे चल रहा है, गिटहब डॉट डेव के ऐप डॉट गिटहब डॉट डेव के एक सर्वर पे चल रहा है। और ये कितनी कमाल की बात है कि आपको लोकली कुछ नहीं करना है, कोई सर्वर नहीं चलाना है। अच्छा इसमें आप ये भी बंधे नहीं है कि आप किसकी मशीन पे कोड कर रहे हैं। कभी आप कॉलेज में हैं तो भी आप कर सकते हैं, घर पे हैं तो भी आप कर सकते हैं, फ्रेंड की मशीन है तो कर सकते हैं, रिश्तेदारी में घूमने गए हैं वहाँ आप कर सकते हैं। एक इंटरनेट कनेक्शन आपको चाहिए, ब्राउजर में आपकी कोडिंग एकदम स्टार्ट हो जाएगी, आपको कुछ भी यहाँ पर करने की जरूरत नहीं है। तो हमने देख लिया बेटा कोड स्पेसेस कैसे चल रहा है, देखिए है ना, कैसे कोड स्पेस को हमको क्रिएट करना है और कैसे सारा काम हम यहीं की यहीं कर सकते हैं। हमको लोकल वीएस कोड इंस्टॉल करने की, किसी भी चीज़ को कुछ करने की जरूरत नहीं है। एज फार एज हमारा गिटहब पे एक अकाउंट है और वहीं पे हमारी रेपो है, हम टोटल सारा का सारा काम वहीं पर कर सकते हैं। नेक्स्ट चीज़ हम क्या देखेंगे, नेक्स्ट चीज़ हम देखेंगे क्रिएटिंग अ गिटहब पेज। अब ये देखिए अलग अलग गिटहब के फीचर्स हैं। हमने ये समझ लिया गिटहब कोड स्पेस क्या है, वहाँ हम कोड चेंज करेंगे, कमिट करेंगे, जो करेंगे चल जाएगा। एक मैंने आपको लाइव चेंज नहीं दिखाया। मान लीजिए मैं यहाँ क्या करता हूँ, हमारी जो index dot H T M L file है, अच्छा ये तो मेरा वी एस कोड है नॉर्मल, इसको कर देते हैं बंद, और ये वाला जो मेरा ब्राउजर है इसको यहाँ ले आते हैं, ठीक है। अभी देखिए मैं यहाँ क्या करता हूँ, मैं एक एच टू भी डाल देता हूँ, this is my second heading, ठीक बात है। अब यहाँ तो आपको सेव भी करने की जरूरत नहीं है क्योंकि सब कुछ ऑटो सेव है, सब कुछ वेब पे चल रहा है। This is my second heading, मैं यहाँ गया, ये देखिए ऑलरेडी यहाँ पर दिख रहा है this is my second heading, मेरा लाइव सर्वर एकदम मस्त यहाँ पर चल रहा है, तो यहाँ मेरे को कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो जब भी आपको ये बंद करना है, देखिए आप ये चाहें तो उसको कमिट कर सकते हैं ना। अभी मैं दिखा देता हूँ, मान लीजिए कमिट करके, मान लीजिए हमने ये चेंजेस कर लिए, ठीक है। आर्टिकल टैग को हम हटा देते हैं, हमने बस सेकंड हेडिंग लिख ली है। आप यहाँ आएंगे, मैं यहाँ मैसेज क्या लिखूंगा, टेस्टेड कोड स्पेसेस, ठीक है। मैंने अभी ये किया है एंड एक समरी लिख दीजिए ताकि आप बाद में देख पाएं कि भाई इस कमिट के अंदर है क्या। ये जो कमिट अभी हम क्रिएट कर रहे हैं, आपने जितनी फाइल्स चेंज की होंगी उनका एक कमिट बन जाएगा और वो जाके आपके मेन कोड बेस में चेंज हो जाएगा। तो tested code spaces and changed index dot H T M L. मान लीजिए मैंने मैसेज लिख दिया, कमिट का बटन दबाया, पूरा कोई स्टेज नहीं है, कोई बात नहीं, इसको आप कर दीजिए ऑलवेज, ठीक है। ये अपने आप स्टेज करेगा और अपने आप इसको कमिट कर देगा। मैंने कमिट किया, सिंक चेंजेस पे दबाएंगे तो ओरिजिन मेन को कर रहा है, ओके। बस अगर आपने ये और कमिट किया तो ये हो गया। एक बार वापस आकर यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि अभी अगर मैं वापस जा रहा हूँ गिटहब पर, अभी अगर मैं यहाँ आके अब रिफ्रेश करता हूँ अपनी रेपो को, तो देखिए दिख रहा है कि ये फाइल लास्ट टाइम यहाँ पर क्या दिखता है, कौन से कमिट में ये फाइल लास्ट बार चेंज हुई है। तो देखिए एसेट जैसे लेवल टू में जब हमने कोड लिखा था तभी लास्ट टाइम चेंज हुई थी, HTML level five वाले में भी चेंज हुई है, लाइसेंस एकदम पहले ही कमिट में चेंज हुआ था, उसके बाद चेंज ही नहीं हुआ है। इंडेक्स डॉट HTML कब चेंज हुई, tested code spaces and change changed index dot HTML जो हमने लास्ट में कमिट किया। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे आपको दिख जाएगा कि भाई आपने एक ये लाइन इस कमिट में ऐड की है। तो आप ये हमेशा कभी भी देख सकते हैं कि यार तब मैंने क्या चेंज किया था। तो होप कर रहा हूँ आपको मोटा मोटा समझ आया होगा गिट गिटहब की रेपो का क्या मतलब है, कोड स्पेसेस का क्या मतलब है, ऑनलाइन इसको कैसे यूज करना है, अपने चेंजेस आपके यहाँ कैसे सिंक हो जाएंगे। जब भी आपको चेंज करना है दोबारा कोड स्पेसेस पर आइए, बस आपका ये कोड स्पेस बन चुका है, इसमें आप कभी भी जाकर अपने चेंजेस कर सकते हैं। वापस आ जाते हैं अब गिटहब पेजेस पर, यानी अब हमको क्या बनाना है, गिटहब पेज बनाना है, ताकि हमारा ये जो हमने जो HTML लिखा है, हमने जो भी काम किया है, इसका एक लिंक मेरे को मिल जाए जो हमने रिज्यूमे में डाल सकूँ कि सर मेरी रिज्यूमे की वेबसाइट बनकर, मेरी पोर्टफोलियो वेबसाइट बनकर एकदम तैयार है। ठीक है, उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए यहाँ जो सेटिंग्स ये दिख रहा है आपको, अगर देख पा रहे हैं ऊपर कोने में, ये सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है। सेटिंग्स के अंदर आएंगे, यहाँ सब स्क्रॉल करके कहाँ आना है हमको, पेजेस के अंदर आना है। देखिए पेजेस दिख रहा है ना, ये है गिटहब पेजेस, तो यहाँ पेजेस के अंदर आएंगे। अभी देखिए क्या बोल रहा है गिटहब पेजेस, इसको और थोड़ा सा मैं बड़ा कर लेता हूँ, है ना। तो ये बोल रहा है GitHub Pages is design to host your personal organization. मैं इसमें एक बार जरा अपना जो अपने आप में इधर आ जाता हूँ ताकि आप बच्चों को ये वाला जो पोर्शन है राइट वाला है क्लियर दिखता रहे। हमने लेफ्ट में बस पेजेस पे क्लिक किया, ये आपको दिख गया क्या बोल रहा है, GitHub pages design to host your personal, organisational और project pages from a GitHub repo, यानी ये होस्ट करने के लिए है गिटहब रेपो से। ये बोल रहा है कौन सी ब्रांच आपकी डिप्लॉय करूँगा। अभी मैं ब्रांच में बहुत ज़्यादा नहीं घुसूंगा, अभी आप ही मान के चल सकते हैं हम सारे चेंजेस मेन में कर रहे थे। मेन हमारी अपने आप में मेन ब्रांच होती है, है ना, तो मेन ब्रांच को ही हम यहाँ पर यूज़ करते हैं, जिसको कई बार पहले मास्टर भी बोलते थे, आजकल मेन बोलते हैं, ठीक है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ यहाँ पर, best for using frameworks and customizing your build process. तो हम, हम ये बोल रहा है यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं गिटहब पेजेस में कि आपको कौन सी ब्रांच से इसको डिप्लॉय करना है। तो मैं कह रहा हूँ ब्रांच से डिप्लॉय करिए और मेन ब्रांच से आप इसको डिप्लॉय कर दीजिए। मेरे रूट फोल्डर से ही आप डायरेक्ट उठा के डिप्लॉय कर सकते हैं। मान लीजिए आपके रेपो में और भी बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं तो आप यहाँ फोल्डर भी डिफाइन कर सकते हैं, बट हमारी इंडेक्स डॉट HTML तो बाहर ही पड़ी हुई है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ अपनी ब्रांच सेलेक्ट करूंगा, यहाँ रूट सेलेक्ट रहने दूंगा, सेव करूंगा। उससे पहले एक बार देख लीजिए क्या बोल रहा है, गिटहब पेजेस is currently disabled, यानी अभी तक हमारी इस रेपो से कोई गिटहब पेज नहीं बना हुआ है। Select a source below to enable GitHub pages for this repo, ठीक है। हमने सोर्स सेलेक्ट कर लिया, हमने ब्रांच सेलेक्ट कर ली, ये सेलेक्ट कर लिया, मैंने इसको कर दिया सेव। अब मैं जैसे ही सेव इसको करूंगा, ये बोल रहा है आपका सोर्स यहाँ पर सेव हो गया है। इसमें एक दो मिनट का जनरली टाइम भी लगता है क्योंकि वो भी एक सर्वर बनाएगा, उसमें पब्लिश करेगा, तो एक दो मिनट बाद भी अगर हम रिफ्रेश करेंगे तो भी ये शायद चल जाना चाहिए। ये मैंने रिफ्रेश किया, अ, अभी देखिए जहाँ पहले यहाँ पर आ रहा था गिटहब पेजेस डिसेबल्ड, अभी यहाँ पर क्या आ रहा है, your site is live at knowledge gate coding dot GitHub dot I O YouTube complete H T M L. अब मैं अगर ये लिंक क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पर मेरी जो index dot H T M L है वो डायरेक्टली होस्ट होकर आ गई, यानी आपका प्रोजेक्ट अब इस यू आर एल पे होस्ट हो गया है। आपने अगर अपना डोमेन खरीद लिया है, अगर आपको पता है वो सब कैसे करते हैं, तो आप इसको अपने डोमेन पे भी होस्ट कर सकते हैं, बट उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। आपका अभी यहाँ पे जैसे नॉलेज गेट कोडिंग आ रहा है, यहाँ आपका अपना यूजर नेम आएगा, user name dot GitHub dot I O, और उसके बाद मान लीजिए आप अपनी जो पोर्टफोलियो बना रहे हैं उसका नाम पोर्टफोलियो रखते हैं या रेज्यूमे रखते हैं, तो बस स्लैश रेज्यूमे करके आएगा, वो आप कहीं पे भी लिंक पब्लिश करेंगे, आपकी index dot H T M L में जो भी है वो सब यहाँ पर आ जाएगा। तो देखिए कितना आसान है, एकदम फ्री है। हमको ये करना कि हम अपना एक प्रोजेक्ट बनाएं, उसको फ्री में होस्ट करें, फ्री में उसको एडिट करें, फ्री कोड स्पेस बनाएं और उसके बाद फ्री में उसको पब्लिश करें। तो होप कर रहा हूँ आपको ये अच्छा लगा होगा, समझ आया होगा। मैं बहुत सारे मॉक इंटरव्यूज में इन जनरल बच्चों से बात करता हूँ, बच्चे बोलते हैं सर होस्टिंग के लिए पैसा लगता है, इसलिए वेबसाइट तो बनाई थी पर होस्ट नहीं की। भाई होस्टिंग के लिए कोई पैसा नहीं लगता है, आपका कोड भी पब्लिक हो, आप एडिटर भी आप यूज़ करिए इनका, इनका होस्टिंग भी यूज़ करिए और ये हमेशा लाइव रहेगा। आप इसमें जब भी कोई चेंज करेंगे अपने आप अपडेट भी हो जाएगा। यानी आपको क्या करना है, आपको बस आके अपना जो आपका कोड है वो आप एडिट करेंगे अपनी रेपो में जाकर, उसको पुश करेंगे, अपने आप ये पेजेस अपडेट हो जाएंगे। मान लीजिए आपने कोई नया एक्सपीरियंस ऐड किया, कोई नया कोर्स किया, आप रिज्यूम में जो भी अपडेट कर रहे हैं, बस अपनी रेपो को आप अप टू डेट रखिए, अपना जो कोड चेंजेस हैं वो डालते रहिए। अगर आप कोड स्पेसेस में कर रहे हैं तो उसकी भी कोई जरूरत नहीं है, आप बस वहाँ कमिट और सिंक करेंगे और ये गिटहब पेजेस अपने आप एक से दो मिनट में रिफ्रेश हो जाएगा। आप वहाँ जाके देखेंगे आपकी अपनी वेबसाइट आपको दिखेगी। आपको बस एक चीज़ यहाँ पर बता दूं, ये चीज़ मैं कम से कम तीन चार साल से पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ। मेरी अपनी जो पर्सनल वेबसाइट है, हालांकि मैंने बहुत टाइम से अपडेट नहीं की, प्रशांत जैन डॉट मी, मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। मेरे पास अपना डोमेन है जिसमें मैंने होस्ट की हुई है, देखिए चल भी नहीं रहा, मैंने पता नहीं कब से ये यूज़ नहीं की है।
ये देखिए, ये जो मेरी वेबसाइट है ये एक्चुअली गिटहब पेजेस के आ, आ, के साथ ही पब्लिश हुई हुई है। इसमें बस मैंने डोमेन नेम अपना लगाया हुआ है, मैंने कोई सर्वर नहीं लगाया है। मेरे बारे में, मेरा रेज्यूमे, ये वो सब कुछ यहाँ पर मेंशन्ड है। मैंने अभी तक क्या क्या किया है और ये मैंने कहाँ से होस्ट किया है, गिटहब पेजेस से होस्ट किया हुआ है। ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये मेरी रेपो पब्लिक है, कोई भी आकर इसमें देख सकता है कैसे बनाना है पोर्टफोलियो वेबसाइट। ये देखिए Om Prashant Jain slash Om Prashant Jain dot GitHub dot I O, ये मेरी यहाँ पर बनी हुई है। इसमें आप आएंगे, एकदम पब्लिक है। यहाँ पर मेरी, मैंने कब क्या अपडेट किया, सात साल पहले देखिए मैंने रेपो पहली बार बनाई थी, आज तक ये चल रही है। लास्ट मैंने अपडेट कब किया है, देखिए लास्ट ईयर में किया है, है ना। Link to new resume update किया है। बहुत ज़्यादा अपडेटेड नहीं है ये मैं मानता हूँ, बट आप अगर देखेंगे मैंने यहीं से होस्ट किया हुआ है। मैं अगर सेटिंग्स में जाता हूँ, आपको दिखाता हूँ पेजेस, पेजेस में आता हूँ तो ये देखिए यहाँ दिखा रहा है your site is live at W W W dot Prashant Jain dot me. तो मैं ये सिर्फ आपको बताने के लिए नहीं बता रहा हूँ, मैं खुद इसका यूजर हूँ पिछले सात साल से और मेरी वेबसाइट यहाँ पर फ्री में एकदम होस्ट हो रही है। चलिए एकदम वापस आ जाते हैं। हमने देख लिया कैसे करना है और पब्लिशिंग कैसे करना है। नोट्स में भी मैंने आपके स्क्रीनशॉट्स इंक्लूड किए हैं ताकि अगर आप भूल भी जाएं तो आपको डायरेक्टली दिखता रहे कि कहाँ जाके क्या क्लिक करना है और वो क्या आता है। देखिए स्क्रीनशॉट में भी मैंने अपनी वेबसाइट यहाँ पर दिखाई हुई है कि कैसे यहाँ पर आपकी वेबसाइट पब्लिश हो जाती है। दोस्तों मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि बहुत ही इंटरेस्टिंग आपको सेशन लगा होगा, ये वाला चैप्टर लगा होगा जिसमें हमने गिटहब का अकाउंट बनाया, गिटहब में रेपो बनाना सीखा, गिटहब कोड स्पेसेस देखा, पेजेस देखा और अपनी एक जो भी आप प्रोजेक्ट इस वीडियो के साथ कर रहे हैं उसको पब्लिश करें, अपने रिज्यूमे में ऐड करें। सुपर डुपर प्रोजेक्ट होगा। जो भी आपने फाइनल प्रोजेक्ट बनाया है उसकी रेपो का लिंक या अपना जो फाइनल यूआरएल है उसका लिंक कमेंट में लिख के जरूर बताइएगा ताकि सब लोग आपकी भी जो वेबसाइट है उसको विजिट करें, कमेंट्स करें, आपको बताएं आपकी वेबसाइट कितनी अच्छी है, है ना, और एक कोलैबोरेशन वाला एटमॉस्फेयर क्रिएट हो। अब बस लास्ट के पाँच मिनट रह गए, यानी एक लास्ट चैप्टर रह गया जिसमें आपको थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दूंगा। html तो हमने पढ़ लिया है, गिटहब हमने देख लिया इस पर कैसे करना है। हम फ्रेमवर्क्स देखेंगे जो मॉडर्न फ्रेमवर्क्स हैं, इनमें फ्रेमवर्क्स में क्या होता है, आपके व्यू लूंगा, आपको जो फ्रेमवर्क्स अच्छे लग रहे हैं, जो आपको सीखने हैं, कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो फुल वीडियो, जैसे ये वीडियो हमने बनाई है तीन चार घंटे की, ऐसे ही वहां पर बनाएंगे, फुल वीडियो बनाएंगे और पूरा का पूरा फ्रेमवर्क एक वीडियो में कंप्लीट कर देंगे। नेक्स्ट वीडियो आपको किसकी चाहिए html के बाद नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो सबसे पहला हमारा फ्रेमवर्क कौन सा है, रिएक्ट जेएस। इसका आपने नाम सुना होगा। सबसे पहले मैंने इसको इसलिए इसलिए रखा क्योंकि सबसे पॉपुलर है, मुझे बहुत अच्छे से आता है। मैंने प्रोफेशनली चार से पाँच साल रिएक्ट जेएस में काम किया है, माइक्रोसॉफ्ट में भी, अमेजॉन में भी, माइक्रोसॉफ्ट में भी, डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट्स में। बहुत अच्छा फ्रेमवर्क है। डेफिनेशन क्या है देखिए, a tool for making websites interactive. इससे क्या होता है, आपको html और सीएसएस बहुत ज़्यादा लिखनी ही नहीं पड़ती है, जेएस भी बहुत कम लिखनी पड़ती है। जो इंटरेक्शन होता है चीज़ों का, कंपोनेंट्स का, रिएक्ट जेएस में जैसे कंपोनेंट्स बोलते हैं, बहुत आसानी से हो जाता है सब कुछ। आप थोड़ा थोड़ा कोड लिखते हैं, सब कुछ अपने आप बनता चला जाता है। रीयूज बहुत आसान होता है। अगर आपने एक जगह एक चीज़ लिख ली है तो उसको अलग अलग जगह बार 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 लिखना बड़ा आसान हो जाता है। ये उनके लिए है जो थोड़ा सा प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस वाली कोडिंग में ज़्यादा कंफर्टेबल होते हैं, html JSS में, जेएस में कम कंफर्टेबल होते हैं, तो वो आप नॉर्मल कोड लिख कर ही वेबसाइट वाला कोड भी बड़े आसानी से, बड़े मैनेजेबल तरीके से आप लिख पाते हैं। ये कंपोनेंट्स बेस्ड होता है, यानी रीयूजेबल पीसेस होते हैं वेब पेजेस को बिल्ड करने के। वर्चुअल डोम होता है, जेएसएक्स होता है, बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, एक एक लाइन में बस समझ लेंगे।
कि इसका मतलब क्या है। इसका जो सबसे मेन काम है वो है स्टेट मैनेजमेंट, यानी ये स्टेट को मैनेज करके रखता है। आपको ये भी समझना है रिएक्ट आया कहाँ से। React was made by Facebook. जब फेसबुक अपनी वेबसाइट बना रहा था फेसबुक की, तो उन्होंने इंटरनली फ्रेमवर्क बनाया था रिएक्ट के नाम से। उनको लगा कि इससे वो फेसबुक को सबसे बेस्ट हैंडल कर पाते थे। आप समझिए एक टाइम पे फेसबुक पे कितना लोड होता था, आजकल तो फेसबुक थोड़ा सा अनकूल हो गया है, कम हो गया है, वरना अभी भी सौ करोड़ से ज़्यादा एक्टिव यूजर होना, वन बिलियन से आई थिंक अब तो टू बिलियन क्रॉस हो गए, दो सौ करोड़ से ज़्यादा लोग होना, बग फ्री तौर पे उसको चलाना, एक लाइक जो कहीं कहीं लाइक करता है आपका लाइक तुरंत वहाँ पे दिखना, कमेंट्स लाइव दिखना, कॉन्वर्सेशंस होना, ये सब कुछ उन्होंने रिएक्ट जेएस में किया। जब उनको लगा प्रोजेक्ट मैच्योर हो गया इंटरनली तो उन्होंने इसको पब्लिक करके डाल दिया और तब से बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर ये प्रोजेक्ट हो गया है। तो रिएक्ट, अगर आप वेब डेवलपर बनना चाह रहे हैं तो रिएक्ट जेएस एक बहुत ही अच्छा एडिशन है आपके टेक्निकल करियर में। उसके बाद क्या है, दूसरा क्या है, एंगुलर है। एंगुलर किसने बनाया? देखिए अब जब उन्होंने फेसबुक ने बनाया रिएक्ट तो गूगल कहाँ पीछे रहने वाला था, गूगल ने भी एंगुलर बनाया। जहाँ तक मेरा ख्याल है गूगल ने एंगुलर पहले बनाया था, ये पहले आया था। मैंने एंगुलर में भी थोड़ा काम किया, एंगुलर भी सीखा था और एंगुलर उससे पहले सीखा था। तो एंगुलर क्या करता है, इसका मेन काम था टू वे बाइंडिंग। ये इस तरह से कोड लिखवाना सिखाता था कि html में जैसे कोई चेंज हो आपका बैकग्राउंड में जेएस कुछ चेंज हो जाए, जेएस में जैसे ही आप कुछ डेटा चेंज करते हैं तो आपका जो html है वो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाए, आपको अपडेट ना करना पड़े। अभी शायद आप उस लेवल पे सोच नहीं पा रहे होंगे कि ये प्रॉब्लम्स कौन सी हैं जो ये सॉल्व कर रहा है, बट जब हम बेसिक पूरा वेब डेवलपर वेब डेवलपर बन जाएंगे, H T M L, C S S, J S सीखेंगे और थोड़े इंटरेक्टिव पेजेस बनाना शुरू करेंगे, तब आपको लगेगा बिना फ्रेमवर्क के काम करना कितना मुश्किल है। और तब जब आप एंगुलर या रिएक्ट को यूज़ करेंगे तो आपको लगेगा इन्होंने लाइफ कितनी मेरी आसान बना दी है। ठीक है, डिपेंडेंसी इंजेक्शन पे काम करता है। अगेन बहुत ज़्यादा इनमें घुसने की जरूरत नहीं है। कंट्रोलर एसपीए सपोर्ट का क्या मतलब होता है, एसपीए सिंगल पेज एप्लीकेशंस बनती थी, अभी भी बनती हैं, most of the application React भी सिंगल पेज एप्लीकेशन पे होता है, यानी पहले आपका हमेशा एक पेज खुलता है और ये जेएस क्या करती है, उसी में आपका कंटेंट ऐड होता रहता है, रिमूव होता रहता है, आप कभी उस पेज से बाहर नहीं जाते हैं, यानी लिंक करके आप कभी दूसरे पेज पे नहीं जाते हैं। आजकल मॉडर्न आप वेबसाइट देखते हैं सब ऐसी होती है, आप उसी में क्लिक करते हैं, उसी में इंटरेक्शन होता रहता है। पहले मोस्टली वेबसाइट्स ऐसी होती थी, आपको कुछ और कंटेंट चाहिए होता था तो आप लिंक करके किसी और पेज पे जाते थे। एक वेबसाइट में पंद्रह पंद्रह बीस बीस सौ सौ पेजेस भी होते थे, आपको जब भी जो पेज चाहिए आप वहाँ जाते थे। आजकल क्या होता है, एक ही वेबसाइट होती है, आप क्लिक करते हैं वहीं पे कंटेंट चेंज हो जाता है, पेज वही होता है, पेज कभी रीलोड नहीं होता, उसको क्या बोलते हैं, सिंगल पेज एप्लीकेशन बोलते हैं। तो ये एंगुलर जेएस ने एक्सीलेंट सपोर्ट दिया था सिंगल पेज एप्लीकेशंस का स्टार्टिंग में। आजकल वैसे एंगुलर थोड़ा कम यूज होता है, वैसे ये भी काफी हद तक पॉपुलर है, बट रिएक्ट थोड़ा ज्यादा यूज होता है। और एकदम मार्केट में जो नई चीज़ है वो अभी क्या चल रहा है, व्यू जेएस चल रहा है। ये क्या है, ये भी एक जावास्क्रिप्ट का फ्रेमवर्क है फॉर वेब इंटरफेस। ये तीनों काइंड ऑफ सिमिलर काम करने के लिए हैं। व्यू जेएस भी क्या करता है, रिएक्ट की तरह कंपोनेंट्स बनाता है, स्मॉल रीयूजेबल पार्ट्स बनाता है, छोटे छोटे पार्ट्स बनाता है जिनको आप रीयूज कर सकते हैं। अगेन ये भी रिएक्टिव है, यानी आप html में कुछ चेंज करेंगे, यानी व्यू में कुछ चेंज होगा, जेएस में कुछ चेंज होगा, जेएस में चेंज होगा, यहाँ पर कुछ चेंज होगा। बहुत ज़्यादा अगेन इसमें घुसने की जरूरत नहीं है, सिंगल फाइल कंपोनेंट्स होते हैं इसमें भी, पर मैं आपको बता रहा हूँ ये तीनों फ्रेमवर्क इसलिए यूज होते हैं ताकि आप एक अच्छे वेब डेवलपर आसानी से बन सकें, अच्छे से मैनेज कर सकें, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ों आप चीज़ों को आप बना सकें। तो ये हो गया हमारा बोनस चैप्टर भी कंप्लीट। बोनस चैप्टर में रिविजन हमको क्या करना है, देखिए वर्जन कंट्रोल क्या है हमको ये देखना है, ये हमने देखा। गिट गिटहब को हमने समझा, गिटहब पे हमने अकाउंट क्रिएट किया, रेपो बनाया, कोड स्पेसेस हमने देखा कैसे चलते हैं, गिटहब पेजेस हमने बनाए, अपनी वेबसाइट को हमने पब्लिश किया। उसके बाद हमने एक छोटा सा इंट्रोडक्शन लिया फ्रेमवर्क्स का, यानी रिएक्ट जेएस, एंगुलर जेएस और व्यू जेएस। ये सभी जावास्क्रिप्ट बेस्ड फ्रेमवर्क्स हैं, है ना। तो इनको पढ़ने से पहले बेसिक जावास्क्रिप्ट आपको आना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों मैं वीडियो एंड करता हूँ। कमेंट करके अप्रिशिएट जरूर करिएगा, अगर आपको लगता है अच्छी वीडियो है शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। अभी इसके बाद हम एक मेजर प्रोजेक्ट डिस्कस करने वाले हैं, पहले इस लेवल का प्रोजेक्ट डिस्कस करेंगे, फिर एक मेजर प्रोजेक्ट का आपको आइडिया देंगे, तो उस तक भी रुकिएगा। और उसके जो भी आप प्रोग्रेस कर रहे हैं, प्रोग्रेस नहीं कर पा रहे हैं, डाउट्स है या कुछ अच्छा किया है तो कमेंट में जरूर बताइएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो आपको किस चीज़ पे चाहिए। तो चलिए जल्दी से एक बार प्रोजेक्ट देख लेते हैं और उसके बाद एंड करते हैं। फ्रेंड्स जल्दी से देखते हैं हमारे बोनस लेवल का प्रोजेक्ट क्या है, है ना, GitHub pages and code spaces का। इसमें आपको क्या करना है, अपना गिटहब का अकाउंट बनाना है। अगर आपका अकाउंट नहीं है तो अकाउंट क्रिएट करिए। अभी तक हमने जितना डेमो वाला कोड लिखा था, जैसे अभी मैंने इसके वीडियो का भी सारा अपना कोड सारे के सारे पांच लेवल्स का एक जगह रखा है। आपने बीच में जितने भी प्रोजेक्ट्स किए हैं सबको एक रेपो में बनाइए और एक गिटहब में डालिए। अगर आपको गिटहब अगेन ठीक से नहीं आता है, गिटहब वाली वीडियो चेकआउट करना भूलिएगा मत। उसके बाद हम क्या करेंगे, उसी में आप एक कोड स्पेस बनाइए और कम से कम एक चेंज करके वहीं पे कमेंट कीजिए, उसमें कमेंट आईडी डालिए कि मैंने ये जो चेंज है ये कहाँ से किया है, ये गिटहब कोड स्पेसेस से किया है। और उसके बाद आप उसको पब्लिश कैसे करेंगे, गिटहब पेजेस को यूज़ करके आप उसको पब्लिश करिए। उसका लिंक जो है वो आपके पास रहेगा कि मैंने ये प्रोजेक्ट अपनी इस वीडियो के साथ बनाया था और उसको रखिएगा। अब जाते जाते हम आपको एक आइडिया और देके जाते हैं मेजर प्रोजेक्ट का। एक प्रोजेक्ट तो आपका पूरा का पूरा हो जाएगा जो आपने वीडियो के साथ बनाया है, इसको पब्लिश करिएगा। बाकी दूसरा मेजर आइडिया क्या है, अपना रेज्यूमे और पोर्टफोलियो वेबसाइट बनाना दोस्तों आजकल बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है इससे कि आपने ये अपने लिए बनाया है ना। आ, इस, इस प्रोजेक्ट के आपके दो फायदे होंगे, आप बनाना सीखेंगे, टेक्नोलॉजी सीखेंगे, सब कुछ करेंगे। बाद में जब हम सी एस एस सीखेंगे, जे एस सीखेंगे, आप उस सबको भी इसी प्रोजेक्ट में ऐड कर सकते हैं, अपना एक अच्छा सा रेज्यूमे पोर्टफोलियो वेबसाइट बना सकते हैं। और ये आपके लिए एक बहुत अच्छा पब्लिश करने का तरीका है अपनी सारी स्किल्स को, कि वो भी हो रहा है और आपकी वेबसाइट भी बन रही है। और अब तो होस्ट करने का भी कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि हम क्या करेंगे, गिटहब में इसकी भी रेपो बनाएंगे, पेजेस से इसको पब्लिश करेंगे। इसका लिंक उठा के आपको अपने रिज्यूमे में जरूर डालना है। अगर आप थर्ड फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं या जस्ट पास आउट हुए, एक दो साल हुआ है, आपको एक प्रोजेक्ट चाहिए अपने रिज्यूमे में, तो ये एक्सीलेंट है अपने प्रोजेक्ट में इसको डालने के लिए। और उसके बाद क्या करेंगे, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी आके इस रेपो का आप लिंक डालेंगे, ताकि मुझे पता रहे, मैं रिव्यू करूंगा, अगर मुझे समझ आएगा उसमें मैं क्या कोई इंप्रूवमेंट्स मैं सजेस्ट कर सकता हूँ, मैं उसके जाके कॉमेंट में आपको प्रोजेक्ट में गिटहब में ही मैं वहाँ जाके आपको कॉमेंट करके बताऊंगा कि यहाँ पर क्या करना है। जाते जाते एक लास्ट बात, ये आप मत भूलिएगा, लिंक में एक टेस्ट भी है। अगर आप वो टेस्ट देते हैं, वहाँ जाइए, हमारा नॉलेज गेट का प्लेटफॉर्म है, उस पर जाके साइन अप करिए, वहाँ जाके एक फ्री टेस्ट है, वो टेस्ट आप दीजिए। जब आप वो टेस्ट देंगे, अगर आप एक कुछ क्वालिफाइंग उसके मार्क्स रखेंगे, अगर आपने वीडियो देखा है आप बहुत आसानी से उसको पार कर लेंगे। जैसे ही आप वो पार करेंगे आपको एक फ्री सर्टिफिकेट भी मिलेगा कि आपने ये जो कोर्स है पूरा का पूरा फिनिश किया है। उसके बाद आप वो सर्टिफिकेट भी अपने रिज्यूमे में ऐड कर सकते हैं कि आपने html का जो कोर्स है वो पूरा का पूरा फिनिश किया है। तो वो अगर आपने ये वीडियो ठीक से फॉलो किया है, आप यहाँ तक पहुँच गए हैं, इतनी मेहनत की है, तो थोड़ा एक बार प्रिपेयर कर लीजिए अपने जो यहाँ जो हमने प्रोजेक्ट दिए इनको बना लीजिए, बट उसके बाद वो टेस्ट देना भूलिएगा मत। टेस्ट आप एक्चुअली इमीडिएटली भी दे सकते हैं, वो सिर्फ जो हमने क्लास यहाँ पर ली है, ये जो पूरी वीडियो सिर्फ इस पर बेस्ड है, आपकी नॉलेज भी चेक हो जाएगी, आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा। उसके बाद जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको भी पब्लिश जरूर करिएगा। जाते जाते वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए, नया चैनल है, अगर आप मोटिवेशन देंगे तो बहुत हेल्प होगी, आप सब्सक्राइब करिए। पर सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आप और कुछ भी नहीं कर रहे हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट बस कमेंट करके बताइएगा कि नेक्स्ट आपको क्या पढ़ना है। जय हिंद, जय भारत।